एक सो साथ घंटे का डिजिटल मार्केटिंग का फ्री कोर्स है इसका पार्ट सिक्स है यह उमीद करता हूं आपने पहले के सारे पार्ट देखे होंगे अगर नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिये हैं उन लिंक्स के थ्रू आप कंप्लीट सिरिस देख सकते हो और इस को करने के बाद इसका फाइदा आप अपने बिजनस या जॉब में उठा सकते हो डिजिटल मार्केटिंग सर्विसेज कोचिंग कंसलिटेंसी लेने के लिए वेबसाट मार्केटिंग फंडाट कॉम पर आप जा सकते हो या कॉल कर सकते हो तो दोस्तों आज हम यह पहली वीडियो से शुरुवात कर रहे हैं यूट्यूब से रिस की तो यूट्यूब से रिस का जो सबसे पहला स्टेप है अगर आप एक यूट्यूबर बनना चाहते हैं तो यह सबसे पहला स्टैप है दोस्तों इसमें शुरुआ करने से पहले मैं आपको एक दो चीजें टिफ्स देना चाहता हूं पहले कि अगर आप एज यूट्यूबर अपना जर्नी शुरू करने जा रहे हैं तो जीमेल आईडी आपके बस मस्त हैं दूसरा आप एक या दो वीडियो जो भी आपके जो नीश है जिस भी सेक्टर सेग्मेंट में आप अपने चैनल शुरू करने जा रहे हैं तो उससे रिलेटेड आप पुरा आरंडी करें रिसर्च करें अपने कॉम्प्टीटर को देखें और एक दो वीडियो इन्फॉर्मेटिव वीडियो बना के आप पहले से रखें और दोस्तों एक आपके पास होना चाहिए ताकि फ्यूचर में जब आपका चैनल मॉनेटाइज हो तो आप उसको लिंक करें ताकि उसमें आपको पैसे आपाएं और दोस्तों एक आपको परसनल टिप देना चाहता हूं अगर आप दे जैसे मेरी जीमेल आइडिये हितेश भुकतागी अब बट यह गया है मेरी बहुत पुरानी मेल आइडिये इसको मैं बहुत जादा परसनल प्रोफेशनल लेवल पर यूज करता हूं तो इस मेल आइडिये पर अब मैं चाहूं तो अपना एक यूट्यूब का एकाउंट बन बना है तब मैंने मार्केटिंग फिंडूज के लिए अफिस जीमेल आइडि बनाए जो की मार्केटिंग फंडाज के नाम से ही मिलती जूलती है जाएड़ घे सब्स्क्राइबर रोड जुड़ते तो पूरी मदू होए सब्सक्राइबर शेर करते हैं तो उस पर वीतुषör हो जाती है तो अगर आपकी जो परस्नल मेल आड़ी मान लीजिए अगर मैं परस्नल मेल आड़ी पर बना लेता तो देखिए कितना ज्यादा यह रोज का डाटा उस पर आता और मेरे को डिलीट करना पड़ता हो मिक्स हो जाता जो की फिजिबल नहीं था तो इसलिए आप जब कि अंदर एक फटावर नहीं जीमील ऐडी बना लेते हैं को डमी जीमील आडी तो यहाँ पर देखिए मैं क्रिये आगांट पर क्लिक करूंँआ जीमील का नए अकाउन करेट करने के लिए यहाँ पर मैं कर देता हूं यह आपको देखना है माइसल्फ यह तूमानेज पंडाज डेमो करके बना देता हूं और पास्वर्ट जो भी मेरे को भी रखने हैं वह मैं कर देता हूं पास्वर्ट मैंने कर लिया अब दोस्तों यहां पर नेक्स्ट करने के बाद हम फर्दर आगे यहां पर बढ़ेंगे यह अभी आप अपना मुबाइल नंबर डाल लेजिएगा दोस्तों बिकॉज मुबाइल नंबर मचते हैं कभी आपके अकाउंट में कुछ दिक्कत हो शुरुबात में अकाउंट नया है शायद आपको तना फरक ना पड़े बड़ जब यह आपके लिए प्रॉलिटी बन जाता है इस पर आपका सब कुछ होता है तो आपको बहुत जादा लॉस हो सकता है तो यह नंबर मेल आईडी रिकवरी मेल डालिएगा अभी मेरे लिए यह option है इसलिए मैं अभी आगे यहां पर मैं चाहूं तो दोनों ही डालना रिकवरी के अगाई चैस का पास्वर्ड बूल गया एक चीज आपके नमबर में में सो गया तो दुख किसी में एक चीज साबर कर सो घ्क है यह आपको जानों को घ्यानता पासवर्ट बूले जाना पर आगे बढ़ते हैं इसके बाद आपको इसेप्ट करने के बाद आपका एक प्रिएट होता है तो देखिए मुश्किल से एक मेंट काम होता है एक प्रिएट करना और जो कि मस्ट है आप लोगों के लिए अगर आप यूट्यूब पे अपनी जर्णी शुरू करने जा रहे ह तो जैसे कि आप दोस्तों देख सकते हो जीमेल पट थोड़ा सा बस ही अपरेट करने में जरह सा टाइम ले रहा है तो अब यह हो गया दोस्तों देखिए हमारा जीमेल का एकाउंट क्रिएट हो गया है यूज आप इसको हम नेक्स्ट कर देते हैं और यहां स्थीम को डिफ यहां पर आप यूट्यूब का चैनल क्रेट करना है तो इधर आप जो बॉक्स देख रहे हैं यहां पर क्लिक करने के बाद आप यूट्यूब चैनल के जाईए अब जैसे हम यहां पर आ गए दोस्तों तो अब इधर मैं यहां पर सब्सक्राइब करेंगे अधर यहां पर देख सकते हैं इस वाली मेल आइडी से यह मेरा इस वाली मेल आईडी से उसे चैनल क्रियेट हो गया है मतलब मैंने यूटूब में लॉग इन कर लिया है और यहां पर लॉग इन करने के पाद देखिए अगर आपने चैनल बना रखा होगा तो यहां पर माइ चैनल आएगा यह यूर चैनल आएगा ठीक है तो क्योंकि मैंने इस मेल आईडी से आज कोई यूटूब चैनल नहीं बनाया तो इसके चैनल आ रहाए तो मैं शुरुआत करूंगा अपनी चैनल बनाने की की चैनल पर क्लिक करूंगा तो जैसे मैंने यहां पर िलहा पर क्लिक करा आप यूर चैनल बगां और आप धोस्तों यहां पर आ गया सथित Св. लुश सब्स तो तो मैं एक custom name दे देता हूँ select पर click करता हूँ because youtube channel का तो obviously आपने कोई नाम सोच रखा हुगा जो नाम आप देना चाहते हैं तो इधर मैं अभी demo पे लिए MF YouTube MFYT करके दे देता हूँ और मैं यहाँ पर term and conditions को करता हूँ और यहाँ पर मैं create पर click करता हूँ तो आप आगे फर्दर हम पहुंच गए अब जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों अब हमारा अब यहाँ पर हम अपनी अप्लोड पर्ट कर देते हैं इधर यह पर जाने के बाद जोर्स लका लगा लिजिए करने तो replace भी कर सकते हो आप tell words about your channel तो दोस्तों description description बहुत जरूरी है up to 1000 characters तक आप लिख सकते हो क्योंकि उस description से लोगों को पता लगता है आपके channel के बारे में और आप क्या उसमें provide करोगे क्या लोगों को वहाँ पर सीखने को मिलेगा देखने को मिलेगा तो उससे लोगों का interest बनता है और आपके बारे में और वह जान पाते है तो अभी तो मैं डेमो के लिए हाँ पर लिख देता हूं कि मैं मैं वाइटी जेज़ और डिजिटल मार्केटिंग यह को हम शयुकुप चैनल कि आपको प्रॉपर लिखते हैं अपने बारे में अपनी कंप्यों के बारे में इसमें आपको बताना है जैसे कि अब हमारी वेबसाइट है मेर्केटिंग फंडाज तो हमारी वेबसाइट है तो विकौज हमारी बह। बहुत सालों से डिजिटल मार्केटिंग एजेशनी है मीडिया भाई के नाम से और हमारा पूरा डि़ीडल मार्फिंग ब्रेंडिंग इडविटीशमेंड का वक है बहुत सारे सब बहुत सालों से तो हम अपनी वेबसाइp को यहां से कॉपी करेंगे दोस्तों यहां से मुने कॉपी करा कोपी करने के बाद चैनल में गए और अगर आपकी साइट है तो आप उसको जरूर साइट को फिर डालेगा नहीं है तो फ्यूचर में आप डाल दीजिएगा और दोस्तों जो आपकी शोशल मीडिया के लिंक्स हैं वो यहां पर जरूर अपडेट कीजिएगा जिससे की लोग है जरूर फिल कीजिएगा सेवन कॉंटिन्यू करते हैं दोस्तों तो सेवन कॉंटिन्यू करते हैं अब यह हमने आपको प्रॉपर एक यूट्यूब चैनल एकाउंट क्रियेट करना सिखाया ठीक है ताकि आप लोगों को कोई चीज मिसना हो अब दोस्तों बाकी की जो चैन सो के आग आसकास वीडियो यह इस उरीज में आपको मिलेंगी ठीक है और बेसिक से एडवाण से से अडवान से लेवल पी चीज़ें हमने उसमें आपको सिखाए है ताकि आप कम्पीट बैसिक से अपने चैनल को कैसे ग्रोब कर सकते हो हर चीज हमने आपको अपने चैनल क्रिएट करना चाहते हैं तो आप यहां शैटिंग्स में जाने के बाद आप आप आईए एड और मेनेज और चैनल पर क्लिक करने के बाद देखिए एक चैनल हमने ये बनाया एक रहे हैं तो अभी तो आपको प्रोपर चैनल बनाना सिखाया है मैं उमीद करता हूं एजली अब आप भी यूट्यूब की जर्णी अपने चैनल करके शुरू कर सकते हो और दोस्तों इसके साथ साथ जैसे कि मैं आपको बताया है वाकी की वीडियो उसके लिए सब्सक्राइब कर लो चैनल ताकि आप एक भी चीज मिस ना करो बेसिक से बेसि तो दोस्तों जैसे कि हमने इस से पहले वाले में आपको यूट्यूब चैनल क्रियेट करना सिखाया था अप यह जो वीडियो जाएंगी जैसे ये वीडियो है इसके बात जो हम वीडियो लेकर आएंगे से रिसक अंदर उसमें हम आपको बहुत बेसिक से लेके अद्वांस लेवन तक एक चीज चैनल में सेट अप करना बताएंगे और उनके क्या लॉजिक है क्या फाइदे है वो बताएंगे तो यह वाली वीडियो में हम आपको YouTube चैनल आर्ट क्रीट करना बता रहे हैं तो दोस्तों जब कभी भी आप किसी का चैनल देखते हैं YouTube चैनल उसको जाते ह है तो यह किस तरीके से आप चैनल 8 क्रीघ कर सकते हो जब आप योट्यूब से róż racism ॥ यह क्रिछ r आने के बाद दोस्तों जब हम यहां पर आते हैं यह हुत है चैनल 8 इetus को चैनल 8 कहते हैं यहां पर अपड़ अब आफे सकते हो एड़ीट करसकते हो एड़ीट कर सकते हो यह प्रूपाइल मार्गनिंग करें साइट मार्गbane काम लगा चुके हैं यहां से जाकर आप एड़िट कर सकते हो और ऐसे ही यह जो कवर पेज है इसको लगाना होता है दोस्तों कवर पेज में एक सबसे इंपोर्टन चीज में आपको बता रहा हूं कि इसमें आप जो चैनल है वो किस से related है वह लोगों को क्या सीखने को मिलेगा ठीक है वो सब चीजों का उस पर होना चाहिए बहुत creative चैनल आट साइज है वो 2560 इंटू 1440 का है और फाइल का साइज 6 अपर नहीं होना चाहिए तो यहां पर इन्होंने बता रखा है अब इसको अगर आपको अपडेट करना है तो यहां पर जैसे अप्लिक कीजिए और अप्लोड कीजिए फाइल को जैसे हम देखे यूट्यूब क्योंकि सही साइज अगर आप लोगे तभी वो सही स्क्रीज सारी स्क्रीज पर सही तरीके से आएगा चाहिए मोबाइल है टीवी है डेक्स्टॉप है तो आप यहां से कर सकते हो नहीं तो पर्फेक्ट साइज आ रहे हैं और उसी साइज में बनाना जो रिकमेंडेट यूट्यूब के द्वारा और जैसे आप सब्मिट करोगे सब्मिट करने के वाद यहां पर देखे आप पहले लगा रहा है तो आप हमने देखे चैनल अर्ट लगा दिया आप चाहिए टीवी पे देखे डेक्स्टॉप पे देखे चाहिए मोबाइल पे देखे सको तो कि अगर आपकी चैनल की सेटिंग्स बेस्ट हैं आप सारे प्रोटोकॉल्स को फॉलो कर रहे हो एक एक चीज की बारे में आपको समझ है तो आप अपने चैनल को बहुत तेजी से ग्रो कर पाऊगे और लोग भी आपके चैनल को पसंद करेंगे तो दोस्तों उमीद क कि अगर आपका यूट्यूब चैनल आपने बनाया है और जैसे कि हमने इससे पहले वाली वीडियो के अंदर आपको पहले बताया कि यूट्यूब चैनल कैसे क्रेट करें उसके बाद बताया कि चैनल आठ कैसे बनाएं जो कि आप यह देखने ऊपर किस तरीके से आप आफेक description में होनी चाहिए क्योंकि दोस्तों जो description होती है आपके channel की वो आपके बारे में आपके viewers को बताती है नए लोग जो आपके website पर आते हैं वो उससे आपके बारे में और जादा जान पाते हैं और वो जादा connect होते हैं तो दोस्तों अब जैसे की description आपको लिखनी है तो इसक्रिप्शन के लिए आपको यहां पर जो आप अपने चैनल में कस्टमाइज चैनल में जब आप आओगे अपने चैनल को कस्टमाइज करोगे तो जहां पर हमने आपको आट एड करना बताया थे जो पूर देख रहे हो वहीं पर नीचे आपको about का option आएगा तो आप यह यूट्यूब चैनल कैसे क्रेट करें उस समय भी वह प्रोफाइल पिक के साथ साथ डिस्क्रिप्शन पूसता है तो आगर उस समय आपने डिस्क्रिप्शन नहीं बना रखता था और आप जनरली इस परसन कोई भी होता है वह पहले चैनल क्रेट करता है और बाद में इस आपसे इसको बनाए ताकि आप एक स्ट्रॉंग चैनल बनाए और पब्लिक आपसे बहुत तेजी से करेक्ट हो चैनल तेजी से ग्रो तो दोस्तो हर एक चीज़ इंपोर्टन है तो डिस्क्रिप्शन आपको बनानी है बहुत जादा सॉलिट करीगे से अप तू पांठ हजा इसमें करेक्टर्स तक आप इसमें डाल सकते हो अपनी डिस्क्रिप्शन में मगर ऐसा नहीं कि आप इसको यह जब पैरग्राफ डाल दो कभी भी मट डालिएगा दोस्तों तो इसके अंदर आपको क्या करना है यहां पर आप जब एडिट पर क्लिक करोगे तो यहां पर इसके लिए एक फाइल बनाई है यहां पर आप देखें डिस्क्रिप्शन में पहली चीज यह है के अपने जो डिस्क्रिप्शन आप बनाऊगे उसको बहुत शॉर्ट और मतलब क्रिस्प रखना है ताकि आप इसली अपने वियर्स को अपनी बात कम से कम सब्सक्दों में बता आप आओ तो बहुत चीजों को खीचना नहीं है शॉर्ट में क्रिस्प तरीके से आपको अपने जो कॉंटेंट है इसको बनाना है चाहे आप अच्छे से उसको लिखें चाहे किसी प्रोफेशनल कॉंटेंट राइटर से उसको लिखवाए जोस्तों क्योंकि वह कुछ सही बात उसके अंदर आप बोलिए दूसरा दोस्तों यह जो कॉंटेंट मस्ट भी कैची तो उसमें जो आप कॉंटेंट लिखवा रहे हो वो कैची होना चाहिए कि उसमें ऐसे कुछ चीज होना चाहिए जो सामने वाले को प्रभावित करें तो से इंप्रेस हो चैनल में हमें काफी कुछ मिलने वाला है तो उनका इंट्रेस्ट आए आपके चैनल के प्रति दोस्तों तीसरी चीज है इसके अंदर एड लिंक्स ओफ यॉर वेबसाइट और चोशल मीडिया प्लैटफॉर्म क्योंकि दोस्तों यूट्यूब अपने आप में चोशल मीडि हो तो उसके लिए आप चाहते हो कि मान लीजिए अगर आपके चैनल पर पॉब्लिक आने शुरू हो गई वापको जानना शुरू हो गई तो वहां से कैसे आपकी वेबसाइट पे आपके बारे में और जानने के लिए सर्विचेज और आपसे क्या-क्या उनके संद फाइद प्रॉपर लिंक होने चाहिए आपके पास तो इसलिए दोस्तों आपको क्या गरना है आपको सारे लिंक प्रॉपर और कोशिश करिएगा जो आपका यूट्यूब का चैनल है वो जिस नाम से हो उसी नाम पर ही आपके शोचल मेडिया प्लैटफॉर्म के कस्टम यूरल्स हो ठीक है उनके नाम भी वैसे हो तो इजी होता है पॉब्लिक लिए आपके लिए कनेट करना उपर दोस्तों चौथा पॉइंट कॉल टू एक्शन मतलब आप अपने व्यूवर्स को गाइड कीजिए कि वो आपके चैनल पे जिस ताकि लाइक करें शेयर करें और नोटिफिके लूप अगर देना चाहें पांचमा पॉइंट मैं इसमें लिखा वट बता रहा हो अगर आप चाहते हो कि लोग आपसे डारेक्ट कनेक्ट करें लाइक काल कर सकें तो आप अपनी डिस्क्रिप्चन में अपनी डिटेल्स भी दे सकते हो ताकि पब्लिक जो आप से कन्टेक् तो दोस्तो इन सब बातों को ध्यान में रखे आप अपना ये बनाएंगे डिस्क्रिप्शन चैनल का जो लॉंग टम तक आपको बेनिफिट देगा और उस डिस्क्रिप्शन के अंदर कुछ आप ऐसे कीवर्स भी यूज़ कर लिजेगा जो रिलेटिड हों आपके तो दोस्तो इस वीडियो में आपको एक बहुत ही इंपोर्टेंट हम प्रोसीजर बता रहे हैं जो की है कैसे आप अपने यूट्यूब एकाउंट को चैनल को वेरिफाई करो दोस्तो बहुत सारे फीचर्स एवलेबल ही नहीं होंगे अगर आप अपने यूट्यूब चैनल को वेरिफाई नहीं करोगे अपने अकाउंट को वेरिफाई नहीं करोगे विगोज यह आपके अथेंटिकेशन बताता है यूट्यूब को और आपका अगर चैनल आप वेरिफाई कराते हो तो बहुत सारी चीज़ों के लिए आप एलिजिबल हो जाते हो तो बहुत सिंपल है easy है तो इसलिए आप यह वीडियो जरूर देखेगा इसके बिना बहुत सब्सक्राइब करने के लिए आपको क्या करना है यहाँ पर चैनल में आइकन देख रहे हो इधर आप क्लिक किजिए क्लिक करने के बाद आप सेटिंग्स पर आएए सेटिंग्स पर आने के बाद देख सकते हो इधर बहुत सारी चीजे हैं जो भी इनेलिजिबल है कुछ हम कर सकते हैं बड़ उन में से बहुत सारी चीजे तब होंगी जब क्या कहते हैं हमारे यहां पर वेरिफाइड हो जाया हमारा चैनल अभी सिर्फ अप्लोडिंग और यहां पर हमारी अनलेश करें है हमारे अनडिया है अब यहां पर आपको पॉल कराना है या लोगोया अस घक्राने टरानल को बैस मेरिफिकेशन को मेरिफिकर सब्सक्राइग तो यहां पर दोस्तों हम मोबाइल नमबर आ Jetzt पर कराना है उनलेग test लिए यहां पर submit करेंगे दोस्तों तो जैसे हम यहां पर submit करेंगे तो यह 6 डिजिट का verification code आएगा जिस verification code को हमें यहां पर put करना हुआ तो जैसे वह verification code पूट करोगे जैसे अभी मैं यहां पर करता हूं यह 53875 यह verification code आया मेरे number पर मैंने submit करा तो submit करने के बाद यह दिखे congratulations your YouTube account is now verified तो दोस्तों इसलिए मैंने आपको इस रिस की शुरुवात में बोला था जब YouTube का account create करना मैंने आपको बताया था कि दोस्तों आप लोगों को अपना जो account है उसमें mobile number mail ID बहुत ज़्यादा ज़रूर है आपकी बहुत सरी वेरिफिकेशन और account recovery और security के अंतर काम आता है तो जैसे कि हमने दोस्तों कर लिया अब यहां पर वापस हम refresh करके यहां पर हम जाएंगे ठीक है यह हमने demo account इसलिए आप लोगों को लिए बनाया था कि ताकि हम आपको fresh तरीके से हम अपने account में भी सिखा सक सकते थे बट हम आप लोगों को fresh तरीके से इसलिए सारी की सारी चीज़े बता रहे हैं बिल्कुल नए account में ताकि आप एक beginner level की तरह बिल्कुल basic से एक एक चीज़े सीखो हम आपको बहुत सारे tutorials दे रहे हैं दोस्तों ताकि आप एक चीज़ को deeply सीखो उसके बारे में समझ म क्यों है उस चैनल में अब देखिए दोस्तों यहां पर हमारा चैनल वेरिफाइड हो गया है अब देखिए दोस्तों पहले हमारे पास सिर्फ यह दो चीज़े अनेबल थी अब लॉंगर वीडियो भी हम डाल सकते हैं external invitations लगा सकते custom थमने लगा सकते हैं तो इस तरीके से आप अपने चैनल को वेरिफाइड कीजिए और दोस्तों और बहुत सारी इंपोर्टेंट वीडियो के लिए पूरी सिर्फ के लिए प्लीज सब्सक्राइब पर लीजे चैनल अगर नहीं कर रहा है ताकि आप नोटिफिकेशन मिस ना गरे कोई वीडियो मिस ना गरे थैंक् वीडियो है जो जब कोई नया विजिटर आपकी वेबसेट पर आता है आपके यूट्यूब चैनल पर पहली बार आता है तो वह आपके चैनल से जब इंट्रेक्ट करता है तो इस तरीके से वह आपके चैनल के फ्रंट पर आता है तो यहां पर आप देखिए इधर एक वीडियो है नियु विजिटर्स के लिए इस वीडियो में या तो आप अपने चैनल के बारे में बताईए और इलग्रोट कीजिए लोगों को पता लगे इस चैनल पर क्या मिल रहा है क्या फायदा है क्या वेनिफिट्स है या फिर जो आपके बहुत इंपोर्टेंट आपको तो कैसे आप ट्रेलर वीडियो लगा सकते हो चेंज कर सकते हो वह हम आपको इस वीडियो में बताएंगे जो की बहुत इंपोर्टेंट है एक यूट्यूब चैनल के लिए तो दोस्तों उसके लिए आप यहां पर कस्टमाइज चैनल पर अपने क्लिक करने के बाद आप दे सकते हो दोस्तों इधर रिटर्निंग सब्सक्राइबर्स और यहां पर है फॉर न्यू विजिटर्स तो यहां पर दो चीजे हैं जो हम बात कर रहे हैं जैसे कि मैंने आपको दिखाया था वह यह वाला वह वीडियो है देखिए इस पर वह वाली व्यूज भी है आएगा देखेगा तो उसको यह वाला वीडियो दिखता है इससे मेरे इस वाली वीडियो से व्यूज भी बढ़ते हैं और प्लस उसके अलावा लोगों को मेरे चैनल के बारे में पता लगता है ज्यादा पता लगता है और उससे अगर वो उनको इंट्रस्ट आता है तो और सब्सक्रीड को ऑफियूर करते हैं मेरे चैनल को तो दोस्तों कुछ नहीं करना उता इसके अंदर जैसे कि यहां पर गए दिट पर चेंज ट्रेलर ठीक है यहां अगर अगर रिमूव पढ़ना है तो हट जाएगा अगर आपको इसको बदलना है तो आप यहाँ पर चेंज ट्रेलर पर जाएए ठीक है और यहाँ पर आप कोई भी वीडियो यहां से आप अप्लोड कर सकते हो ठीक है नए में से करना है ओल्ल मोस्ट व्यूड में से करना है जो सब अप्लोड करना है और उसको आप ऐसे सेफ कर देंगे ठीक है अभी मैं कैंसल करता हूं विकॉद मेरे को चेंज नहीं करना मैं यही वीडियो रखना चाहता हूं तो कितना इजी है ट्रेलर वीडियो सेलेक्ट करना आपके चैनल की वीडियो में से कौन साथ लगाना चाहते हो और ऐसे दोस्तों एक और है वह है रिटर्निंग विजिटर रिटर्निंग विजिटर मैं सब्सक्राइबर्स जो लोग आपके सब्सक्राइबर्स हैं वह वापस आते हैं आपके चैनल पर तो आपकी माल लीजिए जो सब्सक्राइबर्स हैं आपकी कोई नई वीडियो आई या आपकी कोई नई playlist आई कोई series आई कुछ भी आया तो आप यह चेंज करते रहिएगा यह चेंज करने का process यही है यहां से जाएए और वाला जो वीडियो है जो आपको बदलने है उसको edit कीजे और दूसरा वाला वीडियो लगा सकते हो प्लेलिस्ट लगा सकते हो दोस्तों यह वाला वीडियो जो है वीडियो returning subscribers का भी important है इससे क्या होता है जो subscribers आपके channel के हैं वो जब आपके channel पे आते हैं और उनको दिखता है कि हाँ कोई नई playlist आई है नया कोई video आया है नया कोई content आया तो वहीं से उसको view करते हैं पिकाद वो जुड़े हों है आप लोगों से तो दोस्तों इस तरीके से आप trailer video और या new visitor video का भी आप change कर सकते हो और उसको बदल बदल के लगा सकते हो लोगों को information दे सकते हो कुछ interesting बता सकते हो ताकि वो नया visitor जुड़े आपके संग और returning visitors को subscribers को आप बता सकते हो नया क्या content आया क्या interesting popular चीज आई है तो उमीद करता ह अब आप ये चीज अपडेट करा करेंगे अपने चैनल पर ये छोटी-छोटी चीज़े matter करती हैं आपके YouTube चैनल की growth में thank you दोस्तों तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि default uploads क्या होता है और इसके क्या फाइदे हैं तो दोस्तों इससे क्या है default upload settings में जाके करना होता है और इससे हमारा बहुत जादा time save होता है और ये settings करनी वैसे भी यूट्यूबर के लिए और YouTube चैनल ले बहुत ज़ जब आप अपने YouTube चैनल में होते हो ठीक है जैसे कि आप ये चैनल देख रहे हो अब यहां पर आप जब ऊपर जो आइकन आ रहा है हमारा यहां पर क्लिक करेंगे तो यहां पर आप जाईए YouTube studio में तो जब आप अपने YouTube studio में क्लिक करोगे तो क्लिक करने के बाद यहां पर आ Settings पर क्लिक करने के बाहर जैसे कि आप देख सकते हो इहां पर कई सारे options आ रहे हैं default के तो यहां पर upload defaults को option आ रहा है इसके हम करेंगे click अब upload defaults क्या है और उसके क्या फायदे है यह मैं आपको बतानुगा तो इसके लिए मैं आपको अपने main channel पे लेकर जाता हूं marketing fundas के हमारे channel पे तो दोस्तों देखिए जैसे कि यह मेरा channel है marketing fundas का जहां पर आप videos देखते हो तो यहां पर आप देख सकते हो upload defaults के अंदर तीन त इसमें पहली जो आपकी basic info की setting है जब आप video create करते हो आप video upload करते हो तो वीडियो upload करने के बाद आपको उसके title description वो उससे वीडियो upload करने के बाद आपको public करनी है private रखनी है unlist रखनी है क्या करना है वो और tags जो की बहुत important होते हैं अगर आपको अपनी video searches में लेकर आनी है ठीक है तो क्या होता है आप अपने YouTube channel में बहुत सारी information अलग अलग videos डालते हो तो उसमें title जो होता है title क्या हो गया जैसे मैं आपको दिखाता हूं एक अपने YouTube channel पे गए और यहां पर YouTube channel पे जाने के बाद मैंने डाला like marketing fundas मैंने हैं पर डाला है यहां पर मैंने अपने channel सर् अब यह जो आप देख रहे हो इस इस टाइटल ठीक है और यह नीचे आ रहा है वो description तो हर वीडियो का जो टाइटल है उस्तों वह होता है अलग तो टाइटल जनरली बाइट डिफॉल्ट नहीं रखा जाता है विए हर वीडियो का टाइटल अलग होता है कई बारी लोग कुछ portion टाइटल का लाइक को एकर सिरीज चल रही है तो उसमें आप फिक्स रख दोगे की गूगल एड सिरीज और आगे का टाइटल आप बदल ब लेलिस्ट ठीक है और बहुत सारी इंफोर्मेशन जो कि आप description में हर वीडियो में देना चाहते हो वो आप यहां पर डिफॉल्ट अप्लोड डिफॉल्ट के अंदर डाल देजे ताकि आप चाहें दस वीडियो डालो पांच वीडियो डालो एक वीडियो डालो हजार वीडि तो description डाल दो जब आप वीडियो अप्लोड करके रख लेते हो तो जरूरी नहीं होता कि आपको उस वीडियो को उसी टाइम पब्लिक करना होता है तो आप प्राइवेट या अनलिस्ट करके रख सकते हो ताकि उस वीडियो को जिस जब भी आपको अप्लोड करना है उस आपना चाहो और उसके बार कुछ टैग जन्रली हर वीडियो के टैग्स तो आपको खुदी बनाने पड़ते हैं पुरी आरेंडे रिसर्च करके और कैसे बनाया जाता है कैसे सारी सेटिंग्स करी जाती है उसके ओपर भी आगे वीडियो आने वाले ताकि हम आपको परफेक बार बार मेरे को हर वीडियो में अप्लोड करने की लगाने की जरूरत नहीं है तो यह कुछ अप्लोड डिफॉल्ट शेटिंग्स हैं जो जरूर करके रखेगा चैनल में इससे आपको बहुत जादा बेनिफिट मिलेगा और टाइम सेव होगा हर वीडियो में अब एडवा उसको दे रहे हो बर स्टेंटर यूटुब लैसेंस की आप ही यूज कर पाओगे तो यह आपको देखना है कौन सा करना है आपको कोई कैटिगरी स्पेसिफिक करनी है क्या आप एडवांस जो आप यहां से करके रख सकते हो ठीक है यहां पर लेंगवेज का अगर आपको यह तब ही आप मैनेज कर पाओगे जब आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा तो उसमें आप बता सकते हो कि आपको ओवरले एड्स मतलब जब यूट्यूब आपके चैनल की वीडियो देख रहा है आपकी वीडियो देख रहा है कोई तो उस दौरान आप क्या चाहते हो आपकी वीडियो के ओपर स्कॉंसर कार्ड जाएं स्किपेबल वीडियो जाएं कौन सा फॉर्म है टाइप टाइपस ऑफ एड्स ठीक है डिस्प्ले जो आएड है वो तो आए गई आएगा है बाकियों को आप चूज कर सकते हो ठीक है और यहां पर यह सब चीजों की सेटिं चैनल की जो जरूर कीजिएगा और इससे क्या होता है कि आपका टाइम भी बहुत सेफ होता है और इससे आपको कि अगर बेसिक सेटिंग सही है तो आपको आगे चल की फीचर में दिक्कत भी नहीं आती तो उमीद करता हूं आपको डिफॉल्ट अप्लोट्स या अप्लोट इस वीडियो में हम विसकस करेंगे एक ओवर्व्यू लेंगे यूट्यूब के एकाउंट की और यूट्यूब के चैनल की सेटिंग्स के बारे में दोस्तों दो तरीके से आप सेटिंग्स कर सकते हो चैनल के चैनल के ऊपर और एक आपके प्रोपर यूट्यूब एकाउंट तो दोस्तों ये दोनों ही सेटिंग्स आप लोग उपले जाना इसलिए जरूरी है विकॉज अगर आप इक यूट्यूब चैनल चला रहे हैं करेंगे दोस्तों तो यहां पर देखिए यहां पर हम्हाँ गए सेटिंग्स theatre चैनल टो आप लेवल ंवडियों और अगर हमें अडट करना है तो इसकोन je जैसे कि हमने आपको बताया था कि ख्लेक करते हैं अधर चैनल स्टेटिस फीचर कि बहुत सारी चीजें हमारी मोनेटाइज होती हैं, बहुत सारी चीजें हमारी नहीं होती हैं, वह यहां से हम देख सकते हैं, आप देखे हमारे इस चैनल में ज्यादादर आलमुस्स सारी चीज़े एनेबल हैं तो दोस्तों अब हम यहाँ पर आगे और आपको सेटिंग्स दिखाते हैं अब यहाँ पर आप देख सकते हो क्रिएट अनुउच अगरमर्गिटिंग कर ना चाहता हूं तो यहाँ पर भी शीरिस के इंदर वीडियो आईंगे ऑई आ चुके हैं बट ओवर लेना बहुत ज़ादा ज़रूरी है कहां पर किस सेटिंग का क्या रोल है कि और यहां पर आप देख सकते हो यूग चैनल आइडी यह बहुत काम आती है जब हमें एकाउंट लिंक करने होते हैं Google Ads से एकाउंट लिंक करना है एनेटिक से एकाउंट लिंक करना होता है YouTube का तो इसकी हमें जरुवत होती है कस्टम URL दोस्तों बहुत जरूरी है जैसे मेरे जो कस्टम URL मार्केटिंग फंडाज है जो वेरे चैनल का नाम है वही तो तो कस्टम URL बनना बहुत ज़रूरी है और कस्टम URL आप अभी बना सकते हैं जब आपके 100 सब्सक्राइबर्स है ठीक है आप आगे बढ़ते हैं अब मूव चैनल तो मूव चैनल तो यहां से आप कर सकते हो डिलीट चैनल दोस्तों इधर बिलकुल भी मताना विकॉज यहां पर गलती से डिलीट होगा है सारी मैंने चली जाएगी ठीक है तो यह नहीं करना है अब यहां पर यह हम एडवांस सेटिंग्स पर आ गए थे एका सेटिंग्स आपको कुछ चैंज करनी यहां पर क्लिक करक्कर्ले कर सकते हो और यहां पर मैंबरशिप गेंड यूट्यूब प्रीमिम अगर हमें करना है यहां पर जाकर आप उसके सकते हैं अगली नोटिफिकेशन's के ओपर तो जो नोटिफिकेशन साहते हैं हमारे पास तो तो इसमें से कॉंसे नूटिफिकेशन्स on रखने और off करने हैं यह कई बारी हम बड़े confused होते हैं तो जो आपको नूटिफिकेशन्स रखने हैं हटाने बंद करने वह आप यहां से कर सकते हो इसको invidio इनफो कार्ट यह यहां पराप सब्सक्राइबस की उपर आप देख सकते दोस्तो प्लेलिस के अउपर प्राइब तो तो अगर आपको यहुआं से कर सकते होना अगर हमेंação करना है तो वात्षों TV अगर आप अगर प्रइवी और यूट्यूप के यूट्यूब के दूर लें तो इस agency कर सकते हैं इस ना चाहते खरेऊ göra अब बिलिंग अन्पेमिंट के उपर जाना है तो यहां से आप शेटिंग के जा सकते हूँ ठीक है। यहां पर आप सेटिंग्स का यूज कर सकते हो एडवांस सेटिंग्स जیसे कि मैं आपको दिखाई चुगा था एडवांस सेटिंग्स के अंदर है ढ़ांस सारी सेटिंग्स हमारे पास है यह अंzekा इकवत सारी सीटिंग्स हैजिनका कभिनव को यूज आएगा अब हम बात करते है channel settings के ऊपर तो जैसे हम यह आइकन के click करेंगे अब हम यॉर channel के ऊपर जाएंगे और यॉर channel के बात YouTube Studio पर जाएंगी जैसे हम YouTube Studio के उपटे गई दोस्तों यह विदो यह यूटूब से उख सकते हैं चैनल सेटिंग के अंदर जब हम आये तो यहां पर देखी एक होती जनरल सेटिंग तो जनरल सेटिंग के अंदर आप गेख सकते हो आप करंसी अपने हिसाब से चूज कर सकते हो आपको कौन सी करंसी आप डिस्प्ले करनी है तो यहां की डिफॉल्ट चैनल की सेटिंग हो सकते हो है कि इसका अप्सकूंड क्यों इसके अलावा आप सेटिंग तक इसनument कूर्पा का रूल कि एईन ऐक में चैनल और किस आठी आप का एकाउंट गूगल और निंग गांए से लिंक करते हो। एस पर आता है द्रेंडिंग होता है जो आप कभ़ी सब्स्क्राइब बटन या ऊपर मलत देखते हो। कर देखते मिल रोगों दिखते हो और तक यह यहां से आप अपनी प्रेंटिंग का यह उप्शन यूज कर सकते हो लगा सकते हो ठीक है फीचर्ड क्वालिटी के बारे में यहां पर आप दिख सकतो डिफॉर्ट फीचर्स अमरे एनेबल हैं इन में अगर आपको कुछ करना है यहां से सारी सारी चीज आप मैनेज कर सकते हो तो दोस्तों यह इंपोर्टन सेटिंग आपको पता होनी थी है ताकि आप इनको यूज कर पाओ अपलोड डिफॉर्ट जैसे इसके उपर मैंने अलक्स एक वीडियो पहले से बना रखा है तो अपलोड डिफॉर्ट में जैसे मैंने बताया था कि बार बार आपको हर वीडियो के नदर कुछ चीज़े जो डालनी होती है वो ना डालनी पड़े तो कुछ टाइटल टाइट कि जब वीडियो आप अपलोड करें इसको पॉप्लिक रखने प्रैविट रखने है वहां से कर सकते हो ठीक है इस तरीके से कुछ टैक्स भी आप अपने इंपोर्टेंट पहले से रख सकते हो क्योंकि यह जो अप्लोड डिफॉल्ट सेटिंग्स है यह हर वीडियो में आप पर चूज कर सकते हो ऐसे बहुत सारी और चीज़े हैं जो एडवांस सेटिंग्स में आकर कर सकते हो परमीशन के उपर है कि हमने किस-किस को परमीशन दे रखी है जैसे मार्केटिंग फंडासी जो मेल डी है और हितेश गुपता की मैनेजर है इस तरीके से आप किसी और को की रूपर आप किसी को देरा कर सकते हो और यहां पर आप देख सकते हो दोस्तों तो यहां पर आप देखिए कम्निटी का तो सेक्षन है तो इसको अगर आप यूज करना चाहों यहां पर सेटिंग मॉडरेटर्स एप्रूब यूजर्स कुछ लोग यूजर्स होते हैं जो माली जी बैट कमेंट्स या कुछ गलत चीजें कर रहे होते हैं तो उनको अगर आप हाइट करना चाहते हो हाइट कर सकते हो इस तरीके साथ चीजे को मैनेज कर सकते हो अगर कोई वर्ट जिनको आपको ब्लॉक करना है उनको आप यहां से ब्लॉक कर सकते हो ठीक है ब्लॉक लिंक्स अगर आपको को लिंक्स ब्लॉक करने हैं उनको कर सकते हो ठीक है तो इस तरी वीडियो ये वाली वीडियो आपको कहीं ना कहीं help करेगी ठीक है तो दोस्तों पूरा देखिएगा और एक सेटिंग को करके और पढ़के देखिएगा ताकि आपको उसके बारे में समझ में है तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे community tab क्या है उसके फाइदे क्या है और आप community tab से कैसे connect हो सकते हैं अपने members और अपनी community से दोस्तों बहुत ही important वीडियो है प्लीज देखिएगा और इसके benefits को समझेगा और इसका future में use कीजिएगा तो दोस्तों community tab है क्या देखिए मैं इसमें ये वाला जो हमारे demo account है ये भी दिखाऊंगा तो जब जैसे कोई person नया account बनाता है तो यहां पर देखिए आपके पे account में community का option नहीं है तो अब जब आपका जो YouTube account है उस पे लोग engage होना शुरू हो जाते हैं आपके सब्सक्राइबर्स बढ़ने शुरू हो जाते हैं तो आपको community का जो ये feature है ये available हो जाता है अब community tab क्या है वो समझते हैं community tab पे आप क्योंकि हमारा marketing फंडास का चैनल है लोग को मरें से मिंगे जोते हमारी वीडियो देखते हैं तो हमारी अपनी community बन गई है हमारे अपने members बन गए हैं तो हमें YouTube ने हमारी performance और चैनल को देखते हैं सब्सक्राइबर्स को देखते है हमें community tab को option दिया अब community tab के हमें क्लिक करते हैं और जानते हैं इसमें क्या-क्या है तो दोस्तों community tab में जैसे कि आप देख सकते हो कि यहां पर community है क्या community वो सब्सक्राइबर्स हैं वो members हैं जो हमारे चैनल पे सब्सक्राइबर्स हैं और जो हमारे चैनल से जुड़े हुआ है दोस्तों Community Tab इतना अच्छा फीचर है जो YouTube ने हमें दिया है इससे हम अपने members के संग, audience के संग, personal level पर connect हो सकते हैं हम उनके संग videos, polls, image और बहुत सारी चीज़ कर सकते हैं अब Community Tab में मैं आपको दिखाता हूं वो important बाते बताता हूं जो हम कर सकते हैं तो उसके लिए मैंने कुछ points प्रिपेर करें साथ के साथ वो भी आपको दिखाऊंगा आप देखों दोस्तों देखें जैसे कि provide information पहला point है Community Tab का कि हम information और update प्रोवाइट कर सकते हैं अपनी community members को वो देखें कैसे अब जैसे कि आप यहां देख सकते हैं दोस्तों कि अभी मैंने एक recently यहां पर एक अपना वीडियो डाला playlist डाला तो उसमें मैंने लोगों को बताया कि हमारे चैनल के ऊपर अब फ्री और फोस्त गूगल एड्ज मार्केटिंग सीख सकते हैं beginner to advanced level और उस पर आप देख सकते हैं कि लोगों के पास अपडेट और information पहुंच रही है कि हम क्या करने वाले हैं और किस तरी और वो लोग इस चीज़ के सांग एंगेज हो सकते हैं ठीक हैं दूसरा दोस्तों use polls for maximum engagement with your audience and members अब polls क्या है वो देखते हैं दोस्तों यह आप देखिए इसको हम click करते हैं पोल अब पोल में क्या होता है मान लीजिए मैं यहां पर कुछ पूछता हूँ अपने members से कि मेरे को कौन सी series launch करनी चाहिए upcoming month में जो next month आ रहा है मैं SEO के ओपर advanced series ल तो मैं यहां पर पूछ सकता हूँ यहां पर मैं उप्शन दे सकता हूँ कि SEO पर affiliate पर किस पर हो चाहते हैं तो दोस्तों जो हमारे subscribers होते हैं वो हमारे guidance वो हमारे well wishes होते हैं because वो हमें actual में बताते हैं कि मार्केट में क्या demand है किस तीस को लोग पर जादा पसंद कर रहे हैं त तो जहां पर जो लोग मेरे को सब मान लीजिए मेरे को हजार लोगों ने मेरे संग इंट्रेट कर रहा हूं उन्हें बताया maximum 60% से जादा लोगों ने चूज कर रहा मान लीजिए SEO तो मेरे को clear indication मिल गया है कि अब मेरे को स्रीज लेकर आनी चाहें वो SEO की लेकर आनी चाहें तो या फिर हम लोगों से कुछ engagement questions या चीजे कुछ knowledgeable facts और मिच वगार के बारे कोच सकते हैं उनकी राय ले सकते हैं ताकि वो भी engaged हूं तो इस तरीके से हम polling कर सकते हैं जो भी engagement के लिए अपनी community अपने members अपने subscribers से engagement के लिए one of the best चीज है जो आपको करने चाहिए आप दोस् इसरा जो हमारा point है notify your members about upcoming launch and promotion तो उसका जैसे कि हम यहाँ पर देख सकते हैं मैंने कुछ देर पहले यहाँ पर डाला hello friends मैं 22 June के बाद LinkedIn की marketing series launch करने जा रहा हूं जिसमें आप complete LinkedIn marketing सीख सकते हो from basic to advanced तो आप जो लोग मेरे channel पर आएंगे तो उनको इस बारे में अगर हो community मेरे page section पर जाते हैं वो उनके उनको उसके बारे में पता लगता है उनको notify होता है कि हाँ मैं कोई चीज launch करने वाला हूं कुछ upcoming series लेकर आने वाला हूं या मैंने तो it depends आपका business क्या उसके हिसाब से आपको किस चीज का channel है तो आप लोगों को pre-launch promotion से upcoming होने वाली चीजों के वारे बता सकते हैं ताखी लोगों में curiosity रहे और वो जैसे आप चीज को लेकर आओ वो उसके ओपर reactions दे उसको देखें और वो लोगों को engage करें तो इस चीज का आप ध्यान रखेंगा और दोस्तों यहां पर जैसे कि आपके स्क्राइबर से कम्यूंटी मेंबर को ही हम उनके इंटरेट कर सकते हैं और उनके संग एंगेज हो सकते हैं आप दोस्तों फिफ्ट पॉइंट है हमारा you need to be active अब जैसे कि आप लोगों को बताया जाता है कि हमें अपने यूट्यूब चैनल पर कंसिस्टेंट रहना चाहिए एक्टिव रहना चाहिए तो वैसे ही जो हमारा यह कम्यूंटी टैब है आपका आपके चैनल पर उस पर आपको रेगुलर अपने ओडियंस के सर्व कभी कुछ शेयर करना चाहिए कुछ इंट्रस्टिंग पूचना चाहिए कुछ इणिफॉर्मेशन देनी चाहिए पोलिंग करानी चाहिए और लोगों का ट्रस्ट विल्ड होता है आपके ओपन और दोस्तों यह जो मैं आपको चीज बता रहा हूँ, यह हर जगा आपको काम आएगे, आपके चैनल में भी, कि अगर आप consistent हो, आप अच्छी information दे रहे हो, और आप active हो, regular basis पे, तो लोग आपके संग जादा जुड़ेंगे, और चैनल भी आपको growth देता है, इस चीज का जरूर धान रखेगा चाहे हो community tag हो, चाहे हो आपको YouTube channel हो, अब दोसो last but not the least, जो हमारे members है, जो हमारी audience है, जो हमारे संग जुड़ चुकी है, ठीक है, वो असली लोग है, जो हमें suggestions दे सकते हैं, जो हमें feedback दे सकते हैं, जो हमारे true, सच में वो हमारे critics हैं, गलत अगर हमारे कुछ चीज आ रही है, या लोगों को समझ में नहीं आ रहा है, या कुछ problem हमारे channel में आ रही है, तो वो सही आपको जवाब देंगे, guidance देंगे, वो हो सकते हैं, हमें लगे critics हैं, कम या निकाल रहे हैं, नहीं, मगर दोस्तों, ऐसे लोग भी important होते हैं channel लिए, जो आपको time to time correct करें, और उसके basis पे आप improved भैतर चीज़े लेकर आओ, उसमें आप ही का channel grow होगा, और वही लोग हैं, जो हमारे supporters हैं, जो हमारे संग जुड़े हैं, हमारे channel को grow कर रहे हैं, हमारे को grow कर रहे हैं, तो दोस्तों, अपनी community, अपने members को कभी मत भूलिये, उनके संग engage रही है, क्योंकि बही ताकत हैं जो हमारे channel को grow करते हैं, तो दोस्तों, community tab का ये use है, पाइदे हैं, और इस पे regular आपको रहना है, और इसका पूरा आपको फाइदा उठाना है, और अपने audience को भी आपको benefit देना है, थैंक्यू दोस्तों, उमीद करता हम संग में आया होगा, तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, perfect तरीका एक वीडियो अप्लोड करने का आपके channel पे, दोस्तों, अगर आपका YouTube channel है, आप एक YouTuber हो, और आप अगर वीडियो सही से अप्लोड नहीं करते हैं, या उसमें कोई कम्याश होड़ते हो, या जो सही तरीक हैं, जो protocol से उनको follow नहीं करते हैं, तो आपकी वीडियो पे views भी कम आएंगे, growth भी कम होगी, तो इसलिए मैं आपको सही तरीका बताने जारों, इस वीडियो में वीडियो अप्लोड करने का, उसमें किन बातों का ध्यान रखना है, कौन से ज़रूरी हैं, और साथ मैं ऐसी tip 6 बताऊंगा, ताकि उससे आपके चैनल को और आपकी वीडियो को बहुत जादा फायदा होगा, तो ये वीडियो सबसे important वीडियो में से एक है, इस पूरी series की, तो पूरा अंत तक देखिएगा दोस्तों, तो दोस्तों, जैसे कि आप अभी अपने YouTube चैनल पे आजाईए, और YouTube चैनल पे वीडियो अप्लोड करने के लिए, यूट्यूब स्टूडियो पे आप क्लिक करें, यहां से भी क्लिक कर सकते हैं, और यहां पर आके उपर टॉप में यहां पर भी आप क्लिक कर सकते हो, पहले classic studio को option आता था, बट classic studio जो है, अब वो बंद होने जा रहा है, तो अब YouTube studio जो नया वर्जन है, इसके उपर ही काम हुगा, तो जैसे हम अब यहां YouTube studio के उपर क्लिक करेंगे दोस्तों, तो यहां पर क्लिक करने के बाद हम आ जाएंगे अपने dashboard में, जहां से हम वीडियो को अप्लोड करेंगे, तो जैसे हम यहां upload वीडियो पर क्लिक जाएंगे बिल्कुल लेटेस्ट तरीके से आपको, तो यहां पर आपको वीडियो अप्लोड करना है इधर दोस्तों, तो यहां पर क्लिक करते हैं, सेलेक्ट फाइल पे, और हमारे desktop में जाके कोई फाइल चूज कर लेते हैं भी dummy के लिए, ताकि हम आपको इस चीज को करना ना बता आपकों प्रैक्टिकल लेवल पर, जोस्तों कोई वीडियो चूज करते है अभी तो एक छोड़ा जब वीडियो चूज़ कर लेते हैं और सेलेक्ट करते हैं और फाइल को अप्लोड करते हैं तो दोस्तों यह हमने डमी के लिए एक वीडियो अप्लोड करने के लिए यहां पर लगा दिया है तो यहां पर देखिए अप्लोडिंग वीडियो प्रोसेस में आ गया है अब यहां पर यह मेजर स्टेप्स हैं जो मैं एक एक करके आपको बताऊंगा और जो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा दोस्तों आप यहां पर होता है और डिस्क्रिप्शन क्या होता है यह मैं आपको दिखाता हूँ पहले तो मैं जैसे आपकी वीडियो से सर्च करता है या आप वीडियो देखते हो तो माली यह एक मेरी वीडियो है दोस्तों SEO के ओपर सर्च इंजन टुटोरियल है इसको लोगों ने काफी परसंद क यह एक टाइटल है सर्च इंजन अप्टिमेजिशन कम्प्लीट कोर्स वीडियो के कॉंटेंट से और यह एक कीवर्ड भी रोल प्ले करते हैं कि लोग इस तरीके से चीज़े सर्च करते हैं तो देखिए फेस्बुक मॉनिटाइजेशन का है तो उससे रिलेटेड मैंने टा प्रिप्शन और बहुत सारी चीज़ें सब बताऊंगो आपको कैसे सेट करना है तो जब हम वीडियो अप्लोड करते हैं दोस्तों यह देखिए आगया प्रोसेसिंग एस्डी वर्जन एस्डी कम्प्लीट तो यह वीडियो कम्प्लीट हो चुकिए 6 मिनिट की कुछ वीडि प्रादी है तो दोस्तों अब यहां पर क्या है हाव टू में पर्फेक्ट अब तो इधर जो हमारा टाइटल हमें बनाना है वह हमें सोचना है तो लाइक हम यहां पर कर देते हैं हाव तो मेक चैनल डिस्क्रिप्शन यूट्यूब चैनल डिस्क्रिप्शन टुटोरियल 2020 तो दोस्तों यह मैंने भी डमीक लें आपर लिख दिया है टाइटल बट टाइटल आपको बहुत सोच समझके आरेंटी रिसर्च करके सोचना है कि कौन सा टाइटल आपको यूज करना है इन सब चीजों में आपको सब्सक्राइब करेंगे आप गूगल की मदद ले सकते हो यूट्यूब पे खुद आप जाके सर्च कर सकते हो कि जब आप आपको सब्सक्राइब करने के ताकि आपको आईडिया नहीं है तो आप आरेंडी रिसर्च करके चीज़े सर्च करके देख सकते हो लोग क्या कर रहे हैं आप से बहतर अच्छे कीवर्ज और टाइटल कर सकते हो ताकि आपका भी सर्च में आए और आपका भी वीडियो पर व्यूज वगरा आए ठीके दोस्तों उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना इंपॉर्टेंट एक थम्नेल होता है इन दोनों का डेडली कॉंबिनेशन ही है जो आपकी वीडियो कहां कि दोनाविट और हमने डिफॉल्ट Ϡ के बारे में बतायाँ था और हमने आपको बताया था कि कुछ चीजे आपको इस कर पहले ही अपने चेनल में जैसे कि क्योंकि差不多 क्या होता है, आपके चैनल के बारे में थोड़ा साब बताया होता है आपकी blessing होते हैं आपकी social media के link होते और आपकी other informations होती है ताकि लोग उन पे जा सके आपके बारे में और explore कर सके मगर description हर बार आप हर वीडियो में इतनी सारी लगाता डालोगे तो बहुत टाइम टेकिंग है टाइम भी बेस्ट होता है तो जो comment description है सारी वीडियो के लिए वह आप पहले से ही default में जाके रख दो जो कि हमने आपको सिखाया था बाकी एक चीज़ और बता दूं description में जो आपने by default डाल रखी है वह चीज़ अलग है मगर शुरुबात के डेट्सों से 200 characters आप जैसे title के अंदर क्या है 100 characters तक आप कर सकते हो मगर सबसे important होते हैं पहले 62-70 characters क्यों दोस्तों क्योंकि वह mobile पे desktop tablet सब जगा पहले 62-70 characters की highlight होते हैं और उनको आपको कैची बनाना है बहुत informative रखना है और ऐसे keywords यूज़ करना है जो लोग search करते हैं तो वह आपको ध्यान रखना है आप भले 100 characters की यूज़ कीजिए पूरे मगर पहले 62-70 सबसे important है इस बात का ध्यान रखीगा ऐसे description में आपको 5000 तक आप कर सकते हो जो characters की इसकी होती है एवन देख दिखा देता हूं मैं आपको कितना limit होता है देख से 200 characters होते हैं description के अंदर वह आपके टाइटल और जो आपनी वीडियो में दिया है उससे related matching होने चाहिए तो वह description भी बहुत समझ के इच्छे से बनाईएगा तो अब आगे बढ़ते हैं और settings दिखाते हैं इसके अंदर आपको बहुत सारी चीजे पहले वाले step के अंदर ही अब यहां पर जैसे क्या आप देख सकते हो दोस्तो प्लेलिस्ट अब प्लेलिस्ट क्या होती है दोस्तों एक चैनल के ओपर मालेजिए Google की वीडियो दे फेस्बूक की है Google Analytics की है LinkedIn की है YouTube की है Instagram की टिक टॉक की है तो बहुत सारी वीडियो थे अब 400 वीडियो पांसो वीडियो इस समय में में चैनल पर है अब कोई नया परसन आएगा तो एकदम कंफ्यूज हो जाएगा तो इसने प्लेइलिस्ट बना दी जाती है कि गूगल की जो 2020 की वीडियो मालेजिए 50 वीडियो थे तो मैं एक प्लेइलिस्ट बना दी गूगल एड्स टूटोरियल तो अब जो भी मैं वीडियो अप्लोड करूँगा गूगल एड टूटोरियल से रिलेटेड 2020 की वह मैं वीडियो अप्लोड करने के वक्त यहां पर सेलेट कर दूगा ताकि वह वीडियो और यहां कर दूगा ताकि वह वीडियो यह वाली वीडियो मेरी उस प्लेइलिस्ट में चली जाएगी और वहां पर कोई भी परसन जो पूरा कंप्लीट गूगल तो प्लेइलिस्ट में अपनी वीडियो डालिए जिस प्लेइलिस्ट से वह ठीक है अभी इसको हटाते हैं ओके समझ में आ गया होगा आपको आप दोस्तों यहां पर आते हैं जैसे कि अभी में एक जो कुछ महीनों पहले यूट्यूब के बहुत बड़ा जो लौ आया था यूएस से कोपा ठीक है प्रोटेक्शन तो यह बच्चों के ओपर आया था तो यहां पर आप यह मेंडिट्री हो गया हमें हर वीडियो में बताना कि इस वह बच्चों के लिए नहीं बनी तो अगर वह बच्चों के लिए बनी है तो उस वीडियो पर कुछ करते हो तो पैनलाइज भी हो सकता है और आपको दिक्कत का सामना भी करना पड़ सकता है तो वीडियो जरूर देखिएगा कोपा के ओपर ठीक है जिससे आपको क्लियर हो जाएगा कि आपका चैनल किस से रिलेटेड है किस रिलेटेड नहीं है अब एक चीज और मैं आपको पताना चाहता हूं दोस्तों कि अगर पूरा चैनल ही बच्चों से रिलेटेड है आपका तो पूरी सेटिंग में चैनल की में सेटिंग में जाकर आप कर सकते हो इस चैनल इस फॉर किड्स ठीक है अब यहां पर एज रिस्टिक्शन्स यहां पर आप डू यू वांट तो र सकते हैं यहां तो चॉर्दा पंदरा सोला साल के लोग भी देख सकते हैं कि अप्र तो इससलिए मेरे को यहां पर कुछ नहीं करना है अब आगे बढ़ते हैं अब यहां पर और और ओप्शन में जाते हैं झाहीं आप यहां पर आ गया दोस्तों देखिए प्रोमोशंस तो म description important tag is one of the most important things तो कुछ तो आप upload defaults में जो मैंने आपको बताया था keywords वो चीज़े जो लोग search करते हैं ठीक है अब लोगों को या YouTube को कैसे पता लगेगा मैंने किस topic के ओपर वीडियो डाली है वो किस से relate करती है तो वो tag जैसे Google में search keywords होते है ना जब Google में कुछ search करते हैं like digital marketing company in Delhi that is a keyword ठीक है तो वही समझ लिए YouTube के अंदर यह keyword है SEO का role play करता है आपके tags अगर सही है वो tag आप यूज करें जो लोग public search करती है तो आपकी वीडियो भी search में आएगी व्यूज में आएगी और उस पर व्यूज बढ़ेंगे तो माली जैवी जिसे मैंने description के ओपर बनाई थी ठीक है तो like मैं एक tag डाल देता हूँ what is YouTube चैनल डिस्क्रिप्शन ठीक है यूट्यूब इंपोर्टेंट सेटिंग्स ठीक है इस तरीके से अब यह tags है 500 करेक्टर सक में यूज कर सकता हूँ तो इस तरीके से आप अपने relevant tag और बहुत R&D research करके आप वो tags बनाएंगे और यहां पर फिर आप उन टैक्स को डालेंगे बिकॉस टैक्स बहुत important role play करते हैं आपके चैनल के और आपके यूट्यूब के growth में आगे बढ़ते हैं अब दोस्तों यहां पर language आपको select करना है तो यहां साब language select कर सकते हो ठीक है ठीक है आपको CC caption certification करना है तो आप यहां से कर सकते हो आप दोस्तों आगे बढ़ते है recording date and location अगर आपको कहा पर कब recording होई थी कब location होई थी किस location पर वह आप यहां पर कर सकते हो बट यह mandatory नहीं है इंडिस्ट्री डिपेंड करता है आपकी requirement है यह नहीं आगे बढ़ते है license and distribution आप क्या है दोस्तों अगर मैं standard YouTube license रखता हो तो यह कि मेरे पर ही है अगर मैं creative common attribution कर देता हूं select कर लेता हूं तो इस वाली वीडियो को कोई और भी use कर सकता है मेरे संग ठीक है तो मैं उनको वह दे देता हूं liberty तो आपको देख रहे हैं हम तो standard ही रखते हैं because अभी हम किसी को allow नहीं कर रहे है कि हमारा private content वह अपनी channel पर डाल अंबेडिंग क्या है मार्केटिंग फंडाज हमारी digital marketing की branding की आईटी कंपनी की website है अब देखिए यह हमारी website है तो हम digital marketing branding services भी देते हैं बहुत सारे brands को बहुत सालोस हम काम कर रहे हैं अब देखिए दोस्तों जैसे कि यहां पर यह वीडियो आ रही है यह हमने वीडियो के link दे रखे है Google Ads का अब मैं क्लिक करूंगा तो यह वीडियो यहीं पर यह प्ले होनी शुरू हो जाएगी that is an embedded link तो क्या है कि अगर मैंने यहां पर allow कर रखा embedded link तो मेरी इस वाली वीडियो का embedded link copy होगा और मेरा जो developer है यह मैं अपनी website के panel में जाके डाल दूँगा और यहां पर वीडियो होगी अब मैं इसको यहीं पर ही कोई भी मेरा visitor आके play कर सबता है होगी यूट्यूब पे play वहां अगर वीडियो काउंट होगा मगर वह मेरी website पर ही चलेगी तो वह embedded link से फायदा है ठीक है तो यह आपको अगर चाहते हो embedded link allow करने allow कर सकते हो publish to subscription feed and notify subscribers obviously इसको में रखूँगा ठीक है तो यह मैंने on कर दी है आगे बढ़ते है category मेरी education है तो इसके वह मैंने select कर रखी है अब दोस्तों यहां पर comments and ratings यहां पर आप कर सकते हो comment visibility allow all comments hold potentially inappropriate या फिर आप comments को सारे comments को hold कर देना चाहते हो पहले आप comments देखो फिर जिसको आप okay पर review करने बाद वही public में available display हो तो यह सब चीजें आपको करना है या आप disable comment कर देना चाहते हो तो वह भी आप कर सकते हो तो यह सिर्फ inappropriate comments होते हैं उनको हम review के लिए hold करते हैं तो फिल्टर सिस्टम होता है यूट्यूब की यूट्यूब को पता है किस तरीके के होते हैं तो काफी हद तक filter कर देता है inappropriate contents को comments को ठीक है यह हो गया दोस्तों अब यह देखिए हमने कितनी सारे आपको या पर पहली एक वीड यह बहुत मेहनत का काम है एक गंटे से ऊपर लग जाएगा अगर आप ठंग से एक चीज़ को सोब समझ के रेंटी रिसर्च करके एक वीडियो को upload करोगे proper अब आओ आप monetization में अब दोस्तों monetization में हम तब आ सकते हैं जब यहां पर हम कोई settings का तब कर सकते हैं जब हम monetization हमा हमारे चैनल में monetization enable है हमारे 4000 आर्स हमारा 1000 सब्सक्राइबर से सब कुछ बहुत पहले हो चुका है तो इसलिए हमारे on है monetization तो आब क्या है जब भी मैं कोई video upload करता हूं तो हमें बताना होता है कि मैं उसमें monetization on रखना चाहता हूं ठीक है on करके अगर done करूंगा मैं यहां प पैसा बनेगा और उसमें मैं हर वीडियो में यह भी देख सकता हूं कि किस वीडियो क्योंगी display ads में तो आएगा ही आएगा ठीक है मागर overlay ads sponsored ads skippable ads कौन सा format मैं चाहता हूं कि मेरी ads के ओपर चले ठीक है कुछ वीडियो होते हैं उसमें आप नहीं चाहते हो पब्रिक जादे तो यह सब आपके ओपर आप मानलो आप चाहते हो कि यह कुछ social cause के ओपर आपने वीडियो डाली है sensitive मुद्द है आप नहीं चाहते हो उसके ओपर monetization या ads है तो आप उसको off भी कर सकते हो ठीक है तो फिर आप off करके अगर done कर दोगे तो उसके ओपर ad नहीं आएंगे देख र आते हैं तो जब आप अपने formats वगएरा कर लोगे उसके बाद ठीक है अब location of video ads only videos longer than 10 minutes eligible for ads during video तो अब क्या होता है only videos longer जो videos 10 minutes से लंबी होंगे are eligible for ads during videos तो उन्हीं videos के बीच में ads आएंगी ठीक है यह भी आप देख सकते हो before video, during video, after video तो यह बहुत सारी चीज़े हैं जो आप पढ़िएगा समझीएगा दोस्तों अब हम आते हैं third ad suitability के उपर तो यहां पर आप देख सकते हो ad suitability does your video content title description or keyword contains any of the following why it is important to rate your video accurately तो inappropriate language ठीक है तो यहां पर आप light profile आप यूज बता सकते हो YouTube को कि आप ऐसा कुछ और है बट हमारे में ऐसा कुछ नहीं है इसलिए हम इदर कुछ नहीं कर रहे adult content है तो हम बता सकते हैं ठीक है किस से related है तो यह सब जो चीजे होती है दोस्तों हमें violation से गलत चीजों से इन सब चीजों से हमें बचाती है हमारा sensitive मुद्दा है तो हम यहां पर बता देते हैं ठीक है कि हम कि चीज के इससे क्या होता है दोस्तों कि YouTube को पता होता है कि कि की चीज से related content है वापर ads दिखाने नहीं दिखाने किसको दिखाना है नहीं दिखाना है तो generally लोग इस चीज के ओपर ध्यान पर देते हैं जिस वज़ासे उनको अपकी वीडियो में दिक्कत आ जाती है तो add suitability में जरूर आप ध्यान लगाईएगा और यहां पर देखिए keep it up the good work it looks like you have filled out this questionnaire accurately for previous videos as a result we are using your input when determined if your videos follow add friendly content guidelines तो यह हमें appreciate कर रहे हैं your input is helping our videos your videos monetize faster so you may earn money and save time requesting reviews तो यह देखिए हमारे चैनल को कितना अच्छा है आपर review मिला हुआ है क्योंकि हमारा खुद का content है हम खुद generate करते हैं quality content है और what informative education से related है थेक है बट जिनके other content होते हैं जिसमें controversy हो सकती है तो उनको इस बातों का ध्यान रखना है मैं बहुत ध्यान रखना है मैं आपको फिर बता रहा हूं ठीक है या फिर आप किसी का music use कर रहे हो तो आप चीजों को यहां पर करो कोई adult content कर रहे हो तो यहां बताओ तेक है बना आगे चलके बंद हो सकता है channel बंद हो सकते वीडियो रिस्टिक्शन आ सक्कियों और बहुत सब्सक्राइब कर दिया तो यह हमने कर दिया अब हम यहां पर क्लिक करते हैं video elements के उपर अब एड और end screen add cards end screen क्या होती है जो आपके वीडियो में जब आप पूरा वीडियो देख लेते हो ठीक है इसे हम इधर click करा हमने क्लिक करने के पादज दोस्तों हम end में चलते हूं यह देखिए हमारे यह यह आईकाट जो हमने लगा रख तो एंड़ स्क्रीन और आईकाट बहुत जादा हेल्प करते हैं तो जो एंड़ स्क्रीन होती है और यह जो i-card होते हैं वो बहुत जादा help करते हैं लोगों को यह हमें लगाने होते हैं लोगों को relative बत्तर रेलिवेंट उस मान लीजे आपका कोई वीडियो है जो दूसरे वीडियो से connected है तो आपने i-card में लगा दिया या i-card में आप लोगों को बता रहे हो कि मेरा यह वा आते हैं तो growth होती है आपके चैनल की और लोगों को भी confusion से आप बचाते हो ठीक है और बहुत सारी उनको अच्छे content यह relevant वीडियो उनको बताते हो तो कैसे end screen और i-card का use करना है यह सब मैं आपको बताऊंगा आने वाली वीडियो के अंदर ठीक है और यह बहुत important है visibility पे आते हैं ठीक है अब visibility पे save or publish private करना है अनलिस्ट करना है public करना है ठीक है तो जब भी आप अपनी वीडियो को upload करके रखो अगर उस time आपको public नहीं करना hand to hand upload नहीं क उसको आप अनलिस्ट कर दो या उसको private में रखो ताकि कोई उस वीडियो को जब तक आप upload ना करो तब तक कोई उसको देखना पाया और आप इसको schedule भी कर सकते है schedule का मतलब है कि आप मालेजे रात को आपको कोई 11 बज़े वीडियो upload करना है अब उस time आप जगे नहीं हो या available नहीं हो या किसी भी time तो आप schedule करगे date and time date और time डाल दो उस time की वीडियो अपने आप upload हो जाएगे तो यह सब चीजों का आपको ध्यान रखना है और जबी सारे points आप कर लोगे तो आप इसको करोगे save ठीक है तो जब आप इसको save कर दोगे या पर देखिए मेरी वीडियो upload होगी thumbnail हमारे पस नहीं था भी dummy के लिए thumbnail नहीं है मना इस तरीके से हम thumbnail बनाते है specific हर वीडियो की अलग तो यहां पर देखिए वीडियो मेरी upload होगे भी private में है और यह सारा को सारह दिखा रहा है तो इस तरीके से दोस्तों आप कर सकते हैं एक perfect तरीका मैंने आपको बताया है वीडियो अप्लोड करने का उमीद करता हूं आपको एक चीज समझ में आई होगी थैंक्यू दोस्तों तो दोस्तों आज यह जो वीडियो है यूट्यूब पर आप कैसे अपनी वीडियो उसको रैंक कर सकते हो और उन पे आप बहुत जादा बहतर तरीके से करके ट्रैफिक ला सकते हो व्यूवर्स को लेकर आ सकते हो दोस्तों यह वीडियो बहुत जादा इंपोर्टेंट होने वाला है कि यूट्यूब कैसे करो और इसमें के बहुत सारी फेक्टर्स होते हैं ऐसा नहीं कि कोई एक पर्टिकुलर चीज आप कर दोगे तो बहुत भ कर पाऊगे तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं तो जो हमार इसके लिए मैंने दोस्तों एक शीट निका लिए पॉइंट्स भी बनाएं और फिर आपको करके समझाओंगा और उन्सी ड्रेलिमेंट चीजों को दिखाऊंगा तो वो शीट को मैं पहले आपके सामने कर लेता हू कर दोस्तों एक बात और बताना चाहूंगा कि जैसे गूगल दुनिया का सबसे बड़ा सर्च इंजन है जहां पर लोग चाते हैं कि उनकी वेबशाइट रहें के अंदर आए वैसे यूट्यूब भी एक सर्च इंजन है गूगल के बाद यूट्यूब का ही नंबर आता है अगर आप कॉलिटी कॉंटेंट की बात करो कोई भी चीज़ सीखनी है वीडियो हो कॉंटेंट हो तो लोग यूट्यूब का बहुत ज्यादा यूज़ करते हैं हर डिरिश्टी के अंदर तो इसलिए ये वीडियो आप सब के लिए बहुत जरूरी है इसको अंच तक देखे करना और अपने प्रेक्टिकल इसको इंप्लिमेंट करना आपकी रैंकिंग और एस यो बहुत भैतर हुगा तो दोस्तों सीट ओपन कर लेते हैं तो दोस्तों यह दस पॉइंट में जो सबसे पहला पॉइंट है जो है टॉपिक एंड पॉंटेंट रिशर्च दोस्तों हजा करते हैं तो क्यों कि वो चुपिक करते हैं और तो क्सक्रेश करते हैं उसके बैसिस पे अगर अगर आप Oliva क्रेंट बना रहा हूं या जो में चीज़ोंगत कर रहा हूं या जो माला कार रहा है आ प्रकरणािए और वूपिक इन बगल दोस्तों अगर आप सही से आर एंडी रिसर्च नहीं करेंगे क्या है कि हमारे यहां पर आर एंडी रिसर्च का कल्चर थोड़ा कम है जो किसी भी इंडर्स्ट्री में बात करने बड़ अगर आप एक यूट्यूबर हैं आपको एस्ट आपकी वीडियो चैनल को रेंक कर आओगे जिसको दुनिया देखेगी जिसको दुनिया पसंद करेगी तो दोस्तों इस टॉपिक एंड कॉंटेंट रिसर्च को कभी भी हलके में मत लीजेगा यह सबसे पहला और बेसिक क्योंकि वाकी की सारी चीज़े बात में आएगी पहले आएगा रिसर्च रिसर्च ट् दूसरे पॉइंट के ओपर तो जब हमने बात करी रिसर्च की तो वह होगा कैसे होगा ऐसे दोस्तों जो भी आपका नीश है जो भी आपका इंडुस्त्री है मार्केट है आपको उन पर ट्रैक करना उन पर नजर बनाए रखना और वह क्या कर रहे हैं क्या मार्कित में चल कोई चीज में बदलार आवाया कुछ भी जो मार्कित में हैं और रिसर्च के बात जलब आपपना अपना content बनाओगे content बनाना भी तो होता नो तो रिसर्च अगर अच्छी है topic की content की market की industry की computers की तो जब आप वो script बनाओगे जो आपको वीडियो तयार करनी है उसमें बहुत ज्यादा professionalism होगा आपके पास बहुत अच्छे creative thoughts होगे और आपकी रहा बहुत असान हो चुकि क्या बनाना है और कैसे launch करना है ठीक है क्योंकि यह दोनों points जो पहले दोनों points है इसके ओपर बहुत ही कम YouTubers हैं जो work करते हैं ठीक है क्योंकि हम सबको लगता है कई बार कि हम बैचते हैं हमारा content बैचते हैं और हमसे बढ़िया तो कोई नहीं है मगर ऐसा नहीं है मगर आपको करना पड़ करके आता है उस पर दुनिया देखती है वो लोग इन दो चीजों के उपर सबसे जादा काम करते हैं तो आपको इस बाता ध्यान देना है ठीक है दोस्तों आप हम दोस्तों बात करते हैं तीसरे point के बारे में जो की है keyword research for title description and text तो दोस्तों title description text क्या है और keyword research कैसे कर सकते हो व जाता हूं यहां पर तो यहां पर मैं open कर लेता हूं इधर यहां पर तो दोस्तों title क्या है यह जो आप title देखे हो लाइक मेरी वीडियो जो आ रहे है इस्टू टूटोरियल पर बिगनर स्टेप बाइस्टाइब यह ताइटल है और यह नीचे जो आप देखे हो यह description है तो यह जैसे कि आपने देखा तो अब जो title है और आपका जो description है इसके ऊपर किस तरीके से आपको work करना है और research करना है वो मैं आपको बताता हूं दोस्तों पहला क्योंकि एक बात तो ध्यान रखेएगा लोग नहीं जानते कि आपका channel क्या है ठीक है और वहां पर क्या उनको वीडियो मिलेगा जो आपने डाला है लोग क्या करते हैं उसे related keywords के ऊपर research करते हैं ठीक है तो मैं देखते हैं ढूनते हैं तो आपको पता करना ह कि कौन से ऐसे keywords हैं जिसके ऊपर आपके topics से related जिसके ऊपर public search कर रही है देखना बसंद कर रही है तो उसके लिए तो है दोस्तों YouTube माल लीजे मैं SEO के ऊपर video डाल रहा हूं ठीक है SEO tutorial के ऊपर डाल रहा हूं तो मैं एक YouTube का platform use कर सकता हूं लाइक में डालता हूं SEO course तो यहां पर देखें सजेशन में आगए SEO course in Delhi SEO course for beginners SEO course for beginners in Hindi SEO course is online free तो इस तरीके से मेरे को बहुत सारे suggestions यूट्यूब के platform से ही मिल जाएंगे जो कि auto suggest में आ रहे हैं तो यहां से मैं अपने titles और description में जो use करूंगा keywords phrases तो इसका हमको ध्यान देना है एक तो यह तरीका है जैस सर्च कर सकते हो ठीक है जो कि आप title description और टैक्स में डालोगे ठीक है और दोस्तों एक तरीका है Google आप Google पर ही में सर्च कर लेता हूं SEO tutorial अब SEO tutorial डाला जोस्तों मैंने तो यहां पर आ गए in Hindi for beginners in Hindi 2020 ठीक है और बहुत सारे यूट्यूब अब मालो मैं यहां पर Google पर सर्च करता हूं मैं Google पर सर्च करता हूं तो यहां पर मेरे को results भी दिखाता है कितना popular keyword है उसके अलावा यह होते है Google auto यहां पर सर्च आगे इसको Google suggest कहते है यह auto search कहते है प्लस इसके आप दोस्तों देखो SEO tutorial in Delhi डाला तो देखे मेरा वीडियो भी यहां पर suggestion में इधर आ रहा है ठीक है तो यहां पर एक तो हो गया यह आपका auto suggest Google के थूर आप auto suggest का यूज कर सकते हो प्लस दोस्तों यह होते है LSI keywords इसके ओपर भी मेरे वीडियो चैनल में है तो LSI keywords में बताते हैं कि और किस तहीं की keywords के through लोग search करते हैं तो जैसे कि आपने देखा एक होता है दोस्तों Google keyword planner तो व Google keyword planner का मैंने यूज बता रखता है वो टूल के through भी आप exact traffic पता कर सकते हो हर मंग किस keyword पर कितना search आ रहा है तो यह चारपन चीजे हैं जिनका यूज करके आप पता लगा सकते हो कौनसे keywords आपके लिए best रहेंगे जो कि आप title description tags में use कर सकते हो ताकि public उन keywords को सब search करे तो आप आपने fourth point के ओपर जो कि यह दोस्तों keep regular tracking on video and keyword ranking like which type of videos and content more liked and watched by audience इसका मतलब मैं आपको समझाता हूँ तो इसके लिए वापस चलते हैं यहां पर और यहां पर मैंने यह open कर रखा इधर एक वीडियो दोस्तों जैसे मैं अभी अपने चैनल में हूँ ठीक है और अपने चैनल के अंदर एक वीडियो मैंने कुछ जिन पहले डालाता जो यह Facebook पिक्सल यह उपर तो उस वीडियो को आपका जो यूँट्शी स्टूडियो है यहां पर जरूर हमेशा ट्रैक रखे आपके वीडियो की जो कश्राइं थी इसकह दूर्स वस्क्राइबर कितने आ रहे है वहाँ पर audience retention कैसे हो रहा है तो audience retention भी बहुत important होता है कि कितना percent लोग आपको पता है इस वीडियो पर इतने वीडियो आए तो इतने लोग अगर लोगों ने वीडियो करा तो हर एक average इतना देखा गया और इतने percent लोग तो वीडियो देखी रहे है तो वह आप देख सकते हो य यूट्यूब के थुझा जादा सर्चित में आरहे है प्लेइस के थूझा तो इस तरीके से आप यहाँ पर likes में इस देख सकते हो, रियल टाइम देख सकते हो उस वीडियो पर लाज्ट 48 आर्च में कितने लोग उस वीडियो को देख रहे हैं, प्लस आप उस वीडियो का ग्रैफ देख सकते हो, और उसके अलावा यह तो अगर आपको स्पेसिफिकली रीच देखना है, तो यहां पर आप इंप आप देख सकते हो, लोगों का इंगेजमेंट कैसे हो रहा है इस वीडियो के ऊपर, और अगर आप अपनी वीडियो पर रखोगे, तो आपको पता लगेगा कि कौन सी वीडियो का जो कॉंटेंट है, मेरी चैनल में ज्यादा पसंद करा जा रहा है, इसमें मिन ऐसे क्या करा जिसमें लोग जादा रुके, जादा देखा, तो उसी तरीके से आप अपने फ्यूचर वीडियो की प्लैनिंग कर सकते हो, और रिसर्च आरेंटी के बाद और भैतर कॉंटेंट, थमनेल, टाइटल और कॉंटेंट बना सकते हो, ताकि लोग और जादा रिटें हो, और प्लैनिंग के ओपर, उसकी ग्रोफ के ओपर तो कैसे ओ फ्यूचर की प्लैनिंग करेंगे, तो इस बात को आपको ध्यान रखना है, और दोस्तों में फिफ्ट पॉइंट के ओपर आते हैं, जो कि हमारा कंसिस्टेंसी इस मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड, तो दोस्तों क्या आप हफते में दो वीडियो डालो, चाहिए आप हफते में तीन वीडियो डालो, बात है कि जब आपने एक चैनल की प्लैनिंग कर ली, तो आप उसमें अपनी आपकी शुर्बातना कम रखो, यह नहीं है कि आपको दूसरा पांच डाल रहा है, हो सकते है, आपकी जो उस प् भारी हो जाएंगी, ठीक है, बाट कंसिस्टेंसी का मतलब है, जो यूट्यूब है, या कोई भी दुनिया का सोचल मीडिया प्लैटफॉर्म है, चाहिए सर्च इंजन है, वह एक ही चीज़ देखता है, यह जो क्रिएटर है, यह यह जो वेबशाइट है, यह जो चैनल है, यह पेज है, यह कितना ज्यादा कंसिस्टट है, बिकार्श प्लिक आती है, तो मक पॉर्ड जो न कलिक देखती है, और आप क्वान पस्नेट कंसिस को अच्छा नहीं लगेगा, तो इसलिए आपको कंसिस्टेंसी रखना नहीं पडएगी, और भ्याम रखेगा मैं आपके मूल मंत्र दे रहा हूं जो की है इंडर्स्ट्री का मूल मंत्र content is the king then consistency is the key content भले यतना अच्छा है पर consistency नहीं है तो जो success की जो की है वो है consistency तो यह पांश्वाइप पॉइंट आज ही बांद लोगा consistent नहीं हो तो हो जाओ ताकि आप आगे सफलता ह लोग तो बोलेंगे लोग आपको demotivate भी करेंगे criticize भी करेंगे bad comment भी आएंगे अच्छे comment भी आएंगे but आप consistent रहो आपको नहीं हटना है आपको improve करना है तो आपको लगे रहना है दोस्तों तो आप results देखना क्या शांदार results आप लोगों को मिलेंगे अब दोस्तों हम आ सब्सक्राइब करते हैं आप माल लिजे के SEO course एक keyword है यह बहुत short keyword है और इस पर ranking इतनी है सानी से नहीं आती आप क्या था आप देखो मैंने जब अपने जो मेरा वीडियो देख रहे हो SEO वाला इसमें आप देख सकते हो मेरा जो title है वो है SEO tutorial for beginners in Hindi ठीक है step by step search engine optimization complete course तो मेरे title mix है ना short है ना बहुत जाद long है relevant है एक तो वो मेरे topic से relevant है और वो क्योंकि अगर मैं इस video को जो मैंने शुरुबात में डाला था मेरा channel भी नया था इतना traffic भी नहीं था ठीक है तो अगर मैं से SEO course डाल देता हो सकता है मेरा video उस पर rank ना करता मगर क्योंकि मेरे video ने अच्छा perform करा हो जब कि तीन घंटे का video है दोस्तों आप देख सकते हो तीन घंटे का video लगबग 6 महिने में एक लाग 15,000 के असपास लोग देख चुके हैं उसको तो मेरा video अगर popular होगा लोग इसको देखेंगे इसके रुकेंगे तो अपने आप भी जो short tail keywords होते हैं ठीक है like SEO course लिखन को सर्ची नगरता हो तो आपको एक moderate तरीका यूज करना है like एक तरीका आपको बताता हूँ SEO course ठीक है for beginners ये एक सही keyword है ठीक है इस keyword को आप यूज कर सकते हो देखो इस पे भी मेरा video rank पे आ रहा है ठीक है अब इसके अलावा आप कर सकते हो SEO tutorial search engine optimization in Hindi आप इसको यूज कर सकते तो इसमें मैं बिल्कुल topic number one पे आ रहा है ठीक है तो इस तरीके से आपको keywords का use करना है moderate keywords ना बहुत जादा long tail बहुत सो समझ की keywords को keyword research कैसे करना है उसका तरीका भी मैंने आपको बता दिया इसी वीडियो में उसको ध्यान रखतीगा ठीक है अब हम आते हैं दोस्तों अगले point के उपर seven point के उपर तो दोस्तों वो है start few days अब यह क्या है यह एक tip है जो मैं आपको दे रहा हूं यह tip क्या है दोस्तों like आप जब कोई भी वीडियो है आप अपनी channel में upload करते हो तो शुरवात के कुछ दिन ठीक है शुरवात की जो audience उस पर आती है जो उसको देखती है उ YouTube निर्धारित करता है उसके आगे को उसके आगे की performance उसके आगे की growth उसको कितना searches में लाना है कितना आगे उसको दिखाना है क्यों क्योंकि अगर आपने यह जो सारे factors मैंने इससे पहले आपको बताएं research competitive analysis title description thumbnail plus video quality content ठीक है यह सब जो चीजे मैंने आपको बताई है इन सब अगर आपने ज्यान रखा है और सबसे बड़ी बात आपके वीडियो के अंदर आपने कुछ ऐसे elements यूज करें मतलब कुछ ऐसे effects कुछ ऐसी बातें कुछ ऐसी interesting facts चीजें जो कि R&D research से याती है मेहनत से आती है अगर आपने यूज करी है और आपने customers को बाने रखा है उनको आपने bounce back नहीं हो रहा है वो उसको देख रहा है तो दोस्तों अगर वह engaging है interesting है और उसमें अच्छे elements यूज कर रखे हैं बीच बीच में को बोर नहीं हो रहा है और आपने सारी बातों को ध्यान रखा है तो वो वीडियो जरूर आपकी grow करेंगी क्योंकि लोग आये चाह कम management कर रहा और wait कर रहा है इस बात का आपको ध्यान रखना है अब दोस्तों आठवे point के ओपर आते हैं जो कि title thumbnail video content is very important जैसे कि वापस इदर आते हैं ठीक है वापस मैं यहाँ पर आया तो मैंने आपको क्या बताया कि जो title होता है जैसे मेरा title है जो मैंने दिया thumbnail जो आप देख title है वो बहुत ज्यादा informative होना चीए relevant होना चीए जो वीडियो के अंदर content है उसके thumbnail बहुत ज्यादा creative HD quality का अच्छी quality का design होना चीए बहुत ज्यादा cluttered नहीं होना चीए सामने वाला असानी से mobile हो desktop हो tablet हो कहीं पर भी पढ़ पाए उसको easily ठीक है और उसको content effective लगना चीए त तो आपको click through rate बढ़ेगा अगर उसको आपका thumbnail अच्छा लग रहा है और सबसे बड़ी बात है जब title thumbnail देखके कोई audience attract total हो click करके वीडियो पर जाता है तो वो उस वीडियो पर अगर उसको वही content मिला जो से सर्च कराता तो उसको रुपता है और quality content है तो उसको देर तक रहे हैं कितना देख रहे हैं उसको तो दोस्तों अब यहां पर सबसे बड़ी बात क्या है जो यहां पर हमारे हाँ पर निकल के आती है कि आप जब भी कोई वीडियो आप मालो कि आप एक market में गए एक दुकान पे गए दुकान के बाहर आप तो बने बहुत अच्छे offer शब्द बगारे लिखके देखे और आपको दिखा अच्छे तो कपड़ों की दुकान है और यहां पर तो बहुत अच्छे offers मिल रहे हैं और यहां जब थमनेल अच्छा है टाइटल अच्छा है और जो क्लिक करके बंदर content में जा रहा है तो content बहुत खराब है तो यह आपको ध्यान रखना है इन तीनों चीजों के बारे में ठीक है अब आपको साते हैं इधर अब यह देकि 9th हमारा जो topic है बो है must and effectively use of all these things जो की है end screen आई उत्तों कैसे। मैं आको प्रीक्ती बीरी में आता हूं। सी रीक औरो डीक वीडिवीज़ने के अंदर जब मेरी वृदियो जब लौग देख रहे होते हैं उसarrive दकैने के दूरान यहां पर आप देखिए यह playlist आ गई जो मैंने video के दोरान मैंने बीच बीच में लगाएं थ तो वो मेरी वीडियो को देख सकते हैं कि अच्छा है आपके टुटोरियल्स भी आगर होंका इंट्रस्ट है तो क्लिक करके जाएंगे ठीक है यह मैंने प्लेइलिस्ट भी डाल रखी है फंडमेंटन टेक्स टेक्स की लोगों को अगर कोच टेप्स ट्रिक्स प्रिंसिपल्स लॉजिक्स क्लियर करने तो उनको लगता अच्छे हैं आमें को बढ़िया मिल सकता है तो लोग इस पर जाएंगे सब का अपर इंट्रस्ट की बात है तो आई कार्ड के थू क्या होता है अगर किसी का टिक टॉक में इंट्रस्ट होता तो वह इस वीडियो को देखने के अभाज प्लेयों के ऍंगे मेरे वीडियो देखता तो ओल Nos वुरुबर मेरे चैनल और ग्रो करता सेडैशन में आता और इसका बहुत ताम बढ़ता दोस्तों जो यहां पर आप देख रहे हो इधर जब किसी ने मेरी पूरी वीडियो देखी और उसे म्प्रेंस हुआ तो इंट्रस्टिंग लगती है तो यहां पर देखा कि और इसे भी बहुत टाइम बढ़ेंगे तो यह चीजों का यूज करना है और उसके साथ सा दोस्तों यह आपके description यह देखो यह description तो description में आप playlist के link दो important videos के link दो लोगों को बताओ कि वीडियो किस बारे में हैं आपको क्या मिलेगा तो दोस्तों इन तीन चीजों का यूज जरूर करना है effectively ताकि लोग और ज्यादा वीडियो उस पर view करें और ज्यादा बहुत टाइम बढ़े लोग confused ना हो लोग relevant चीजों के ओपर जाए यह बहुत बड़ा factor और role play करता है आपके channel की growth में आपके YouTube SEO में आप दोस्तों यहाँ पर click करते हैं और आते हैं do not share your video सबसे important बात सबसे ज़्यादा लोग करते हैं जो एक करते हैं कि वह अपनी वीडियो को जैसे वीडियो डाली friends को भेजा पचास friends को सो friends को 300 relatives को मैं तो अपने relatives दोस्तों में हर एक को बोलूँगा वो अपने relatives को बोलेगा तो 1000 लोगों पर मेरी video पहुंच जाएगी तो मेरी तो 1000 दो दिन वीडियो को देख क्लिक कर लेगा वीउ कर लेगा हो सकता है जस्मेंट की video हो एक सेकिंड देखा वापस आ गया दो मिनट देखा वापस आ गया तो वास टाइम ही नहीं मिलेगा उल्टा वो वीडियो YouTube की नजर में नीचे हो जाएगा कि यहां पर 1000 लोग आये तो मगर देख और 1000 लोगों में वीडियो देखा गया मात्र आदा हंटा तो दोस्तों क्या होगा उस वीउस का तो जो बंदा खुद सर्च करके आ रहा है उसका इंटरस्ट और टॉपिक में और आपका कॉंटेंट में क्वालिटी है तो वह अकेला ही 10 पे भारी है 20 पे भारी है क्योंकि व और डाउंग्रेड होगा तो वाट्साप पे शेयर करना दोस्तों को बताना कुछ नहीं करना वीडियो भई देखा है कि उसको इंटरस्ट है इन 10 बातों का ध्यान रखो और रहो उसके बात दोस्तों अगर आपकी वीडियो रेंकिंग में आए तब आप बताएगा में कि इ पूमिद करता हूं यह वीडियो पसंद आएगा और आपके काम आएगा थेंक्यू दोस्तों आपका रुखा हुआ है एड्रेस वेरिफाय नहीं हो रहा है तो लोग कई पर इघबरा जाते हैं और उनको लगता है पेमेंट करता है नहीं हो रही है और उनको गूगल से हेलप मिल रही होती तो उस कंडिशन में क्या करना होता है तो दोस्तों सेम कंडिशन मेरे संग भी हुई थी क्योंकि हमारा भी नया चैनल है और अभी कुछ महीनों पहले ही मॉनिटाइज हुआ था तो मॉनिटाइज होने के बाद हमने क्या किया कि हमने जो एपलाई करना होता है यहां पर बिलिंग एड भीजता है USA आपके address पे ताकि उस पिन को आप यहां पर verification में डालके verify करें इस तरीक से verified हो जाता है जब वो verify होता है बड़ क्या होगा दोस्तों हमने डाला एक बार और एक महिने के आसपास होगा है वो बोलता है कि क्योंकि COVID-19 था तो इसलिए तीन से चार वीक वो ले रहा था पिन भेजने में वैसे एक हफ्चे दस दिन में भी पिन आ जाता है तो जब वो टाइम पिरिट पूरा होता था था थी तूफोर वीक्स तो हम अब जब आपकर टाइम पिरिट पूरा होगे तो जैसे मैं यहाँ पर आया चैनल में आया देखिए हैँपर मैं फाले दर में अन्यवक्त करता हूं को इसलिए कि करने के बाद आपको यहां कहिं करना अनुख कितना को चेट कुंछ रहर चैट करने के दोस्तों डश्तों गेट क्रीलेटर सपोर्ण पर पर क्रीअ करने के यहां पर देखिए यहां पर आप आप चैट कर सकते हो उनसे बात कर सकते हो कि आपका वेरिफाई नहीं हो रहा है यहां पर क्यों कि कि यहां पर आप कस्टमर सपोर्ट पर चैट कर सकते हो और चैट करने के बाद वह आपको उसका सोलूशन बताते हैं कि क्या प्रॉब्लम आ रही है क्या issues आ रहे हैं और उसके वो आपको जो solution बताएंगे उनको आपको follow करना होता है तो अब दोस्तों क्या है कि जब मैंने बात करी थी इनसे first time की मेरा pin नहीं आ रहा है तो generally क्या होता है कि ये online कोई verification नहीं करते हैं ये address पे pin भेजते हैं और अगर आपका कम से कम आपने तीन से चार बार अगर ट्राय नहीं कर आए तो आप ये आपको direct support नहीं देते तो तीन से चार बार आपको ट्राय करना होगा मालो एक बार नहीं आया फिर दुबारा आप आप यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर देख सकते हैं गूगल सपोर्ट यहां पर यहां पर यहां पर करना पड़ेगा अगर फिर भी नहीं होता तो आप यहां पर किस्टमर चैट पर बात कर सकते हैं मैं इनको भी मना कर देता हूं कि आइड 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 तो एंड शेशन हैं इस लिए कर दिया कि मैं आपको दिखाने के लिए कर रहा था में पर कोई चैट नहीं करने से मैं अपने सेशन बंख करने के लिए कर दिया तो अब जब आप तीन से चारवार अड सेंस में अपने पिंड के लिए रिक्वेस्ट करणे और फिर भी एक मेने दो मेने तीन मेने के बाद यह नहीं आता है तो आप इनसे बात कर सकते हो और आप इसके अंदर तो आपको कुछ नहीं करना है आप उसके बाद यह आपको help करेंगे link देंगे एक proper link देंगे यह लोग आपको और इधर देखें मैं आपको proof दिखा रहा हूँ यहाँ पर देखें मैंने कुछ दिन पहले सिर्फ दस दिन पहले ही मतलब मैं चार महीने से वेट कर रहा था और COVID की वारा से टाइम पिरिट जादा हो गया था जनरल इतना टाइम नहीं लगता है दोस्तों दस दिन पहले मेरे को adsense support से google.com से mail आया इन्होंने मेरे को इन्होंने मेरे को कुछ steps बताया जो मेरे को follow करने थे वह steps follow करने के बाद मेरे को एक link आया उस पे मैंने click करा और hand to hand मेरा जो verification है हो गया hand to hand उसी time मेरा verification हो गया यहां पर आप जैसे कि देख सकते हो ठीक है तो वह जैसे हमारा verification हुआ complete तो मेरे account में वह payment आई ठीक है तो अब इसके अंदर यहां पर आप देख सकते हैं thanks for completing the form यह गूगल से आया था ठीक है अब यहां पर देगे I have good news upon checking here your address is now verified तो तुरंत उन्होंने एक दिन पहले ही मतला 9 दिन पहले मेरा account यह सब चीज मेरा online verify करा उन्होंने मेरे को बहुत support करा Google और YouTube की टीम ने डिरेक्ट आप देख सकते हो मे मेरे चैनल verified होगा मेरे payment भी next day इन लोगों ने मेरे account में transfer कर दी तो दोस्तों किसी भी चीज में घबरानी की जरुवत नहीं है और कोई payment आपकी मारे ने जाती है बिलकुल legal way है और बहुत transparency है बट कुछ procedure है अगर आप 3-4 बार में नहीं आता है तब ही आप इन लोगों को chat क सपोर्ट ले सकते हो लिंक देंगे आपको procedure follow बढ़ना है hand to hand आपका online ही verify होका payment आजाएगा तो मैंने आपको अपने सारा procedure दिखाया देखो मेरा verify हो चुका है कब verify हुआ वह भी मैंने आपको दिखाया कैसे chat करना है वह भी मैंने आपको दिखाया तो दोस्तों उमीद करता ह तो आप अगर इस problem आप यापको problem आ रही है तो अब आप घबराएं ना वस इन चीजों को follow करें patience रखें आपकी payment ज़रूर आपको मिलेगा और verify भी होगा थैंक्यों दोस्तों तो दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं कि यूट्यूब एनलिटिक्स क्या है यूट्यूब एनलिटिक्स का मैं पूरो ओवर्वियू दूंगा और उसकी बहुत सारी details में इस वीडियो में आपको बताने जाओंगा बहुत सारे आपको चीजे clear होंगी इस वीडियो से औ और उसे आपको आगे कैसे वीडियो और चैनल को कैसे ग्रोव करना उसके बारे में भी आपको काफी चीजों की समझ आएगी तो दोस्तों यूट्यूब एनलिटिक्स सबसे important है समझना और उसके बेसिस पे future में आपको अपनी strategy बनाना अगर आप एनलिटिक्स को सही से समझ गए और उसके बेसिस पे आपने actions लिये तो आपकी growth को कोई नहीं रोग सकता तो दोस्तों एनलिटिक्स में बहुत सारी जानकारिया देने वाला हूं अपने खुद के चैनल का analytics में आपको दिखाऊँगा विगाज इसमें कुछ छुपाने वाली बात नहीं होती है बहुत स चैनल है उसके आप आजाओ YouTube यहां पर आप जैसे देख सकते हो YouTube चैनल जो होता है वो यह होता है और जब आपको YouTube Studio में आना है जहां पर analytics है तो यह यूट्यूप स्टूडियो के आप क्लिक कर सकते हो तो जैसे आप YouTube शुडियो के ओपर क्लिक करोगे तो आप आजाओगे य के section में हूँ तो दोस्तों analytics के section में जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो मेरा चैनल का analytics हो मेरा बहुत पुराना चैनल नहीं है दोस्तों अभी 9-10 महीं हुआ है सिर्फ इस चैनल को एक नया कर सकते हो कि आप कर सकते हो कि आपके पिछले महीनी क्या growth रही थी इस महीनी क्या growth रही थी क्योंकि जब तक एक इनसान अपने चीज की growth अपनी कमियां उनको अनलाइजन नहीं करता तब तक वो आगे बढ़ ही नहीं सकता तो दोस्तों अब analytics के अंदर क्या होता है कि यह अभी हम analytics YouTube analytics के हमारे चैनल के overview में है तो overview में जैसे कि आप देख सकते हो मैं अभी 28 डेस का लेके चलूँगा तो यहां पर आप देखिए कि व्यूज आर अब यूर चैनल गॉट इतने व्यूज इन लाग्स 28 देस तो यहां पर हमें growth दिखा रहा है कि हमारे चैनल के व्यूज कितने ब और हमने growth करा है एक लाग्स लगव कोने दो लाग व्यूज आ गए है वास टाइम हमारा इंक्रीज हुआ है हमारे सब्सक्राइबर्स इंक्रीज हुआ है हमारे रेविन्यू इंक्रीज हुआ है ठीक है यह हम ग्रैफ के थूरू भी सारी-सारी चीज़ें हाप पर analyze कर सकते है है ँब काइं है एक हम आ रहे हरे हों सब देख सकते है रियाल टाइम हमरे हैं कितने लोग आ रहे हैं आपर रील टाइम में बैद्कने लाइव लाइफ दिखा ripe 18 फ्सक्राइबर मतलब दो दिनों के अंदर लगभक Comeanges कुछ लोगन exposal लोग व्यू करन रहे है इं चैनल को यह और्गैनिक लिए ए टू जेट दोस्तों सारी चीज जो मैं दिखा रहा हूं तोटल और लिए मगर जो यूट्यूब एन इंटिक्स है इसमें आप दोनों चीज़ देख सकते हो आप और गैनिक अगर आप एक्टिविटी कर रहे हो उसका भी आप देख सकते हो पेड का भी दे लेना तभी पेड का आप सही से अनेलाइज कर पाऊगे और उसका टूटोरियल भी चैनल में है तो यहां पर यहां पर हमारी टॉप वीडियो दिखा रहा है दोस्तों इदर जैसे के वाली है इसमें पड़्ड मतब दो दिन में लगभाग बाइस सो लोग ने देखा ठीक है आप दोस्तों मैं आपको इक चीज यहां पर बताना चाहता हूं एक बात का भ्यान रखे जनरली लोग क्या कहते हैं कि बहुत लोगों कंफ्वीजन होती है मतलब कई मतलब कितने लोगोंने मेरे से सवाल पूछा इसके ओपर लोग वीडियो भी देखते हैं कि कितने व्यू यूज के ओपर तो दोस्तों ये कोई चीज नहीं है कोई चीज फिक्स नहीं है कोई कुछ भी एवरिज बोले कि 5000 पे 5000 आता है 4000 या 1000 यह जहां पर यह दोस्तों सब कुछ डेपैंड है आप की महनत के ऊपर आप बहुत अच्छी अच्छीव कर सकते हो आप दो तीन साल में भ जो आपको डॉलर्स मिलते हैं वो दो चीजों के उपर सबसे आधा डिपेंड है पहला कि आपकी जो वीडियो है वो कितनी जादा इंगेजिंग है कितने जादा देर तक उस पे कस्टमर रुपता है मालोगों कोई टुटोरियल है तो वो सीखने के बाद ही वो छोड़ेगा अगर उसको उसको कॉलिटी कॉंटेंट लग रहा है कि अच्छे से सखाया जा रहा है उसमें भी इंगेजमेंट तो होगी इंफॉर तो एंगेजिंग इंफॉरमेटिव इंट्रेस्टिंग होना बहुत जादा जरूरी है वीडियो को चाहिए वीडियो दूसरा दोस्तों आप चाहिए कोमेडी है यह एंटर्टेंबेंट उसके अंदर पी आप ले लो ठीक है बहुत सारे चैनल्स होते है ठीक है और उनके अं होते हैं वो भी इंट्रेस्टिंग होते हैं तो पहले जब हमारा चैनल शुरू आता है तो बहुत कम हमें डॉलर साते दिन अब अभी हमारा थोड़ा से इंप्रूवल लगभग 1100 व्यूस के आज-पास मेरे को एक डॉलर आता है आप देखो पिसले 28 दिन के अंदर पास मेरा अभी एवरेज आता है मेरे को एक डॉलर आता है तो उपर नीचे होता है कभी हजार भी उस पर भी एक डॉलर आ जाता है कभी 1100-1300 पर भी आ जाता है तो अभी एवरेज चल रही है और अगर हम consistency quality content यह सब चीज़ें बनाए रखेंगे तो दोस्तों अभी तो एक साल भी नहीं हुआ कुछ महीने हुआ है उसमें हम यहाँ पर पहुंच गए ठीक है तो आप लोग भी अगर अपने वीडियो को एंगेजिंग रखोगे आप लोग अपनी वीडियो को इंट्रेस्टिंग रखोगे quality content दोगे अच्छे research करोगे आप इससे भी जाद अच्छा करते हैं मैं आपको live दिर्फा रहा हूँ कि लोग कहते हैं लोग पांच हजार यूज पर डॉलर आता है यहां पर यहां पर यूज पर डॉलर आ रहा है जब की नया चैनल है तो अगर आप लोग अच्छा गाम करोगे बहतर गाम करोगे लोग आपके में इंट्रेस्टिंग होंगे तो मेरे से भी कई गोना बहतर आप लोग कर सकते हैं ठीक है हर कोई और इसके अंदर आप देख सकते हो के पहले जब शुरुवात करी थी तो बताने कितने महीनों मतर्ब आप मानलो कितने महीन है आई तिंग इसे दो तिन महीने पहले ही मैंने अपने 4000 आर्स का बहु हुआ है हमारे सब चीजें एक्स्टरॉडरी तरीकी से ग्रोव करती है बड़ो पेशेंस वो महनत वो चीजें आपको करनी बढ़ेंगी एक सेक्टर काम नहीं करता ग्रोच पर गस्यों फेक्टर काम करते हैं आपको एक चीज बहुत बढ़िया कर लोगे और सोचोगे कि नह यहा पर आप बहुर्ँ टाइम ग्रा गाम सब्सक्राइबरं आप आपया बहुत है हमारा तो नगं इंप्रेशन मतलब 22 लाख 2.2 मिलियन का मतलब आप समझ रहे हैं कि मतलब 22 लाख लोगों को हमारा कोई ना कोई वीडियो उनके जब वो सर्च कर रहे थे उस इंप्रेशन में या कोई सजेस्टेट में कहीं पर भी उनको वीडियो दिखा तो इसका मतलब है कि मतलब औरगाटैनिकली औरगाटैनिकली 22 लाख लोग और अब हमें 23 परूटमी शेक्रीद यह पिछले बीडियो दिखा लोगों वो क्लिक नहीं करा, व्यू की बात नहीं कर रहे हैं, हम दिखने की बात कर रहे हैं, जब हम कुछ सर्च करते हैं, हमें किसके वीडियो दिखता है, तो that is an impression, हम क्लिक करते हैं और उसों देखते हैं, that is a view, तो उसमेंचे इतना click-through rate आया, वो भी 2% increase हुआ, हमारे पर पहुने 2 सर्च से कितना % आ रहा है, लोग सर्च करते हैं, तो 70% के आज पास, लोग मेरा वीडियो सर्च करने का उनको दिखता है, ठीक है, और यहां पर browsing feature यह सारी चीज़ा आ गई, अब यहां पर आप funnel देख सकते हो दोस्तों, impressions, impressions के बाद view from impressions, और उसके बाद watch time from impressions, यह एक पुर आने लगा है, Gmail के उपर आने लगा है, WhatsApp business, Facebook, ऐसे बहुत सारी sources है, और दोस्तों, मैं कोई भी paid activity नहीं करता हूं, ठीक है, सब कुछ organic है, और यहां पर आप जैसे कि इदर देख सकते हो, Google Ads, यह मेरा promotion of your total traffic, ठीक है, Google Ads, टुटोरियल, Facebook, टुटोरियल, यह सारे सारे आप बता हूं अभी, वो भी मैं आपको बताऊँगा, traffic source suggested videos, traffic source suggested videos है, वह कहां चारी है, वो देखो, इन वाले videos मेरे suggest में आती है, traffic फरोन यूट्यूब सर्च, दोस्तों, suggested videos और YouTube सर्च बहुत ही important factor है, जब हम बात करते हैं, अपने channel growth की, videos growth की ठीक है, और इसके अंदर, पहले मै उपर की sections clear करों, फिर अंदर deep में जाएंगे, तो अब engagement में आते हैं, अब engagement में क्या है, actual में लोग engage हूंगे, तभी बहुत ताइम मेरे बहुत ताइम मेरे 25% मेरे को growth मिला है, मेरे average channel का view duration है, ये 3.35 minutes का है, मतलब 3.5 minutes से उपर, मतलब अगर 6.000 लोग रोज view कर रहे हैं, त तो कोई इंसान 8-2 minutes view कर रहा होगा, कोई 2-4 minutes कर रहा होगा, कोई 15 minutes कर रहा होगा, कोई 5 seconds कर रहा होगा, मागर अगर 6.5-6.000 लोग एक दिन में view कर रहे हैं, तो मतलब उस 1.5-3 minutes से उपर रुक रहे हैं उस channel पर, 1.5-3 minutes वही रुकता है, जा पर कुछ सीखता है, या कुछ कोई या रहा है? या रहा है या रहा है, यहान रिखिया का है से लोग आ रहे हैं और लोग लोग root रहे हैं तो इसका मतलब आप ब्रोग कर रहे हैं, पिर यहां पर नुग वीडियो देखी जारी फेस्बुक एड सेरीस देखी जारी है तॉप कार्ट कौन से प्ले कर रहे हैं वो यहां पर आप देख सकते हो अब दोस्तों हम ऑडियंस पर आते हैं ऑडियंस का जो यहां पर आप सेक्शन देखे हो देखे ता यूनीट विए कितने आए एवरेज व्यू पर मत सकते हो इसका मतलब आप यहां पर पढ़े हो सकते हो कि कौन सा वेन यूट्यूब कि हमारे विएर्स किस टाइम सबसे जादा यूट्यूब पर होते हैं वो देखते हैं तो इससे आपको पता लगेगा कि बेस्ट टाइम कौन सा है वीडियो अप्लोड करने का और आप उस त अगर वीडियो अप्लोड करोगे तो लोग जादा बैठे होंगे देख रहे होंगे तो आपको एकदम से जादा यूज में लेंगे बहुत चीज़ बहुत इंपोर्डन चीज़े दोस्तों इस वात का ध्यान रखेगा तो पब्लिश टाइम इस नोट नोन तो डिरेक्ली ए मगर अगर अगर पर कॉन्टेंट में वीडियो में गॉल है तो लॉंग टम संस्क्स इस के मिले बता रखा यहाँ यूटोब ले सब्सक्राइबर अनुटिविकेशनस यहां पर आप देख सकते हो तिक है कितने पर्सेंट कर रखा है हूं टर्ण आनौन आल वह लुस्टिके और जो सब्सक्राइब हैं उसे कितना बहुत टाइब है एज और जेंडर यहां पर आप देख सकते हो तो इस तरीके से आप जो सारी सारी चीज़े में आपको दिखा रहा हूं उनको अगर डीप में भी देख रहे हैं तो आपको सीधा क्लिक करना है आप पर सी मोर पर जा सकते पर क्या क्या है दोस्तों आप एधर देखो यह पर डेटेल में आप डीप में देख सकते हो कौंसा मतलब एज करिम है उहां फिमर फिर कर आम son deze क्या तो यह जो पेर ब्लवन जाद है तो आपको पता ही कि आपको किसको एड्ट नहीं तो इसतरीके से आप बहुत सारे चीजें यहां पर देख सकते हो तो अब यहां पर जैसे हम इधर दोस्तों आते हैं तो अब जैसे कि आपने देखा कि यह बहुत सारी चीज़ें जो आप देख पा रहे हो कर पा रहे हो इन से आपको कितना ज्यादा एक ओवर्वी मिला होगा मिला होगा के आप चीजों को कैसे करो कैसे देखो ख़ज़ों ओड़ो टिकर हम आप बेसे जापर आप दोNow weaker video को सब्सक्राइगो कि अन्दर कि अधिश के दर किए यहां पर मिनट यहां पर आप रख सकते हो पर डेख सकते हैं तो हर एक जो पर पने हर देख सकते हो पर आप दोस्तों लेहां पर आप से इंदर आप देखो इदर कि यहां पर यूट्यूब सर्च से पिछले 28 तरों में पौने 20000 व्यूज आए जिसमें यूट्यूब सर्च से लगबग 123000 आए हैं ब्राउस फीचर से 13000 आए हैं अधर यूट्यूब फीचर से सजेस्टिट वीडियो से लगबग अलग अलग सोर्स तो इन अलग अलग सोर्स से पिर यहां पर किस जगा से आपका बहुत तर यह चीज बहुत जाद है आपको देखना प्लस इंप्रेशन्स इंप्रेशन्स क्लिक थू रेट होता है और देखने के बाद किसने क्लिक करा अब यहां पर जोग्रफी के हिसाब से आप देख सकते हो जो मैं आपको पहले भी बता रहा था कि इंडिया के अंदर इंडिया के अंदर पहुने दो लाख में से लगवग एक लाख अर्टेसादार लोगों ने देखा पाकिस्तान में लगवग बारह सा लो पर बहुत सारे इंडियाच जो है अलोए वर्ड रहते हैं तो सब्सक्राइब तो लोग ढमारे इंडिया देख तो कितनी सारी हैं जहां पर वीडियो देख जारह हैं तो फिर एज के उपर आजाओ यहां पर एज दिखा दिए था कि यह चीज जोग्रफी ठीक यह दोब्र आ सकता है वह उस पर हम अभी जादा नहीं जाते हैं क्योंकि छुपनाया चैनल है तो इतना कुछ है नहीं दीरे दीरे पड़ जाएगा अगर मैंनत करेंगे तो ठीक है फिर सब्सक्रिप्शन स्टेटस देख सकते हो कितने सब्सक्राइबर्स आये कितने इस चले गई यह सारी छिज़े आप यहाँ पर देख सकते हो सब्सक्रिप्शन स्टेटस नोट कितना देखा सरी रहा है उसका और यहां पर यह सब्सक्राइब किया कि पर सब्सक्राइबर्स कुさ आपको पता लगेगा कि आप हर महीने कितने subscribers lose कर रहे हो कितने आप गेन कर रहे हो यहां पर device टाइप आ गया कि कौन सी device पर जादा देखा जाता है कितने percent views कितना percent कहां से आ रहे है सारा का सारा टीवी पर तो बहुत ग्यारा percent का एवरेज जारा मिनट का एवरेज यू टाइम है ठीक है गेम कंसोल पर 30 मिनट का ऑन एवरेज यू टाइम है तो इसलिए एवरेज आप देख सकते हो प्लस बॉस टाइम देख सकते हो mobile, computer, tablet, tv गेम कंसोल कहां से जादा आ रहा है इसी तरीके से दोस्तों आप बहुत सारी सकते हो, elements से, card type से, card से, sharing services से ऐसे बहुत सारे sources है जहां से आप चीजों को analyze कर सकते हो और इन सब चीजों के notes बनाये करो, ताकि उसके basis पे आप अपनी planning strategy working बनाओ और आप जबरस तरीके से आगे निकल के आओ और अपने चैनल के थ्रू लोगों को सिखाओ, लोगों को entertain करो, खुद भी grow हो, लोगों को भी help करो, दोस्तों ग्यान बाटने से बढ़ता है वीडियो के शुरुवात में भी बोला था वीडियो के अंत में भी बोल रहा हूं, knowledge दिखाने से या अपनी चीजे किसी को दिखाने से शिखाने से ना कोई छोटा होता है और ना दूसरा कोई से बड़ा बन जाता है, यह सोच ही गलत है, क्योंकि हमारे लोगोंने भी जो पूरवज आते जा रहे हैं, उन्होंने ग्य अपनी जर्नी, case study दिखाई है, और आप लोग ग्रो करो, और हम आपके संग मिलके ग्रो करें, बस हम यह ही चाहते हैं, उमीद करता है, वीडियो यूसफुल रहा होगा, आपके लिए, तैंक्यू दोस्तों, देखिए, यहां पर आप देख सकते हैं, इस पर्टिकुलर एक पर्टिकुलर वीडियो ऐसा है, और यह जब मेरा बिलकुल नया चैनल था, आप यहां पर देखिए, तब मैंने तीन घंटे का वीडियो डाला था, और यहां पर इसके व्यूज, इसने एक सिंगल वीडियो ने, लगबख 26,000 घंटे से जादा का बॉस टाइम दिया है, आठ हजार सब्सक्राइबर्स दिये हैं, और रेविन्यू दिया है, लगबख 14,000 घंटे का एक सिंगल वीडियो ने, और इसका ग्रैफ आप देख सकते हो, कंसिस्टेंटली बढ़ता जा रहा है, और लोग इसको पसंद कर रहे हैं, अभी भी लाइव, इसके ओपर लोग, जो हैं, आप यहां पर फिगर देख सकते हो, और यहां पर यहां पर आपको दिखाता है, सर्च में कितना ज़ादा आता है, सरेश्टेंट वीडियो में कितना ज़ादा आता है, और यहां पर आप देख सकते हैं, इसके अंदर हम इस तरीके से जो हम यह कर रहे हैं, कोई मिर आगे बढ़ सकते हैं कैसे थम्निल बनाएं कैसे टाइटल और बहुत सारी ऐसी चीजे हैं जो कि आपको बेनेफिट देंगी तो यह सब चीजों के ऊपर भी मैं आपके टुटोरिल बताऊंगा एक बनाऊंगा टुटोरिल लेकर आऊंगा तो चैनल सब्सक्राइब कर लो ठीक आपको सोच रखनी हैं और आपको कैसे आगे बढ़ना है ताकि आप भी अपने कुछ वीडियो से इतने ज्यादा व्यवेट सब्सक्राइबर्स और बढ़ा सको और ग्रो कर पाऊ और इंकम जनरेट कर पाऊ एक एक वीडियो से लोग लाग सो रुपे भी कमाते हैं दोस्तो और यह तो भी नई वीडियो है कई वीडियो तो 2-3 साल में मिलियन मिलियो में पहुंचती है और लाग सो रुपे आपको कमा के देती हैं तो वो सारी टिप्स और ट्रिक्स मैं आपको आने वाली वीडियो में बताऊंगा कुस दिनों में तो इसलिए अगर चैनल सब्सक्रा वीडियो में बताऊंगा थैंक यू दोस्तों पहला तरीका यूटूब के टॉपिक देखने का इसके अंदर आपको क्या करना है कि e-magazines या नॉर्मल जो magazines अगर आपके पास आती हैं office में घर पे magazines आती हैं ब्लॉग्स, आर्टिकल्स, इनका आपको use करना है, आपको daily read करना है, मगर जो आपका नीश है, जो channel आपसे जिससे related है और आप जिसके उपर content बनाते हो, सिर्फ उसी से related, regular, आप अपने magazines को, ब्लॉग्स, आर्टिकल्स को regular पढ़ो ताकि आप लोगों को वहां से market में क्या चल लोग किसके ऊपर जादा आजकल ट्रेंडिंग में जो चीजे चल रही हैं उसके अलावा वहां से आपको जब पढ़ते हो तो खुदी कुछ आइडिया जाने लग जाते हैं कि इस चीज के ऊपर आप ये क्रिएट कर सकते हो ये अभी तक मार्केट के अंदर नया है या मैं इस इसको इस तरीके से लेकर आँगा तो बहुत जादा लोगों को पसंद आएगा मगर ये आइडिया इसका बात है जब चीजों को आप एक्स्टोर करते हो पढ़ते हो और रेगुलरली आप नहीं नहीं चीजे जानते हो तो वो सब चीजे रीडिंग से आएंगी और रीडिं क्या पूछ रहें और वो कैसे जाने मों मैं आपको बताता हूं दोस्तों जो आपका चैनल है वो जिस नीश से रिलेटेड है उसी से रिलेटेड आपके बहुत सारे कॉम्पीटर्स होते हैं कुछ भूत ही फेमस चैनल्स होते हैं जहाँ बहुत जादा पब्लिक कनेक्टिड होती है बहुत जादे ऐसे प्लैट्फॉर्म से देखो गे तो लोक कुछ रहे होते हैं उनकी प्रondereम से होते हैं जिसके उनको सोलूउशन रहे होते हैं तो दोस्तों यह होंवाग आपको करना पड़ेगा आपको अपने competitors के channels पे R&D करना पड़ेगा उनके वहाँ पर लोग उनसे क्या सवाल पूछ रहे हैं क्या उनके problems है वहाँ से identify करना पड़ेगा आपका अगर channel नया है तो हो सकते है comments कम हो बट अगर आपका channel बहुत जादा popular है लोग उस पे question पूछते हैं वही आप लोगों को बताते हैं कि हमें इस चीज़ का solutions चाहिए तो generally क्या होता है दोस्तों बहुत सारे ऐसी problems होती है जो सभी के लिए problem होते हैं और सब को solutions चाहिए होते हैं और जैसे कि मैंने आपको बताया है जो platform है Quora और उसके जैसे बहुत सारे प्लैटफॉम्स है वहाँ पर हजारों लाखों लोग उस particular category नेश से जुड़े होते हैं और regular basis पे कुछ ना कुछ चीज़ा discuss करते हैं तो आपको उसमें participate करना चाहिए और भहाँ से भी आपको input लेना चाहिए तो ये सारी जगाओं से जब आप actual में वो जो juice होता है उसको जब निकालोगे कि यहाँ जनरली लोग इस तरीके के topics के उपर बात कर रहें ये इनकी problem है और उसके उपर जब आप videos लेकर आओगे content लेकर आओगे तो public अपने आप response करेगी आपको खुद उसका value पता लगेगा जो आप मेहनत कर रहे हो तीसरा तरीका दोस्तों जो की बहुत ज़्यदा effective है और practical है जो की है कि आपका जो channel है उससे related जितने भी channels हैं जो वाकिए quality content deliver करते हैं तो मानलो अगर आपने अपने 5-10 ऐसे competitor channels को आप ज़रूर subscribe करें और bell icon उनका ज़रूर दबादें दोस्तों अगर आप अपने competitor के channel को subscribe कर रहे हैं तो उसमें कोई बुरी बात नहीं है अगर वाकिए अच्छा content देते हैं भेनत करते हैं तो उनसे inspire होना कोई गलत बात नहीं होती तो दोस्तों अगर आप अपने niche से related और अपने competitors जो की quality content देंगे अगर subscribe करोगे और bell icon दबाऊगे तो आप regular update रहोगे कि क्या नया आ रहा है किस तरीके की वो quality दे रहे हैं कैसे delivery कर रहे हैं क्या content बता रहे हैं तो आप भी उन topics को और भैतर तरीके से महनत से और जादा practical approach के उपर और जादा quality content से लेके अगर आप उस topic को लेकर आओगे वीडियो बनाओगे content बनाओगे तो हो सकता है वो content या वो video आपको बहुत जादा अच्छा response दे और क्योंकि जो public है वो उन YouTubers को या आपको follow करती है तो अगर कोई quality content आपको कहीं से gain हो रहा है और आपको एक idea लग रहा है और उस पे आप और जादा महनत करके बहतर quality के संग माल लो एक particular topic है जिस पे आपके तीन competitors ने या YouTubers ने वीडियो बनाया अब किसी ने अपने हिसाब से बनाया है दूसरे ने अपने हिसाब से बनाया है तीसरे ने अपने हिसाब से बनाया तो आपको क्या देखना है उन सब चीजों को अच्छे से R&D करना है, सुनना है, पढ़ना है, जो जाधा relevant चीजे हैं, जरूर नहीं होता है, सबके हर point बहुत जाधा relevant हो, कुछ को चीजे बहुत जाधा fruitful होती हैं, relevant होती हैं, उन में से आपको best to best चीजे लेनी हैं, और खुद उन सब की बाते पता लग रही हैं, जो की उनको अलग-अलग तीन वीडियो में पता लग रही हैं, तो उसमें लोग जाधा interest लेते हैं, कि इसकी वीडियो हम देखते हैं, उसमें complete knowledge होती है, तो इस बात कर जरूर ध्यान लखें, यह बहुत छोटी-छोटी बाते जरूर पर महनत करके, R&D करके, अच्छा content create करके, आप amazing result लेकर आ सकते हो, चौथा तरीका दोस्तों, कि आप लोग अपने niche से related, अपने sector industry जिसके ओपर आप YouTube channel काम करता है, उससे related newsletters को जरूर subscribe करो, उसके अलावा दोस्तों, जो भी आपका ये websites होता है, आपका apps होते हैं, जो आपके niche से related हैं, जादा से जादा apps को, websites को find out करो, और उनको देखो, उस पर R&D करो, और उन पे, अगर कोई मानने जे subscription हैं, या उनके कोई notifications हैं, या उनके संग आप mail के थू connect हो सकते हो, तो कैसे भी आप उन websites की list बनाओ, apps की list बनाओ, और अलग-अलग renowned जो आपके नाम है, जो आपके niche के अंदर, उनको newsletter को subscribe करो, ताकि महां से regular basis से पर आपको latest content type trending जो अभी चल रहा है, वो आपको पता लगे, और आपके पास NF data और content हो, बनाने के लिए अपने channel के लिए, और दोस्तों ये जो पांचमा तरीका है, ये जो अभी तक आपने चारों points में चीज़े सम जी, सीखी, कि किस-किस तरीके से आप YouTube के ऊपर topics find कर सकते हो, नए से नए trending topic लेकर आ सकते हो, मगर ये जो trick मैं आपको fifth point में बता रहा हूँ, ये उन सब चीजों को use करके, कैसे आप तेजी से growth पा सकते हो, ये उसका एक practical experience है, बिकॉज ये चीज़े हमने भी try करी हैं, और हम अब यहाँ पर जो fifth point है, वो ये trick है, कि आप लोगों को उसी content को एक unique way में कैसे present करना है, किस तरीके से आप लोगों को engage करोगे, किस तरीके से आप उसके अंदर कुछ हटके ऐसा लेकर आओगे, जो कि creativity कहते हैं जिसको, क्योंकि content बताना, लाना वो सब कर रहा है, मगर अग अपनी audience को regular engage करके रख रहा है, कई बार क्या होता है, audience देख रही है, बोर हो गई और वो चले गई, मगर आपको engaging factor रखना है, आपको उसके अंदर interesting और अपनी तरफ से facts जोनने हैं, और उसको आपको informative के साथ entertaining बनाना है, ताकि ये जो चीजें दूसरे YouTubers कर रहे हैं, अगर आपके संग कोई जादा उस पर आके देखेगा और जुड़ेगा, तो क्यों जुड़ेगा, कि आप जादा engaging हो, informative हो, entertaining हो, और आप कुछ हमेशन नया लाते हो, तो ये पांचमी चीज जो इतनी आप मेहनत करोगे, इतनी तो topics लाओगे, अगर आपने ये तड़का जिसको कह जाते हैं, अगर आपने entertainment का, information का, engagement का, creativity का तड़का लगा दिया, तो आप अपनी growth और अपने channel को एक अलगी level पे लेकर जा सकते हो, तो दोस्तों, इन चीजों को ज़रूर ट्राय करना, मेहनत का काम ज़रूर है, मगर results भी extraordinary हैं, और इससे सिर्फ audience आपके संग नहीं जुड होती है, आपको sponsors मिलते हैं, पैसा मिलता है, views मिलते हैं, हर चीज़ आपको मिलती है, और लोग आपकी कदर और value करते हैं, तो दोस्तों, आज ये जो वीडियो है, YouTube पर आप कैसे अपनी वीडियो को rank कर सकते हो, और उन पे आप बहुत जादा बहतर तरीके से SEO करके traffic ला सकते हो, viewers को ले कर आ सकते हो, दोस्तों, ये वीडियो बहुत जादा important होने बाला है, कि YouTube SEO कैसे करो, और इसमें के बहुत सारे factors होते हैं, ऐसा नहीं है, कि कोई एक particular चीज़ आप कर दोगे, तो बहुत भैतर आपका SEO हो जाएगा, तो इसमें मैं वीडियो में आपको 10 ऐसे factors बताने जा रहा हूँ, अगर उनका आप ख्याल रखोगे, जान रखोगे, तो जरूर आप अपनी व समझाओंगा, और उनकी relevant चीज़ों को दिखाओंगा, तो वो sheet को मैं पहले आपके सामने कर लेता हूँ, एक बात और बताना चाहूँगा, कि जैसे Google दुनिया का सबसे बड़ा search engine है, जहां पर लोग चाहते हैं कि उनकी websites rank के अंदर आए, वैसे YouTube भी एक search engine है, गूगल के ब बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, हर industry के अंदर, तो इसलिए ये वीडियो आप सब के लिए बहुत ज़रूरी है, इसको अंत तक देखेना, एक एक point को समझना, और अपने practical इसको implement करना, आपकी ranking और SEO बहुत भैतर होगा, तो दोस्तों, sheet open कर लेते हैं, तो दोस्तों, ये 10 point में, जो सबसे पहला point है, जो है topic and content research, दोस्तों, हजारों लाखों करोडों YouTubers हैं, बट उसमें से बहुत ही कम YouTubers हैं, जिनके channel, जिनकी ranking, जिनका SEO निगल गया आता है, और वो बहुत तेजी से grow करते हैं, दोस्तों, क्योंकि वो, जो topic choose करते हैं, और जो वो content की research करते हैं, उसके basis पे, अगर आप जादातर लोग क्या करते हैं, उनको लगता है कि जो मैं content बना रहा हूं, या जो मैं चीज़ प्रोवाइट कर रहा हूं, या जो मेरा topic है, वो best है, और वो video बना देते हैं, बगर दोस्तों, अगर आप सही से R&D research नहीं करेंगे, क्या है कि हमारे यहा वीडियो और चैनल को rank करना है, तो आप topic और content पर पूरा से research करो, अच्छे से research करो, because तभी आप एक ऐसा topic और content लेकर आओगे, जिसको दुनिया देखेगी, जिसको दुनिया पसंद करेगी, तो दोस्तों, इस topic and content research को कभी भी हलके में मत लीजेगा, ये सबसे पहला और basic, क है, topic और content का, आपकी वीडियो, उसके बाद अगर आपने बहतर तरीके से बनाई, तो उसको कोई नहीं रोख सकता, rank होने से या traffic आने से, अब आते हैं दोस्तों, दूसरे point लो पर, तो जब हमने बात करी research की, content research, topic research की, तो वह होगा कैसे, होगा ऐसे, दोस्तों, जो भी आपका industry है, market है, competitors है, आपको उन पे track करना, उन पे नजर बनाई रखना, और वह क्या कर रहे है, क्या market में चल रहा है, कौन से topic पर public response दे रही है, public क्या ढूंब रही है, क्या वो ढूंबना चाहती है, क्या देखना पसंद कर रही है, plus आपके industry में क्या नया आया, market में क्या प्रॉपर रिसर्च करिए तो रिसर्च के बाद जब आप अपना content बनाऊगे content बनाना भी तो तो research अगर अच्छी है तोपिक की content की market की industry की computer की तो जब आप उस script बनाऊगे जो आपको video तयार करनी है उसमें बहुत जादा प्रोफेशनलिजम होगा आपके पास बहुत अच्छे क्रेटिव थॉट्स होंगे और आपकी रहा बहुत असान हो चुकि क्या बनाना है और कैसे लॉंच करना है ठीक है क्योंकि यह दोनों पॉइंट्स जो पहले दोनों पॉइंट्स है इसके ऊपर बहुत ही कम यूट्यूबर्स हैं जो वाग करते हैं ठीक है क्योंकि हम सबको लगता है कई बार कि हम बैसते हैं हमारा कॉंटेंट बैसते हैं और हमसे बढ़िया तो कोई नहीं है मगर ऐसा नहीं है मगर आपको करना पड़ेगा यह पहले दो पॉइंट्स के ओपर काम जिसक आपका ध्यान देना है ठीक है दोस्तों आप हम दोस्तों बात करते हैं दीश्रे पॉइंट के बारे में जो की है कीवर्ड रिसर्च फॉर टाइटल डिस्रिप्शन एंड टैक्स तो दोस्तों टाइटल डिस्रिप्शन टैक्स क्या है और कीवर्ड रिसर्च कैसे कर सकते हो तो चीज़ में आपको इधर image के दिखाता हूं जैसे मैं यहां पर गए इ एधर आप दोस्तों वीडियो पर इधर आजाता हूं यहां पर तो यहां पर धाली अज ईटे क्या है यह जो आप यह जैसे कि आपने देखा तो अब जो टाइटल है और आपका जो डिस्क्रिप्शन है इसके उपर किस तरीके से आपको वर्क करना है और रिसर्च करना है वो मैं आपको बताता हूँ है दोस कि एक बात तो ध्यान रखिए गा हम लोग नहीं जानते कि आपका चैनल क्या है ठीक है और वहाँ पर क्या उनको वीडियो गशस़ा हैं जो आपने डाला है जिसके ओपर पुब्लिक सर्च कर रही है देखना बसंद कर रही है तो उसके लिए तो है दोस्तों YouTube माल लीजे मैं SEO के ओपर वीडियो डाल रहा हूं ठीक है SEO टुटोरियल के ओपर डाल रहा हूं तो मैं एक YouTube का प्लेटफॉम यूज कर सकता हूं लाइक में डालता हूं SEO कोर्स तो यहां पर देखिए सजेशन में आ गए SEO कोर्स इन डेली SEO कोर्स वर बिगनर्स SEO कोर्स वर बिगनर्स इन हिंदी ठीक है SEO कोर्स ऑनलाइन फ्री तो इस तरीके से मेरे को बहुत सारे सजेशन तो YouTube के प्लेटफॉर्म से ही मिल जाएंगे जो की अपने टाइटल और डिस्क्रिप्शन में जो यूज करूँगा तो इसका हमको ध्यान देना है एक तो यह तरीका है जैसे कि आप अपनी कीवर्ट का रिसर्च कर सकते हो ठीक है जो कि आप टाइटल डिस्क्रिप्शन और टैग्स में डालोगे ठीक है और दोस्तों एक तरी तो यहां पर आ गए इन हिंदी फॉर बेगनर्स एन हिंदी 2020 टीक है और बहुत सारा अगे एसे टुटोरिल यूट्यूब अब मान लो मैं यहां पर गूगल पर सर्च करता हूं मैं गूगल पर सर्च करता हूं तो यहां पर यह मेरे को रिजल्स भी दिखाता है कितना तो यहां पर एक तो हो गया यह आपका आटो सेजस्ट गूगल के थूर आप आटो सेजस्ट का यूज़ कर सकते हो प्लस दोस्तों यह होते हैं LSI Keywords इसके ओपर भी मेरे वीडियो चैनल में हैं तो LSI Keywords भी बताते हैं कि और किस तहीं के Keywords के थूरू लोग सर्च करते हैं तो जैसे कि आपने देखा एक होता है दोस्तों Google Keyword Planner तो वो Google Ads Google Ads की मेरी सिरिज है उसमें आप देख सकते हो Google Keyword Planner का मैंने यूज़ बता रखता है वो टूल के थूरू भी आप exact traffic पता कर सकते हो हर मंद किस keyword पे कितना सर्च आ रहा है तो यह चारपन चीज़े हैं जिनका यूज़ करके आप पता लगा सकते हो कौन से keywords आपके लिए best रह है आप दोस्तों हम आते हैं यहां पर वापर शीट में अब हम आए अपने fourth point के ओपर जो किये दोस्तों keep regular tracking on video and keyword ranking like which type of videos and content more liked and watched by audience इसका मतलब मैं आपको समझाता हूं तो इसके लिए वापस चलते हैं यहां पर और यहां पर मैंने यह open कर रखा इधर एक वीडियो दोस्तों जैसे मैं अभी अपने चैनल में हूं ठीक है और अपने चैनल के अंदर एक वीडियो मैंने कुछ जिन पहले डालाता है जोगी Facebook पिक्सल यह उपर तो उस वीडियो क आपका जो YouTube Studio है यहां पर आपके पास YouTube Analytics का option है यहां पर आप जरूर हमेशा ट्रैक रखें आपके वीडियो की जो करन स्टिती है उस पर व्यूज कैसे आ रहे हैं उसके जुछ सब्सक्राइबर कितने आ रहे हैं वहां पर ओडियेंस रिटेंशन कैसे हो रहा है तो और इंस वीडियो देखा गया पर्वुड देखे तो भू आप सकते हो यहां पर आप अपने साइस देख सकते हो तो यहां पर आप इस तरीके से आप यहां पर लाइक स्पेसिकली रीच देखना है तो यहां पर आप इंप्रेशन देख सकते हो पर आप इंगेजमेंट आप आप इंगेजमेंट कैसे हो रहा है इस वीडियो के ओपर ओडियो सबस्क्ए हो और देख सकते हो और यह तो अब क्या दोस्तों कि अगर आप अपनी वीडियो पे ट्रैक रखोगे तो आपको पता लगेगा कि कौन सी वीडियो का जो कॉंटेंट है मेरी चैनल में ज्यादा पसंद करा जा रहा है इसमें मैं ऐसे क्या करा था जिसमें लोग ज्यादा रुके ज्यादा देखा तो उसी तरीके से आप अपने फ्यूचर वीडियो की प्लैनिंग कर सकते हो और रिसर्च आरंटी के बाद और भैतर कॉंतेंट फमनेल टाइटल और कांटेंट बना सकते हो ताकि लोग और ज्यादा रिटेन हो और ज्यादा आपके वीडियो और देखें रुकें आपके चै को ध्यान रखते हैं आप दोस्तों में फिफ्ट पॉइंट के ओपर आते हैं जो कि हमारा consistency is most important end तो दोस्तों क्या है consistency कोई technical factor नहीं है कि यह analytics है या फिर title क्या होगा description क्या होगा consistency है कि आपने चैनल शुरू करा चैनल करने के बाद आपने consistency है चाहे आप हफते में दो वीडियो डालो चाहे आप हफते में तीन वीडियो डालो बात है कि जब आपने चैनल की planning कर ली तो आप उसमें अपनी आपकी शुर्बातना कम रखो यह नहीं है कि आपको दूसरा पांच डाल रहा है हो सकते है आपकी जो उस capacity है वो समय नहीं है तो आप चाहे दो डालो मगर उन सारे factors जो आपको पर बता रहा हो content quality research इन सब जो पर अगर आप काम करोगे तो आपकी दो वीडियो पर किसी की पांच वीडियो भारी हो जाएंगी बड़ consistency का मतलब है यूट्यूब है या कोई भी दुनिया का social media प्लैटफोर्म में चैस सर्च इंजन है वह एक ही चीज़ देखता है यह जो creator है या यह यह जो वेबशाइट है यह जो चैनल है यह पेज है यह कितना ज्यादा consistent है विकाज जो पबलिक आती है तो वह जो content देखती है और आपके quality content होता है आप रेगुलर लोग आपको देख रहे हैं तो consistency बहुत ज्यादा जरूरी है कितने भी अच्छे हो कितने भी आप master हो किसी भी जीस के अंदर अगर आप regular consistent नहीं हो और तो यह search engines को अच्छा नहीं तो इसलिए आपको consistency रखनी पड़ेगी और ध्यान रखेगा मैं आपको मूल मंत्र दे रहा हूं जो की है industry का मूल मंत्र content is the king then consistency is the key content भले इतना अच्छा है बड़ consistency नहीं है तो जो success की की है वह है consistency तो यह पांसवा point आज ही बांद लोगा consistent नहीं हो तो हो जाओ ताकि आप आगे सफलता हो लोग तो बोलेंगे लोग आपको demotivate भी करेंगे criticize भी करेंगे bad comment भी आएंगे अच्छे comment भी आएंगे बट आप consistent रहो आपको नहीं हटना है आपको improve करना है तो आपको लगे रहे रहे हैं दोस्तों तो आप results देखना क्या शांदार results आप लोगों को मिले आप दोस्तों हम आते हैं अपने छड़े point के ऊपर जो है use a mix of long and short tail keywords अब यह क्या होता है यह मैं आपको दिखाता हूं तो दोस्तों कई बार क्या होता है हम अपनी keywords का चुनाफ सही नहीं करते हैं अब मान लिजे कि SEO course एक keyword है यह बहुत short keyword है और इस पर ranking इतनी हिसानी से नह हो है SEO tutorial for beginners in Hindi ठीक है step by step search engine optimization complete course तो मेरे title mix है ना short है ना बहुत दो long है relevant है एक तो वो मेरे topic से relevant है और वो क्योंकि अगर मैं इस video को जो मैंने शुरुबात में डाला था मेरे channel भी नहीं आ था इतना traffic भी नहीं था तो अगर मैं से SEO course डाल देता हो सकता है मेरे video उस पर rank ना करता मगर क्योंकि मेरे video ने अच्छा प्रफॉर्म कर आप जब कि तीन घंटे का video है दोस्तों आप देख सकते हो तीन घंटे का video और लगबग 6 महिने में एक लाग पंदरह हजार के असपरस लोग देख चुके हैं उसको तो मेरा video अगर popular होगा लोग इसको देखेंगे इसके रुकेंगे तो अपने आप भी जो short tail keywords होते हैं ठीक है like SEO course लिखने पर भी मेरा सर्च में आ रहा है ठीक है तो इस बात का हमें ध्यान रखना है दोस्तों कि आपको mix use करना है ना बहुत short tail और ना बहुत इतने लंबे keywords क कोई उनको सर्ची न गरता हो तो आपको moderate तरीका यूज करना है like एक तरीका आपको बताता हूं SEO course ठीक है for beginners यह एक सही keyword है ठीक है इस keyword को आप यूज कर सकते हो देखो इसके भी मेरा video rank प्यार है ठीक है अब इसके अलावा आप कर सकते हो SEO tutorial search engine optimization in Hindi आप इसको यूज कर सकते ह तो इसमें मेरा बिल्कुर topic number one पे आ रहा है ठीक है तो इस तरीके से आपको keywords का use करना है moderate keywords ना बहुत जादा long tail बहुत सो समझ की keywords का keyword research कैसे करना है उसका तरीका भी मैंने आपको बता दिया इसी video में उसको ध्यान रखतीगा ठीक है अब हम आते हैं दोस्तों अपने अगले को दे रहा हूं यह tip क्या है दोस्तों लाइक आप जब कोई भी वीडियो है आप अपनी चैनल में upload करते हो तो शुरुआत के कुछ दिन ठीक है शुरुआत की जो audience उसको देखती है उसके response से YouTube निर्धारित करता है उसके आगे को उसके आगे की performance उसके आगे की growth उसको कितना searches में लाना है कितना आगे उसको दिखाना है क्यों क्योंकि अगर आपने यह जो सारे factors मैंने इससे पहले आपको बताएं research, competitive analysis, title, description, thumbnail plus video quality content ठीक है यह सब जो चीजे मैंने आपको बताई है इन सब चीजों का अगर आपने जहान रखा है और सबसे बड़ी बात आपके वीडि interesting facts, चीजें जो कि R&D research से ही आती है, भेहनत से आती है, अगर आपने यूज करी है और आपने customers को बाने रखा है उनको interest आ रहे है वीडियो में, और मान लो अगर वो 10 minute की वीडियो है और कोई 10 minute की पूरी देख रहा है, कोई 8 minute की पूरी देख रहा है, कोई 8 minute की पूरी और आपने सारी बातों को ध्यान रखा है, तो वो वीडियो जरूर आपकी ग्रो करेंगी, क्योंकि लोग आये, चाहिए कम लोग आये, चाहिए नया channel है, मगर लोग आये, उन्होंने देखा, बहुत जादा matter करता है, देर तक देखा, तो YouTube को समझ में आता है कि ये quality content है, आते हैं, ठीक है, वापस मैं यहाँ पर आया, तो मैंने आपको क्या बताया, कि जो title होता है, जैसे मेरा title है, जो मैंने दिया, thumbnail जो आप देख पार है, लिखा हूँ है, SEO complete tutorial, on page, off page, SEO full course, तो जो आपका title है, वो बहुत जादा informative होना ची, relevant होना ची, जो वीडियो के अदर content है Thumbnail बहुत जादा creative, HD quality का, अच्छी quality का design होना चीए, बहुत जादा cluttered नहीं होना चीए, सामने वाला असानी से mobile हो, desktop हो, tablet हो, कहीं पर भी पढ़ पाए, उसको easily, ठीक है, और उसको content effective लगना चीए, ताकि उस thumbnail पर click करे, आपका CTR बढ़ेगा, click through rate, अभी ये impression है, मगर इस सबसे बड़ी बात है, जब title, thumbnail देखके, कोई audience अटर है, टोटर हो click करके, वीडियो पर जाता है, तो वो उस वीडियो पर अगर उसको वही content मिला, जो उसने search कराता, तो उस पर रुपता है, और quality content है, तो उसको देर तक देखता है, तो watch time भी बढ़ता है, तो watch time को की है, अ हमारे हाँ पर निकल के आती है, कि आप जब भी कोई वीडियो, आप मालो कि आप एक market में गए, एक दुकान पे गए, दुकान के बाहर आपको बने बहुत अच्छे offer, शब्द बगारे लिखके देखे, और आपको दिखा अच्छे तो कपड़ों की दुकान है, और यहाँ पर तो बहुत अच्छे offers मिल रहे हैं, और यहाँ पर बाहर आपने बोड लगा रखा है, थमने समझे बोड लगा रखा है, और यहाँ पर आपने अच्छे offer दे रखे हैं, और जब आप क्लिक करके दुकान में चड़े, अंदर गए, तो पता लागा वहाँ पर तो कपड़ के बारे में, ठीक है, अब आपस आते हैं इदर, अब यह दे कि 9th हमारा जो topic है, बो है, must and effectively use of all these things, जो की है, end screen, I'll का description, इसका जरूर यूज करना है, यह मैं आपको दिखाता हूं कैसे, मैं आपको किसी भी एक वीडियो में आता हूं, मैंने हाँ open कर रखा है, अब आप दे देखने के दौरान यहां पर आप देखिए, यह playlist आ गई, जो मैंने वीडियो के दौरान मैंने बीच-बीच में लगाए थी, iCard में, तो iCard में क्या है कि लोगों को आगर TikTok tutorials देखने हैं, तो वो मेरी वीडियो को देख सकते हैं, कि अच्छा है, आप TikTok के tutorials भी आगर हूं क आप इंटरस्ट है, तो क्लिक करके जाएंगे, ठीक है, यह मैने प्लेइलिस्ट में डाल रखी है, फंडमेंटन टेक्स टेक्स की लोगों को, अगर कोच टेप, स्ट्रिक्स, प्रिंसिपल्स, लॉजिक्स क्लेर करने हैं, तो उनको लगता है, आप बढ़िया मिल सकता है, त आई कार्ड के थूख्या होता है, अगर किसी का टिक टॉक में इंटरस्ट होता, तो वो इस वीडियो को देखने के बाद, इस पे प्लेलिस्ट पे क्लिक करता है, वहाँ पर मेरी वीडियो देखता, तो वाश ताइम वीडियो बढ़ता है, तो और अल ओबर मेरी चैनल और बढ़ता, सेडेशन में आता और इसका बहुत ताइम बढ़ता, दोस्तों जो यहाँ पर आप देख रहे हो इधर, एंड स्क्रीन, जब किसी दे मेरी पूरी वीडियो देखी और उससे इंप्रेंस हुआ, क्योंकि इंसन पूरी वीडियो तब देखता है, जब उसको इंटर किसमें देखा और उसको लगा कि अच्छा किसे हम मर्च कर सकते हैं, ब्रैंड की वीडियो तो इस पे भी क्लिक कर सकता है, इससे भी बहुत टाइम यूज बढ़ेंगे, तो यह चीजों का यूज करना है, और उसके साथ साथ दोस्तों यह आते डिस्क्रिप्शन, यह देख लोग confused ना हो, लोग relevant चीजों के उपर जाएं, यह बहुत बड़ा factor और role play करता है आपके channel की growth में, आपके YouTube SEO में, आप गोस्तों यहाँ पर click करते हैं और आते हैं, do not share your video, सबसे important बात, सबसे बड़ी गलती जो सबसे ज़्यादा लोग करते हैं, जो यह करते हैं, कि वो अप उनने relatives को बोलेगा, तो 1000 लोगों पर मेरी वीडियो पहुंच जाएगी, तो मेरी तो 1000 वीडियो दो दिन में हो जाएंगे, तिन दिन में हो जाएंगे, यह planning करना छोड़ दो, यह सब वैकार है, कुछ नहीं होगा, because आपके कहने पर आपका कोई दोस्त, relative या दोस्त का दोस वीडियो को देख, click कर लेगा, view कर लेगा, हो सकता adjustment की वीडियो हो, एक second देखा वापस आ गया, दो मिनट देखा वापस आ गया, तो watch time ही नहीं मिलेगा, उल्टा वो वीडियो यूट्यूब की नजर में नीचे हो जाएगा, कि यहां पर 1000 लोग आए तो, मगर देखा गया मानलो, अगर आपकी 100 लोगों ने वीडियो देखा, और उन 100 लोगों ने on and average आपका वीडियो देखा, दो घंटे, ठीक है, और आपने हैं 1000 लोगों को भेजा, और 1000 लोगों में वीडियो देखा गया, मात्र आदा हंटा, तो दोस्तों क्या होगा उस वीडियो का, तो जो ब तो यहां पर जब एवरेज निकल के आएगी जो कि लोग कितना आ रहे हैं कितना रुक रहे हैं और वह आपके एवरेज 1000 पर मातरादा गंटा होगी तो आपका चैनल बहुत डाउंग्रेड होगा तो WhatsApp पे शेयर करना दोस्तों को बताना कुछ कुछ नहीं करना वीडियो वही देखा है कि उसको इसमें इंट्रेस्ट है इन दस बातों का ध्यान रखो और कंसिस्टेंट रहो उसके बात दोस्तों अगर आपकी वीडियो रैंकिंग में ना आए तब आप बताईएगा मेरे को कमेंट में कि इस वीडियो से आपको कितना फा तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम जानेंगे जैसे कि हमारी यूट्यूब की सिरिज चल रही है तो इस सिरिज के अंदर सबसे इंपोर्टन पार्ट है जो की है वाइटी स्टूडियो जैसे कि आप देख सकते हो यह वाला जो आइकन है यह वाइटी स्टूडियो का आइ चीजे एक्सेस कर सकते हो एक्सेस कर सकते हो अपडेट रह सकते हो हर वक्त आपको लैप्टॉप बेक्स्टॉप प्याने की जरुवत नहीं है आप वाइटी स्टूडियो को डाउनलोड कीजिए अगर आपका एक यूट्यूबर हो या आपका एक यूट्यूब चैनल है तो यह इस तरीके का एप है आपको क्या करना है अगर अभी तक आपने वाइटी स्टूडियो डाउनलोड नहीं करा है तो आप यहाँ पर प्ले स्टॉर में जाओ और यहाँ पर जाके आप डालो यूट्यूबर के लिए तो जब आप इसको इंस्टॉल कर लो वाइटी स्टूडियो को अप्शन आ जाएगा जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे यूट्यूडियो पर तो आपके सामने यहाँ पर आ गया और यहाँ आप स्क्रीन देख सबते हो यूट्यूडियो की यहाँ यहाँ पर यूट्यूडियो के और मेरे में ओपन इसलिए आ रहा है विकाज अल्रेडी मेरे में यह एप इंस्टॉल है तो इसलिए आपके में यहाँ पर इंस्टॉल का ओप्शन आएगा क्लिक करके इंस्टॉल कर लेना विकाज वाइटी स्टूडियो हर यूट्यूबर क को तो इंस्टॉल करने के बाद और जब आप उसको लॉग इन करोगे तो यहां पर मैं क्लिक करता हूं वाइटी स्टूडियो को एप ओपन कर लेता हूं तो देखें यहां पर जो मेरा मेल आईडी है मार्केटिंग क्रियेट करा है यहां पर आप सेटिंग्स में भी आ सकते हो सेटिंग्स वेगरा देख सकते हो ठीक है नोटिफाइब अलाबा यहां पर आप हैल्प और फीडबैक और यूट्यूब से डेख सकते हो तो छीक है, accounts related यहाँ पर आपको किसी और mail id से आपका है तो उससे आप यहाँ पर कर सकते हो, तो इस तरीके से दोस्तों, यहाँ पर हम ग्रेञे करें और इदर आप जैसे कि देख सकते हो, इदर settings में आप यहाँ से जा सकते हो और इस तरीके से आप उस mail id से login करना जिस mail id से आपने youtube channel बनाया है और जिस mail id से youtube channel आपका है तो दोस्तों इस बात को आपको हमेशा ध्यान रखना है तो वाइटी studio डाउनलोड करने के बाद उस mail id से login करना जैसे कि आपने देखा मैंने marketing funders की mail id से login करा है तो आप उस mail id से login करना है जिससे आपका वो youtube channel है login करने के बाद आपका सारा डाटा इस तरीके से आ जाता है यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर आपके subscribers दिखाएगा एकदम टॉप में यहाँ पर analysis दिखाएगा 28 दिन का आप analysis analytics के ओपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपकी सारे की सारे details दिखाएगा average watch duration क्या है average revenue क्या है subscribers average क्या है आप यहाँ पर likes versus dislikes क्या है top videos क्या है इसमें आपको और retail में जानना है तो आप जैसे views के क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप real time 48 hours के भी जान सकते हो आप 60 minutes में कितने आपके viewers आए वो भी आप देख सकते हो ठीक है उसके अलावा 7 days, 48 days, lifetime, total और month wise भी देख सकते हो तो इससे आप बिलकुल मतलब अभी 60 minutes में क्या चल रहा है 24 घंटे में क्या चल रहा है 48 hours में क्या चल रहा है lifetime क्या चल रहा है, हर एक चीज़ चाहे वो views की हो, चाहे वो आपके, आपने जो अभी वीडियोज अप्लोड करी है, उनका अभी latest उनके updates क्या है उनकी growth कैसे चल रही है ठीक है, watch time की, views की watch duration channel का average आपकर duration का, जैसे मेरा average जो view duration साढ़े तीन मिनट चो पर दिखा रहा है पहले से improve हुआ है ऐसे revenue दिखाएगा, ये भी आप साथ दिन का, एक दिन का, बताँ आप per day, 60 minutes हर तरीके से आप देख सकते हो, पुरा analysis कर सकते हो, फिर overview के पाद revenue का अलग से आप सारा का सारा यहाँ पर देख सकते हो, top earning video कौन सा है, estimated revenue क्या है discover कर सकते हो, impressions कितने आ रहे हैं, जैसे मेरे 2.2 million impressions आये, impression rate आया है, traffic source आप देख सकते हो, top revenue sources, top external sources देख सकते हो, कि whatsapp से बहुत ज़्यादा मेरे बस traffic आ रहा है लोग search कर रहे है, google search पे लोग search करा जा रहा है, youtube suggested content मेरे कौन सा सबस्यादा video आ रहा है, top playlist है, जो कि सबस्यादा जिस पे बहुत ताइम आ रहा है, मेरा वो यहाँ पर आप देख सकते हो, उस तरीके से audiences का देख सकते हो, gender का, age का, countries का और जब आप click करोगे तो और detail में आ सकते हो, किस country से कितना percent traffic आ रहा है, ठीक है, यह 28 दिन का भी देख सकते हो, 7 दिन का भी देख सकते हो, महीने के हिसाब से भी देख सकते हो, ठीक है, और interactive counts के बारे में यहाँ पर आप सारा का सारा देख सकते हो, प्लेलिस्ट के बारे में आप सारा का सारा देख सकते हो तो दोस्तों यह जो यहां पर आप अभी जो मैंने वीडियो अप्लोड करी है उसकी करन्ट परफॉर्मस के आ रही है वो बाइ व्यूस कैसे रेंग कर रही है उसके specific analytics में जा सकते हो जो अभी latest आपने update करी है उसमें कुछ edit करना है तो आप यहां से जाके edit के इस button पर click कर सकते हो और आप चीजों को edit के इस pencil का जो निशाना रहा है वहाँ पर जाके आप edit कर सकते हो tags देख सकते हो सारी चीज़ें यहां से देख सकते हो चाहिए और उसको save कर सकते हो edit करने के बाद च्राब शेयर कर सकते हो तो यह सारी चीज़ें आप कर सकते हो specific videos देखनी है तो video में यहां पर आप जाओ videos में जाने के बाद आपको किसी भी video का आपको analysis देखना है हमीं इहांपर जाओ सीधा और यहां पर जाके उस वीडियो की performance देख सकते हो उसके comment देख सकते हो ठीक है और किसी की comments के जवाब देने है वो देख सकते हो तो किसी भी video का आप specifically देख सकते हो और इसके अलाबा comment section में आ सकते हो लोग क्या comment कर रहे है ठीक है उनके comments आपको जवाब देना है क्या करन उसका playlist का comments का सारा अलग से analytics का सब दे रखा है जो कि मैंने आपको देखा वीडियो में क्लिक करोगे तो जैसे मैंने वीडियो पर आजाओगे आप हर चीज़ देख सकते हो आप ड्राफ्ट पब्लिक अनिस्टेट प्राइबेट हर चीज़ आप यहां से कर सकते हो और यहां आप fingertips पे ही सारी चीज़े मैनेज कर सकते हो ग्रोथ देख सकते हो लेटेस्ट परफॉर्मस देख सकते हो सब्सक्राइबर्स व्यूज ठीक है लोगों के comments कोई भी चीज़ एडिट करनी है वीडियो में बंद करना है वीडियो को कुछ गलती हो गई है आप कहीं पर अलग हो आपके बस टेक्स्टॉप नहीं है तो आप तोरण मोबाइल पे हर चीज़ मैनेज कर सकते हो दोस्तों वाइट पे स्टूडियो हर यूट्यूबर के लिए जरूरी है यह मैने ओवर व्यू दिया था ताकि आप अपना complete जो यूट्यूब चैनल है मैनेज कर सको मोबाइल से आपने टैम चैनल करकर तो वाइटी प्लैणिक कर सको तो फूडियो डाउनलोड हो और तुर्ण अपनी ग्रोथ को अहेड लेकर जाओ अपने चैनल की ट्रैक करो मॉनिटर को और ओडियन्स के सब कनेक्ट रहो और वो सब वाईटी स्टूडियो के थूप बहुत असान है बहुत इजी है तो दोस्तों उमीद करता हूँ इस एप को आप यूज करोगे तुरन डाउनलोड करोगे और इससे अपने चैनल की और स्ट्रैटर्जी की और ग्रोथ की तरफ आप ध्यान लगाओगे दोस्तों थैंक यू दोस्तों पर वाचिंग इस वीडियो तो मेजर लीग चार में आपको इसके अंदर वो बाते बताऊंगा जिनको आपको फॉलो करना है तो दोस्तों आप हमारे चैनल पे डिजिटल मार्केटिंग पूरा सीख सकते हो उसके लाब आप हमारा कूर्स भी अवेल कर सकते हो तो इसके लिए आप हमारी वेबसेट मार्केटिंग फंडास डॉट कॉम पे जा सकते हैं तो दोस्तों पहला जो हमारा पार्ट है जो सबसे इंपोर्टन पॉइंट है वो है हमारे को नीश मतलब वो फील्ड वो इंडस्ट्री हमें डिसाइड करनी होगी कि आप अगर यूट्यूब चैनल बना रहे हो तो आपको किस नीश के लिए या किस पर्टिकुलर केटिगरी के लिए आप अपना चैनल बनाओगे तो दोस्तों क्योंकि हर इंडस्ट्री का पेइंग कैपिसिटी होता है तो अगर आप जो बहुत सारे जो सेक्टर्स होते हैं लाइट इंशॉरेंस सेक्टर हो गया, सॉफफ़ेर का सेक्टर हो गया, और बहुत सारे सेक्टर्स हैं जैसे कि आप देख सकते हो तो इन सारे sectors के उपर ये high paid आपको CPM प्रोवाइट करते हैं और इसके अंदर जो earning होती है वो भी काफी जादा होती है as compared to normal अगर आपको field category नीश चुनते हो तो दोस्तों जो दूसरा point है हमारा वो है कि channel का size या उसका audience कितना बड़ा है उसका subscriber base कितना बड़ा है जैसे कि आप लोग जानते हैं कि जो advertisers होते हैं जो पैसा लगा रहे हैं जिनको advertisement चलाना है तो जिस भी niche के या जिन channels को target करते हैं तो वहाँ पर उनका subscriber base भी देखते हैं उनका size कितना बड़ा है वो देखते हैं because उसके हिसाब से ही उनका सारका सारा planning होता है तो दोस्तों ये चीज भी बहुत जादा important role play करती है कि advertiser आपका channel को चुन रहा है या नहीं चुन रहा है तो channel का size भी एक बहुत important factor है तो दोस्तों third point है topics of the video तो दोस्तों क्या होता है जैसे कि मैंने आपको इस video में पहले point में बताया था कि niche बहुत जादा important होती है वैसे ही जो topic आप choose करते हो video का वो बहुत ही जादा important होता है तो इसलिए कभी भी आप जब कोई topic चूज करो अपने video के लिए तो उसके लिए बहुत अच्छे से research करो R&D करो और उसकी आपके जो जब research करते हो तो उसमें आपको एक idea लगता है कि उसके ओपर कितना एड आ रहा है उसके ओपर कितना ज़ए traffic आ रहा है तो यह सब चीजें भी आप research कर सकते हो कितना trending है तो दोस्तों क्योंकि अगर आप यह देखो जब हम google ads के through कोई advertiser जब ad बना रहा होता है तो उसके अंदर अगर मान लीजे वो display ads सलाता है वीडियो ads सलाता है ठीक है या फिर वो normal दूसरे type के ads सलाता है तो उसके अंदर क्या होता है एक option होता है आपने कभी देखा होगा जहां पर आप content targeting कर सकते हो उस content targeting में या तो आप topic के हिसाब से target करते हो या फिर आप जो target करते हो videos specific videos target करते हो मान लीजे मैं advertiser हूँ और मेरे को motivational type की जो videos है उन पे अब मैं चाहता हूँ मेरा ad लगे या अगर मेरे को food से related मेरे को कोई अपना product है या मेरा कुछ service है तो मैं चाहता हूँ कि food से related उसके उपर जो videos हैं जो trending videos हैं उसके उपर मेरा ad दिखे तो उसमें क्या होता है ad बनाने के और दौरान चागर वो agency ad बना रही है या चैनल में से जाके भी select कर सकता है किस video पर क्योंकि जब आपको topic डालते हो तो उसकी भी specific videos आ जाती है जो videos बहुत ज़्यादा trending होती हैं जिसके उपर बहुत ज़्यादा views होते हैं तो इसलिए दोस्तों अगर आप topic अच्छा चुनोगे तो public आएगी अगर public आएगी तो आपकी videos पर views आएंगे तो वहाँ पर chances बढ़ जाते हैं कि लोग आपकी videos पर क्योंकि traffic आता है views आते हैं तो specifically उस topic particular वाली video को वो चूज करें और उसके ओपर वो ads लाएं तो topic चूज करना video का ये भी बहुत ज़्यादा important है तो इससे भी आपको high paid ads मिल सकते हैं या ज़्यादा ज़्यादा ads मिल सकते हैं क्यों क्योंकि अगर आपकी video सबसे ज़्यादा trend कर रही है और उसमें सब ज ज़्यादा views हैं तो advertisers की उसमें bidding cost बढ़ जाते हैं अगर कई सारे advertisers आपकी video पर add करना चाहते तो obvious उसकी costing बढ़ेगी न तो इस तरीके से भी आपको high price मिल सकता है तो दोस्तो topic video का बहुत सो समझे R&D research करके पूरा का पूरा चुनिएगा तो दोस्तों हमारा point है और बहुत important point है जो की है geography, geography मतलब area, country, city या audience जिस भी particular country के आप audience चूज कर रहे हो तो दोस्तों जब आप YouTube channel बनाते हो तो obviously आप ये भी देखें कि आप किस country के लिए, किस audience के लिए आप वो particular channel बना रहे हैं या वो videos आप बना रहे हैं because अलग-अलग countries के अंदर अलग-अलग bidding होता है, paying capacity होती है, जैसे कि इंडिया के अंदर CPM मिलता है या जो हमें पैसा मिलता है, वो as compared to US हमें कम मिलता है, as compared to Singapore अगर हम ले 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 हैं, दूसरी countries, Canada ले ले हैं तो हमें कम मिलता है तो इसलिए जब आप कोई भी channel शुरू करो, उससे पहले आप ये decide करो, कि आपको कौन सी country, कौन सी audience target करनी है, ताकि आप उसी हिसाब से अपने channel की planning करो, चाहे वो इंडिया आप choose करो, चाहे US choose करो, तो उसी के हिसाब से आपको content बनाना होगा, अपने channel को उसी हिसाब से दिशा देनी होगी, तो उसके लिए आपको proper R&D research करना पड़ेगा, अगर आप ये सारा homework पहले करो, channel बनाने से पहले, या आपका नया channel है और उस पे अगर आप improvement करना चाहते हो, तो इन points के उपर अगर on an average एक YouTuber को पैसा आता है, उससे कई गुना जादा आप high paying ads लेकर आ सकते हो, और उसके साथ साथ आपकी जो income, जो other sources से भी जो income आती है, वो भी बढ़ेगी, क्यों? क्योंकि अगर जहां पर आपकी जो industry है, उसमें अगर high paying customers हैं, तो वो सिर्फ YouTube या आपको जादा पैसा नही जाते हैं, तो भांकी audience भी आपको पैसा देती है, sponsorship देती है, और वो पैसा भी बहुत handsome amount होता है, दोस्तों, क्योंकि YouTube में content तो बहुत जादे important होता है, कि आप क्या content देरो, उसी से ही public आती है, मगर जो YouTube का जो channel होता है, उसका जो नाम होता है, वो भी बहुत जादा अगर catchy ह तो वो आपकी branding करने में और लोगों को याद रखने में बहुत असान रहता है, तो इसलिए किन बातों का आपको ध्यान रखना है, YouTube channel बनाने के वक्त और उसका नाम इतना कैसी रखना है, तो यह पूरा वीडियो देखना है और उसको implement करना है, तो आप भी एक strong powerful नाम decide कर प channel growth में भी मदद करेगा नाम के साथ साथ, तो दोस्तों जब भी नाम decide करो, आपको यह देखना है, आपको यह अच्छे सा R&D करना है, research करना है कि आपका channel किस बारे में होगा, what is your channel about, तो इसका मतलब है कि आप अपने decide करो कि क्या niche रहेगा, किस field category industry के लिए बना रहे हैं, for an चीज से related है, यह सबसे आधा important चीज है, क्यों? क्योंकि दोस्तों अगर सही category, सही field, सही audience अगर आपने चुली और शुरवात में आपके दिशा सही है, तो आपको high paid income भी मिलेगी, अच्छे sponsors भी मिलेंगे और आपका channel भी बहुत तेजी से grow करेगा, तो channel आपको किस बारे मे बनाना है, क्या topics, categories रहेंगी, वो सबसे पहले आपको decide करना है, और चीजों को अच्छे से लिखो, उसके ओपर research करो, तब आप लोगों को उससे बहुत जादा ideas मिलेंगे, तो दोस्तों ये था हमारा पहला point, तो दोस्तों दूसरा जो हमारा point है, वो है कि जब भी आप अप अपना channel बनाएं और उसकी शुरुवात करें, तो आपको ये जरूर ध्यान रखना है, कि आप जो channel बनाने जा रहे हैं, वो आप अपनी personal branding के ओपर बनाने जा रहे हैं, या आप अपनी company का brand बनाने जा रहे हैं, या दोनो, because दोस्तों, अगर आप अपना self branding, मतलब जिसमें क एक particular नाम आ रहा है, एक single person के ओपर वो channel चल रहा है, तो उसके अंदर कई बार क्या होता है, कि future में अगर आप channel को sale करना चाहते हो, तो वहाँ दिक्कत आ सकती है, मगर आप कोई company लेकर जा रहे हैं, कोई particular brand को channel के तुरू promote कर रहे हैं, तो फिर आप लोगों को आगे उसको तो sale भी कर सकते हो, तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है, कि जब भी channel का नाम decide करो, तो इस बात को देखो, कि आप personal branding उसमें लेकर नाम उसके हिसाब से बनाओगे, या company branding के हिसाब से बनाओगे, तो यह हमारा दूसरा point, तो दोस्तों तीसरा हमारा point है, कि जब भी आप अपने नाम decide कर रहे हो, तो उसमें आपको यह देखना है, कि जब आपने जो मैंने आपको पहला point बताया था, अपनी niche या आप अपनी जब industry चुल लो, तब आपको यह इस तीसरे point में इस बात का ध्यान रखना है, कि आपका जो भी channel होगा, उसके जो competitors होते हों, उस industry स तो famous channel है, चाए वो आपके country के channel हो, चाए आप other country के channel हो, तो उसके आप जरूर एक वारी list बना लें, उन channels के वारी links ले लें, और उसके बहुत अच्छे से research करें, उनका content देखें, उनके thumbnails देखें, उनकी delivery कैसे करते हैं, वो क्या information दे रहे हैं, तो अगर आप यह research करोगे अ पर आपने अगर ध्यान दिया, तो आपको वहां से भी बहुत सरे ideas आ सकते हैं, और वो क्या बोलते हैं, क्या वो समझाते हैं, उससे भी आपको बहुत ज़्यादा ideas मिलेंगे, तो दोस्तो इस बात कर जरूर ध्यान लखना, कि उस channel को बनाने से पहले, उस industry के channels और जो उसके कि जब आप नाम decide करो, तब आपको क्या करना है, कि जो भी आपकी niche है या topics है, तो उन से related आप एक words की list बनाओ, for an example, हम marketing fundas का नाम ले लेते हैं, तो like marketing fundas ने जब बनाया, तो जो मेरा जो niche है, जो मेरे topics है, वो marketing से related है, चाहिए वो offline marketing है, online marketing है, digital marketing है, तो मेरा जो पहला जो अंदर शब्द होता है, वो आप हमेशा वो रखो जो आपके niche को बताता हो, लोग उसके नाम से समझें, कि ये channel किसी से related information देगा, तो उसके लिए आप Google की help लो, तो क्या होता है, जो आपकी category होती है, ठीक है, आपकी industry होती है, उस related अलग अलग तरीके के words होते हैं, जो उसक बताते हैं, तो उनको एक जगा आप पूरा word के अंदर है, Excel के अंदर, पहले उनको लिख लो, तो ये fourth point है, जिसको आपको करना है, तो अब दोस्तो, fifth point ये है, कि जब आपने अपना, जो मैंने fourth point में बताया था, कि आपने जब लिख लिया पहला word, और उसके अलग अलग अ approach मतलब मैं आपको समझाता हूँ, जैसे मेरा पहला word है marketing, तो दूसरा word मैंने सोचा कि मतलब ये channel क्या provide करेगा, like fundals, कि मैं marketing के अलग अलग जो fundals होते हैं, topics होते हैं, मैं उसको लेकर आऊंगा, ठीक है, तो ऐसे ही आप मैं learning भी कर सकता था, कि मतलब ये channel की approach क्या है, learning है, य एक example दे रहा हूँ, तो आप पहला जो आपका शब्द है, वो हमेशा define के बताना चाहिए, कि इस एक channel के चीज़ से related है, और जो दूसरा word है, वो बताना चाहिए, कि क्या approach है आपके channel की, क्या फायदा लोगों को मिलेगा, ठीक है, तो इन जब इन words को भी आप Google की help से इनके अलग-अलग शब्दों को लिख लो, तो जब आप दोनों जो fourth point है, इनके जब आप अलग-अलग options लिख लोगे, तो उसमें से आप match कर सकते हो, कौन सा किस के संग जा रहा है, जाद अच्छा combination बना रहा है, तो एक तो नाम मिलना असान होता है, ठीक है, और फिर लोगों को आपके नाम से बहुत जादा clarity होती है, और easy to remember होता है, तो यह हमारा fifth point है, तो दोस्तो six point और बहुत ही जादा important point है, because दोस्तो सबसे जादा लोग जब YouTube channel का नाम decide करते हैं, तो यही गलती वो करते हैं, जो मैं आपको इस particular point में बता रहा हूँ, दोस्तो जब आप कभी को YouTube channel क आप नाम decide कर रहे हो, तो आप उसको जरूर आप बहुत सारी websites हैं, like namechecker.com है, namechecker.com है, इसके ओपर आप जा सकते हो, तो वहाँ पर क्या है, मैंने इसके ओपर वीडियो भी बना रखा है मेरे channel के अंदर, तो उसमें क्या होता है, कि आप जब कोई नाम decide करते हैं, तो उसको funders.com, जिसके लिए मैंने website बनाई, क्यों, क्योंकि बहाँ पर traffic आता है, उसको पता लगता है, तो मेरी website पर आके और ज़्यादा information लेता है, ठीक है, तो कल को अगर मैंने वह चीज नहीं देखता है, तो मैं website नहीं बना पाता है, या कोई और domain, कोई और extension.com ना मिलता मुझे तो क्या होता है, कई बारी लोग यही कलती करते हैं, कि चैनल बनाने के वक्त, domain name पर ध्यानी नहीं रखते, तो या तो domain name बहुत भेंगा मिल रहा होता है, किसमें बुक कर रखा होता है, या मिली नहीं रहा होता है, तो इस वराद से उनको दूसरे options पर जाना पड़ता है, दूसरा, social media बहुत ज़्यादा important role play करता है, because अगर YouTube चैनल पर traffic आ रहा है, तो social media पर भी जाना चाहिए, तो कोशिश कीजिए कि जो नाम YouTube चैनल पर मिल रहा है, वो आपके social media के जो URL से हैं, वो भी उसी नाम से हो, तो लोग आपकी जो branding है, वो एक जैसी होगी, और लोग उस पर बहुत ज़्यादा easy रहेगा लोगों के लिए, तो दोस्तों वो भी आप name checker या name check.com से देख सकते हो, तो दोस्तों इसके साथ साथ अपने CA को भी approach कर लेना, ताकि कल को आपकी company channel मान लीजे, बहुत ज़्यादा मशूर होता है, famous हो जाता है, तो आप शुरबात में क्य है, तो CA के भी आप अपने help ले लेना, दोस्तों ये जो point है, इसको बहुत ध्यान रखना, because ये आपकी आगे चलके growth को या तो restrict कर देगा, या बहुत तेजी सा आपको grow करेगा, तो दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ 7th point, जो कि आपने इन पहले के 6 point से समझा होगा, औ और अब ये उसका निचोड़ है, कि नाम बहुत ही easy रखना, easy to remember, बोलने में असान हो, ये चीज़ का जरूर ध्यान रखना, because जो चीज़ जितनी ज़्यादा लोगों को ध्यान रह जाती है, attract करती है, easy to, बोलने में बहुत ज़्यादा असान होती है, तो वो mouth or word भी बहुत अच्छे से response करती है, searchiness भी बहुत अच्छे से response करते हैं, तो दोस्तों ये वो 7 points है, कि YouTube चैनल का नाम beside करने के वक्त आपको ध्यान रखना है, उमीद करता हूँ, आप इनको follow करोगे, और इनसे आपको फायदा मिलेगा, तो दोस्तों आज हम जालेंगे कि किस तरीके से हम एक YouTuber या दोस्तों देखो, मैं आपको ये वीडियो में इतना बिल्कुल जैनुवन तरीका आपको बताने जा रहा हूँ, कोई fake नी है, एकदम बिल्कुल realistic 100% working तरीका है, कोई भी YouTuber हो, चाहिए नया YouTuber है, चाहिए वो उनका क परशानी आती है, जो नए YouTubers हैं, जिनके 1000, 2000 या कम subscribers होते हैं, लोग ये रस्तावात आती हैं, आपके एक लाग subscribers हैं, दस लाग है, तब तो बहुत सारे options हैं, मगर अगर आप नए YouTuber हो या पुराने YouTuber हो, तो ये सारे options काम करेंगा, आप डिरेक्ट बात कर सकते हो YouTube से, मेल के थ दिखा रहा हूं, तो आप अपने YouTube के Creator Studio में आ जाओ, तो इस सब में हम अपने YouTube Creator Studio के अंदर हैं, और यहाँ पर आप देख सकते हो, उदर एक option आ रहा है, question mark आ रहा है, जहाँ पर हम click करेंगे, जहाँ पर click करने के बाद दोस्तों, कुछ अगर popular issues हैं, तो ये articles भी आप सकते हो, मगर आपको direct बात करनी है, तो need more help पे इदर click करो, यहाँ पर click करने के बाद देखो, हमारे पास दो option आ गए, get creator support से connect करना है, या connect with the YouTube help community, तो हमें तो supporter team से बात करनी है, हमें अपने channel के लिए उसे बात करनी है, support लेना है, तो यहाँ क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर आपका monetization adsense related है, आप यहाँ पर click करो, यहाँ पर click करने के बाद देखो, मैं अगर request chat पर click करता हूँ, तो यहाँ पर मैं fill करूँगा, अपने channel का URL और मैं chat कर सकता हूँ, वो भी मैं आपको भी करके बताऊँगा, कैसे chat होगी, बिल्कुल live chat करके बताऊँगा, वापस गए वापस गाने के बाद, यहाँ पर मैं mail भी कर सकता हूँ, मैं mail करना चाहूँगा, तो यहाँ पर मैं अपनी details भरूँगा, channel का URL डालूगा, www.youtube.com slash marketingfundas, जो भी मेरा URL है, आप अपना डालिएगा, ठीक है, और यहाँ पर यह field भढ़नी ज़रूरी है, how we can help you, तो मैं अपन to describe your issue, अगर आपके पस को attachment है, कोई file है, जो आपके इस issue को दिखाती है, तो उसको भी screenshot पर लेगे, यहाँ से upload करके, submit कर दो, तो आपकी जो mail ID, जिससे आपका इस channel बना हुआ है, उस mail ID के ओपर, यह जैसे मेरी mail ID यह है, जिससे channel बना है, उसके ओपर mail आएगा, बहुत असर copyright policy, community guidelines से related कोई issue है, तो यहाँ पर आप यहाँ पर इन्होंने कई सारी links दे रखे हैं, उनके जुरूम कर सकते हैं, suspend हो गया, account अगर आपका suspend हो गया, तो आप यहाँ से कर सकते हो, ठीक है, और उसके लावा अगर support team से बात करनी है, ठीक है, और तो यहाँ पर आप click कर के दु comment and ID claims पर देखने हैं, तो यहाँ पर email का support मिलेगा आपको, ठीक है, हर channel के, हर YouTuber के अलग-अलग issues हो सकते हैं, channel and videos के ओपर आने हैं, यहाँ रिक्वेस्टी दर chat option मिलेगा, click करेंगा, हम chat कर सकते हैं, तो अब हम chat किस तरीके से करेंगे, वो मैं आपको बताऊंगा दोस्तों, और इसमें आपको पूरा solution मिलेगा, कैसे वो लोग बात करते हैं, तो देखते हैं दोस्तों, तो दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, कि अभी मैं हाँ पर chat कर रहा हूँ, direct Google support में chat कर रहा हूँ, यहाँ पर मैं अपना एक code के related मैंने हाँ पर डाला थे, तो उन फिर उन्होंने मैं से कुछ समय मांगा, thank you for waiting, if you have been ready for four weeks more than haven't got PIN, the mail follow these instructions, before requesting a PIN, make sure double check your AdSense account into including, तो यह इन्होंने मेने को बुला, अब मैं आपर इक जवाब दूँगा, okay, thanks, thanks, thanks for your support, I will try and recheck, and if any issue, I will get back to you, इस तरीके से मैंने हाँ पर लिखा, ठीक है, यह दोस्तों मैं आप लाइव दिखा रहा हूँ, कि मैं Google support, में चैट कर रहा हूँ, और मेरे कोई एक लाख सब्सक्राइबर्स निये, मेरे नया चैनल है, अभी कुछ टाइम पहले मॉनेटाइज हुआ है, तो इसके मॉनेटाइजेशन पेमेंट भी नहीं आनी शुरू हुई, और यहाँ पर मैं पूरा डिरेक्ट चैट कर पा रहा ही मेरे चैनल है, आप देख सकते हो, thank you, welcome, is there any else, वो पूछ रहा है मेरे से, help you with, मैंने का, no thanks, मैं लिख देता हूँ, thanks so much, if I need help, I will get back to YouTube support, तो मैंने उसको लिख दिया कि अगर मेरे का और कोई help चाहिए होगी, तो मैं YouTube सपोर्ट से दुबारा से बात करूँगा, तो दोस्तों, अगर आप एक नई YouTuber भी हो, और आप direct like connect होना चाहते हो, YouTube support से, तो आप इस तरीके से direct बात कर सकते हो, mail भी कर सकते हो, तो उमीद करता हूँ, आप लोगों को solution मिला होगा, बिल्कुल live, general solution मैंने दिया है, तो इस तरीके से, प्लीज, अब यहां पर इसने with you, quick survey, और यहां पर अब मेरे survey के लिए पूछ रहा है, ठीक है, और service received today, जो मेरे बाद service मिली है, वो कैसी है, survey के लिए यहां पर उसके मेरे से पूछा, ठीक है, मैं लिख दूँँगा, nice, it was helpful, ठीक है, और यहां पर देखे, thanks for contacting you, please take a session, और अब मेरे को यहां पर उसने, feedback देने के लिए एक link दिया है, मैं अब हापर भी उसको बोल दिया, अब मैं यहां पर click करूँगा, और support के बाद अगर मैं इसको rate करना चाहता हूँ, ठीक है, कि मेरे को कैसा लगा, क्या मेरे को मिला है, morally satisfied, extremely satisfied, तो मैं यहां पर कर देता हूँ, और यहां पर मैं reason डाल सकता ह बाद में यहां पर has the issue, you contacted us, result, तो यहां पर मैं लिख सकता हूँ, yes, not yet, not sure, तो अभी मैं not sure कर देता हूँ, because मेरा अभी confirm पूरतरे solve नहीं होगा है, तो मैं not sure कर दूँगा, ठीक है, और मैं यहां पर submit कर दूँगा, ठीक है, तो दोस्तों, आज हम आपको यहां पर बताएंगे, कि यह जो active community guideline strike जो है, जो warning यूट्यूब ने दे रखी है, अगर आपके इस तरीके से warning आ रखी है, तो आप क्या क्या कर सकते हो, और कैसे इसको remove कराने की request कर सकते हो, तो दोस्तों, पहला तो active यह जो आप यहां पर link दे जैसे आप यहां पर click करोगे, तो दोस्तों, यहां पर option आता है, अपील का, जैसे कि मैंने, देखिए, अपील यहां पर कर रखी है, और इसलिए, यह मैंने कल करी थी, तो appeal submitted यहां पर आ रहा है, तो यह appeal का button आता है, उसको आप click करोगे, तो महां पर आप अपनी बात लिख कर सकते हो, जैसे कि मैंने यहां पर लिखा था, कि वो आप के ओपर है, कि आप उनसे पूछना चाहते हो, कि क्यों remove करा उन्होंने, ठीक है, और वो harmful नहीं था, तो आप उनसे सवाल पूछ सकते हो, उसका reply आएगा, या फिर आपको लगता है, कि खीक हो वीडियो डिलीट हो हो चुगी है, ठीक है, मगर वो जो एक्टिव गाइडलाइन का notice आपके dashboard पर आ रहा है, उसको आप हटवाना चाहते हो, तो आप हाँ पर वो mention कर सकते हो, तो इस तरीके से आप अपनी appeal जब submit करोगे, एक मिनट का काम है, वो लिखके यहां पर submit कर देना, appeal submit आजेगी, इधर आपका, यहां पर हमने action लिये, तो इसका revert उनकी team करती है, और उसका जो भी revert आएगा, वो आपका या तो वहां से guideline, जो warning का, जो section है, वो हट जाएगा, या फिर आपका अगर वाकई गलती नहीं है, ठीक है, तो आपकी video दुबारा से वो update हो सकती है, तो उसके लिए आप आपको appeal करना पड़ेगा, महाँ पर click करके, या अगर आपको solutions जल्दी नहीं मिल पा रहे है, और आपको कोई issue है, जो आप समझाना चाहते हो, बात करना चाहते हो, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो, इसके साथ-साथ यहां पर आप देखिए, help का sign आ रहा है, इस help के sign पर यहां पर यह options आ रहे हैं, जैसे हम पर chat का option भी आ रहा है, तो आपको क्या करना है, अभी यहां कुछ नहीं करना है, आप जब यह कई सारे options आते हैं, तो आपको इधर यूट्यूबर यह जो आप देखिए, support team को contact करने का, आप डिरेक्ट पहली नीचे जाओ, contact us पर, जैसा को जवाब दीजिए, कि जो भी आपकी problem है, like, warning, strike, ठीक है, next step पर आप क्लिक कीजिए, तो यहां पर आप देख सकते हो, इधर यहां पर कई सारे options आ रहे हैं, इसमें से अब अगर आपका कोई option है, मतलब इसमें से कोई issue है, तो उसको select कर दीजिए, other है, तो other पर क्लिक कर द करोगे, यहां पर आप next step पर क्लिक कर दो, ठीक है, next step पर क्लिक करने के बाद इधर देखे, community का option आता है, तो उधर भी आप अपने problems, जो अलग-अलग लोगों को किस वरह से problem आई है, तो आप हाँ पर जा कर भी, देख सकते हो, तो दोस्तों, यहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर community strike का आया, continue कीजिए, ठीक है, अब यहां पर आप अपनी categories जो हैं, वो आप अपना, यहां पर select कर लिए, जो भी आपको category select करनी है, platform, web, creator, continue कीजिए, अब यहां पर आप पूरा detail में लिख सकते हो, describe कर सकते हो, अपना issue, फिर वो लिखने के बाद जैसे के, like, please remove the warning sign from dashboard, यह मैंने अपना issue लिख दिया, I am not a robot पर click करा, dash मैंने click करा, यहां पर मैंने post कर दिया, ठीक है, तो यह देखे, इस तरीके से मैंने, यह steps, follow करे, जो जो इन्होंने बताए, ठीक है दोस्तों, अब यहां पर आप देख सकते हो, कि यह मैंने इधर post कर दिया, तो इधर reply आ सकते हैं, ठीक है, और इसके ओपर आपको जवाब मिल सकता है, यहां पर आप देख भी सकते हैं, इस तरीके से भी कर सकते हो, और बहुत सिंपल रास्ता मैंने आपको बताया, कि यहां पर क्लिक कीजिए, अपनी अपील सब्मिट कीजिए, जो भी आपकी बात है, रखे उनके आगे, अगर आपने वाकई कुछ गलत नहीं करा, कुछ जादा बड़ा इस्यू नहीं है, तो दोस्तों, यह बहुत सिंपल है, और आप इसको यूट्यूब की मदद से कर सकते हो, तैंकि दोस्तों. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, किस तरीके से आप लिंक्डिन पे अपना एकाउंट क्रेट कर सकते हैं, लिंक्डिन वर्ल्ड का सबसे बड़ा व्यूटूबी ऑनलेन प्लैटफॉर्म है, जहां पर आप अपना बिजनस ग्रो कर सकते हैं, अपने बिजनस मार्केट देख सकते हैं, जॉब्स देख सकते हैं, तो यह बहुत ही यूसफुल है, तो आइए सीखते हैं अकाउंट कैसे बनाएं, तो सबसे पहले आप टाइप कीजे लिंक्डिन अकाउंट, जैसे आप यह टाइप करेंगे, तो गूगल पर देखें, यहां पर आजाएगा, तो यहां पर हमारे पर सबसे आपशन पर इस और प्लिक करा, उरल पर हमारे सामने पेज आगया, कि यहां पर यहां तो हमारे अकाउंट है, तो सइग इन कीजिए, अगर बनाना है तो हमँद्ण करना हो घुद्ध जोईन नाउप हम कुलिक करेंगे, आप इमेल आइडी हम डालेंगे use.qms .com पासवर्ट जो आपको रखना हो आप अपने हिसाब से पासवर्ट रख सकते हैं और यहाँ पर agree पे हम क्लिक करेंगे यहाँ पर क्लिक करने के बाद जैसे कि आप देख सकते हैं आप यहाँ पर कुछ details हैं जो हमें fill करनी है हमाय अपनी country हम पर select करनी है हमारा जो भी state है वह हमें select करना है उसमें city या district जो भी हमारा है वह हमें select करना है और हम next करेंगे नेक्स्ट करने के बाद यहां पर जॉब टाइटल हमें डालना होगा ठीक है अब हम कॉंटिन्यू करेंगे अपनी जॉब टाइटल और कंपनी डालने के बाद अब यहां पर एक कनफर्मेशन इमेल आएगा लिंक्डिन से कोड आएगा अब इस कोड को हम कॉपी करेंगे और यहां पर हम पेस्ट कर देंगे इसके बाद हम एग्री करेंगे अब यहां पर कुछ ऑप्षेंस हैं अगर हम उनको एसेप्ट करना चाहें इंविटेशन वग्यारा को तो हम एसेप्ट कर सकते हैं या अभी हम या बाद में भी कर सकते हो अपने कॉंटेक्स को एड कर सकते हो कर सकते हो अभी हम स्किप करते हैं स्किप किया स्किप करने के बाद देखे इस तरीके से होता है कि हम जो लोगों को कनेक्ट कर सकते हैं एड कर सकते हैं तो हम एक दो लोगों को हम ऐसे हम हेज देते हैं ठीक है और स्किप करते हैं स्किप करने के बाद हमें यहां पर जो इमेज है वह अप्लोड करनी होगी किवेगा अभी हमारे पास वो पिक नहीं है तो मैं अभी कि मेरे पास पिक अभी है बस वह पिक में लगा देता हूं यहां पर हम जो मैं इमेज है उसको ड्रैग और अब कर सकते हैं और करने के के बाद हम सेफ कर देंगे तो प्रॉफेशनल पर कोई इसी फ्रेंड्स जिस्से की लिंक देन प्रॉफाइल में एक आपका प्रॉफेशनल फेज लोग आए तो अब हम कांटीनू करेंगे कांटीनू करने के बाद स्किप करेंगे अभी स्टेप को और यहां पर हम अपना मुबाइल नंबर डालेंगे नाइन थ्री फोर जिरो वन 59453 और यहां पर हम क्लिक करेंगे तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर आप कुछ डेटेल्स हैं जो हमें फिल करनी होती हैं जैसे हम कशे काम कर रहे हैं तो यहां पर हमने डाल दिया सेव करा ठीक है पर स्नेश फीड में हमने जाके डेटेल्स डाल दी हैं अब यहां अगर हम प्रोफाइल में गए प्रोफाइल में जाने के बाद जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर कुछ डेटेल्स हैं जो आप को फिल करनी होगी ठीक हैं तो यहां पर जब आप जाएंगे तो आपकी कुछ और डेटेल्स हैं जो आप फिल कर सकते हैं यहां से रीचेक कर सकते हैं अपनी सारी सारी चीजों को कि आपने सभी डाली है कि तो इस तरीके से दोस्तों आपका जो एकाउंट है वो क्रियेट होता है और यह एक कवर जा आपने हमने प्रोफाइल पोटो तो तो मैंने इस वीडियो में आपको सिर्फ बताया है एकाउंट कैसे क्रिएट करें तो यह बहुत सिंपल स्टेप्स थे एजी था एकाउंट क्रिएट करना अब प्रोफाइल कैसे लिंडिन पे हम स्ट्रॉंग बना सकते हैं सारी चीजों को कैसे फिल करना है कैसे अपनी जो आने वाला है तो उसको भी हम आपको डिटेल में बताएंगे यह था सिर्फ लिंडिन एकाउंट क्रिएशन और भी लिंडिन के ओपर हम आपको टुटोरियल और पेड़ और सारे और वीडियो लेकर आरें टुटोरियल बिदिन इससे अगर आपकी professional presence है और आपका अप्रोपैल सेट आप बना हुआ है तो आपको बहुत बिजपी सकता है आपको अची सब्सक्राइब कर सकते और नेटवॉकिंग कर सकते हो तो बहुत सारे फाइदे हैं पंड ये सारे तभी हमें मिल सकते हैं जब हमारी लंक लिंग ने Спेimated भवाल बनी नियीं नियुकि आपको टॉपिक्स अ हुआ जिसको आप शुरुबात में हमेशा ध्यान रखेगा देखिए एडवांस तो आप बहुत कुछ कर सकते हो बड़ बेसिक दस टिप्स जो आपकी प्रोफाइल को स्ट्रॉंग बनाएंगे और जादा जादा लोग आप से कनेक्ट करेंगे आपके पास जॉब बिजनस कने प्रोफाइल बनाने के लिए जो आप यहां पर देख रहे हैं यहां पर आप क्लिक करेंगे यहां पर व्यूज़ प्रोफाइल का पेज ओपन हो गया ठीक है दोस्तों तो यहां पर सबसे पहरी बात मैं आपको पताऊंगा कि किस तरीके से आपको पता लगेगा कि हमारा जो लिंडिन का प्रोफाइल है वो स्ट्रॉंग है या नहीं है तो जैसे ही आप अपने प्रोफाइल पर आया एक थोड़ा सा नीचे स्क्रोल करेंगे तो आपको यहां देखेगा यौर डैश्बूर्ड तो यौर डैश्बूर्ड के सामने ही यहां पर देखी हमें देखा रहा है और आपके यहां पर अल स्टार्स है तो इसका मतलब आपका जो profile है वो strong है और लोग आप से connect होंगे आपके पास job opportunities, business opportunities बहुत आएगी तो इस तरीके से अगर आपका all starts है तो आपका एक LinkedIn profile page सही बना हुआ है अगर नहीं है तो क्या steps हैं वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ तो सबसे पहले यह चेक करें यह देखें कि आपके dashboard के आपको all starts मिला हुआ है नहीं मिला हुआ आप दोस्तों सबसे पहला step सबसे पहला step है जब हम LinkedIn profile बनाते हैं तो हमें अपना जो experience है वो हमें add करना होता है तो यहां पर हम देखें दोस्तों आते हैं यहां पर देखिए यह रहा experience तो experience अगर आपका जो बहाँ आपका पास एक्सपीरियंस है आपका professional experience आपका job experience आपका business experience है वो सब कुछ आपको यहां पर add करना है अगर नहीं है और edit करना है तो अगर आपका थोड़ी बहुत profile बना रखें तो आपको edit करना होगा और पहली बार आप अपना account create कर रहे हैं तो आपको add करना होगा अपने experience तो जैसे हम edit पर जाते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं आपको अपना company का जो भी आपका designation title था वह भरना होगा company को नाम भरना होगा location भरनी होगी ठीक है यह आपका पर काम कर रहे हैं ठीक है यह आप करक्ली काम कर रहे हैं सारी चीजें यहां पर दे रखी है यह आपको प्रॉपर फिल करनी है description डालना है और इसको upload कर दोगे आप ठीक है अगर आपका कुछ इससे supported format है जैसे इस company से related को document कुछ भी आप upload करना चाहते हो तो उसको upload कर सकते हो सब्सक्राइब नहीं है यह पूरी आपने complete कर रखी होने की पूरी डेटेल डाल के और उसको फिर हम ऐसे save कर देंगे ठीक है तो इस तरीके से आपकी जितनी भी companies में आपने काम कर रहा है या आपने ओनर काम कर आपने जॉब करी है ठीक है तो उन सारे experiences को यहां पर आप एक यहां से जाओंगा जाओंगा और वो सारे experience सारी चीज़े एड गरूंगा और उसको फिर यहां से save कर दोंगा तो सबसे पहला यह है कि अपने job experience को detailed में define करना है कि कोई भी आपकी profile पर आये तो वो आपके experience को अच्छे से देख पाए समझ पाए और उसको impressive लगे तो दोस्त कर और रखे बास के बाद जो हमारा second point है वह second point है हमारा education jot एड करनी है जो भी education स्कूल का से है आप और जो भी आपका education का है वो सारा का सारा आपको fill करना है पुरी detail के संग fill करने के बाद supported document को degree or certification लगानी तो अब upload करोगे और उसको save करोगे तो दोस्तों इस तरीके से आप अपना education का पूरा detail जिससे की और एक बात हमेशा आपको ध्यान रखनी है जो भी experience या education आप अपने LinkedIn profile के अंदर mention कर रहे हो वहीं आपके resume के अंदर भी होना चाहिए because आपको पता है jobs के लिए LinkedIn one of the biggest platform है पूरे world में तो आपका resume है वो match होना चाहिए आपके LinkedIn के profile से तो इस चीज़ों हमेशा ध्यान रखिएगा तो दोस्तों आपको यहां से experience आड करना है फिर second point था आपको education के अपकी जितनी भी education qualification और सब आपको यहां से आड करनी है ठीक है दोस्तों तीसरा जो हमारा point है वो है add professional profile and pics तो यह मैं आपको दिखाता हूँ कैसे दोस्तों देखिए जैसे कि हम यहां पर आए ठीक है तो अब हम यहां पर click करेंगे यहां पर दोस्तों देखिए यह जो आपकी जो picture है यह जो आपकी profile pic है ठीक है इस profile pic को आपको बिल्कुल professional रखना है यह आपकी कोई selfie नहीं होनी चाहिए कोई animals के संग आपकी pic नहीं होनी चाहिए कोई wedding picture नहीं होनी चाहिए कोई party pool picture नहीं होनी चाहिए कोई beach picture नहीं होनी चाहिए ठीक है दोस्तों आपकी professional camera facing pic होनी चाहिए जो impressive लगे और इसका बहुत impact पड़ता है जब लोग आपके संग connect होते हैं ठीक है दोस्तों तो आपको जब भी profile pic edit करनी है त करना चाहिए तो यहां से आप कर सकते हैं और इसको हम अभी क्लोज करेंगे क्योंकि हमने पूट कर रखी है तो इस तरीके से आप एड़ेट करेंगे अपनी प्रोफाइल पिक को दोस्तों है और है यह जो आपकी प्रोफाइल पिक है वह अपका रिस्पॉस बढ़ा देती है अगर आपकी अच्छी प्रोफाइल पिक नहीं है अच्छी आपकी जो लोगों के सामने इमिज्ट बनाएगा और 80% तक response बढ़ा देगा connections बढ़ाएगा आपके यह बहुत help बरेगा तो दोस्तों इसके बाद हम आते हैं हमारा fourth point जो है headline ठीक है दोस्तों तो headline में हम आते हैं तो दोस्तों जो हमारा fourth point है वो है headline ठीक है तो headline कहां से हम edit करेंगे जो आप देख पा रहे हैं मेरे नाम के नीचे profile pic के नीचे यह headline है दोस्तों तो यह as a business card काम करती है ठीक है आपके बारे में बताती है short में तो यह किस तरीके से आप edit कर सकते हैं और कैसे बनाना है यहाँ पर आप click करेंगे edit पर ठीक है तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी profile pic के नीचे आपको अपना नाम और अपना last name यहाँ पर आपको add करना है इसके बाद यह जो headline है इसकी limit आपको इंडिस्ट्री पूट करना है उसके बाद आपको इंडिस्ट्री पूट करने ही करनी है उसके बाद आप करने के बाद हम इसको सेव कर देंगे तो अब हम वापस आते हैं तो अब दोस्तों इसके बाद हमारा पॉइंट है वह समरी देखे दोस्तों समरी जो है वह आपके बारे में बहुत कुछ बताती है डिटेल बताती है और जिसमें आप अपने बारे में लोगों को डिफाइन कर सकते हो और इससे आप आगर आप समरी अच्छे से बनाई है तो लोग उससे अगर इंप्रेस होते हैं और वह अगर एफेक्टिव है तो आप सोच नहीं सकते हैं आपका रिस्पॉंस और आपके सम्स कनेक्शन्स और आपके पास जॉब बिजनस अप अभी आप करेंगे हैं यहाँ भी करेंगे अपको अपने बारह चाहता हैं तो यहां पर हम कौन हो पकर सकते हूं तो जो skills है वो आपको थोड़ी से define करनना है ठोड़ा थोड़ा ठीक है? आपको किस करणी के से आप collaborate हो सकते हो गों को help कर सकते हो या आपके काम हा सकते हो ठीक है? आपकी अचीवमेंट है तो वो आप बता सकते हो दो हजार करेक्टर में शौट में आपको बहुत सारी चीजें यहां पर explain करनी हैं तो इन जी लोगा ध्यान लगके संबरी आपको बहुत अच्छे से बनानी हैं तो इसमें आप अपनी थोड़ी सी professional history हो गई जैसे मैंने आपको बताया qualification थोड़ी सी personality के बारे में आप अपना पताओ कि आप as a person कैसे हो क्या हो ठीक है और इसके बाद आप खुद देख सकते हो आपको एक बहुत ही जादा बहतर exposure मिलेगा और आपके connections और आपको खुद को growth मिलेगी लोग connect होंगे आपके साथ उसके बाद दोस्तों यहां पर जिस भी company में आप कान कर रहे हो या आप ज क्योंकि और authentic लगे आपकी चीजें तो महां की photos हो आपकी images हो वीडियो सब चीजें आप यहां पर कर सकते हो तो दोस्तों यह आपने देखा और इसको यह सब करने के बाद कोई link देना चाहते हो तो आप link भी दे सकते हो आपके website का link है या और कोई link है ब्लॉग का link है जो भी यह मैंने आपको 5th point बताया था summary अब हम 6th point पे आते हैं contact details पे तो दोस्तों contact details पे हम आ रहे हैं अब now you can see यहां पर see contact info का option आ रहा है profile पिक के नीचे अब यहां पर हम click करेंगे यहां पर click करने के बाद आप अपनी जो profile का जो आपका URL है वो पुट कर सकते हो अपने नंबर पुट कर सकते हो अपने एडेस पुट कर सकते हो अपने ट्विटर का आप अपना URL यहां पर link पुट कर सकते हो तो इस तरीके से आपको इस सारी चीजें यहां पर पुट करनी ह और सही से सारी चीजुमें कोई गलती नहीं होनी चाहिए इससे ऑफेन्टिसी बढ़ती है लोग आप का जो आप कितने जैनूवन हो आप कितने ट्रांस्पेरेंट ओ और अगर कोई आपसे contact करना चाहिए तो easily आपसे contact कर सकता है आप easily reachable हो तो ये contact information पूरी होनी चाहिए एक एक चीज ठीक है दोस्तों तो ये हमारा 6th point था अब दोस्तों हम आते हैं 7th point पे जो की customize your LinkedIn URL and background photo तो दोस्तों URL क्या होता है और background photo क्या होती है तो दोस्तों देखो ये है हमारा URL linkedin.com slash hitesh gupta qms तो URL क्या होता है वो आपके जो social media का page होता है उसको एक personal touch देता है ठीक है जैसे मेरे हैं पर URL में hitesh gupta है तो लोगों को अब मैं ये URL भेजू हूँ है तो उनको पता लगे का अच्छा ये hitesh gupta ने भीजा है तो एक personal touch मिलता है एक आपकी जो visibility है वो increase होती है authenticity बढ़ती है लोग इसके अंदर आपके सांग easily connect होते हैं और easy होता है इस URL को share करना ठीक है तो आप कैसे आप एक customized URL बनाओ इसके ओपर भी हमने अपने YouTube चैनल ले वीडियो स्पेशली बना के दे रख्या वहां से भी सिख सकते हो बागी फिर भी एक idea दे देता हूं आपको यहां पर आप देखने URL है उसको edit कर सकते हो तो आगर वो available होगा तो आपका URL यहां पर आप सेव कर सकते हो तो दोस्तों मैंने तो उसी कोई आप आपको मैंशन करनी है जिससे कि आपका जो बैक्राउंड है या प्रोफाइल पिक आपका सेक्ष्टन है यह आपके बारे में खुद ही इतना लोगों तक पता आप आपके बारे में तो बैक्राउंड इमिज के लिए हम क्लिक करेंगे यहां पर और यहां पर देखिए जहां से मने प्रोफाइल पिक एडिट करी थी वहीं पर यह उपर ही यह हमारे पास एडिट का ऑप्शन है और यहां पर देखिए हमेशा जो भी प्लैटफार्म होता है भाँ पर यह हमें आइडिया देते हैं कि कि साइज की पिक रिकमेंड करते हैं हमें बनवानी चाहिए क तो इस चीज को आप अपने डिजाइनर से या फोटोशॉप अगर आता है खुद भी बना सकते हैं इसको बना के आप यहां पर अपलोड करेंगे ठीक है दोस्तों और ऐसे ही आप यहां पर अपना प्रोफाइल करेंगे तो दोस्तों इसको हम सेफ करेंगे करने के बाद क्य जो की है आस्क फॉर रिकमेंडेशन अब यह होता क्या है मैं आपको बताता हूं आप स्क्रोल करते हैं नीचे और इस सेक्शन में आते हैं रिकमेंडेशन रिकमेंडेशन क्या होता है दोस्तों जो भी आपकी कंपनी जहां पर भी आपने काम करा है या आपने जहां इंप्ल उनके आपको recommendations हमेशा लेने चाहिए अगर उनका experience आपके संग अच्छा और आपका experience उनके संग अच्छा है इससे creditability बढ़ती है अगर लोग आपके लिए recommend कर रहे हैं तो आपका quality score है वो भी increase होता है recommendation से आपकी credibility बढ़ती है तो दोस्तों इसका procedure क्या होता है तो जैसे कि यहाँ पर एक recommendation मेरे पास आ रखा है यहाँ पर हमें recommendation मांगना पड़ता है मतलब पूछना पड़ता है अपने colleagues को कि हम आपसे recommendation चाहते हैं तो उसके लिए आपको ask for recommendation पे click करना है यहाँ पर click करने के बाद हम sorry इसको हम close करेंगे और ask for recommendation पे हम जाएंगे तो जोस्तों गलती हो गए थी मेरे से यह हमें edit के लिए है हमें यहाँ पर click करना है ask for recommendation पे तो हमने जैसे click करा ask for recommendation पे तो यहाँ पर what do you want to ask तो यहाँ पर हमें उस person का नाम डालना होगा ठीक है अब जैसे मैं यहाँ पर यहाँ पर नाम put करता हूं तो दोस्तों जैसे कि यह हमार मेरे संग काम कर चुगे हैं और मैं इनके लिए भी काम कर चुगा हूं तो अगर मेरे को इनसे recommendation चाहिए और मेरे इनके संग अच्छे रह चुके हैं तो मेरे को हम पूछना चाहिए कि यह करेंगे तो मैं यहाँ पर गौरव गैंग वार को क्लिक कर लूँगा सेलेक्ट करूँगा सेलेक्ट करने के बाद मेरे इनके संग क्या relationship रहा है तो यहाँ पर बहुत सारे options आते हैं कि यहाँ पर गौरव जी मैनेज़ डिरेक्टली ठीक है रिपोर्टे आपको रिपोर्ट कर रहा था ठीक है इस तरीके से बहुत सारे यू वर्ग विद गौरव यू बट इन डिफरेंट ग्रोप तो इस तरीके से आपको अब गौरव वाज़ क्लाइंट फॉर यॉर्ज तो मैंने हाँ यहाँ पर क्लिक कर दिया ठीक है तो हमारे क्लाइंट थी और हमने इनके संग काम भी करा था तो यह से मैंने सेलेक्टली relationship अब relationship के बाद position at the time उस समय में क्या position थी मतलब जब हमने इनके साथ काम करा था तो यहाँ पर founder and director at media by LLP CEO तो उस समय में quick media में था या media by में था किस company में था तो उस समय में quick media में था तो मैं यहाँ पर select करूँगा और यहाँ पर मैं next कर दूँगा next करने के बाद यहाँ पर आया hi God of can you write me a recommendation ठीक है तो आ आप send कर दोगे मैंने यहाँ send किया अब send करने के बाद यह गौरब जी के पास जा चुका ठीक है दोस्तों तो वहाँ पर क्या गयते हैं हमारे पास अगर वह recommendation भेजेंगे है रिकमेंडेशन भेजेंगे तो इस तरीके से यहाँ पर recommendation आ रखी है तो अगर वह recommendation हमें भेजते ह तो यहाँ पर हमारी received में 2 हो जाएंगी ठीक है और अगर हम यह किसी को recommendation देनी है तो हम दे भी सकते हैं तो दोस्तों यह था हमारा point number 8 ask for recommendation जो सबसे important point है अगर आप अपनी profile की अपनी creditability बढ़ाना चाहते है quality score बढ़ाना चाहते है और business में आपको और reference मिले या job में आपको और opportunities मिले तो यह चार चांज लगाने वाली बात है अगर आपके पास जादर से जादर recommendations होंगे ठीक है दोस्तों तो यह हो गया हमारा eighth point अब हम आते हैं दोस्तों हमारे ninth point पे हमारे ninth point है दोस्तों वो है add and manage your linden skills and endorsement तो दोस्तों क्या है यह मैं आपको बताता हूं यह आप एक section देख सकते है skills and endorsement का मतलब आपके skills क्या है ठीक है आपने का आपके टैलेंट है वो क्या है आपकी capabilities क्या क्या है ठीक है तो इन सब चीजों को हमें यहां पर show करना बहुत जरूरी है क्योंकि इसी से ही लोग हमारे बारे में जानते हैं और हमारे details देखते हैं अगर उनको हमारे skills और यह सब चीजे पसं अगर हमें करना है तो हम ऐसे अडिट पर जाएंगे और यहां पर जाकर हम एडिट डिलीट कर सकते हैं और यहां पर अभी हम close करते हैं हमको नया एड करना चाहेंगे तो एड न्यू स्किल पर जाएंगे जब हम एड न्यू स्किल पर अब आप प्रोजेक्ट मेनेजमेंट आपको आता है या आपको बिजनस अड्मिनिस्टेशन आता है या आप शूर्शन मीडियम में कुछ आता है तो इस तरीके से आप यहां से आड कर सकते हो अगर जो चीज आप यहां पर फ्ट करना चाहते हो और यहां पर नहीं अव्लेबल है तो इसको आप आड भी कर सकते हो जैसे हम डालते हैं digital marketing आधोजो मेने डालत Digital Marketing कश्र्ट ornaments तो यहां पर नहीं है तो मैं चाहूं तो इसको यहां पर जाकर एड़ कर सकता हूँ तो मैं जैसे अद करऊँगा यह मेरी स्कृ में एड़ हो जाएगा तो इसको मैं यहां पर अभी क्लोज करता हूँ तो दोस्तो skills तो सबसे important है हर कोई आप से जादा आपके skills से जुड़ता है आपकी knowledge से जुड़ता है इसी से impress होता है इसी से job मिलेगी इसी से business मिलेगा तो यह सबसे अच्छे से maintain करना है और वही चीज़े डालनी है जिसमें आप पूरे confidence हो जिसमें आपकी expertise हो आप अगर अप आपके expertise पांच में हैं तो पंद्रह आपने डाली कलको आपको कोई job opportunity मिली या कोई business मिला और आप वो quality performance नहीं दे पाए तो यह सही नहीं है आपके लिए तो दोस्तों आपनी best skills ही डालिएगा जिसमें आप master हो ठीक है या जिसमें आप अच्छा कर सकते हो तो दोस्तों यह ह हमारा ninth point था तो जैसे कि और दोस्तों आपके कोई article है कोई activities है जो कि आप post करते रहते हो वो यहां पर यहां पर show होते हैं दोस्तों ठीक है अब जैसे हम मेरे जो followers हैं वो लगवक साड़े तीन हजार से plus followers हैं इस समय कुछी महीनों पहले मैंने proper active हुआ हूँ अपनी LinkedIn profile पर मै से कितना connect होना शुरू हो गया है तो एक सही all stars की मतलब complete जो business profile है उसे कितना फायदा होता है कितने professionals आपके संग join होते हैं देखिए यह मेरे जो status है इस week मेरे को 274 लोगों ने क्या गयता है मेरे profile को past 90 days में 274 लोगों ने मेरे profile को देखा तो 90 दिनों के अंदर आप देख सकत है और since last week से 24% की growth है यह आप यहां पर graph भी देख सकते हो ठीक है तो दोस्तों इस तरीके की जो चीजे हैं अगर आप regular active हो आपका सारगा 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 profile strong बना हुआ है तो regular लोग आपके touch में आएंगे connect होंगे आपको business भी मिलता है ठीक है आपको employees भी मिलते है ठीक है और without any charge फ्री of cost बस आपको महनत करना है active रहना है regular रहना है लोगों से connect होते रहना है लोगों को connect करते रहना है यह यह नहीं की बहुत अच्छी profile बना दियो और बस हम बैठ गए नहीं आपको active रहना पड़ेगा active है तो आप free में ही बहुत business generate कर सकते हैं free में ही आप employees भी hire कर सकते है यहां से 10th एक bonus point और tip में आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपका LinkedIn का profile है तो आप LinkedIn के groups में जरूर join कीजिए तो दोस्तों अगर आप LinkedIn के groups में join नहीं कर रहे ठीक है तो आपको क्या करते हैं जो growth और तेजी से मिल सकती है उसमें क्या करते हैं आपको problem हो सकती है या फिर लोगों से अपना network बढ़ाने के लिए आपको groups में भी connect करना पड़ेगा तो आपको हमेशा जो group का option है वो choose करना है चुनना है मैं दिखाता हूं कैसे अब जैसे हम यहां गए अब हमें related groups जूनना है दोस्तों related groups कैसे अब जैसे मैं digital marketing industry से हूँ तो मैं यहां पर डालता हूं अब मैंने यहां पर सच करा digital marketing groups तो यह देखे कितने सारे groups यहां पर आ गए ठीक है अब हां पर यह भी show कर रहा है कि कितने members हैं इस group में ठीक है तो बहुत सारे groups हैं जो कि free of cost joining देते हैं कुछ paid भी होते हैं मगर दोस्तों free of cost वो joining कुछ groups में नहीं होती बट अगर आपकी profile strong है आपके connection strong है तो groups भी चाहते हैं कि अच्छे profile के connection की लोग उनके सब जॉइन हो तो आपका अगर profile strong है तो आप जाते से ज्यादा groups में free of cost join कर सकते हो तो इस तरीके से आपको जो भी group relevant लगे आपको लगे कि महां पर जुणने में फाइदा है आप करेंगे उस particular group पे और group पे click करने के बाद ठीक है दोस्तों आप group को join कर सकते हो यह देखिए वो group आ गये है यहाँ पर ठीक है यहाँ पर यह देखिए group admins आ गये owners आ गये यहाँ देख सकते हैं आप managers आ गये अगर आपको उस group की worth लग रही है ठीक है तो आप उस group के संग join करें और उस group के एक हिस्सा बने और उससे benefit आप पा सकते हैं तो दोस्तों इस तरीके से मैंने आपको आज 10 points बताए तो यह 10 points अगर आप follow करेंगे तो आपकी growth LinkedIn के platform पे कोई नहीं रोख सकता आपकी profile से लोग connect होना चाहेंगे आप से लोग job के लिए पूछेंगे आप से लोग business के लिए पूछेंगे और आपका network दिन पे दिन बढ़ता जाएगा तो दोस्तों इस तरीके से आप अपनी profile बनाईए और अपनी presence business world में बढ़ाईए सबसे पहले आप अपने LinkedIn अकाउंट में लोग इन करेंगे लोग इन करने के बाद यहाँ पर आप जो देख रहे हो work का button इस पर आप क्लिक करेंगे यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप जैसे नीचे जाएंगे यहाँ पर आता है option create a company page इधर आप क्लिक करेंगे जैसे हमने आप पर क्लिक करा तो यहाँ आपको choose करना होगा दोस्तों के small business है आपकर इसके लिए page बनाना है या थोड़ा large medium और large business है या showcase page है या education institute है तो अभी ह हम स्मॉल बिजनेस के हिसाब से बना रहे है तो अब जैसे हमने यहाँ पर सेलेक्ट करा अब यहाँ पर हमें सारी details डालनी है तो यहाँ पर हमें नाम डालना होगा marketing fundas demo यह मैंने demo के लिए बना रहा हूँ इसले मैंने हाँ पर demo डाल दिया ठीक है और यहाँ पर URL दिखा रहा है कि इस तरीके से हमारा URL शो होगा ठीक है अब दोस्तों यहाँ पर हम अपनी website डालेंगे marketingfundas.com की यहाँ पर हम अपनी company की details डालेंगे के industry कौन सी है आपकी हमारा education से related है company size हम डालेंगे company type हम डालेंगे अब दोस्तों यहाँ पर आपको यह logo का size दे रखा है files बता रखें तो यहाँ पर choose file पर हम क्लिक करेंगे लोगो अप्लोड करने के लिए यहाँ पर हम जाएंगे desktop में एड्स में लिंक्डिन में लिंक्डिन में हम अपना folder देखेंगे जहाँ पर भी हमने अपना सारा रखा है लोगो अप्लोड करा अभी लोगो अप्लोड जैसे हमने करा है यहाँ पर देखी लोगो आ गया यहाँ पर हम अपनी टैग्लाइन डाल देंगे लाइक हमने डाला learn free earn money ठीक है यह अभी डैमो के लिए मैंने डाल के दिखा दिया आपको अब यहाँ पर हम verify के checkbox पे क्लिक करेंगे create page पे क्लिक करेंगे अब जैसे हमने क्लिक करा यह दोस्तों हमारा page create हो गया marketing fundas demo के नाम से जैसे कि आपको देख पा रहे हैं अब यहाँ पर क्या होता है कि अभी यह मैं admin panel के अंदर हूँ जहां से मेरे को सारी settings करनी है और मैं view as a member पर क्लिक करूँगा तो यह वैसा देखेगा जैसे for example अगर इस page पर आप हाई होते तो आपको मेरी company का page दिखता हूँ इस तरीके से यहां से आपको अपना cover page अपडेट करना है जैसे क्लिक कर दिया लोगो आगया cover page आगया यहां पर आपकी टैग लाइन आ जाएगी यहां पर आप क्लिक करेंगे यहां पर क्लिक करने के वाद इस सारी information आपको फिल करनी है ठीक है कि अबर वियू में जाएंगे यहां पर आपको company के बारे में description डालना होगा जैसे एक मैं तो बस डेमो के लिए लिख रहा हूं best online free digital learning platform तो मैंने demo के लिख दी हाँ पर आपको description डालनी है up to 2000 words तक आप डाल सकते हो अपना URL डालिए number डालिए industry हमने सब चीजे पहले फिल कर दी थी किस साल आपने company open करी है वो यहां से आप डाल सकते हो ठीक है तो इस तरीके से आप कर सकते हैं जैसे हमने यहां पर 2000 14 डाला ठीक है अगर यहां पर आपको कुछ और एड करना है तो आप यहां क्लिक करेंगे कर सकते हैं अब हम आगे बढ़ते हैं इसको करने के बाद सेफ करेंगे चेंजे सेव हो गए हमारे location एड करनी है तो आप यहां से इस तरीके से जब आप अपने पेज पर सारी चीजें प्रॉपर अपना content images description सब डाल दोगे तो आपके पेज में एक professionalism आएगा कि लोग उस पर आये और उसको महां पर आप से related information मिलने चाहिए ठीक है तो इसके अलावा आप यहां से अपनी posts बगारा डाल सकते हो अप्लोड नेटवर्क बढ़ा सकते हो लोगों तक पहुंच सकते हो तो दोस्तों LinkedIn जैसे इतने बड़े professional platform के ओपर किस तरीके से आप company page बनाए और professional network के through अपने business को लोगों की नजरों में companies की नजरों में लेकर आए तो कुछ basic और बहुत important tips में बताने जा रहा हूं जिसको आपको page ब तो short term और long term दोनों में benefit मिलेगा तो दोस्तों जैसे कि यह देखे हमारा company का page है ठीक है तो company page बनाने के वक्त पहली बात आपको हमेशा ध्यान रखती है यह जो आपका profile image या profile pic होती है यह यहां पर आप हमेशा अपनी company या brand का logo ही present गीए ताकि इससे लोगों को आपके logo के बारे में आपकी जो एक logo की पहचान है उनमें बने और वो बड़े तो दोस्तों इसके बाद जो आपका cover page होता है या profile banner भी इसको कहते हैं यह हमेशा आप अपने product या services को define करते हैं या उससे related या relevant बनाएं अच्छा से design कराएं और यहां पर जरूर इसको apply करें because यह दोनों चीज़ें बहुत important है अगर कोई आपके page पर आ रहा है और यह दोनों चीज़ें वहां नहीं देख रहा है तो इससे आपकी profile पे उतनी ज्यादा time कोई लगाएगा नहीं और वो unprofessional दिखेगा तो वह हो सकता है आपके संग connect भी ना हो इन दो चीजों का जरूर रखने सबसे पहले और दोस्तों अब हम कुछ और आपको settings के बारे में बताते हैं जो की यहां पर जैसे हम जाते हैं जो आपके follow button और यह जो website का जो आप देख रहे हो इधर जो आइकन है edit का यहां पर click करने के बाद दोस्तों यह बहुत सारी कुछ settings है एक एक करके बताता ह जैसे header के नीशे page info पे आते हैं तो यहां से आप अपनी profile पे किया अपना logo update करेंगे और उसके बाद यहां पर जैसे कि आप देख सकते हैं इधर जो हमारी profile पे किया उसके आगे आपका company का नाम आना चाहिए हमेशा logo के आगे तो हमने जैसे marketing fundas नाम लिखा हुआ है तो वैस आप लिखनी है यहां पर टाइप करनी है और दोस्तों अब हमाते हैं अगले buttons के ओपर आप यहां पर जैसे कि मैंने आप देखें मल्टिपल यहां पर बटन रखें यह custom इसको off कर देंगे तो महां पर बटन नहीं आएगा पर आप इसको on रखिए और यहां पर आप website visit contact us register sign अब जो भी आपका business है उसके हिसाब से आप टाइप रूज कीजिए अब जैसे हम website visit का हमने टाइप दिया है आप contact us का भी दे सकते हो अगर contact us का आप दोगे तो वहां पर आप इधर website का URL डालेंगे और अगर आप यहां पर चीज़ा website visit देना चाहते है तो वह भी दे सकते हैं यहां पर अपना mention करना है website का URL अगर website है तो बहुत अच्छा है वहां पर जाके person और detail में आपके आप में जान सकता अब दोस्तों यहां पर एक preview दिखाया है जब हम proper header के अंदर यह सारी चीज़े डाल देंगे profile पर tagline headline इस तरीके से देखिए हमारा logo आ गया नाम आ गया यहां पर हमारी tagline आ गई और में company के बारें बताएंगे तो अब आउट के अंदर overview में जाते हैं जैसे हम overview में गये दोस्तों यह सबसे important जगा है description यह 2000 वर्ट तक का आप अपनी company के बारे में बता सकते हो उसे related services या products बता सकते हो USP बता सकते हो तो यह बहुत matter करता है दोस्तों एक company का जो page है LinkedIn पे वो equivalent to website है अगर आप सारे information सही तरीके से LinkedIn पे डालेंगे तो वहां से भी आपके जो audience है जो connection में लोग है जब आपके page देखते हैं उनको बहुत information मिलती है आपके बारे में आपकी services के बारे में तो दोस्तों यहां पर जैसे कि आप देख सकते हैं manage description in the language यहां पर आप उसमी website का URL डालिए ठीक है अगर यहां पर आपकी website नहीं है आपके पास यहां पर क्लिक कर दीजिएगा और मागनेशन डापके यह बहुत जरूरी चीजे हैं डालनी कि कि आप किस industry से बिलॉग करते हैं वह यहां से चूज कर सकते हो ठीक है जैसे हमने चूज करा इसा आपकी company का size कितना है तो आप यहां से अपनी company का जो size है वह चूज कर सकते हो ठीक है उसके अलावा company आपकी प पॉब्लिक है वह आप यहां से चूज कर सकते हो उसके अलाव अपना phone number जो आप चाहते हो पॉब्लिक को डिस्पले हो आपके अगर कोई आपसे services देना चाहता है contact करना चाहते तो contact कर सके ठीक है और कब आपकी यह company open होई उसका year आप यहां से डाल सकते हो इस तरीके से तो अब यहां पर आपको क्या करना है यह details fill करने के बाद अब यह आपको save करना है ठीक है तो जैसे आप यह सारी चीज़े save करोगे changes save हो जाएंगे और यहां पर अगले step पर आओगे जो के overview में अब हम locations पर आएंगे तो यहां पर आप अपना proper address दालिए add location कीजिए ताकि कोई आपकी अगर आप देना चाहते हैं कि अपना address की लोगों पता लगे आप कहां situated हैं कहां पर आपका office है तो यहां से आप जान सकते हैं उसके अलावा दोस्तों अगले step पर आप आ सकते हैस्टेक्स आपको जो हैस्टेक्स देने हैं अपने product services या company के हिसाब से वह आप यहां पर हैस्टेक्स दे सकते हो फीचर्ड गुरुप आपको कोई एड करने हैं तो आप यहां से एड कर सकते हो तो यह चीजें दोस्तों करनी बहुत ज्यादा जरूरी है plus manage languages जो है यहां पर आप अपनी language मैनेज कर सकते हो कि English यह कौन कौन सी लेंग्विज तो यहां पर आप जाएए add a language में और यहां से आप language अपनी select कर लीजी है तो आप भी एपनी language हो गया आपकी प्रेफरीड लेंग्विज है वह आप यहां से select कुझे तो इस तरीके से सारी के सारी चीजे आपको देखनी है करनी है ताकि कोई भी person professional एक आपकी website पे आता है और आपकी company की website page पे आपकी company के page के ओपर business page के ओपर उसको सारी information मिलती है आपके बारे में आपकी company के बारे में उसके अच्छा impression जाता है और वो आपके business के लिए contact भी कर सकता है तो दोस्तों इन बातों को ज़रूर जान रखेगा और अपने लिंग्डिन के page को optimize कीजिए ताकि भैतर results मिलें आपको तो जैसे कि देखिए मेरा एक account है हितेश गुपता का अब इस account में आप देख सकते हैं मैंने एक page बना रखा है marketing fundas global के नाम से तो यह page का मैं access नई account में देना चाहता हूं अब देखिए जो मेरा नया account है वो है मैंने बनाया है marketing fundas के नाम से account बना रखा है अब मैं हितेश गुपता से इस account पर उस page का access यह rule देना चाहता हूं तो सबसे पहली important बात यह होती है कि जो दो account है हितेश गुपता का और marketing fundas का जो अलग account है LinkedIn account के मैं बात कर रहा हूं तो यह दोनों एक दूसरे के सब connect होने चाहिए ओके बिना connect अगर यह दोनों का connections नहीं है एक साथ यह connected नहीं है तो आप page role access नहीं दे सकते ठीक है तो connection किसी को request भेजना invite करना बहुत असान होता है तो वो आपको भी आता होगर नहीं आता तो आप हमसे कभी पूछ सकते हैं आपको help कर देंगे तो अगर आपके दोनों वो account connected है जिनको आपको role देने हैं तो अब मैं क्या करूंगा हितेश गुपता पे वो page open कर लूँगा ह जो पेज मेंने बना रखा है अब यहां देखिए option आ रहा है admin tools का तो यहां मैं गया page admins पर मैंने क्लिक कर दिया page admins अभी देखिए यह दो admin है जो मैं हूँ और मैंने किसी को दे रखा है ठीक है तो अब मैं एक और person को देना चाहता हूं account को अपना access देना चाहता हूं अब यह मैं page का यहां पर डालूँगा account का नाम डालूँगा LinkedIn account marketing fundas ठीक है अब आप देखिए marketing fundas का क्यों कि मेरे से connected है account किज़े इस गुपता से तो मैं marketing fundas के account को select करूँगा अब मैंने इसको जैसे select करा आप देखिए remove यहां पर admin यह हो गया मैंने add कर दिया अब मैं save करूँगा इस changes को मैं remove करना चाहूँ किसी को तो यहां से remove कर सकता हूँ अब मैं changes save करूँगा save करने के बाद हम अपने नए account में जाएंगे marketing fundas के account में जाएंगे और यहां पर मैं refresh करता हूँ अब जैसे मैंने refresh करा इसको refresh करने के बाद देखिए यहां पर हम देखते हैं क्या हमारे पर कोई notification आया है ठीक है तो अभी यहां पर हमें notification नहीं शो कर रहा तो हम एक बर यह और refresh करेंगे और यहां जाएंगे और यह देखिए आप यहां देख सकते हैं refresh के बाद जैसे मैंने अपनी profile का जहां यहां पर क्लिक करा यह जो dropbox निकल के आया नीचा आप देख सकते हैं यह company page मेरे में add हो गया है अब यहां शो कर रहा ह है मैं click करूंगा इस पर अब click करने के बाद अभी हम इसको cross करते हैं देखिए अब यहां पर मेरे इस account में यह page add हो गया है मैं admin हूँ अब इसका मैं यहां पर इस page activities कर सकता हूं अब यहां पर मैं जाओंगा ठीक है और page admins में मैं गया देखिए यहां पर भी show हो रहा है कि क इस तरीके से आप page admin role access दे सकते हो एक दूसरे अकाउंट के अंदर ठीक है तू मैनेज और टूरन पेड़ाइड तो बहुत ही सिंपल प्रोसेस है सबसे पहले आप अपने जो LinkedIn का account है जिसमें आप campaign manager बनाना चाहते हैं अब तक नहीं बनाया उसमें लॉग इन कीजिए लॉग इन करने के बाद आप यहां पर option देख सकते हैं work का यहां पर आप क्लिक करेंगे arrow पे यहां पर option आगे advertise का तो हम advertise के option पर click करेंगे क्लिक करते ही आप देख सकते हैं यहां पर LinkedIn campaign manager account का option आ गया है तो देखें जैसे हम campaign manager account में आएंगे अगर आप पहली बार बना रहे हो तो आपके सामने इस तरीके से screen आएगी तहां पर आपको एक account बनाना पड़ेगा एक मेंनेटरी होता है campaign manager को स्टार्ट करने के लिए तो उस account का हम एक नाम दे देंगे और यहां पर जिस पेज को हमें target करना है जिस पर campaign बनाने है तो उस page का हमें URL यहां पर paste करना है तो यह हमने page को open कर रखा है यह देखिए आपने भी page बना रखा होगा LinkedIn में तो अगर नहीं बनाया तो हमारे चैनल में जाब़े सीख सकते हैं कैसे होगा तो यह हमने URL कॉपी क करने के बाद हमने यहां पर paste करा तो आप देखिए हमारा page अब हमारे account से link हो चुगा और उसको हम save करेंगे तो देखिए जैसे हमने save करा तो यहां पर आप देख सकते हैं यह हमारा account create हो गया देखिए media भाई demo के नाम से तो इस तरीके से हम अब इसके अंदर एक create campaign group अब हम हमें इस account के अंदर जो campaign बनाना है या हमें brand awareness campaign बनाने तो उसे group का नाम देदेंगे हम उसके अंदर फिर एक campaign का जब हमारा campaign का group बन जाएगा तो फिर उसके अंदर एक campaign बनेगा फिर उस campaign के अंदर ads बनते है multiple इस तरीके से यह process होता है तो वो जो हमारे आगे tutorials आ रहे है जो हम campaign manager में बनाएंगे like lead generation brand awareness video ads और बहुत सारे वो सब हम आपको सिखाएंगे अपनी upcoming वीडियो में यह सिर्फ था कि आप एक campaign manager account किस तरीके से बना सकते हैं और बाकी का आप जो आपकी billing की details है credit card वेगार है वो आपको add करना होगा इसके अंदर वो अपने आप यह आपसे मांगेगा और तब फिर आप अपने campaign पेर campaign शुरू कर सकते हैं तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे add account structure के बारे में लिंक्डिन का दोस्तों क्योंकि लिंक्डिन की सिरिज है और लिंक्डिन की सिरिज में हम आपको beginner से लेके advance तक सारगा सारगा तुटोरिस बता रहे हैं बेसिक से बेसिक चीज लॉजिक्स वगरा आपके clear कर रहे हैं तो आगे जो हम आपको एड्स वगरा बनाना सिखाएंगे और पूरी चीज़ डिटेल में बताएंगे तो एक वरी account structure एड्स वगरा थोड़ा समझना चाहिए और वो जरूरी भी है तो दोस्तों जैसे कोई भी बस मेरे मेरे इस account में कितने सारे LinkedIn के pages हैं जिसको manage करते हैं यहां पर दोस्तों आप यहां से आप मेरी profile पे जा सकते हो यहां से भी जा सकते हो click करके LinkedIn में यह हमारा feed आ गया यहां पर जाके मैं हमारा profile आप सारा का सारा देख सकते हो तो यह profile होता है ठीक है उसके अलावा कुछ settings करनी है तो यहां से तो profile किस तरीके से strong बनाए वो भी tutorial हमारे इस series में है और एक strong profile ही आपके connections बनाती है आपको business दिलाती है आपको jobs दिलाती है तो जरूर वो video देखेगा जिसमें कि आप अपनी एक strong profile all star profile आप create कर सुगो तो दोस्तों profile हो गया आपको network देखना है कि किसके network में कितना है तो आप अपने network देख सकते हो जैसे मेरे अभी लगबग 14000 connections होने वाले हैं ठीक है तो आप यहां पर यह देख सकते हो उसके अलावा दोस्तों अब यहां पर टच करना होता है तो यहां पर जो आप वोग का option देख रहुं यहां पर क्लिक करो आप आइकन के ऊपर यहां पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यह सब चीजों के ओपर वीडियो आपको मिलेंगे दोस्तों तो आप बेफिकर रहो और दोस्तों यहां पर हम जब advertise का जो option आ र एकाउंट होता है जिसके बिना आप LinkedIn में एड्स चला ही नहीं सकते दोस्तों हर एक एकाउंट बनाना प्रोफाइल बनाना पेज बनाना उन्हें एड्स बनाना केंपेंड मेनेजर एकाउंट तो दोस्तों आप जब हम एकाउंट बनाते हैं हर चीज़ हम आपको बनाना चाहिएंगे सेरीज के अंदर तो जब हम अपना कोई एड्स बनाते हैं तो क्योंकि अगर आपके मल्टिपल ब्रेंड्स हैं मल्टिपल कंपनी जैंग या आप अपने क्लाइंट के लिए पैड्स ब मैंने मीडिया भाई के लिए पहला सुच बहुत है सब्सक्राइब जा इकाउंट मीडिया भाई के नाम का था आप जब एकाउंट के अंदर हम आ गएकाउंट यहाँ पर आप देख सकते हो केंपें गुरूप यह हमनें केंपें गुरूप बना रख तो जैसे फेस्बुक म प्यृव्जर करते हैं होता है त्यक्ति वैसे ही ये Traffic गृप होता है ठीकित आप देख सकते हैं यहां HE AM डॉल सकते हैं यहां पर जिए क्रेट कर अनुड़ प्रॉथ सकते हैं तो सभीसारे कंपेण्鼞्ञणistem तो यह आ गए दोस्तों campaigns किसी भी campaign पर मैं यहाँ पर click करता हूँ जो हमने चलाया था मैंने यहाँ पर click करा तो यहाँ पर आप देख सकते हो campaign जो हमने create करा था अब उसके अंदर हम आ गए ads तो देखिए दोस्तों तीन जो major steps थे हमारे उसके अंदर आप देख सकते हो accounts और even अ अंदर यह आता है तो तीन major steps के अंदर जो तीसरे step में 14 step भी होता है ads तो यहाँ पर आप हमारा campaigns के अंदर ad देख सकते हो जो हमने ad बनाया उसकी पूरी performance detail हम यहाँ पर देख सकते हैं तो यह क्या कहते हैं अभी मैं इसको date range जो है इसको ज़रा all time कर देता हूं तो देखते ह हाँ यहाँ पर इस तरीके से हमने इतने रुपे spend करे थे यह भी pause हो रखा है हमारा पस एक lead आये थी ठीक है तो यहाँ पर आप impressions देख सकते हो कितने आये थे click कितने आये थे तो यह demo के लिए हमने कोई ad चलाया होगा तो यह ad का पूरा status आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर अगर आप ad पर click करोगे तो आप जैसे हमारा एड वह पूरा पूरा फीड में हमारा एड देख सकते हो यह देखिए हमने जब एड बनाया था तो इस तरीके से हमने link भी दिया था को इस link पर click करता तो वहाँ पर चला जाता हमारी website के उपर जैसे कि आप यहाँ पर eidजर एकाउंट होता है उसमें संब्समें बनाया जाते है जैसे बिज्समेंगेंग certification में Facebook में अंदर हम बनाते हैं एड एकाउंट में है प sód it और को पर गरूम यहाँ पर चैमपाम की जागेश्म रहा बना जाता है यहाँ और इस तरी इस तरीके से आड बनता है और हर एक चीज हम आपको इस पूरी सरीस के अंदर बनाना सिखाएंगे प्रॉपर प्रैक्टिकल सिखाएंगे तो उम्यद करता हूँ दोस्तों पसंद आगा गए वीडियो थैंक यू सबसे पहले आप अपने लिंक्डिन के एकाउंट में लॉग इन करेंगे लिंक्डिन एकाउंट में लॉग इन करने के बाद आप ये जो सेक्शन देख रहे हैं वर्क का वहाँ आप क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद एड़टाइज के सेक्शन में क्लिक करेंगे दोस्तों यह जो section है दोको advertise का यह है LinkedIn campaign manager account इसके ओपर भी वीडियो में ने बताई है कि LinkedIn campaign manager account कैसे बनाए जो की आप सीख सकते हो देख सकते हो हमारे channel में क्योंकि बिना LinkedIn campaign manager account बनाए आप paid ads नहीं रन कर सकते LinkedIn में तो आप जैसे ही आप LinkedIn campaign manager account में आ गए यह हमारे multiple accounts हमने बना रखे हैं इसमें से आपको जिस भी account के जो tracking करनी है जिस भी website की tracking करनी है तो हर client हर product service का आप अलग account बनाओ और उसमें उसके ads लाओ तो जैसे हम इसमें जाते हैं इस account में जाते हैं क्लिक करने के बाद देखिए यहां पर inside tag का option है पहला option उस पर हम क्लिक करेंगे यहां क्लिक करने के बाद देखिए हमारे पास यह screen आई है यहां पर देखिए choose how to install your tag तो I will install the tag myself ठीक है तो मैं वो tag copy कर लूँगा यहां से I will send the tag to a developer अब देखिए आपको developer designer है आपको उसको tag भेजना है ठीक है जो code भेजना है तो अब यहां क्लिक करोगे ठीक है तो यहां पर जो भी mail id है उस पर I am done करूँगा तो वो वाला code जो है वो उस वाली mail id पर चला जाएगा और उस फिर code को मैं अपने developer को भेज सकता हूँ ठीक है वर हम यह वाला option चूज कर रहे है अब मैं यहां क्लिक करूँगा तो देखिए यह है जो code है अब इस code को मैं copy करूँगा मैंने click करा copy हो गया ठीक है अब यहां पढ़िए आप देखिए paste the inside tag code below in your website's global footer right above the closing HTML body tag अब यहां पर क्या है कि अब मैं आपको दोनों में दिखाता हूँ कहां हम इस tag को place करेंगे अब चाहाए आपको आता हूँ अगर आप technical है तो आप भी अपने code को paste कर सकते हो या आप अपने code को developer designer को दे सकते हो और वो भी उसको उस सही जगा पे लगाएंगे अब लगाना कहा है code वो मैं आपको दिखा रहा हूँ तो देखिए generally दो platform पे websites बनी होती है या तो आपके किसी की तो मैं आपको HTML की और मतलब जो normal PHP की site होती है और वर्डप्रेस की site दोनों पर मैं आपको बता रहा हूँ किस तरीके से अब पहले जैसे हम आते हैं वर्डप्रेस की हमारी website पर अब यह आपकी जो website है जो वर्डप्रेस पर बनी है उसका backend इस तरीके से कुछ होता है तो यह backend में आप जो section देख लो appearance का इस appearance के section में जब हम click करेंगे तो यहाँ पर देखिए theme footer का option है अब theme footer पर जब आप click करेंगे तो हमारे पास यह सारा का सारा code आ गया अब यहाँ पर देखो body tag यहाँ पर end हो रहा है अब body tag के end होने से पहले code लगाना है तो यहाँ पर आप code click करेंगे और यहाँ पर आकर आप code paste कर देंगे और file को update कर देंगे ठीक है अगर आप technical है जानते हैं तो आप code में कर सकते हो नहीं तो आप किसी technical person से ही कराईएगा ओके यह सही से code लगे तो इस तरीके से तो आप WordPress के back end में जाके अपना conversion code LinkedIn का put कर सकते हो paste कर सकते हो track करने के लिए और जैसे यह हमारी website है जो कि HTML पर, page view पर बनी हुई है तो यह customized website है इसमें हमें कोई WordPress की theme नहीं यूज करी तो इसमें जैसे कि हमने source code में मैं आपको दिखा रहा हूँ इसके लिए तो आपको जो होस्तिंग का control panel या FTP details चाहिए होती है कोई भी code में आपको change करना है तो वह आप अपने design developer से करा सकत जैसे कि हमने source code में गये तो जैसे कि हमने body सर्च करा तो देखो body हमारा है इस वाले code में होरी website code में यहां end हो रहा है तो इससे पहले आप इससे पहले यह तो body का आप देख रहे हो इससे पहले हमें बस उस code को हमने copy करा है है पेस्ट कर देना और फिर FTP के थ्रू इसको save कर इस तरीके से हम क्या करेंगे इस code को copy करेंगे अपनी website के code में जाके body की tag से पहले इसको paste कर देंगे और save कर देंगे files को जिससे कि हम बात में अपने जो ads हैं उनकी tracking कर सके LinkedIn से जो भी हमारे ads चलेंगे जो भी traffic आएगा तो हम उसको track कर सकते है और analyze कर सकते है तो इस तरीके से ही आप LinkedIn conversion code अपनी website में put कर सकते है तो दोस्तों अब हम आपको पताएंगे कि कि किस तरीके से आप LinkedIn के अंदर conversion tracking कर सकते हैं दोस्तों conversion tracking या event setup जैसे facebook में जिसको हम event setup बोलते हैं और इसको conversion tracking भी LinkedIn भी बोलते हैं conversion tracking क्या है कि इससे पहला वाला वीडियो जो हमने बनाया है inside tag या LinkedIn pixel setup जिसको आप कह सकते हो जिसके अंदर हमने आपको सिखाया है website में कैसे आप LinkedIn का pixel code जाके डाल सकते हो जिसको inside tag कहते हैं ठीक है वो वीडियो जरूर देखिएगा उसके बिना कोई tracking नहीं कर सकते हैं तो दो tag लगाया है pixel लगाया है सब चीस करी है अगर हम specifically मान लीजिए यह मेरी website है देखिए हमारी कंपनी की website मार्केटिंग फंडास अब मार्केटिंग फंडास में मैंने code लगा दिया LinkedIn का pixel code inside tag मगर अब मैं इसमें conversion tracking मतलब event tracking करना चाहता हूँ कि कितने लोगों ने मेरे inquiry नौपे क्लिक करा कितने लोगों ने मेरे शोचल मीडिया पर क्लिक करके शोचल मीडिया पर गए कितने लोगों ने यहां पर चैट वाले option पर क्लिक करा या कितने लोगों ने मेरे ब्लॉग के ओपर क्लिक करके मेरे ब्लॉग पर गए या फिर जैसे ही मेरे website देख रहे हैं ठीक है त और वही क्या कहते हैं दोस्तों हमारा conversion tracking के साथ जो है उसी को ही event tracking भी कहते हैं Facebook में तो आपको कोई confusion ना हो इसलिए चीज में आपको clear कर दी कि मैं आपको क्या पताने सिखाने जा रहा हूं और उसे क्या benefits है तो दोस्तों जैसे कि अब आप यहां पर देख सकते हो मैं LinkedIn के account में हूँ और अब हमें यहां पर click करना है work के बटन पे ताकि हम अपने LinkedIn के campaign manager account में चले जाएं जहां पर हम ads बनाते हैं जहां पर ही सारी सारी चीज़ें करते हैं तो हम किसी भी अपने एक account में चले जाते हैं मार बस multiple accounts हैं तो जैसे कि हम अपने media भाई के account में आ गए अब यहां पर account access में जब हम click करते हैं तो दोस्तों inside tag हो गया यह जो इससे पहले वाली वीडियो है मतलब pixel website में लगाना अब मैं सिखाऊंगा convergence तो convergence पे मैं click करता हूँ convergence पे जैसे मैं click करूँगा तो दोस्तों यहां पर बिना पहले वाले वीडियो के फिर मैं आपको बता रहा हूँ बिना पहले वाले inside tag के वीडियो के आप conversion नहीं setup कर सकते तो पहले वो वीडियो ज़रूर देखना अब यह conversion जब हम आगे create conversion पे अब हम यहां पर click करेंगे create a conversion जैसे कि मैं आपको बताया है कि मान दीजिये मैं चाहता हूँ कि मेरी website पर कोई यह inquiry form यहां पर fill करें यहां पर भी है यहां पर भी है मेरा final goal objective तो यह ही है न कोई मेरी website पर आए और मेरे से services के लिए inquiry करें तो अगर आपकी मान लीजिए e-commerce site होती तो e-commerce site में भी जब कोई purchase कर लेता है आपका product खरीद लेता है payment कर देता है तो उसके बाद thank you page आता है तो वह thank you page हर एक के लिए important है या आप चाहते हो आपके में thank you page के अलावा आप चाहते हो कि यहां पर और कोई add to cart कोई कर रहा है या download आपके में website में कुछ ऐसा है जिसका आप download या install करना चाहते हो तो उसका आपको यहां पर page लगाना होगा अगर आप चाहते हो कि आपका को कोई sign up registration का process है तो यहां पर यह वाला आप चूज कर सकते हो बट मैं आपको एक thank you page का बता रहा हूं कि अगर मेरे पास कोई lead आए और मैं इसको track करना चाहते हो तो कैसे तो यहां पर पहले मैं page का नाम दूँँगा like मैंने आप पर नाम दिया thank you page तो यह मैंने page का नाम दे दिया thank you page इसको दोस्तों bold कर देते हैं अब यहां पर मैं यहां पर choose कर लूँगा क्योंकि मेरी एक lead generation की site है तो मैं उसको यहां पर मानूँगा lead अगर मेरा कोई product selling होता तो मैं उसको purchase मान लेता तो मैं यहां पर lead कर देता हूं अब यहां पर lead करने के बाद यह पूछरी optional है mandatory नहीं है अगर कोई मेरी website पर lead आती है तो मैं उसको क्या वर्थ दूँगा कि वह conversion जो lead आई मैं उसको 100 पे वर्थ दूँगा 200 पे दूँगा 1000 पे दूँगा एक रुपे दूँगा आप पर lead को कितनी वर्थ देना चाहते हो वह आप यहां कर दो मैं यहां पर कर देता हूं 100 रुपीज ठीक है कि मैं 100 रुपी की lead मानता हूं ठीक है और वह within 30 days और click करा और उसके within 30 days वह आपका convert होता है यह view करने के बाद आपका convert होता है यह आपके उपर आप 30 days का window रखो 90 days का रखो यह आपके business और आपके vision के उपर आपको क्या करना है मैं 30 days कर देता हूं और यहां पर अगर में कुछ करना होगा तो यहां पर मैं इसको अ is the attribution model to specific how each ad interaction is created for a conversion अब last touch मतलब जो हम conversion जो किसी हमारे बहुत सारे campaign है ठीक है तो each किसी भी campaign से जो हमारा मतलब जो touch रहेगा last touch या फिर जो last campaign है हमारा जो हम चला रहे उससे तो वह आपके उपर है आपको last campaign जो भी आप चला रहे उससे करना है जो आपको इसारा का सारा जो ट्रैक करना है या फिर आप वो conversion जो किसी भी campaign से जो लास्ट चार है उससे तो अभी हम किसी भी campaign जो भी हम campaign चला रहे हैं उससे अगर कोई conversion आता है तो उसको हम value देंगे तो आप दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं बहुत सारे campaign है मान लोग कि कुछ campaign आपके एक्टिव नहीं है जो आपके एक्टिव है उसको रखना चाहते है तो वाकियों को यहां से आप अब दोस्तों यहां पर दो चीज़ें इसका ध्यान रखना जो यहां बताने जा रहा हूं यहां पर यूज माय साइट वाइट इंसाइट टैक जो मैंने बोला पहले वाला वीडियो जो पिक्सल पोड या इंसाइट टैक जो हमने वेबसाट में लगाया है उससे क्या होता है पूरी वेबसाइट की किसी भी पेज पे कहीं पर भी कोई आ रहा है सब कुछ ट्रैक होगा और एक है कि आपको पूरी साइट से या सब चीज़ से मतलब नहीं है आपको है कि आप यहां पर करते हो यूज इवेंट स्पेसिफिक है यहां पर आप कहते हो कि वेबसाइट में अगर कोई वेबसाइट में आके अगर कोई स्पेसिफिकली वह यहां पर आता हूं दोस्तों और ए आता हूं तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा एक आपको यह वाला option चूज करना पड़ेगा इसमें लिखना एक्जामपल बटन क्लिक करना है तो आपको क्या है यह जो कोड है इसको कॉपी करना होगा और अपरी developer को देना है वो क्या करेगा आपकी कोडिंग में जाके आपका जहां पर यह ट्रैक होगा वो अगर आपको यह स्पेसिफिक बटन क्या क्लिक करना है तो जहां पर इस बटन के क्लिक का जो कोडर को पता होगा वहां पर जाके कोडिंग में उस क्या गयता है को लगा देगा तो उसके बाद क्या होगा कभी भी अग जो भी आपका time frame में कितने लोगों ने क्लिक करा उस बटन के ओपर अगर specifically button को आपको करना है बट मैं पहला वाला option चूज करूँगा use my side wide inside tab और यह recommended भी है दोस्तों तो कोशिश कीजिए का यह use करें अगर आपकी specific requirement नहीं है तो तो यह हो गया अब यहां पर क्योंकि मेरे को lead पता करना है कि मेरे पास lead कितनों ने फिल करा थेंक्यू पेज आया तो मेरे को क्या करना है मैं as a customer गया अपनी website के पर inquiry के बटन के ऊपर यहां पर मैंने as a customer inquiry डाल दी सर्विस चूज कर ली मेरे को कौन सी सर्विस चाहिए मैंने सर्विस कर ली यहां पर मैंने हाइट टेस्ट लिए इंक्वारी है तो मुझे परता लगए टेस्टिंग के लिए कर रहा था अब यहां पर यह हमारा एक verification code है हमारे form भी validate होता है ऐसे नहीं कोई भर सकता उसको तो यहां पर यह दोस्तों यह quality होती है website के अंदर अगर इस सब चीज़ें आपकी है तो spam आपके पास inquiries नहीं आएंगी unwanted inquiries नहीं आएंगी ठीक है तो इधर मैं अपना capture कहते हैं verification code कहते हैं ज्यादा तर professional sites में government या private body company में आपको capture दिखेगा forms के अंदर तो यह भरूँगा कोई भी customer इसको जब agree करेगा और कोई भी customer जब submit करेगा मेरे form को तो दोस्तों submit करने के बाद देखे इस तरीके से thank you पे जाता है हमारे में thank you page आया देखो यहां पर लिखता है thank you पे इस page को आपको copy करने करने के बाद सीधा यहां पर जाके page को paste करना करा आपने देखिए thank you पे तभी तो पता लगेगा कि हमारी website में thank you page जो मैं track कर रहा हूं lead का तो इस वाले page पे अगर कोई पहुँचा तो obviously वह form फिल करके पहुँचेगा उसके पहुँच ही नहीं सकता ठीक है तो form फिल करके ज तो कोई purchase करके जब thank you page पे पहुँच रहे तो आप वो page के यहां पर link डाल दो तो इस तरीके साब specifically हर page को track कर सकते हो तो यहां पर अब मैं जब create कर दूँगा दोस्तों इसको तो यह मेरा conversion event tracking बन गया यह देखो ऐसे अब multiple बना सकते हो यह मैंने thank you का बनाया मालो मैं इस पर मैं वापस लिया यहां पर फिर में आया मैं thank you page की जगह मैं किसी और page का बनाना चाहता हूं कि मैं चाहता हूं कि कोई मान जैसे मैंने भी आपको बोला था कि वापस आएंगे दोस्तों पहले अभी thank you page में मेरी website में कोई social media पर click करता है ठीक है तो इसको click करने वाद जिस page प पर इस वाद इधर click करता है ठीक है और इसको click करने के वाद जिस page पेज आएगा ठीक है तो वह मैं track कर सकूँगा कि मेरी YouTube चैनल के उपर गया तो आपको जो भी यहां पर pages की tracking करनी आप इस तरीके से कर सकते हो तो मैं उमीद करता हूं दोस्तों अब आप एक-एक एवेंट proper conversion track कर पाओगे और सारे data को बारिकी से देख पाओगे आपके business आ रहे हैं कहां जा रहे हैं क्या कर रहे हैं कितने convert हो रहे हैं तो दोस्तों यह बहुत important है किसी भी platform पे और LinkedIn पे भी आप कैसे conversion करोगे कैसे pixel डालोगे तो पहला वाला वीडियो और यह वाला वीडियो जरूर देखना आप complete LinkedIn के जो marketing करोगे उसके तुरू जो भी आप advertisement करोगे जो data आएगा उसको proper track कर पाओगे ग्रो कर पाओगे यह advanced level की चीजे हैं और इससे आप बहुत बहतर अपने ads को optimize कर पाओगे और अपनी company को grow कर पाओगे उमीद कर दोस्तों समझ में आओगा thank you तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि matched audience और look alike audience क्या होता है LinkedIn में और उसको कैसे आप use कर सकते हो दोस्तों बहुत ही important topics में से एक है अगर आपको advanced level पे LinkedIn के उपर काम करना है marketing करनी है तो दोस्तों अभी मैं अपने LinkedIn account में हूँ यहां पर मैं advertisement के section में जाओंगा campaign manager account में तो यहां बटन पर क्लिक करूंगा और यहां पर advertise क्लिक करूंगा क्लिक करते हैं दोस्तों यहां पर हम आगए हमारे campaign manager account में जो जहां पर हम LinkedIn में ads मनाते हैं तो दोस्तों campaign manager account में हम कोई भी अपना एक account यहां पर हम चुन लेंगे जैसे हमने media भाय का account चुन लिया तो अब यहां पर मैं आपको दिखाता हूं दोस्तों matched audience क्या होता है और look alike audience क्या होता है तो दोस्तों जब हम अपने account में आ गए तो यहां पर आप देखे account assets का एक option है यहां पर हम क्लिक करेंगे account assets पे दोस्तों यह देखे matched audience और इसी में आएगा अंदर look alike audience तो दोस्तों matched audience आपको अगर use करना है matched audience क्या है जैसे facebook के अंदर custom audience होता है जैसे google के अंदर remarketing audience होता है ज्यक्त है वैसे ही linkedin के अंदर matched audience होता है यह remarketing के अंदर use होता और कनवर्जन का ये दो टुटोरियल देख ही जेगा क्योंकि इनको करने के बाद ही आप पर्फेक्ट तरीके से मैश्ट और ओडियन्स से लेक लोग के लाइक ओडियन्स कर पाऊगे भी उख मतलब फेस्बुक पिक्सल ता है यह लिंट अकशन Alty 아이 यौव ऑप अपनी डालते हो और फीर हीरा कर सकते हो पूरे pixel code होता है जो सारे visitors आ रहे हैं सारे data capture करता है ठीक है सारी activities capture करता है और conversion हो गया कि specific events की जो visitors आ रहे हैं लोग आ रहे हैं उन्होंने क्या add to cart करा click करा inquiry करी क्या सब करा हो conversion tracking होता है तो दोस्तों इसलिए दे रहा हो सकता है आप Facebook से इसको ज्यादा असानी से रिलेट कर पाओ ना मालग अलग होते हैं प्लैटफोर्म मालग है पर काम से मिए जो फेस्बुक पिक्सल का काम है वह इंसाइट का काम है LinkedIn के अंदर जो event setup का काम है वह convergence का काम है LinkedIn के अंद आते हैं आप दोस्तों जब हम matched audience की बात करते हैं तो जो डाटा सोर्स है वह दो तिल आपको मैं दिखा तो किस तरीके से जैसे हमने पहले कभी चलाया था तो मीडिया भाई का री टागेटिंग में यहां पर आप जैसे की देख सकते हो 300 मेंबर्स हैं तो लास्ट ओडिंस का है और मैंच्ड ओडियंस आप तभी यूज कर पाऊए जब कम से कम आपके 300 मेंबर्स से जादा आपके उस मैंच्ड ओडियंस की जो आपने लिस्ट क्रियेट करी है जो डाट जो री जब मेंच्ड और मैंच्ड ओडियंस क्रियेट करना होता है तौह अगर्व क्लिक करेंगे अप यहां पर आप देख सकते हो दोस्तों यहां पर एक upload list आप कर सकते हो company contact माली जी आपके पास बहुत सारी companies का data है mail ाइडी का data है या आपके पास professionals का data है mail ाइडी का data है तो वो mail और जो data आपके पास है उसको भी आप upload करके यहां पर और उसके थूभी remarketing कर सकते हो उनको भी आप अपने लिंक्टिन के दुरू ads लेगरे दिखा सकते हो तार्गेट कर सकते हो तो यह तो हूँ audience हो गई जो आपके पास offline data है companies या content details से उसको आपने use कर लिया list upload कर ली वो आप यहां पर click करोगे और यहां पर जाकर इस लिस्ट का एक नाम दे दो और यहां से उस लिस्ट को select करके upload कर दो धीक है और download the file ठीक है यहां पर जो format है वो यह दे रखा इधर आप जैसे आपर click करोगे ठीक है दोस्तों यहां पर इंदिकिए file आगे इस पर click करेंगे आपको दिखाते हैं तो यह हम आपके पास format आगया ठीक है तो format भी दे रखे इन formats के अंदर अगर data होगा ठीक है तो वह आप यहाँ पर upload कर सकते हो तो upload करने के वाद यहाँ पर आ जाएगा जब फाइल सेलेक्ट कर लोगे उसको अब upload करोगे तो upload हो जाएगा फिर उस audience को बिल्ड होने में फिर यूज करने में थोड़ा सा समय लगता हूं यहाँ पर लिखा हुआ है आप्टर अप्लोडिंग टेक अप्टू 24 आर्स ठीक है तो यह चीज़ आप समझ गयोंगे offline data को किस तर यहां पर आप देखे retarget by website में यहां पर जब हम इधर क्लिक करेंगे तो जोस्तों यहां पर क्या होता है जब आपनी inside tag लगा लिया उससे तो पूरी website का आपका tracking हो रहा है अगर आप पूरी website में जो भी traffic आया उसका data capture हुआ जो उसका matched audience बना उसको यूज करना है वो भी कर सकते हो नहीं तो आप अगर को specific page मान लिजे आपकी website के अंदर को services का section है या को specific section है आप चाहते हो उस particular page का ही मैं सारगा सारा जो भी लोग आ रहे हैं उनको retarget करूं तो आप उस नाम लाइक में उसको अपरी company services के page पे जो जो आए उनका target करना है या फिर आप मान लोग कि e-commerce site है और आप चाहते हो कि add to card पे जितने भी लोग आए और वहां से वापस हो गए तो add to card तक जितने भी लोग आए उनको आपको target करना है तो आप यहां पर add to card लिख दो यहां पर आप उसका url लगा दो but make sure inside tag website में लगा होना चाहिए तो specific url नहां पर आप डाल सकते हो और फिर नहां पर आप create कर सकते हो ठीक है तो क्या होगा फिर आपका एक matched audience बनेगा जो specific page से related बनेगा जोगी कुल audience उसके आएंगे और 300 से उपर हो जाएगा member का data तो उसको use कर पाऊगे complete website का करना है तो आप कर सकते हो तो यह इस तरीके से matched audience आप create कर सकते हो ठीक है तो अब उमीद तक आपको समझ में आया होगा matched audience क्या है और उसको कैसे use करना है और बिना दुबारा फिर बताना बिना inside tag or convergence का matched audience नहीं बना पाएंगे तो जरूर वीडियो देखेगा अब दोस्तों हम आते हैं like create local like audience अब local like audience आपने facebook में भी सुना होगा वैसे ही दोस्तों यहां पर local like audience जैसे ही आप यहां पर देख सकते हो दोस्तों यहां पर अब local like audience कैसे बनेगा माली जिए आपने वो audience आपने कुछ specific page आपने चुना या आपका audience जो आपने list upload करी या फिर आपके total website पे दो traffic आया या वो लोग जो आपने अगर event setup कर तो आपने अलग-अलग अगर match to audience बना रखे होंगे तो उनको अगर मालो की आपकी website पे 2000 लोग आए और वहां पर inquiry करके गए तो आपको सिर्फ उन लोगों को जो 2000 लोग आए आपकी website से आप चाहते है 2000 जैसा जो उन लोगों का criteria है जिस तरीके के लोग हैं जो interest रखते हैं उनी की specifications उनी से ही मिलते जुलते लिंग्डिन और लोगों को target करें इससे क्या होता है आपको वाइड एरिया हो जाता है आपको आपने जो इंट्रेस्टेड या audience होते है या जो आपके converted audience होते हैं उन जैसे करना है उसको look-alike कहते हैं तो उसके लिए मैश्ट ओडियंस आपके पास होनी बहुत जरूरी है कई सारी और आपके पास convergence का data होना जरूरी है तब ही तो पता लगेगा कितने करवाट हुआ है कितना क्या हुआ तो उदर आप यहां पर डाल सकते हो मानलो आप आप कंप्लीट वेबसाइट पे आपके 5000 लोग है यहां पर आप लिख देना लाइक वेबसाइट ऑल ओडियंस करके आपने look-alike ओडियंस बना लिया बड यहां पर आपके पास वो सब यहां पर सोर्स होने चाहिए जैसे only audience ready to use for shown below तो जो अभी हमारे इस campaign में audience ready नहीं है जब आपके proper match audience होगी सब चीजे active होगी तो आपके यहां पर ओडियंस आरी होगी उसमें से आप चूज कर सकते हो क्या आपको कौनसी वाली audience like all website data या फिर conversion वाला या फिर क्या कहते है आपका specific page पे जो आया था आप उनमें से कोई भी चूज कर लेना एक तो वो चूज हो जाएगा इधर आ जाएगा फिर आप उसको यहां पर create कर दो तो create करने पर क्या होगा कि वह फिर 24 गटे लेगा क्योंकि उससे मिलती चुंती audience को create करने में प्रॉप पर सीख सकते एड्वांस लेड़ल पर चीजह को कर सकते हो operation गर सकते हो तो दोस्तों मिजब करता हूँ आपको समझ में आया कि मैं सूद। कि विचरें गईक होगा कि मैसी और इंस क्या उसके इस कि am वैसे ही लिंग्डिन में भी हम लीट फॉर्म जनरेट कर सकते हैं तो प्रॉपर प्रैक्टिकली सिखाऊंगा कैसे आप अपना लीट फॉर्म बनाएं ताकि कस्टमर्स को दिक्कत ना और वह एजली आपके पास लीट फॉर्म भरके भेजें तो दोस्तों जब हम एड बनाते ह हमें यहां पर एड बनाने के लिए लिंग्डिन एकाउंट में लोग इन करने के बाद यहां पर आना होता है और एडवर्टाइज के सेक्शन पर क्लिक करना होता है इससे हम अपने केंपेन मेनेजर एकाउंट में चले जाते हैं केंपेन मेनेजर एकाउंट नहीं बना सकते तो दोस्तो, अब हम कोई भी अपने एक अकाउंट चूस कर लेता है, इसे में मीडिया भाई के एक अकाउंट चूस कर लेता है, अब अकाउंट हमने चूस कर लिया है, अब यहाँ पर दोस्तो, campaigns जब हम बनाएंगे तब बनाएंगे ठीक है जब हम अगर हम पहले से lead form generate करके रख लेते हैं और future में हम कभी lead generation campaign बनाते हैं ठीक है या कोई और campaign बनाते हैं जहां हमें जरुवत है उस lead generation form की तो उसको हम कभी भी use कर सकते हैं ठीक है तो यह account access में जाईए और यह जो मैं आपको lead form बनाना सिखा रहा हूँ यह आपको lead generation campaigns में भी काम आएगा ठीक है तो दोस्तो lead generation form बनाने के लिए यहां पर आप account assets में आके lead generation forms में आईए इधर क्लिक करते हैं तो जैसे हमने इहां पर click करा तो दोस्तो इधर create form पे हम click करते हैं हमने पहले भी form बना रखे हैं बड़ उसको नहीं लेंगे अभी हम एक नया form बना के दिखा रहे हैं सिखा रहे हैं आपको lead form पर click करेंगे तो दोस्तों यहां पर हमारे पास अब create form का इधर option आ गया है यह देखिया प्रॉपर एक form में आपको create करना बताऊंगा जब आपके कोई ads customers देखेगा अगर उसको interest होगा तो inquiry करने के लिए form भरेगा तो दोस्तों सबसे पहले आप हमारा जो account है वहाँ पर जो हमने page लिंक कर रखा है जिस page को पर हम add चला रहे हैं तो यह वहां से आप देख सकते हो हमारा यह लोगो ठीक है आगया अब दोस्तों यहां पर हम अपने कोई campaign का नाम देंगे तो form का एक नाम देदेते से हम याद रहे कि यह form हमने इस परपस के लिए बनाया था लाइक मैं आप देदेता हूं डिजिटल मार्केटिंग ठीक है लीड जनरेशन ठीक है डेमो तो यह मैंने डेमो इसलिए दे दिया ताकि हमने याद रहे कि हमने यह पर आजते हैं दोस्तों लेंग्वेज के लेंग्वेज जो आपको चूज करनी है अपनी कंट्री जाब जाब कर लीजेगा ठीक है हमने इंग्लिश चूज कर लिया है ओफर हेड्लाइन यहाँ आएगा तो ओफर हेड्लाइन हम यहाँ पर डाल देते हैं गेट डिसकाउंट्स एंड ओफर्स ठीक है तो यह जो हमने हेड्लाइन डाली दोस्तों यह हेड्लाइन देखिए हमारे लोगों को बिलकुल नीचे आ गई है तो वह आपको अपनी हिसाब से अपनी बिजनस और इंडिस्ट्री की हिसाब से यहाँ पर आपको हेड्लाइन औ और डिस्क्रिप्शन यहाँ पर डालना है जो एट्रेक्ट करें आपके कस्टमर्स को यहाँ पर ऑप्शनल है मगर आप अपने ऑफर और जो यूएसपी हैं उसकी डिटेल डालिए जो की बहुत मतलब बैनिफीट आपको मिलेगा बैनिफीश्ट्री होती है अगर आप एट 50% डिसकाउंट लिमिटेड आफर तो यहां पर हमने जैसे कि एक अभी ब्रीफ में टैमो के लिए ढाल दिया तो यहां पर डिस्काउंट्स सो आगया बड़ है बड 20 पर्सन लिमिटेड ऑफर है यह भी हमने डाल दिया ठीक है तो यह हो गया अब privacy policy में दोस्तों यह हमारा URL आ गया तो जो भी आपकी website है उसमें जो privacy policy का page है यह term and condition का page है ठीक है वुस page का URL copy करके यहां पर आप डाल दीजिएगा अपनी website से ठीक है प्राइविसी policy डाले तो बहुत सही रहता है ठीक है और यहां पर आप privacy policy लिखना चाहते हैं टेक्स्ट तो यहां पर आप लिख सकते हो privacy policy अपने कुछ लिखना चाहो आप में कुछ points highlight करना चाहो के इम लाइक non refundable easy return जो भी है आपकी प्राइविसी पॉलिशी वह आप यहां पर तो कुछ information तो हमें customers की चाहिए होती है जैसे like उनका नाम वह आपकी मर्जिया फर्स्ट इम चाहिए लास्ट दोनों चाहिए सिर्फ फर्स्ट इम चाहिए भटा सकते हो email address ओविसली चाहिए होता है contact के लिए अगर आपको phone number चाहिए तो आप phone number ले सकते हो आपको city चाहिए लिंक्डिन प्रोफाइल चाहिए जो आपको देखने हैं कि आपको क्या क्या डेटेल्स customer से अपने form में भरवानी है बट ज्यादा नहीं होनी चाहिए customer इरिटेट नहीं होना चाहिए सिर्फ important information लीजिएगा प्लीज ठीक है और ऐसी को information मत लीजिएगा जो customer को जिससे नुकसान हो सके या उसका misuse हो सके इन बातों का lead form बनाने के वाग ध्यान रखिएगा ठीक है बढ़ना कई पार आपकी lead form पर reject हो जाता है पड़ेगा ठीक है अगर नहीं अगर शिटी स्टेट उसको भरना होगा ठीक है तो अगर यह आप डालोगे तो यहां पर उसको भरना होगा अगर नहीं तो फिर कोई mandatory नहीं है अगर मालो आपका ऐसा को वह आप यहां से मांग सकते हो ठीक है तो दोस्तों यह आप यहां से अपने सेलेक कर दीजिएगा वह फॉर्म में उस सारी की सारी फील्ड आ जाएंगी जो आपको चाहिए ठीक है तो यह इस तरीके से आप देख सकते हैं तो दोस्तों अब यहां पर हम आगे बढ़ते हैं और यहां पर देखिए custom questions जो है custom questions जरूर यूज कीजिएगा क्या होता है यह तो pre-filled होती है कि generally क्या है कि first name last name email id यह सारा का सारा information तो यहां पर है और यह information कोई भी फिल कर देता है बट कुछ questions इंड्रस्ट्री specific होते हैं मान लिजिए कि मैं यहां पर डालता हूं मेरे digital marketing का business है तो मैं यहां पर डालता हूं के which service you want to hire ठीक है यह हमने डाला अब इसके multiple choice वाली जो questions है वह हम कर लेंगे यहां पर हम डालते हैं SEO अगला option डालेंगे SMO फिर हमें अगर और add करने हैं तो हम add कर सकते हैं यहां पर हम डालेंगे PPC तो इस तरीके से आप यहां पर देखिए कि कस्टमर से में पहले ही पता लग जाएगा वह कौन सी services हमसे चाहता है ठीक है तो वह select कर सकता है कि कौन सी service चाहिए अब यहां पर अगर custom questions डालने हैं आपको बट आप चाहते हो single input वह बस उसका जवाब दे तो आप यहां पर इस तरीके से single choice नहीं सिर्फ single input जवाब वह देगा ठीक है इसको अभी delete करते हैं वह भी आप डाल सकते हो उसके बाद check box अगर आपको लगाने यहां पर आप check box तो इसी तरीके से custom questions multiple questions पूछने है choices यह single पूछना है question या फिर आपको check box लगाने है तो वह यहां से लगा सकते हो अब दोस्तों जब confirmation यहां पर इसको delete कर देते हैं क्योंकि अभी हमें भरना नहीं है तो यहां पर आते custom यहां पर अगले step पर confirmation के उपर तो confirmation में दोस्तों क् customer आपको confirm कर देगा ठीक है कि हां उसने submit कर दिया form detail अपनी दे दी inquiry आ गई तो बाद में आप उसको कुछ अच्छी सी greeting दीजिए लाइक thanks for choosing इस तरीके से आपको एक अच्छा सा मैसेज बनाना है मतलब गीट करना है कि मतलब उन्होंने आप से inquiry करी है ठीक है यहां पर आप एक landing page दे दीजिए अपनी website का page दे दीजिए ठीक है जैसे कि मैं अभी यहां पर marketing fundas का page दे देता हूं हमारी website का ठीक है marketing fundas पर गए इधर गए यहां पर हमने landing page दे दिया कि inquiry देने के बाद अगर customer हमारी website पर जाके हमारे पर में और जानता है explore करता है तो एक trust factor बढ़ता है उसको और हमारे information मिलती है तो जरूर दीजिएगा link ठीक है thank you फिर यहां पर हमें visit company website देना है learn more लिखना है क्या हमें यहां पर लिखना है यह व्यू नाओ download कुछ form है क्या है तो उस हिसाब साब चूश कर लिजिएगा तो हम तो visit company website यहां पर कर रहे हैं तो यहां पर आ गया पहले message आया thank you message ठीक है जब submit करेगा thank you message उसको दिखेगा यहां पर वो visit company website पर आ रहा है click करेगा तो हमारी website पर चला जाएगा अब hidden field है ठीक है आपको देनी है optional तो आपके मर्जिन नहीं देनी है तो वह आपको देखना है यह optional है hidden fields आपको देनी है नहीं देनी अब जब आप create करोगे तो हमारा यहां पर एक error दिखा रहा है error देखते हां तो यहां पर हम यह privacy policy वाला page मांग रहा है हुआ है तो क्रियेट करते हैं दोस्तों तो अभी तो फॉर्म नहीं है मागर वो यूर्ल में privacy policy होनी चाहिए वो यह कह रहा था तो अभी तो मैंने एक्से डमी के लिए कर दिया है तो इस तरीके से हमारा फॉर्म क्रियेट हो गया तो दोस्तों जैसे आप देखो डिजिटल marketing lead generation demo ठीक है और यह form हमने create कर दिया है अभी इन एक्टिव है यह अपने एक्टिव जब हम एड वगएरा में करेंगे सारका सारा यह status इस तरीके से एक्टिव आ जाएगा अगर मैं इस form को देखना चाहता हूं तो जो मैंने create कर रहा है देखिए मैं यहां पर वो हमारा यह form आ गया जो हमने create कर रहा था आप देख सकते हो डेक्स्टॉप पर ऐसे प्रिव्यू है mobile पर इस तरीके से कोई फिल करेगा तो इस तरीके से मारा form आएगा और submit करेगा तो submit करने के बाद जो मैंने आपको दिखाया था thank you का message विगर आएगा इस तरी आपको job applicants ads कैसे create करते हैं वो बताऊंगा दोस्तो practically step by step बताऊंगा और ऐसे आपको tip sticks बताऊंगा ताकि आप अपनी company के लिए अपनी organization के लिए बेना हजारों लाखों रोपे recruitment के ऊपर खर्च करे हुए कुछ economical cost के अंदर आप hiring कर सकते हो talent hire कर सकते हो professionals hire कर सकते हो दोस्तों बहुत ही important वीडियो है जो लोग अपनी company के लिए hiring करना चाहते हैं तो दोस्तों सीखते हैं अब दोस्तों क्या है यहाँ पर आप पहले अपने LinkedIn account में आजाएए महाँ पर आने के बाद आप यह जो देख रहे हैं work का जो section आरे उदर क्लिक कीजिए यहाँ क्लिक करने के account होता है और बेना campaign manager account के आप ads नहीं बना सकते हो तो दोस्तों अगर नहीं बनाए तो बना लीजिए इसका tutorial मारी series में है और दोस्तों इसके बाद आपको बात बताना चाहूंगा कि आप LinkedIn का lead generation का tutorial हमारी series में है वो पहले जरूर देख लीजेगा अगर आप पहली बार campaign बना group भी create करना बता है तो वाला वीडियो आपको बहुत helpful रहेगा lead generation के लिए है और उसमें step by step एक चीज भी बताई हुई है इसमें मैं आपको job related ad बनाना सिखा रहा हूं कि आपको अगर hiring करने recruitment करनी है तो कैसे बनाना है तो उस ad को बनाने के लिए हम अपना marketing fundas के इस वाले account मे आ गए तो हम कोई भी अपना एक campaign group चूज कर लेंगे यह वाला campaign group चूज कर लेंगे जबनाया था अब इस campaign group के अंदर आप यहां पर create campaign कर सकते हो और एक नया campaign बना सकते हो तो जब हमने create campaign करा तो यहां पर देखिए हमारे सामने बहुत सारे objectives आ गया awareness website visit engagement video और यह सब अब ह हमें job applicants का हमें बनाना है because हमें hiring के लिए एड बनाना है तो क्लिक करा हमने job applicants पे objective पे क्लिक करा अब हम जैसे कि यहां पर देख सकते हैं अब हम add अपने setup करेंगे campaign setup करेंगे तो दोस्तों यहां पर इसका जो objective होता है campaign का मक्सद होता है कि लोग click करें और आपकी job के ads के उपर जिनको आप एड दिखाना चाहते हों यहां पर आप देख सकते हो audiences अब हमें setup करनी है तो जो saved audience है यह वो audience होती है जो पहले कभी हमने ads बनाए उसमें जो हमने audience create करी वो हमने save कर ली बालो साइड के अंदर audience ना में बहुत ज्यादा benefit दिया तो उस audience को अगर आपने save कर रहा था तो आप उसको अगर यहां पर select कर लोगे तो आपको यह सारा audience बार-बार create नहीं करना पकेगा तो वो मैं आपको fresh तरीकी से बनाना सिखाऊंगा और save करना भी सिखाऊंगा ताकि आप यहां कुछ मिस्स ना करो लिंडेन ओडियंस वो ओडियंस होता है दोस्तों जो लिंडेन में हमारा बना बनाया audience होता है यह लिंडेन के दरफ से प्रोवाइड होता है तो इसमें से अगर आपको लाइक अगर में रिलेटी से मार्केटिंग प्रोफेशनल सायर करने में इंडिय स्लेक्ट रहने तो अगर आपको मैंधे मेरी कंपनी डिजिटल मार्केटिंग की है और मेर्म को सिर्फ त्यली ले से एंपलोई हायर करने है तो हैं रुपयाइर हो इस तरीके से मैं अपने टार्गेटेड एरिया जहां से में करना चाहां चाहां यहां पर मैं एक चीज है उपर कि या तो जो लोग पर्मानेंट उस लोकेशन में रह रहे हैं या रिसेंट लोग उदर रह रहे हैं उन दोनों को एड दिखाना है या सिर्फ उन लोगों को एड दिखाने जो पर्मानेंट लोकेशन में रहते हैं काम करते हैं तो आप पहले वाले ऑप्शन करोड़ों के अंदर वो देखे कितना कम हो गया है ठीक है तो यह audience size है बट यह audience size सबको मेरे को एड नहीं दिखाना मेरे को तो अपने related जो लोग मेरी job profile मेरे को लगता है digital marketing marketing इंट्रेस्टेड होंगे या eligible होंगे उसके लिए उनको दिखाना है तो मैं और इसको नेरो करूंगा कम करूंगा तो उसके लिए नीचे आते हैं यहां पर क्या है लेंग्वेज आप अपने हिसाब से चूश कर लिए जगा जो आपको करना है हम English ही रखेंगे अब दोस्तों यहां पर narrow audience का आगया में क्लिक करूंगा narrow audience अब यहां पर दो चीज़े आती है एक audience attribute एक matched audience दोस्तों matched audience वो audience होता है जो हम remarketing में या custom जैसे facebook में अब यहां है, तो हमें करना है योजए देन्स तक ने में हमें कॉल्सेल के और ओब रिबड़ी आय। में कमपनी आठेश कर जहां सकता है तो करना कैसे है यह चाहि inspired मेरे को mo networking अब को marketing के लिए लोग हायर करने तो मैं company इसे भी जाकर सकता हूं if compare connections यह यह पर डाल के search कर सकता हूं यह फिर मैं दोस्तो company followers जो है company growth rate जो कमपनिया Yники रोइय है उनमें से मुझाइ अच्छे एक company के growth के सबसे बड़े base होते हैं तो अगर मेरे को growing company में से higher करना है तो उनको भी कर सकता हूँ अभी मैं company industry अब मान लिजिये मैं industry में से higher करना चाहता हूँ कि में media and communications industry यहाँ पर वो लोग हैं जो marketing advertisement को समझते हैं अच्छे थे तो मैंने marketing advertisement को select कर लिया मैंने online सब्सक्राइब तो यह हमने करा अब सिस्केरा लावा अगर मेरे को लगता है कि मैं डेमोग्रैफिक्स मतलब किसी प्रोफायल के लिए सिर्फ पिमेल ही चाहिए होती है किसी के लिए से मेल चाहिए होते हैं तो अगर आपको male female में से कोई specific कोई एक चू़स करना है तो आप कर सकते हो दोनों को आपको add दिखाना है तो आप दोनों को दिखा सकते हो ठीक है यह हो गया अब दोस्तों यहाँ पर है education education में आगर मैं चाहता हूं कि specifically मेरे को master's MBA कोई टार्गेट करना है या बैसलर्स भी है तो मैं उसके अपने education के हिसाफ से भी target कर सकता हूं उसके अलावा job experiences के हिसाफ से job functions हो गए ठीक है तो मेरे को किस functions में से करना है तो यहां पर मैं दोस्तों कर लेता हूं मेडिया and communication में मैं कर लेता हूं ठीक है तो मैंने से marketing specialist select कर लिए sales specialist कर लिए marketing manager कर लिए ठीक है marketing specialist कर लिए तो इस तरीके से में marketing sales के लोगों को भी job experience के हिसाब से target कर सकता हूं titles के हिसाब से skills के हिसाब से कर सकता हूं years of experience के हिसाब से कर सकता हूं तो दोस्तों देखो कितने सारे तरीके से हम अपने audience को filter कर सकते हैं और नेरो डॉन हमने कर लिया और कम हो गई अब यह सबसे बड़ा इंडिकेटर है अगर मानलो में उतनी सारी ओडियंस साइज को बिना फिल्टर लगाए अपनी स्पेसिक ओडियंस को टार्गेट ना करते हुए करता तो मेरा लिमिटेड बजट है और वो इतने सारे को दिखता हो मेरे पैसा खराब हो जाता मेरे डिजाइड रिजल्ट नहीं आते तो दोस्तों बजट अगर आपको करना है कम से कम कॉस्ट में ज्यादा आपको बेनेफिट लेना है तो सही ओडियंस टार्गेट करना सबसे इंपोर्टेंट चीज है तो यह तो मैंने डेमो के क्योंकि अभी 14,000 से 70,000 तक इंप्रेशन दिखाए जाएंगे जो मैंने ऊपर टार्गेट ऑडियंस सेलेट करी है अब इसका मतलब है कि अगर मैं इसको एनेबल कर देता हूं तो जो मैंने ऊपर ऑडियंस टार्गेट करिया उससे सिमिलर ओडियंस को लिंडिन एड कर ंइड लेगा करना चाहते और आप हटावी शक्ति या आपकी मरजी है अब दोस्तों जो आप ओडियंस इत्यी मेनश से बनांगे उसको देख सकते हमें क्या क्या बनाया जूक्त हूं कि ऊसको इसुक्त पर ईस हम सेफ करलो मैं यहां फर सेफ कर लेता हूं लाइक आप चो अगर मान लो यह एड मेरे को बहुत जादा benefit देता है तो future में मैं कभी एड के लिए campaign चलाता हूँ jobs के लिए तो मैं इस वाली audience को use कर सकता हूँ यहां पर देखिए अब मेरा यह जो audience है यहां पर save हो गया अब हम आगे बढ़ते हैं दो यहां पर अलग-अलग formats है तो spotlight एड वाला जो वीडियो है उसके अंदर हमने आपको spotlight और job के ads में कैसे use करना है और spotlight एड कैसे बनाने वह हमने आपको सिखाया है अब हम इसमें आपको single image ad बनाना सिखाते हैं तो format तो आप अपने हिसाब से partner websites और apps हैं उनमें भी आपका ad show होगा तो 25% reach बढ़ जाती है आपके उसे up to 25% तो वह आपको बढ़ाना है या नहीं वह आपको देखना है अगर आप नहीं चाहते हो तो आप इसको यहां से हटा भी सकते हो और आप चाहते हो तो enable कर सकते हो ठीक है आप देखो यहां पर भी डेली budget लगाना है या total daily budget लगाना है तो मैं daily budget आपको भी प्रेफर करूंगा तो यहां पर जो भी 500-2000 जो भी आपको budget खर्च करना daily basis पे वह आप यहां पर लगा सकते हो यह आपको आईडिया दे रहे इतना budget आपको लगाना चाहिए फिर यहां पर आ रहा है कि कब से आपका ad चले अब मैं चाहता हूं कि नहीं अभी नहीं चले continuously campaign from start date तो start date जो भी start date आप डालोगे उस दिन से आपका ad चलेगा भले आपका ad आज approved हो जाए फिर भी उन तभी चलेगा तो मालोगर मैं 15 तारिक डाल देता हूं तो मेरा ad अगर आज approved हो गया तो 15 तारिक को ही चलेगा ऐ ऐसे end date लगाना चाहो तो भी यहां से लगा सकते हो अब bid type में हो गया like automated bid मतलब LinkedIn खुद अपने artificial intelligence mechanism से आपके ads को optimize करेगा आपकी setting और आपकी requirement के हिसाब से और आपको कम से कम costing में maximum result लाके देगा तो मेरा सला है कि आप शुरवात में अगर आपने LinkedIn के जादा ads नहीं चलाए ह ही है तो आप automated bid पे ही रहने देजिए सब आइडिया भी होगा ठीक है अब maximum CPA के CPC है cost per click के आप cost per click के हिसाब से कितने रुपे तक दे सकते हो per click और maximum CPA में कि per thousand impression आप कितना पैसा खर्च कर सकते हो तो अभी आप automated है ने दीजिएगा ठीक है आगे बढ़ते हैं जोस्तों conversion tracking जो है यह optional है मगर LinkedIn के अंदर आपको अगर future में advanced level पर काम करना है अपने ads की performance track करनी है visitors को track करना है और data capture करना है और future में उसे remarketing या और advanced level पर काम करना है तो आप अभी तो आप अभी क्या गयते हैं हमारे दो वीडियो चैनल के अंदर जो की conversion tracking और LinkedIn insight tag के ओपर वीडियो है वो जरूर दोनों वीडियो सीखिएगा उस जैसे facebook pixel code होता है और facebook event setup होता है वैसे LinkedIn tag insight tag होता है और LinkedIn का conversion tracking होता है वो जरूर सीखिए और management कीजिए ताकि हर campaign जो आप चलाओ उसके data को उसकी insights को आप capture कर सको तो यहां पर हमने बना लिया अब next करके आगे बढ़ते हैं अब दोस्तों जैसे ही आप यहां पर देख सकते हो कि आप हमारा ad बनाने का area आगया अब यहां पर यहां पर आगया introductory text तो introductory text जो है वो 600 करेक्टर तक का बना सकते हो तो मैं तो एक डमी के लिए यहां पर बना रहा हूं like माली जी अगर मैं hiring कर रहा हूं digital marketer की ठीक है के अंदर जैसे कि आप देख सकते हो यूरल in this field are automatically shortened ठीक है तो आपको यहां पर यूरल डालना है introductory text डालना है वो आपको देख रहे हैं तो introductory text होगे कि आप उस profile के बारे में थोड़ा बताईए like मैं यहां पर डाल देता हूं required senior digital marketing manager marketing manager तो यह आप इसमें और ब्रीफ लिखेगा मैं तो बहुत अभी dummy के लिए आप डाल रहा हूं आपको यहां पर proper देना है requirement देनी है जिसे लोगों को पता लगे कि आप किस चीज के लिए hiring कर रहे हो और आपको किस चीज के लिए आपको यहां पर अगर बायचा साब चाहते हो कि आपकी वेब्साइट पर जाए वो पर्सन और वेब्साइट पर जाके वहां पर करीयर का फॉर्म फिल करें ठीक है आपके वारे में और जाने तो आप क्या कर सकते हो जैसे हमारी वेब्साइट है marketing fundals तो इसके अंदर डिजिल मार्केटिंग ब्रेंडिंग ट्रेडिंग हर चीज हम प्रोवाइट करते है हमारी साइट है ठीक है तो अब इसके अंदर मैं like career के page पर मैं यहाँ पर जाता हूं और career के page में जाके मैं जिस URL को copy करता हूं और यहां पर जाके मैं paste कर देता हूं ठीक है तो जैसे मैंने हाँ पर यह यह URL को paste करा तो यह घafter अचते पर कोई destination URL पर उसको वेकेशी पसंद है उसको लग रहा है को को सम...! करना चाहता है तो यहां पर आ कर भी वो जा सकता हैँ. मगर अगर उस अलावा आप यह चाहा है अगर आप लिंक्डिन में आपनी जॉब कोस्ट करें तो अगर आपके पर उसका URL पर डाल सकते हैं तो अब यहां पर अब अगर कोई आप इमेज एड करना चाहते हो ठीक है जो की आपकी इंडिस्ट्री है किसी चीछ से रिलेटेड है उस जो प्रोफाइल से रिलेटेड है अभी तो लाइक मैं डमी के लिए हाँ पर डाल देता हूं ठीक है कोई भी एक इमेज मैं हाँ पर ले लेता हूं तो यहां पर आये हम दोस्तों इधर और यहां पर हम यहां पर आये कोई भी एक इमेज भी मैं यहां पर डमी के लिए डाल देता हूं ठीक है तो यहां पर मैंने क्लिक कर रहा और मैंने इमेज अप्लोड करती ठीक है तो इस तरीके से यहां पर देखिए प्रॉपर से रिलेटेड अब यहां पर हैड्लाइन जो भी आपको डालनी है जॉइन द्रीम टीम इस तरीके से जो भी आपको डालने को आप डाल सकते हो ठीक है डिस्क्रिप्शन आपको बहुत अच्छे से बनानी है ताकि सामने वाला आपके बारे में जान सके बढ़ सके और उसको बाने के बाद आप जैसी क्रियेट केमपइन पर क्लिक करो दोस्तों यहां पर क्रियूट करें हमारा एड यह से बरह अपर आई धिया हमारह एद यहां पर बन्क चुका है अब इसको हम जैसे नेक्स्ट करेंगे नेक्स्ट करने के बाद यहां पर review करना पड़ेगा और launch करना होगा तो जो जो हमने setting करी हैं से हम देख सकते हैं सारी की सारी यहां अपनी target audience देख सकते हैं और इसको save करके भी जा सकते हैं अगर campaign चलाना है start करना है तो launch campaign पर click करना launch campaign पर click करोगे तो देखिए हमारा add बन गया successful है यह payment का इसलिए पूछ रहा है अभी मैंने billing setup नहीं करी जब करूंगा तो कोई issue नहीं है तो आप go to account overview पर जाओंगा तो यहां पर आप देख सकते हो go to account अब मेरा यहां पर campaign बन चुगा है देखिए job applicants ads मैंने आपको बनाने सिकाए अच्छे से और यह चीज़ आप करके कम से कम costing में अपने employees की hiring कर सकते हो यहां पर देखिए मैंने क्लिक करूंगा एड पर यह रहा मेरा एड जो मैंने बनाया से start हो जाएगा तो यहां पर सारी चीज़े दिखने शुरू हो जाएगी अब मैं एड पर क्लिक करता हूँ अब एड पर जब मैंने क्लिक करा तो mail को यहां पर यह दिखेगा कि गटको हम एड रहे हैं जा उनको हमारे एड लिंक्डिन पर दिखेंगे लिंक्डिन पर आपे जैसे फेज़बूक में पर फौंसर बिंपर लिख स्बाक होता हनोता तो यहां पर कोई भी person हमारी propulsion रेड त्रूमसक्त aleग के टूमिजब कि कि वो किस profile के लिए हम hire कर रहे हैं और यहां पर apply पर क्लिक करके वो सीधा मेरी website पर चला जाएगा या LinkedIn का URL अप्रिदियों को महाँ चला जाएगा तो इस तरीके से दोस्तों आप job applicant ads बना सकते हो तुरंत hiring शुरू बर सकते हो उमीद करता हम समझ माया होगा thank you दोस्तों तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से आप website conversions या उसमें जो ad format हम आपको बताएंगे message ads तो यह दोनों चीजों को हम cover करेंगे कि आप किस तरीके से website conversion ads चला सकते हो और उसमें ad format हम आपको सिखाएंगे message ads का तो अभी हम अपने LinkedIn account में हैं यहाँ पर हम ads बनाने के लिए work के section में क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम आएंगे advertise पर तो दोस्तों जैसे हम advertise के section पर आएंगे तो हम campaign manager के अंदर आ जाएंगे जैसे facebook में business manager होता एड बनाने के लिए वैसे LinkedIn में campaign manager होता है एड बनाने के लिए तो दोस्तों जो campaign manager account है अगर आपका नहीं बनाए तो बना लीजे हमारी series के अंदर यह वीडियो है उससे आप campaign manager से अगर आपको इस सारी चीजे सीखनी है क्योंकि अल्रेडी हमारे इसमें account created है तो उसके लिए lead generation LinkedIn add हमने LinkedIn का lead generation के campaign बनाया है इसी में ही series के अंदर वो वीडियो है उसको जरूर देखना आप वह भी हमारे LinkedIn का add का देख रहे हो क्योंकि उसमें हमने from basic to advanced level एक एक चीज़ बताई है ताकि वह आपको basic से clear हो जाए तो वह वाला वीडियो जरूर देख लीजेगा LinkedIn lead generation add वाला तो अभी हम website conversion और message add format कैसे बनाते है वह आपको सिखाएंगे तो हम एक media भाई के account में click करते हैं यहां पर तो media भाई की account में जैस correает बनाने के लिए तो दोस्तों यहां पर हम किसी भी एक अपने campaign group के अंदर जाते हैं मैं抱़ के अंदर गया तो यहां पर दोस्तों अब मैं new campaign बना तो मैं create campaign में click करता हूँ यहां पर जैसे मैंने create campaign पर click करा तो देखें यहां पर option आ गया बहुत सारे objectives आ गये तो हम website convergence का कर रहे हैं तो website conversion का क्योंकि हमें करना है हमें पता लगने चाहिए हमारे हमारे जासे तर convergence आएं डाउनलोड आएं पर्चेज आएं रजिस्टेशन आएं इंक्वाइरी आएं उसके लिए website convergence होता है तो हम यह objective चूज कर लेंगे website convergence का क्लिक करा अब दोस्तों यहां पर हम आ गए अब इसके अंदर एक अगर आपको campaign चलाना है तो conversion tracking होना बहुत ज़्यादा जरूरी है यहां पर नीचे में आपको जाके दिखाता हूं bottom में यहां पर देखिए conversion tracking ठीक है यह ज़्यादा तर कई सारे ads जब हम बनाते हैं objectives उसमें optional होता है ठीक है वैसे तो conversion tracking या LinkedIn का insight tag या pixel code डालना website में जरूरी है ताकि कोई भी आप campaign चलाओ मगर आपके पास प्रॉपर ट्रेकिंग हो निचे डाटा कि आपका customer वीडियो जरूर देखना है जो हमने इस त्रेज में दिया है LinkedIn insight tag का जो कि Facebook की तरह pixel code होता है वैसे LinkedIn में insight tag होता है वो वीडियो देखना implement करना website में लगाना और एक होता है conversion tracking LinkedIn में जो कि Facebook के के अंदर event tracking होता है कि कोई आपकी website पे आ रहा है तो purchase कर रहा है inquiry कर रहा है कहां क्लिक कर रहा है किस page पे जा रहा है उस सब चीज़ आप conversion tracking के दुर ट्रैक कर सकते हो तो वो दो वीडियो सीखके implement करना मस्त है तभी आप website convergence बना सकते हो तो दोस्तों जैसे आपको मैंने बता अब जब आपो सब कर लोगे तो website convergence add के लिए आपको अब हम add बनाना शुरू करते हैं तो यहाँ पर audience आ गया तो audience के अंदर एक तो saved audience होता है कि पहले अगर आपने कोई audience select करी है choose करी है तो उसको भी use कर सकते हो अगर उसने अच्छा perform कर रहे नहीं तो आप नई audience मैं आपको अब यहाँ पर हम नीचे नए fresh audience बनाते है उसको save करना आपको सिखाएंगे तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो पहले हम एक location चूज करना होता है जैसे उससे पहले location में दो हैं कि जो भी location आप चूज करोगे उसमें जो permanent हैने वाले है और जो recently रहने आए उन दोनों को target करना है या सिर्फ permanent location जो permanently उदर रहा है हम दोनों पहला वाल option चूज कर लेता है अभी के लिए यह डिपेंड करता है आपके पर आपको कौन सा option चूज करना है अब दोस्तों यहाँ पर हम आ गए अब यहाँ पर हम अपना area चूज करते हैं इंडिया हटाते हैं हम करते हैं ड आगे बढ़ते हैं दोस्तों अब यहाँ पर हम आते हैं profile language के उपर तो English जो है वो हमारा यहाँ पर हम रहने देंगे आपको अगर कोई language अपनी साब से करना है तो आप अपनी कर सब्सक्राइब करना है तो मैं narrow audience करूँगा इसमें क्या में filter कर सकता हूं अपनी audience को तो audience attribute जो टारगेट करने का जो match audience है या look like audience भी आप campaign यूज कर सकते हो match audience क्या है जो remarketing के लिए यूज होती है ठीक है तो match audience क्या है कैसी यूज होती है इसका भी tutorial चैनल में दे रखा है अगर आपको advanced level पे चीज़े सीखने है remarketing करने लिंक्डिन के दुरूप तो आप यह वाला वीड traffic education job experience तो अब मैं अपनी audience सेलेक्ट करता हूँ है अगर मेर खार को considers तो महाँ प्रम्पनी की के हिसाफ्भक करने है थो मैं थे या सीखनेत करना है ठीक है या फ की कंपनी का इंडर्स्ट्रि प Aurigo चीज़न को मैं टार्ट करना है ठीक है तो यह डिजिटल मार्केटिंग से मैं तो अगर मैं माननीचे दोस्तों मीडिया कम्म्निकेशन को टार्गेट करता हूं उसमें भी मैं यहां पर देख सकता हूं में को मार्क्टिंग वालों को टार्गेट करना है ठीक है तो वो मेरे मेरो पर है मेल को कौन सा अपने प्रोडेक्ट सर्विसिस के लिए शुटेबल तो देखे आप हमारा ओडियोंस को टार्गेट करने ताकि हमारा पैसा वेस्ट ना हो ठीक है और प्लस यहां पर हम देख सकते हैं कितने बर्शन के से इंडस्ट्री से हैं प्लस सिनॉरिटी वाइस भी हम देख सकते हैं तो सारा डाटा हमारा पात बहुत अच्छे से हमें ल इस तरीके से इनको सेलेक्ट कर सकता हूं तो दोस्तों इस तरीके से मैं अपना ओडियोंस खुद क्रेट कर रहा हूं तो और अपने के बाद यहां पर एक आप्षिन आता है जैसे क्या आप दोस्तों यहां पर और लिंक्डिन उनको हमें पहुंचा सकता है उन तक तो यहां पर अगर हम इसको क्लिक रहने देंगे तो इसका मतलब है कि जो आपने और चूज को लिंग्डिन हमारा एड दिखाएगा अगर मैं इसको हटा देता हूं तो उनको एड नहीं दिखाएगा ठीक है अब दोस्तों सेव टेंपलेट का मतलब है अभी तक हमने कौन सी ओडिन्स क्रिएट करी हम देख सकते हैं यह देखे हमने क्या-क्या चूज कर रहा है सारी खारी समरी आ गए और जो इतनी मेहनत करके अपना ओडियंस आप सेलेट करोगे मैंने देमो के लिए दिखाया था उसको सेव जरू केंपेंड के लिए बनाया था तो इसको हम सेफ कर देंगे तो फ्यूचर में अगर यह ऑडियंस हमें बहुत ज़्यादा बेनिफिट देती है इसे में अच्छा रिस्मॉंस आता है तो हम कोई और केंपेंड फ्यूचर में बनाएंगे तो यहां पर सेव डॉडियंस में से जाके हम देप्षाट केंवर्जन और यह और चूज कर सकते हैं तो हमें यह सब नहीं करना पड़ेगा हमारा समय बच जाएगा ठीक है तो यह सब हमने करा अब इसके बाद आता है दोस्तों एड फॉर्मेट तो एड फॉर्मेट जो है इसमें हम आपको मैसेज एड्स का सिखाएंगे तो कई सारे फॉर्मेट हैं हम सिंगल इमेज क्राउजल हर तरीके का फॉर्मेट का वीडियो मेरे सिरिस के अंदर है आप आज सीख सकते हो इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर मैं आपको स्पेशली मैसेज एड बनाना सिखा रहा हूं तो मैसेज एड का उप करना अब हम आगे बढ़ते हैं अब यहां पर देखते हैं बजट इंड स्केडियूर तो डेली बजट होता है तो आज शुरुआत में डेली बजट ही यूज कीजिएगा तो पर दे पांसो हजार दो हजार जो भी आपको खर्च करने आप अपना डेली बजट लगा सकते हो उसके अलावा दोस्तों रन केंपेंग कॉंटिनिसली इसका मतलब है अगर मानली जा आज मेरा एड अप्रूवड होता है और मैं चाहता हूँ वह आज से स्टार्ट हो जाए तो आप यह रहने दीजिए अगर आप चाहते हो को स्टार्ट डेट डालना कि मानली जा आज भली एड बना रहा हूँ और अप्रूवड हो जाए बड़ चले बारा तारिक से तो बारा तारिक से लेक्ट कर लो तो यहां पर बारा तारिक से फिर चलेगा भले वह आज अप्रूवड हो जाए उसके बाद एड भी सेलेक्ट कर सकते हो कि कब वह एंड हो आपकी मर्जिय करना ह नहीं करना अब बिडिंग टाइप में क्या है दोस्तों यह जो है cost per send message में क्या होता है यह specifically fixed है कि अगर आप message text ads बना रहे हो message ads तो उसके अंदर cps सोता है कॉस्ट पर सेंड मतलब जितने आपके मैसे सेंड होगी उसके हिसाब से यह हमें चार्ज करेगा लिंग्डिन तो यहां पर यह लिख रहा है आपको रिश्वांच ज्यादा अच्छा आए और रेट कम भी हो सकता है ठीक है अब दोस्तों स्पेसिफिकली मैं आपको पहले भी बताया था कनवर्जन ट्रेकिंग कोड जरूर लगाना बिगोज हो ज्यादा इंपोर्टेंट है कनवर्जन ट्रेकिंग कोड और उसके बाद ही कनवर्जन के ट्रेकिंग कोड और लिंक्डिन इंसाइड टैक अगर आप प्रॉपर सेटप करोगे तब ही आप यह केंपेंग चला सकते हो वेबसाइट कनवर्जन का बढ़ना नहीं चला सकते तो आगे हम अपना मैसेज एड बनाने के लिए आगे बढ़ते हैं next करेंगे जैसे हम next करने पर safe पर जाएंगे अब हम यहाँ पर अपना एड क्रेयट करेंगे तो जैसे दोस्तों आप देख सकते हो एड करने के लिए ये न्यू एड क्रेयट मैं क्लिक करूंगा अब यहां पर दोस्तों इस ऐड का नाम दे देंगे, Conversion, यहां पर हम देते हैं Message, Add ठीक है, तो यह हम याद रहेगा हमने एक Campaign किस परपर्स से बनाया था, अब दोस्तों, यहां जो Sender आ रहा है, जिन लोगों को भी Message जाएगा, तो उनको पता लगना थी कि message किसने भेजा मान लीजी यहां तो मेरे profile में है तो यह मेरे profile में हितेश गुपता का दिखा रहा है अगर मैं मान लीजी अपने किसी employee के उसे भेजना चाहता हूं तो add sender में जाओंगा यहां पर तो जैसे मैं यहां पर अपने employee को यहां पर select कर लेता हूं अब मैं इसको यहां पर select करेगा तब मैं इसको यहां पर select कर सकता हूं तो मेरे पर multiple sender होंगे तो मैं चाहूंगा हितेश जाए तो हितेश के तुरू जाएगा प्यूस देखे तो प्यूस सेंडर के तुरू जाएगा वह फिर उसको उसका approve करना पड़ेगा ठीक है आप दोस्तों इसके बाद आते हैं message add बनाने के अब message add के अंदर आप यहां पर subject line concise इसका मतलब है तो subject line में बनाऊँगा यह बहुत ज्यादा short में और मतलब attractive catchy हो नहीं चीलाइक मैं कहता हूँ double your sales ठीक है तो बस मैंने यह line आपर subject दे दिये double your sales तो क्या है कि लोग एक बार यह को इस topic को हर को इपनी sales बढ़ाना चाहता है और हम digital marketing में sales और इस सब चीजों के उपर ही काम करते हैं तो यह मेरे हसाब से लोगों को text बनाना है इसको आप beautiful तरीके से bold और बहुत सारे चीज़े को use करके column से करे लगा के आप बना सकते हो ठीक है दोस्तों इसको भी थोड़ा सा limited words वेगारा में रखना ताकि और यहां पर बतावे रहे keep your subject यह तो हो गया फिर इसके बाद यह बता रहा है यह तो सब्जेक्ट में बता रहा है कि invitation या offer इस तरीके से आप opportunity यहां पर उपर सब्जेक्ट में डाल दो उसके बाद जो message हमें बनाना है न दोस्तों यहां पर बता रहा है कि 5500 करेक्टर्स तक का हमें यहां पर message बना सकते हैं तो यहां पर message तो अभी बनाने का आप अपन करा यहां पर गया और यहां पर जाकर मैं message को paste कर देता हूं ठीक है तो अब इसको हमें बोल्ड करना है कुछ बनाना है तो message में आप अपने offers usp और क्या आप बहतर दे रहे हो market से उस customer को वो सब चीज़े आपको यहां पर बतानी है ताकि और यहां पर यहां पर कुछ प्रॉप टेप्स भी हैं वो टेप्स वेगार भी आप पढ़ लीजिएगा अच्छा जा मैसेज बनाना सामने वाले को एट्रेक्ट करें और वो पढ़े उसको तो यह करने के बाद दोस्तों अगर आप कोई कस्टम फुटर बनाना चाहते हो यहां पर आप यहां पर कुछ टर्मेंट कंडिशन्स आपको कुछ लिखनी है आप लिख सकते हो बड़ी ऑप्शनल है आपकी मर्जी करना है नहीं करना अब कॉल टू एक्शन के अंदर दोस्तों आपको देखना है कि यहां पर आपको डाउनलोड करने के लिए खुछ दे रहे हो या आप आप माली जहें यहां पर लिख देते हैं विजट वेबसाइट आप दे देते हैं फॉर मोर इन्फॉर्मेशन या फिर आप लेंडिंग पेज लगा लगा दीजिए जहां पर आप चाहते हो कि आपका कस्टमर लेंड करें जैसे मेरी मेरी वेबसाइट का होम पेज है मैं चा लगाने अब बैनर क्रियेटिव यह क्रियेटिव हम लगाना चाहते हैं यह ऑप्षिनल है बट लगाएंगे तो बहुत अच्छा रहता है दोस्तों तो बैनर क्रियेटिव में जैसे मैं क्लिक करता हूं यहां पर आप साइज भी देख सकते हो और यहां पर कितने एंबी का कुछ अमने चाहीं सब आप देख सकते हो तो पता नहीं साइसका हमार पस है या नहीं फिर देख लोह कुछ हमारे पस बैनर पड़ा हो तो एक बार यहां पर आते हैं और देखते हैं दोस्तों यह है थों तो देखें हमें मिल गया अर यह हम ने सय जैक्ट कर लिया तो तो इस तरीके से आप अपने कोई अच्छा से creative भी upload कर सकते हो तो message भी है, image भी है, text भी तो अच्छे से message add आप बनाईए और यहाँ पर footer भी यूज़ कर लिजेगा, ठीक है, और यहाँ पर जब आप create पर click करोगे दोस्तों, message add जो हमने बनाया, वो format complete हो गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है, अब हमें आगे बढ़ना है, तो हम जब next पर click करेंगे, तो हम आगे बढ़ेंगे, और यहाँ पर अब हम पूरा अपना campaign review कर सकते हैं, एक एक चीज जो हमने करी है, यहाँ पर इस तरीके से हमारा message बगारा हो गया, अब जब मैं launch campaign पर click करूँगा, तो मेरा add बन गया है, देखे successfully, और यहाँ go to account overview, अब मैं आपने account में जाओंगा, आप हाँ पर देखूँगा मेरा add, तो यहाँ पर देखे website conversion में messaging आ रहा है, sponsored messaging मतलब message add format है, ठीक है, तो मैं इस पर click करता हूँ, देखता ह ठीक है, तो यह मेरा add आ गया, दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हो, यह हमारा add है, ठीक है, तो इस तरीके से दोस्तों, आप message add बना सकते हो, और लोगों को message sponsored messaging के through touch कर सकते हो, LinkedIn में, बहुत सारे लोग, अच्छे messages, attractive content को पढ़ना, और उन offers को click करना पसंद करते हैं, तो generally, क्या LinkedIn का है, उन लोगों को ही target करता है, जो लोग messages पर respond करते हैं, click करते हैं, देखते हैं, क्योंकि उनको पता है कि उनका कौन सा profile है, जो किस तरीकी के activities करता है, उमेद करता हूं को समझ में आया होगा, आप easily बना लोगे, thank you, दोस्तों. तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, proper तरीके से lead generation campaign बनाना, और कैसे आप LinkedIn जैसे platform से lead generate कर सब्यों, एक एक step, बिलकुल proper practically, और कुछ steps and tricks बताऊंगा, उसको ध्यान लखना, ताकि आप proper tracking और optimization कर सको, अपने add की. तो दोस्तों, अभी हम अपने account के अंदर हैं, LinkedIn के, मैं अपनी profile पे हूँ, अब ads बनाने के लिए, हम इधर work के, यह जो आपको option दिख रहा है, दर click करना होगा, यहाँ पर click करने के बाद, दोस्तों, advertise के section पर click करेंगे, यहाँ पर click करने के बाद, दोस्तों, हम LinkedIn के campaign manager account में आ यह देखना होगा, कि इसके बिना आप, इस campaign manager account के बिना, आप campaign नहीं run कर सकते हो, किसी भी कीमत पर, because यह mandatory है, जिसे Facebook में business manager account mandatory, ad manager account mandatory है, वैसे LinkedIn में campaign manager account mandatory है, और दोस्तों, इस campaign manager account को नहीं बनाए, तो बना लिजे, tutorial चैनल में दिया होगा है, वहाँ से देखके बना सकते है, campaign manager account बनाने के बाद, दोस्तों, अब क्या होता है, campaign manager में हम multiple accounts बना सकते है, जिसे Facebook में ad accounts होते है, वैसे हम multiple अलग-अलग companies के, अगर आप freelancer हैं, agency हैं, तो आप अलग-अलग companies के अलग-अलग account बना सकते हो, या फिर दोस्तों, आप अगर एक, आपकी खुद की company और उसके multiple brands ह अलग-अलग account बना सकते हो, तो यह lead generation campaign में मैं आपको एक-एक step बताऊंगा, सिर्फ campaign बनाने यह नहीं बताऊंगा, इसमें मैं account create करना, और उसके further step by step सारी चीज़ बताऊंगा, तो हम इसमें एक नए account create करते हैं, यहाँ पर हम जाते हैं, create account पे दोस्तों, जब हम create account पे गए, तो यहाँ पर हम यहाँ पर दोस्तों, एक नाम दे देते हैं account को, तो यहाँ पर हम देते हैं, marketing fundals, ठीक है, यह हमने एक नाम दे दिया account को, because अभी यहाँ पर हम 2020 भी लिख देते हैं, दोस्तों, क्योंकि यह याद रहेगा हमें, कि हम यह अभी आपको tutorials बनाने सिखा रहे हैं, currency जो है, दोस्तों, यह हम अपना Indian INR में करेंगे, associate a LinkedIn page with your account, दोस्तों, जब आप कोई नया account create करते हो, add account create करते हो, तो उसमें, आप किस company क्लिए कर रहे हो, उसका जो page होना चाहिए, LinkedIn का company page, वो required है, तो यहाँ पर हम click करेंगे, यहाँ डालेंगे, हम marketing fundals, तो यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर हमने marketing fundals डाला, तो दोस्तों, यह हमारा देखिए, page आ गया, तो दोस्तों, जो page है marketing fundals का, वो जरूर होना चाहिए, आपके LinkedIn account से link, और उसके admin या page लेक्सेस होना चाहिए, तभी वो आपके इस account में show होगा, तो यहाँ पर हम, अगर वो भी सीखना है, कैसे, रोल लेना है, कैसे, वो भी हमारी series के अंदर है, सीख सबते हो, तो मैं यह page select कर लूँगा marketing fundals का, page select करने के बाद, दोस्तों, मैं हहाँ पर save करूँगा, तो जैसे मैं हहाँ पर save करूँगा, you can see, के हमारा account create हो गया marketing fundals 2020 के नाम से, और दोस्तों, य जब हम account create कर लेते हैं, किसी company brand का, उसके बाद हमें company group, जैसे facebook में add group होता है, वैसे ही, यह company group होता है, ठीक है, तो अब हमें default campaign group है, यह default रहेगा, इसको आप नहीं छेड़ सकते, आपको दूसरा campaign group यहाँ पर बनाना होगा, तो यह हमारा account creation के बास second step होता है, campaign group बनाना, तो campaign group में click करूँगा, create campaign group बना, तो यहाँ पर दोस्तों मैं डाल देता हूँ campaign group में नाम, MF मतलब marketing fundas, MF small में डाल देते हैं, MF marketing fundas, ठीक है, digital, marketing, leads, ठीक है, add, या campaign, तो दो दोस्तों यहाँ पर हमने इस campaign group को एक नाम दे दिया, MF digital marketing, leads campaign, ताकि हमें याद रहे, यह किस purpose से हमने बनाया था, status, active, draft, क्या रखना है, अभी active भी रखेंगे, draft नहीं करेंगे, run continuously from a start date, यह पूछ रहा है कि जब आपका add बन जाए, तभी से वो run होना start हो जाए, या फिर आप कोई particular date पे चाहते हो, कि add चले, तो मैं यहाँ पर कर द देता हूँ, जी मैं 12 तारिक से चाहता हूँ, हमारा add चले तो इदर 12 तारिक select हो गई, अगर कोई end date भी लगाने ही, कि किसी particular date पे अपने बन हो जाए, तो आप यहाँ से select कर सकते हो, नहीं तो आप manual भी इसको रहने दे सकते हो, without date select करें, तो यह आपकी मर्जिया आपको ध् create कर लिया है, और उसका status भी है active है, जैसे मैं इस campaign group में click करूँगा, तो click करते ही दोस्तों, अब मैं अपने third step पे आजाओंगा, जो है campaign बनाना, तो अब यहाँ पर हम campaign बनाएंगे, यहाँ से भी बना सकते है create campaign, यहाँ से भी हम कर सकते है create campaign, तो अब मैं create campaign पे click करूँगा और create campaign के बाद हमारे पर बहुत सारे objectives आ जाते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, brand awareness, website traffic engagement, video view, lead generation, website conversion और job application बहुत सारे हैं, तो क्योंकि मैं lead generation के उपर आपको यह campaign सिखा रहा हूँ, तो यहाँ पर मैं lead generation के objective को select करूँगा, यहाँ पर यह select करने के बाद आप देख सकते हो, lead generation का हमारा objective select हो गया है, अब आगे बढ़ेंगे दोस्तों यहाँ पर, यहाँ पर देखो, saved audience में वो audience आ रही है, कि पहले हमने अपने अलग-अलग ad accounts के अंदर, अगर बहुत सारे अलग-अलग clients या ads के लिए audience वनाई थी, select करी थी, तो उसमें से अगर हमें कोई audience पहले वाली select करनी है, तो हम कर सकते हैं, अगर उसमें बहुत अच्छा perform कर रहा है, ठीक है, तो उसमें फिर हमें नीचे यह मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, यह जहतनी सारी audience बनाने की, बट क्योंकि मैं आपको fresh तरीके से बनाना सिका रहा हूँ, तो please, आपको मैं बिल्कुल यह save करना भी बताऊंगा, बट बिल्कुल नए तरीके से पूरा audience new create करके बताऊंगा, ताकि अब proper सीख सरूँ, तो दोस्तों यहां पर audiences पे हम आगए, audiences का एक और option होता है, अगर हम LinkedIn की audiences को use करना चाहते हैं, तो यहांचे उनको select करके, like हम उनको use कर सकते हैं, like मैं IT decision makers को select क करना चाहता हूं, ठीक है, because digital marketing related काम है, तो IT decision makers मेरे potential customers हो सकते हैं, ठीक है, तो वो मेरी मर्जी अगर मैं यहां से को select करना चाहता हूं, नहीं करना तो मैं आगे बढ़ूंगा, और अपना audience खुद create करो, अब audience create करना है, पहले step आता है, location, location में दो चीज़े पूछता है, कि आपको जो recent और permanent location, जो अभी अभी लोग उस location में रहने आया है, या permanently उस location में रहते हैं, दोनों को target करना है, या फिर सिर्फ उन लोगों को target करना है, जो permanent उस location में रहते हैं, तो आपको देखना भी बिजनस और type के हिसाब साब को क्या करना है, अब यहां पहला वाले पहले ही सेलेक्ट कर लिया तो उसके हिसाब यहां पर देखी मेरा टार्गेट ओडिएंस के साइज आ गया लबग तो 46,00,000 प्लस के आज पास टार्गेटेड ओडिएंस है तो अभी मेरे को और स्टेट सिटी या कंट्री आइड करना है तो यहां से सर्च करके कर सकता हूं तो अभी ने करना है इसको बंद करते हैं अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों एक्स्क्लूड पीपल तो अभी हमें कु तो हम अभी इंगली सी रहने देंगे अब नेरो ओडिएंस परदर का मतलब है तो अब यहां तो डेली के जित्रे भी लगबग 46,00,000 से अब ओडिएंस टार्गेट हो गया बड़ो सारा का सारा मेरा ओडिएंस नहीं है जिसको मैं टार्गेट करना चाहता हूं तो मैं फिल् हमारा tutorial matched audience का देख लीजिएगा एक तरीकी से remarketing है ठीक है और ये matched audience बनाना पड़ता है create करना पड़ता है तो वो कैसे करनाा अब क्या होता है match the audience उसका tutorial हमारे वीडियो के अंदर हमारी series में दिया हुआ है वो देखोगे सीखोगे match audience बनाओगे तभी इसको use कर सकते हो बिना match audience बना इस option को use नहीं कर सकते generally match the audience use होता है remarketing और उस तरीकी की चीज़ों के लिए तो audience attributes क्या होता है दोस्तों आप यहां से हम अपनी audience select करेंगे तो यहां कई तरीके दिये हुआ है company के हिसाब से हम अपना audience चूज कर सकते हैं माल लिजिए मैं companies को target करना चाहता हूं तो मैं यहां company पे click करूँगा पर company category के हिसाब में मैं यहां पर जब click करहुँआ company category पे तो यहां पर options आ गए मैं Forbes, Most inovated companies को करना चाहता हूं तो यहां पर बहुत सारे options आ रहे हैं तो यहां से भी मैं target कर सकता हूं country के हिसाब से या और बहुत सारी चीज़ें on a target कर सकता ओं कलिक करता हूं तो特फ जैसे कि आपको भी दिखाया कंपपनी के साथ से अब उसके तरह कंप्री कनेक्षिन के हिसाब करना चाहते हो तो यहां पर अगर आपको जो कनेक्षिन बना रखें हैं यहाँ डालता हूं लाइक मैं फresp rebel mm तो मैंने पीटियमे के अंदर मैं आगर इहां पर उसे रिलेटिव लोगों को टारगेट करना चाहता हूँ तो मैं इhdधर क्लिक करूंगा और मैं ऐसाब है तो उनको अगर मैं टार्गेट करना चाहता हूँ तो मैं यहां से कर 어क्रों करना चाहता है beton यहां पर audience select हो जाएगा ठीक है तो यह आप grow होती ही company को target भी कर सकते हो दोस्तों इतने जादा बहतर तरीके से professional level पे professional world में ठीक है targeting सिर्फ LinkedIn पर आपको मिल सकती है दुनिया के सब्सक्राइब बड़े professional platform के ओपर मैं industries के हिसाफ से target करना चाहता हूं तो यहां पर अग्रिकल्चर आर्ट पहुत सारी इंडर्स्ट्री जिसको माल लिजिए कि मैं अभी target करना चाहता हूं यहां पर विगाद अभी में digital marketing से related कर रहा हूं तो अभी मेर को जो तो मेरे को लगता है कि मैं अभी software and IT services को target करना चाहता हूं ठीक है तो यहां पर मैं आगया दोस्तों इदर मैंने information technology services को कर लिया यह तो मैं अभी ad बना रहा हूं इस वरह से मैं आपको इस तरह किसे करके दिखा रहा हूं वाकि मेरे को और industries के अंदर target करना है तो उनमें भी कर सकता हूं अगर मुझको लगता है कि wellness में करना है या किसी और industry में करना है ठीक है जहां पर मेरा potential customer म अगर मेरा को टार्गEd करना है तो मैं वह recovered सकता भी है यहाँ चाहते हैं तो अब हो सब चांब करना है कि आडव सकते हैं इस हैं तो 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 आपके product services इन सब चीजों के फटेपेंट करता दोस्तों तो company के हिसाब से हो गया मैं demographics के हिसाब से करना चाहता हूं मालने जिए member age कि मेरा कोई ऐसा product है service है जो की 25 years से बवग के लोगों के है वे digital marketing में चमझता हूं 25 साल से लेके 45-50 तके लोग हैं जो decision makers है तो मैं अगर उस age criteria को target करना चाहता हूं तो यहां पर मैं select कर सकता हूं 25-34 और 35-54 ठीक है यह मैंने कर लिया तो इस तरीके से मैंने करा दोश्तों ठीक है अब यहां पर मैं वापस आता हूं demographics जेंटर के हिसाब मान लिए आपका male product है तो male के साब से कर लो male को female के साब से कर लो अब education मान लिए आपका ऐसा कुछ product है जो उन professionals को आप मान लिए जो लोग जॉब कर रहे हैं वाट उनको degrees देनी है या उनको और परदर पढ़ाई करनी है तो आप degree के हिसाब से उन लोगों को target कर सकते हो like BBA में यहां पर अगर कर देता हूं तो BBA वालों को में target करना चाहता हूं कि वह MBA के लिए अगर पढ़ाई करना चाहते हैं तो यह तो डिपेंड करेंगा आपको business क्या है ठीक है तो education के हिसाब से भी आप target कर सकते हो job experience के हिसाब से कर सकते हो कि मालीजे आपको senior level के लोगों के target करना है आपको लोर जो वर्कर क्लास के लोगों को target करना है या आपको सिर्फ marketing के लोगों को चोड़ना है तो आप job title, job function, job seniorities की वह कितने साबके experience है उस इसाब से senior है, manager, director है उस साब से experience के हिसाब से, job function यहां पर कर सकते हो, आपको admin के ल के लोगों को या आपको एजिकेशन के लोगों को दोस्तों इतने बहतर तरीके से और इतने सारे तरीके से यहां पर टार्गेटिंग हो सकती है जो टाइटल के हजाब से कर सकते हो लाइग में हैं पर मार्केटिंग कर देता हूं ठीक है तो अगर मैं मार्केटिंग के लोगों एंट्रेट्स के हिसाब से हम कर सकते हैं तो दोस्तों इस तरीके से हम बहुत सारे तरीके से अपने requirement के हिसाब से company industry के हिसाब से हम target कर सकते हैं ठीक है दोस्तों यह हमने कर लिया अब इसके बाद exclude करना अगर आपको कोई audience तो आप कर सकते हो वाकि अभी बना आप स्पेसिफिक ही चूज करो जादा आपको भी करने की जरुवत नहीं है ठीक है बादने एडवांस रेवल पर चीज़ आपको काम आती है अभी दोस्तों इनेबल ओडियेंस एक्सपेंशन का मतलब होता है कि माली जे देखिए अभी यहां पर आ रहा है मतलब 25,000 तू मलेग 30,000 इंप्रेशन यहां पर आप पड़े भी सकते हो कि हमने जो ओडियेंस तार्गेट करा है उस जैसे ओडियेंस सिमिल और ओडियेंस को और उसी जैसे ओ आप पर देखिए एक लाग 30,000 आगे तो खोड़ा कम हो गया आपको और लोगों को टार्गेट करना है तो अगर सिर्व अपने सेलेक्टिट को करना है तो हटा देना आपकी मन दियेंस यहां पर जो भी हमने ओडियेंस चूज करा है यहां पर हम देख सकते हमने क्या क्या कर अग्या और यह तो मैं डेमो के लिए दिखाया था जब आप इतनी मेहनत करके अपना सारा ओडिइंस क्रिएट करोगे और बनाओगे तो ओडियेंस आप सेव एस टेम्पलिट कर लेंगा जैसे कि मैंने ऊपर बताया था सेट और बानलीचे महनात करके आपने और यहूडिय अगले campaign के अंदर तो यहां पर नेम जिस audience कर देते हैं तो यहां पर मैं क्लिक करता हूँ यहां पर मैं लिख देता हूँ लीड एड्स 2020 तो मुझे याद रहे हैं मैं अभी 2020 के लिए यह audience बनाया था तो यहां पर description डालना है तो डाल सकते हो नहीं तो आप इसको सेव कर दो तो यह audience आपका सेव हो गया और यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यह आ जाएगा तो future में आप other audience के लिए यहां पर आ गया है तो इसके लिए हम कर सकते हैं तो मैं अभी आपको single image ad से बनाना बता रहा हूं लिए जर्रेशन तो मैं क्लिक कर हूं मां single image ad के ओपन मैंने चूँज कर लिया यहां पर जो placement है दोस्तों तो लिंडिन audience networking जैसे कि आप यहां पर देख सकते आपके audience network reach up to 25% more तो अगर आपको apps और partner sites भी target करनी है ठीक है तो यहां पर आपको अपने audience network को लिंडिन को चूज कर सकते हैं तो लिंडिन उन apps और websites पे भी दिखाएगा जो उसकी बढ़ते हैं यहां पर आते हैं budget and schedule तो बजट के अंदर आप अपने daily budget और total budget भी लगा सकते हो यहां पर बहुत ज्यादा बजट matter करता नहीं है अगर आपको result अच्छे आ रहे तो ठीक है तो जो भी आपका budget है recommend भी कर देता है budget को तो daily budget आपको अगर आप चाहते हो कि आपका ad approved होते start हो जाए तो आप यह वाल option चूज कर लो अगर आप specific date चाहते हो कि नहीं मेरा ad तो 12 तारिक को start हो तो आप अपने start date लगा सकते हो और end date भी लगा सकते हो तो यहां पर bid type है automated bid है enhanced bid है और maximize CPM bid है तो अभी आप automated रहें तो अगर आप नए हो तो LinkedIn के artificial mechanism को intelligence system को खुद ही आपकी bid को और आपकी settings के accordingly चीजों को optimize करने दो ताकि आपको कम से कम cost में maximum lead लाके दे पाए तो यह वाला आपको अभी शुरात में automated bid ही रखिएगा तो यह हो गया दोस्तों conversion tracking optional है मगर दोस्तों conversion tracking अगर आपको करना है सीखना है तो उसके लिए मैंने video बना रखा है तो उसके लिए आपको क्या होता है inside tag भी अपनी website में लगाना होगा और conversion tracking भी लगाना होगा तो दोस्तों इन दोनों videos को मैंने दे रखा है series में आप उससे आपना inside tag मतलब in LinkedIn pixel भी लगाओ website में Convergent tracking भी कर सकते हो कि कितने लोग आया किस बटन पे क्लिक करा किस पेज पे गए उस सब आप Convergent tracking कर सकते हो इससे आपको advanced level में काम करने में मदद आएगी और आपको tracking असान होगी तो यह video जरूर देख लीजेगा ताकि आप Convergent tracking भी करका हो आप दोस्तों यहां में कर लिया है अब हम यहां पर next करते हैं ताकि हम अपने add बनाने के आगे बढ़े तो अब हम इदर save करेंगे जूतरी हमने settings करेंगे सेफ करने के बाद अब हम अपने add बनाने के step पर आ जाएंगे तो यहां पर आप आप देख सकते हो दोस्तों इदर name this add तो यहां पर हम दे देते हैं like mf lead digital ads ठीक है 2020 तो यह मैंने एक नाम दे दिया है add का और यहां यह optional होता आप देना चाहाओ दे सकते हो यहां पर आगया दोस्तों introductory text तो वह आपके add के ओपर text show होगा तो यहां पर हम वह डालेंगे text जैसे कि हम यहां पर डालते हैं like double your sales हमने आपर लिख दिया double your sales and get 50% discount ठीक है यह हमने यहां पर देती है double your sales जैसे attract हो लोग यहां पर आप अपनी sales double कर सकते हो और आपको 50% discount पर हम अपनी digital marketing services दे रहे हैं और यहां पर हम यूरेल डालतेंगे अगर हम चाहते हैं कि हमारे देखने के बाद कोई क्लिक करके हमारी website के जाए मार बार में on explore करे तो यहां पर हम अपना दोस्तों मीडिया भाई का अभी हम website का URL यूज कर रहे हैं या फिर हम अपना marketing fundas का भी कर सकते हैं अभी demo के लिए दिखा रहा हूं इसलिए तो यह हमारी marketing fundas की website है जहां पर हम digital marketing branding और हम सारी services provide करते हैं graphic वगएरा complete हम digital marketing branding designing services देते हैं तो यह हम अपना URL कॉपी कर लेते हैं दोस्तों यहां पर और यहां पर हम अपना URL पेस्ट कर देते हैं तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर हमने अपना destination URL डाल दिया है अब तो दोस्तों यहां पर हम image add करेंगे तो इसको तो भी हम cross करते हैं website से अपने आप उठा रहा है तो इसको हटा दिया हमने अब यहां पर add an image आएगा यहां पर बता रखाएं कि अब तू 5 MB से ओपर नहीं होना चाहिए format दे रखा है तो click करेंगे upload image के ओपर तो दोस्तों कुछ प्राउजल्स हमने बना रखे हैं ताकि आप लोगों को वह होता है यहां पर हम sales की बात कर रहे हैं double your sales single image में मैं यह वाला image select करूँगा और यहां पर मैं इसको यहां पर आप देख सकते हैं आगया अब दोस्तों देखिए मैंने double your sales get 50% discount यहां पर मैंने उसी से related एक बहुत अच्छी सी image बनवाई दोस्तों add में design बहुत creative होना चाहिए कम से कम शब्दों में ज्यादा बात होनी चाहिए limited बात में सामने वाले को आपको offer समझ में आना चाहिए तो इस तरीके से आप proper single image add बना सकते हो ऐसे अगर आप Crousal add बनाना चाहते हो तो Crousal भी बना सकते है तो यह हमने कर लिया है मार्केटिंग फंडाज या लीड जनरेशन हम कर देते हैं लीड जन description आप कोशिच करो थोड़ा short में लिखो क्योंकि 300 तक ही वर्ट्स का आप दिखा सकते हो यहां पर यहां पर हम दोस्तों description add करेंगे like, complete, digital, marketing, solutions, increase, your sales, get best offers call now ठीक है नमबर देना है तो नमबर भी दे सकते हैं ठीक है अभी मैं dummy अब नमबर डाल देता हूं तो इस तरीके से हमने यहां पर अपना within 30 characters के लिए description बना लिया तो अब दोस्तों जैसे हमने यह करा अब यहां पर हमने क्या करना है form details क्योंकि एक lead generation campaign है तो add बनाने के बाद हम अपना form भी बनाएंगे तो यहां पर हम click करते हैं इदर form बनाने के लिए तो दोस्तों form बनाने के लिए क्या है यहां पर अब हमारे add देखता है तो अगर click करता है तो वह form भरेगा तो हमारे पस lead आएगी ठीक है तो यहां पर हम name this add यहां पर हमने नाम तो दे रखा है यहां पर आप जैसे कि देख सकते हमने add बना दिया था ठीक है अब इसको इसको वापस यहां पर form details पर आते हैं अब form details हम यहां पर भरेंगे तो यहां पर दोस्तों हम apply now get quote obviously हम अभी get quote करेंगे कि लोग कोटेशन लें अपनी services के लिए select a lead form तो यहां पर अगर आपके कोई form आपने पहले से बनाए होते तो उसको आप यहां से select कर सकते थे बट यहां नहीं है तो यहां पर हम create new form करेंगे create new form करने के बाद यहां पर form का एक नाम देदेंगे दोस्तों के lead mf form new 2020 जिससे याद रहे कि हमने form क्यों बनाया था यहां पर language English ही रहने देंगे offer headline में वही डाल देंगे दोस्तों ठीक है promote your business at lowest cost तो attractive से आप offer की line दे देना जाकी देखिए आपके लोगों के नीचे सीधा वह line आईगी लोग से attract हो उसके बाद offer details है आप offer details दोगे लाइक मैं डेमो के डाल देता हूं get 50% discount on all packages ठीक है यह मैंने आप डाल दिया तो यहां पर आप देख सकते हो कि 50% discount on all packages आ गया है आप यहां पर आप अपनी description अपने हिसाब से डाल देना प्लस privacy policy का कोई page आपकी website में है तो प्लीज उस page को यहां पर आपको डालना है जान रखिएगा और यहां पर privacy policy का text कुछ लिखना चाहते हो तो यह करने के बार आगे यहां पर हम अब लोगों से details लेंगे तो जो form में चाहते हैं लोगों का नाम last name email address तो मैं name चाहता हूं last name मुझे नहीं चाहिए email address चाहिए contact detail चाहिए ताकि हम उमसे बात कर पाए यहां phone number में कर देता हूं वाकि आपको देखना है कि आपको customer की city या work के हिसाब से अगर आपको कुछ job title चाहिए या company के हिसाब से आपको को detail चाहिए education के हिसाब से आपको चाहिए आपका ऐसा कोई business है जिसमें आपको जिस field की maximum जरूवत है उसे आप से आप अपनी field चुन लीजिएगा और वो detail customer अपनी यहां पर फिल करके आपको भेज सकते है ठीक है तो मैंने कोई तीन डिटेल चाहिए customer से उसके बाद मेरे business के accordingly मैं कोई custom question बनाना चाहता हूं दोस्तो तो custom question जरूर बनाना क्योंकि इसमें क्या होता लोग auto field करके भेज देते हैं अगर custom question होता है और बंदा interested होता है तब यह field खुद अपने आप भरता है तो जैसे कि मैं यहां पर एक डवी के लिए डाल देता हूं ठीक है मैंने यहां पर डाल दिया यहां पर मैंने लिए for which service you are looking for यहां पर मैं multiple choices डाल देता हूं like मैंने यहां पर डाल दिया आप sqo के लिए देख रहे हो यहां पर second option में डाल दिया SMO के लिए देख रहे हो मेरे को अगर third option डालने तो वह भी डाल सकता हूं कि आप PPC के लिए देख रहे हो तो इस तरीके से मैं custom question बना सकता हूं यहां पर आप देखिए तो person यहां पर चूर कर सकता है वो किसके लिए वो देख रहे है ठीक है तो इसके क्या होगा कि inquiries filter हो जाएंगी unnecessary हमारे पास leads नहीं आएंगी इसमें मारे time resource नहीं खराब होगा filtered leads होगी उसके अलाबा और आपको अगर custom question बनाने हैं तो आप बना सकते हो multiple choices के साथ साथ आप single input का भी बना सकते हो ठीक है तो अभी आप इसी तरीके से बना लीजिएगा अब यहां पर add checkbox अब बोते checkbox अगर ऐसे question आप डाल दो कर आपको checkbox करवाना है उस पर tick करवाना है तो कुछ आपको चीज़े confirm कि हाई mandatory है तो आप उ बना सकते हैं तो यह आप कर लीजिएगा ठीक है तो अब यह हमने कर लिया आप confirmation अब दोस्तों जब कोई पूरा lead form देख लेगा भर देगा तो उसके बाद आपकी तरफ से उसकोई message आएगा ना like thanks for choosing us तो यहां कर हम उसको lead कर रहें कि thanks for choosing us ठीक है और हम यहां लिखना चाह है आर री प्रेजेंटेटेटिव विल कॉन्टेक्ट यू से ठीक है यह हमने दे दिया ताकि उनको पता रहे कि हमार पर इंक्वारी आगे और हमारा contact person उनको contact करेगा ठीक है तो यहां पर हम को लेंडिंग पेस्ट डालना चाहें तो अभी के लिए तो हम अपनी डाल देते हैं जो भी आपको लेंडिंग पेज डालना है इसलिए के person thank you के बाद यहां पर अगर उसको लगता है कि site इनकी विजट करनी चाहिए और जानने चाहिए इनके बारे में तो यहां से क्लिक करके site पे भी जा सकता है तो यहां पर हम चूज वेबसाइट डालने के यहां अगर आपको कुछ डाउनलोड कराना है तो आप डाउनलोड को option देतो डाउनलोड लिंक देतो आपको यहां पर कुछ और वीडियो वीडियो करानी है उसका व्यूना होगा देतो मेरे को website विजट करानी इसलिए मैंने विजट website दे दिया यहां पर hidden fields अगर आपको form भी हिए उगल गया देखें हमारा lead generation campaign बन गया है यहां पर आयट में सब कुछ बन गया है तो नेक्स करने के बाद दोस्तों और क्या होगा है हमारा सारा का सारा campaign बन चुका है अब हमको क्या करना है launch campaign यह सारा आप यहां से review कर सकते हो चाहँ तो ड्राफ्ट करके save कर सकते हो बड़ मैं जैसे launch campaign पर click करूंगा तो launch campaign पर click करने का देखिए great job हम यह successfully launch your campaign अगर मेरे को feedback देना दे सकते हो नहीं तो आप मैं go to account जैसे जाओंगा तो मैं आपके डैश वोट पर आ गया तो यह बिलिंग से related message आ रहा है वह कुछ नहीं है बाद हम add कर देंगे तो यहां पर आप जैसे की दोस्तों देख सकते हो के हमारा पूरा पूरा आप देख सकते हो सारा जो हमने बनाया है बिलिंग information एड करनी है वह हमने बिलिंग tutorial वह आप देख लीजेगा कैसे करना है हमारी शीरीज के अंदर तो यहां पर आप जैसे की देख सकते हो दोस्तों पूरा campaign बन गया जो स्टार्ट हो जाएगा यहां पर सारे जनरेशन पर सक्सेस्फुली बना पाओगे और उसको अपने बिजनस को ग्रोगर पाओगे तो दोस्तों थैंक यू फर वाचिंग इस वीडियो तो दोस्तों इस वीडियो में अब हम आपको बताएंगे कि आप वेब साइट ट्रैफिक एड्स कैसे चला सकते हो और कैसे एकनॉमिकल कोस्ट में ट्रैफिक लेकर आ सकते हो अपनी वेब साइट पे और दोस्तों आपको उसके थूथ शॉपिंग एड्स मतलब प्रोड़क् लिंक कैसे कर सकते हो लिंक्डिन के थुरू माल लिजी आप कोई packages बेचना चाहते हैं या मैं अपने digital marketing packages बेचना चाहता हूँ या फिर मैं कोई IT-rated products बेचना चाहता हूँ तो कैसे हम online shopping ads चला सकते हैं website traffic ad बना सकते हैं वो भी economical cost में लिंक्डिन के थुरू वो मैं आपको इसमें बता रहा हूं तो दोफतों देखिए हम यहां पर पहले अपने account में लिंक्डिन के इसके बाद हम जाएंगे यहां पर work के section में उत्हेशल एद्थr क्लिक करने के बाद हम एडवरटाइज के यहां पर घड़ी दुनिया के नाम से प्रोडक्ट बेस साइट है तो इस पर हम आपको वेबसेट ट्रैफिक और उल्लाइन शॉपिंग और बनाना सिखाएंगे तो अब जैसे हम इतर आ गए तो दोस्तों इसके लिए क्या होता है कि आपको एकाउंट बनाने पड़ते हैं तो सकत क्रियेक ऐकाउंट बनाना है है यहीं सब चीजों के लिए तो हमने हमने एक आपको start करने और ओसके अदर सब बनाना हमने सिखाया है तो दोस्तों वो देख लीजिएगा वीडियो उससे आपको हर एक स्टेप ट्रेक्टिकली क्लियर होगा इस पर्टिकुलर केंपेन में हम आपको ट्रैफिक और स्वापिंग एड सिखा रहे हैं ठीक है तो दोस्तों जैसे आपने एक अकाउंट बना है कि बाद दोस्तों यहां पर आता है कैमपेन ग्रूप तो यहां वाला कैम्पेन डूप चूज पर लेता हूं और यस आपने बना चौब 66 Catal बना इता ब्रैंड बनाया था थो Circle से अब अब हम बनाएंगे website traffic और shopping product selling campaign तो मैं create campaign पर click करूँगा यहाँ पर click करने के बाद दोस्तों इधर आप आए देखिए यहाँ पर सारे के सारे objectives आ गए तो यहाँ पर हम website traffic अब्जेक्टिव चूज कर लेंगे देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है website traffic और उसके बारे में detail लिखी है box में click करेंगे website visits के ओपर तो website visits पे जैसे हमने click करा तो हम यहाँ पर audience बनाने यहाँ पर एक होदा saved audience के पहले के campaign में जो आपने audience बनाई कि अगर उसने अच्छा perform करा है तो क्या आप उस audience को यूज करना चाहते हो तो आप अगर करना चाहते हो तो कोई audience ऐसे चूज कर सकते हो या फिर LinkedIn की कोई audience है जो already बनी बनाई audience है इसमें से अगर आपको लगता है कोई audience आपको सही लग रही है आपके product services के लिए तो उसको चूज कर सकते हो बट मैं आपको fresh तरीके से audience create करना बताऊंगा और audience आपको save करना बताऊंगा तो माल लीजे हम all over India में अपना ad चलाना चाहते है अपन यहां फिर सिर्फ जो इस location में रहते हैं उनको दिखाना है तो हम पहले वाला option अभी चूज कर लेते हैं तो हमें तो इंडिया में करने इसलिए अभी हम यहां कुछ नहीं कर रहे हैं आगे बढ़ते हैं जो दोसतो लेंग्वेज में में हम इंग्लिश ही रहने देंगे अब करें देखिए इंडिया में बहुत सारा आउडिय Inspire तो इतने लोगों को नाम में दिखाना ना हमारा बज़ट तो हम क्या करेंगे दोस्तों यहां पर हम नेरो डाउन करेंगे अपनी ओडियंस को अपने हिसाब से चूज करेंगे क्लिक करेंगे यहां पर दोस्तो एक होता है झात्रिब्यूत के इन इन तरीकों से में इसे बना रखा देख लिगा देसा करेंगे तो यहांपर कई तरीके होते हैं दोस्तों मान लिजिए मैं Digital Marketing के प्रोडेक्ट सेल कर रहा हूं या मैं सेल कर रहा हूं चलि मान लिजिए तो मैं Companies के अंदर लोग professional watches पहनते हैं कि निशानी है तो मैं Company की category के हिसाप से भी टारगेट कर सकता हूं यहां पर मैं यहाँ पर कमपनी के कनेक्शन के हिसाब से फॉलोवर्स के आप से इंड्रस्ट्री के आप से यहाँ पर क्लिक करें और दोस्तों यहाँ पर देखेंगे बहुत सारे कंपनी जाल देता हूं टीच्अ कंपनी को मैं यहां पर यहां पर कर लेता हूं और उसे रिलेटेटेड की कंपनी के हमीं यहां पर सब्सक्राइब हैं। तो तो मैंने प्रोफेश्शनल पर आप देख सकते हों इन्डिया में इतना सारा आ रहा था यहांवर रोड से उपर आ रहा था यहां पर सिर्फ चार लाग चालिस हजार के आज पास प्लस ऑडियंस टार्गेट हो गया तो लिमिटेड मेरे ओडियंस को दिखाना है क्योंकि मेरे प्रोफेशनल वाचेज बगार है उनको मैं टार्गेट करना चाहता हूं यहां पर यह सेगमेंट के कितने पर्षन यह तकर से आपल अपने कम प्र Familien के हिसाब से कर चाहете हो यह अगर दोस्तों अब उसके अलावा भी अगर हमें एजूकेशन मालो एजूकेशन में तो यह तो दोस्तों आपका नेशर बिजनस के हिसाब से आपको करना है या जोब एक्सपीरियंस के हिसाब से अगर मैं आता हूं तो जोब टाइटल में मार्केटरिंग डिरेक्टर इन सब लोगों को टारिक कर सकता हूं तो इस तरीके से मैं अपना ओडियंस चूज कर लूगा ऐसे आप भी बना होगा जब ऑडियंस आप बना लोगे दोस्तों तो उसके बाद कि आपको क्या करना है यहां पर आप देख सकते हो कि जो मैंने ओडियंस चूज करा है यहां पर एनेबल ओडियंस एक्सपेंशन इसका मतलब है कि जो ऑडियंस मैंने चूज कर आ उस से मिलता जूदता सिमिलर ओडियंस को लिंक्टेन और टार्गेट करेगा ठीक है जो उन से जॉब टाइटल से उन लोग से मिलते जूदते लोग होंगे अगर आप चाहते हैं उनको भी दिखाए तो इसको क्लिक रहने दीजिए अगर आप नहीं चाहते हो हटाना तो आप अब मैं हटाओंगा तो यहां पर देखिएगा यहां पर इंप्रेशन जी सब कम हो अब मैंने जब आप इतनी महनत करोगे तो उस टेंप्लेट को मैं चूज कर लूँ यहां पर सेलेक्ट कर दूँगा मैं यहां पर कर दूँगा टीसी एस एंड टेक है महिंद्रा तो यह मेरे को आगे के लिए याद रहेगा कि मैंने यह और्डियंस बनाया था उसको सेफ कर इसे जाके चूज कर सकता हूं यह मैंने आपर सेफ कर लिया ठीक है हर बार इतना प्रोसीजर करने की महनत करने की फिर दरवत नहीं पड़ेगी तो यह मैंने कर लिया दोस्तों अब यहां पर हम चलेंगे अपने एड फॉर्मेट चूज करेंगे विकॉज है हम ऑनलाइन सेल सेलिंग और शॉपिंग एड बना रहे हैं तो इसके अंदर मैं वीडियो या क्राउजल बना सकता हूं यह जो मिरको चूज करना है तो अभी तो मैं इसके अंदर दोस्तों क्राउजल एड आपको के फॉर्मेट से आपको बताना बता दूगा किस तरीके से आप प्रोडेक् सेलिगुट में हमें एड फॉर्मेट में एवलेबल है या नहीं है बता देता हूं ओडियुस नेटवर्क होता है कि लिंग दिल पार्टनर वेबसाइट वर आपस होती हो उसमें भी हमारा एड देखे वह होता है ओडिस नेटवर्क तो यह हो गया आगे बढ़ते हैं अब इसके अंदर हम आते है डेली बज़ट या टोटल बज़ट लगाना तो मैं डेली बज़ट ही शुरुवात में कर देली बजट आपको 1220,2000 जादा जो आपको लगाना है यहां पर आप सेट कर सकते हो यहां पर जैसे आपका एड आपूवड हो वैसे रन होना शुरू हो जाए या आपको specific date पर शुरू करना चाहते हो, तो date यांदे चूज कर सकते हो, end date चूज कर सकते हो, अब दोस्तों यहां पर नीचे आप देखिए automated billing आ रहा है, तो automated bid के ओपर भी चूज कर सकता हूं, target cost per bid भी चूज कर सकता हूं, कि अगर में को target CPC लगाना है कि मैं इतने रुपे पर click से उपर नहीं दूगा, वो मैं आपर लगा सकता हूं, बट शुरवात में दोस्तों अगर आपको knowledge नहीं है, experience नहीं है, इस चीज का idea नहीं है कि कितना click आएगा, शुरवात में मैं हर campaign में आपको बोलता हूं, automated bid का use करें, ताकि LinkedIn खुद आपके add को optimize करें और best से best costing पे जरूरी है, दोस्तों जैसे Facebook के अंदर pixel code होता है, और event setup होता है, वैसे LinkedIn के अंदर insight tag का होता है, और conversion tracking होता है, इन दोनों वीडियो को मेरी इस series के अंदर जरूर देखना, इसके थूरू आप proper tracking कर सकते हो, कहां से traffic आ रहा है, क्या traffic आ रहा है, क्या कर रहा है, क्या action ले रहा देख लीजेगा, और उनी के तुरूरा future में remarketing भी कर सकते हो LinkedIn पर, तो यह हमने आप कर ले ना वो वीडियो देखके, अब हम next करते हैं, और आगे बढ़ते हैं, save करा हमने अपने सारा settings, और अब हम ad बनाने के लिए आगे बढ़ेंगे, तो जैसे हम दोस्तों इधर आए, त अब तो 10 कर सकते हो, यहां पर text वेगारा में कितना character होना चाहिए maximum, intro में कितना होना चाहिए, format कौन सा होना चाहिए, यहां पर इस ad का हम नाम दे देते हैं, यहां पर हमने दे दिया shopping ads या online selling ads जो भी नाम दे रहे हैं, वो हमारे लिए हमने दे दिया, introductory text के अंदर मैंने यहां पर लिख देता हूं, professional men watches यह मैंने यहां पर लिख दिया, introductory text यहां पर अप्टू इतने character तक का होता है, get 50% discount इस तरीके से आप attractive introductory text लिख यहां पर मैं अपनी website का link दे दूँगा, जिस पर मैं चाहता हूं वो लोग जाए, watches पसंद करें, चोने पसंद आये तो purchase करें, और इसी URL को मैं सारे cards में लगाँगा, अगर आपको इसी को नहीं लगाना, अलग-अलग card पर अलग-अलग URL देने तो आप इसको हटा दो, फिर आपको हर एक पर उस page का URL देना पड़ेगा, ठीक है, वो आपकी मर्जय कैसे करना है, तो दोस्तों यह हमने करा, अब यहाँ पर हम जैसे एक card लगातें, मतलब एक creative लगातेill चलेंगे, found it in his यहां पर हम आगये दोस्तों इधर यहां पर हम इधर फोल्डर ओपन करेंगे तो यहां पर हम यह चूज कर लेते हैं creative यहां पर लगा देते हैं तो यहां पर आप देखिए creative आ गया यहां पर description डाल देंगे men watches online यह मैंने dummy के लिए डाल दिया आपको attractive line नहीं आप डाल दीजीए यहां URL हमारी website का आई रहा है एक और हम up to 10 आप कर सकते हो मैं आप यह आपको दो करके दिखा देता हूं ताकि आपको पता रग जाए किस तरी creative और आपको headlines वगरा बनानी है यहां पर मैं डाल देता हूं get 50% discount ठीक है डाल दिया है इस तरीके साब multiple अलग-अलग creative और उनके आगे उनकी headlines जाल सकते हो तो यहां से आप add करते जाना ठीक है आप दोस्तों जैसे हमने बना लिया अब हम जब create पर क्लिक करेंगे create पर क्लिक करने के बाद हमारा add save हो रहा है जितना भी अभी तक हमने सब चीज़े बनाई आप देखें यहां पर आ गए हम इधर तो यहां पर आप देख सकते हो यह हमारा add वेगरा जो हमने बनाया है अभी मैं billing information जब add कर दूंगा इधर तो मेरा add approval start हो जाएगा अभी मेरा add बन गया है save करके save भी रख सकता हूं और मैं continue इसको आगे मेरे को run करना है तो next करूंगा तो next करने के बाद जैसे कि आप देख सकते हो इधर मैं review में आ गया हूं यह सारी की सारी settings जो मैंने करी हूं यहांसे मैं review कर सकता हूं यहांसे मैं अपना audience वेगारा सारा खर्चा वे पर जैसे जाओंगा तो मैं देख सकता हूं यह देखिए website visit shopping campaign मेरा बन गया है product selling campaign तो यह बन गया है अब मैं इसको click करके देखता हूं अंदर मेरा अपना add देखूंगा यह देखिए मेरा add में आपर show हो रहा है अब जब मैं क्लिक करूंगा अपने add के ओपर तो public को मेरा add क इससे देखेगा वो भी मैं आपको दिखाता हूं तो यहां पर हम आ गए और यहां पर देखिए हमारा adding कितने बहत्रीन तरीके से कितना beautiful rates वगारा चीज हमने बनाई है यहां आप अच्छे से text लिखेगा इस तरीके से public को दिखेगा ठीक है तो ऐसे multiple बहुत सारे crowdss आप कर सकते हो तो दोस्तों अब आप website traffic shopping ads सीकते होगे आगया होगा आप यूज कर सकते हो बना सकते हो लिंग्डिन पर professional लोगों को professional या उन्चे चीजे सेल कर सकते हो उमीद करना समझ में आगया हो thank you दोस्तों सबसे पहले आप LinkedIn पे अपने account में login कीजिए login करने के बाद आप यहां page पे आएंगे और यहां पर देखिए आप account में आगए account में आने के बाद आप work के section पे क्लिक करेंगे work के section पे क्लिक करने के बाद आप advertise के section पे क्लिक करेंगे अब देखिए हम advertise पर click करने के बाद LinkedIn Campaign Manager account में आ गए दोस्तों LinkedIn Campaign Manager account बनाना जरूरी है इसके बिना आप कोई भी commercial activity या paid campaign नहीं चला सकते लिंक्डिन के उपर तो इसका tutorial हमारे channel में है तो अभी तक अगर आपने account नहीं बनाया तो please इसको tutorial को हमारे देखके इस account को बनाईए जिससे कि आप LinkedIn पर अपनी professional campaigns, paid campaigns चला सके तो दोस्तों, अब हम LinkedIn campaign manager account में आ गए हैं यहाँ पर 4 steps होते हैं, मैं बसाता हूँ क्या अब जैसे मेरे media भाई, LLP demo ads का अपने एक account बनाए आपको सिखाने के लिए account में click करूँगा, अब आपको मैं समझाता हूँ क्या होता है देखे दोस्तों, यहाँ पर आप देखिए 4 steps हैं, account सबसे पहले जब आपका नए account है तो आपको account create करना है, एक नाम देना है उसको फिर उसके अंदर आपको एक campaign group का नाम देना है वो create करना है, फिर उसमें आप multiple campaigns बना सकते हो, चाओ lead generation हो, website visits हो, videos हो, खोई भी हो, उसके अंदर उनके ads बनते हैं तो जो हमारा, अब मैं click करता हूँ, यहाँ पर campaign group जो मैंने बना रखा है, media भाई ads group है अब मैंने ad group में click करा, तो अब मैं आ गया campaigns में, तो दोस्तों यह देखिए, मैंने पिछले जो ads बनाया है, LinkedIn lead generation campaign बनाया है, मैंने brand awareness ad बनाया है, campaign बनाया है, website visit campaign बनाया है, engagement campaign बनाया है, और आज मैं आपको बनाना सिखा रहा हूँ, बता रहा हूँ, video views का, तो video views वाला जो ह हमारा campaign है, वो हम यहाँ create करेंगे, तो हमारा LinkedIn lead generation वाला campaign है, बहुत important campaign है, तो इसको सीखेगा भी, और इसमें मैंने आपको account create कैसे करें, group कैसे create करें, campaign सारा बताया है, तो वहाँ से आभी सब चीज़ों को देख सकते हो, इस particular video में मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ, कि LinkedIn पे video views campaign कैसे बनाए, तो उसके लिए मैं create campaign पे click करूँगा, create campaign पे click करने के बाद यह दिखिए, हमारे सामने objectives आ गए हैं, और उसके हिसाब से ads आ गए हैं, तो मैं video views ads पे click करूँगा, campaign पे click करूँगा, यहाँ click करने के बाद दोस्तों, हमारा पहला step शुरू होता है, campaign को setup करने के लिए पहला step है audience, अब audience में saved audience, दोस्तों, saved audience क्या होता, अब देखो, मैं जो मैंने बहुत सारे पहले ads बनाए थे, campaigns बनाए थे, उसमें मैं audience create करी थी, ढूंडी थी, research करी थी, चांटी थी, उस audience को मैंने save कर लिए, और उसको एक नाम दे दिया campaign का, जिससे कि मैं याद र इस तरीके से campaign, जो audience है, create करना भी बताऊंगा, और save करना भी बताऊंगा, तो इसको मैं skip करते हैं, यहां से भी आप audience select कर सकते हो, बड़ हम यहां से नहीं करेंगे अभी, आगे बढ़ते हैं, हम आते हैं location पे, तो कोई भी audience बनाने से पहले, create करने से पहले, पहले किस area में क करना है, वो देखना है, तो Asia हमारा continent है, ठीक है, country हमारी India है, मिरको इंडिया में करना है, तो वो select करूँगा, अब इंडिया में भी अगर आपको कोई particular specific state, cities वेकरा, target करनी तो यहां से आप select कर सकते हो, मैं इंडिया में भी बना रहा हूं, तो मैं भी specific state नहीं select कर रहा, आखे चलेंगे, दोस्तों सबसे important part है यहां पर, अब देखो हमने जो चीजे अभी तक select करी हैं, उसके हिसाब से forecast result आ रहा है, इतना audience size है, इतने दिन, इतना impression, इतना VTR, इतना 30 days video views, ठीक है, तो हम अब जैसे जैसे अपनी audience select करते जाएंगे, और further settings select करते जाएंगे, यह च attributes और matched audience, तो matched audience हम use नहीं करेंगे, बिकाज यह तो जब हम अब बहुत LinkedIn में campaigns है, traffic है, बहुत चल चुकी है, तो हम उन audience से related कुछ करना चाहें करेंगे, but सबसे important है audience attributes, तो 5 attributes है, company, demographic, education, job experience, interest, अब LinkedIn इतने सारे attributes दे रहा है, उसके अंदर भी बहुत सारे filtrations दे रहा है, तो बह जिसे कि हम बहुत ही exact industry और सही लोगों को target कर सके हो, भले LinkedIn की costing थोड़ी जाद है, मगर अगर आपने LinkedIn को सही से use करा तो आपने लिए बहुत अच्छा business generate कर सकते हो, ठीक है, तो यह एक थोड़ा मैं आपको idea देता हूँ, जैसे मेरे को company select करनी है, तो company जो हमारे से connected हैं, वहा आपको पता हैं, और वो आपकी search में इधर आ रहे हैं, तो आप choose कर सकते हो, majorly तो जो मैं prefer करता हूँ, industry choose कर लेता हूँ, यह size choose कर लेता हूँ, तो industry के अंदर आ गया, जैसे अब आपका कोई agriculture से related product है, तो आप इस industry को choose कर रहे हो, किसी का painting से related है, तो arts कर लेगा, कुछ और क पर लेगा, किसी का building material या real estate से construction में आ जाएगा, या मेरा तो अब digital marketing है, जो हर industry के लिए होता है, तो मेरे को जो industry सही लगती है, मैं उनको choose कर लूँगा, तो मैं consumer goods कर लिया, तो मैं imperial fashion वालों को target करना चाहता हूँ, electronic products वालों को, consumer goods वालों को, cosmetics वालों को, food beverages वालों को, ठीक तो मैंने companies कर ली, okay, अब companies में भी second attribute है, आप size, अब मैं चाहता हूँ कि कम से कम companies के अंदर 50 या 50 से 200 तक employees हो, उनी companies को मैं अपने add दिखाना चाहता हूँ, वो भी मैंने कर लिया, तो इस तरीके से मैंने कर लिया, अब demographics हो गया, कि मैं जो लोगों को target करना चाहता हूँ, थो तो मैंने वो age criteria select कर लिया, ठीक है, आगे बढ़ेंगे, demographics में हम gender के हिसाब से, male को दिखाना है, female को दिखाना है, दोनों को दिखाना है, वो भी कर सकते है, education में criteria, education attributes के अंदर, degrees के हिसाब से, आपको करना है कि doctors को दिखाना है, या masters को दिखाना है, ठीक है, ऐसे field of study, member school, professional manager, ठीक है, मेरे को इस तरीके से मैंने यहाँ पर कर लिया, ठीक है, इस तरीके साब कर सकते हो, फिर मैं आगे further इस पर आया, फिर job experience पर आया, तो member skills के हिसाब से मैं लोगों के कर सकता हूँ, skills क्या है, ठीक है, अब skills अलग चीज हो गई, तो वो program management में, technical writing में, किसे और skill में है, ठीक है, अब मैंने यहाँ पर choose करा, कि उनका जो है, जो skill है, वो marketing से related होना चाहिए, ठीक है, तो मैं online marketing पर आ गया, तो आप इस तरीके से चीज़े कर सकते हो, आगे बढ़ते हैं, ठीक है, और अब हम आगए interest पर, तो interest आपके जो groups हैं, उसमें जो member groups हैं, interest के हिसाब से, कि आपके लोगों के interest किस किस चीज़ में हो सकते हैं, तो उस हिजाब से आप चूज कर सकते हो, हमारे advertisement मैंने कर लिया, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, तो इस तरीके से आपको अपने सारा audience बहुत सो समझ के चूज करना है, विकार सही audience चूज करोगे, तभी सही results आएंगे, अपका काम बढ़ेगा, अगर audience सही से चूज करी, यहाँ पर आपने time बचाने के कोशिच करी, तो आपका पैसा ड्रेन हो जाएगा, सही results नहीं आएंगे, तो देखो, मैंने चीज़े अपने audience चुना, तो यहाँ पर चीज़े चेंज हो गई, ठीक है, तो अप्रॉक्स जो results अब मैंने दिखा रहे हैं, उसके हिसाब से, आगे बढ़ेंगे, अब मैंने आपको बताया था, audience से चुनोगे, बनाओगे, तो उस audience को एक नाम दे देंगे, अब जैसे है, media भाई, video ads, तो जैसे मैंने आपको ओपर templates दिखाया थे, अलग-अलग campaign में मैंने जो बनाय तो उ मेरे को यह template audience यूज करनी है, तो मेरा audience बनाने का बहुत सारा समय और टाइम बच जाएगा, ठीक है, तो अब यहाँ पर add format, बहुत सारे campaigns में बहुत सारे add format आते हैं, उसमें कुछ हम यूज कर सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते हैं, बट वीडियो में तो एक ही format आएगा, video format, त मतलब है कि LinkedIn में आप LinkedIn का जो network है, जो आपका LinkedIn का account है, उसी की audience को चूज करना चाहते हो, या LinkedIn से जूड़ी होई जो partner apps और website से उनको अभी network यूज करना चाहते हो, तो अगर मैं इसको deselect कर दूँगा, तो हम वो network नहीं चूज करें, सिर्फ LinkedIn पे हमारा add से लेगा, अगर इसको साथे 12 सुरूपे के आज-पास का, तो आप budget कम जाधा भी कर सकते हो, अपने objective, अपने काम और अपने target area कितना बड़ा आप दिली में चला रहे हो, इंडिया में चला रहे हो, कई multiple countries में चला रहे हो, उसके आप से budget होना चाहिए आपका, ठीक है, LinkedIn थोड़ा से expensive जरूर है, अगर अगर सही से आपने चलाया और थोड़ा patience रखा तो आपको result भी बहुत अच्छे मिलते हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ पर campaign जैसे start होगा, तो start date हमें दे देनी है, कि इस date से मेरा add चले तो 27 तारिक select कर लिया है, end date देना चाहों दे दीजे, नहीं देना वैसे आप cost per view पे भी कर सकते हो, और automated bid पे भी, तो cost per view और automated bid का मतलब क्या है, कि क्योंकि शुरबात में आपको हमको इसनी जानकारी नहीं होती है, कि क्या हमारी bidding रहेगी, इस product service के लिए क्या cost आनी चाहिए, तो या तो उसके लिए multiple ads बनाओ, ठीक है, और उसके जो response है, उ जिससे कि आपको पता लगेगा, add designs वे लगोने चाहिए, जिससे कि आपको पता लगेगा, कि इस तरीके के add, इस तरीके का content ज्यादा effective है, ज्यादा कम cost में अच्छा result आ रहा है, तो उसे जाब से का आपको costing का भी idea हो जाता है, bidding का भी idea हो जाता है, बड़ शुरवात में क् पता है, तो automated bid पे ही अपने multiple campaign बनाओ, उस experience लो, चीजों को समझो, फिर आप further, आप अपने हिसाब से decision ले सकते हो, तो ये बहुत important, मैंने आपको tip बताई है, इसको अपने हर campaign में ध्यान रखिएगा, तो आगे बढ़ते है, conversion tracking optional है, बट ये करना जरूर है, conversion tracking campaign का code का है, कि जैसे website, Facebook में pixel code होते हैं, अपनी website में अप लगाते हो, ट्रेकर निकले, वैसे LinkedIn का भी tracking code होता है, जिसको आप अपनी website में लगाईए, क्योंकि अगर आप LinkedIn marketing करते हैं, वहाँ से आपको long term में business generate करना है, तो LinkedIn से कौन सा traffic आ रहा है, कैसा traffic आ रहा है, कितना traffic आ रहा है, कितना र आपके पास है, तो इसका हमने वीडियो बना रखा है, हमारे channel में है, उसको देखी है, और उसे अपनी website में LinkedIn का tracking code लगाईए, ठीक है, तो आप future में बहुत benefit में आएंगे, अब हम next करते हैं, second step पे आते हैं, save करेंगे, campaign हमारा save हो गया, जो हमने बनाया था, अब हम second step पे आ video ads, okay, main है, अब देखो, यहां पर बहुत सारी चीज़े हमें, guidelines दे रखी है, कि 3 seconds से लेके 30 minute तक का ही आपका add होना चाहिए, ठीक है, tip है, most successful video ads are less than 15 seconds, क्योंकि लोग बहुत जादा नहीं देखते, आपको 15 seconds, 20 seconds के अंदर का ही video बनाना चाहिए, और उसमें कम से कम बात में effective बात बोलने चाहिए, जिससे कि लोग video देखके, फिर फर्दर आगे, आपके ads के click करें, और आगे detail लें, ठीक है, और जो layout है, वो horizontal होना चाहिए, vertical videos तो यह सारी चीज़े पढ़नी है आपको, ठीक है, और इसके हिसाब से अपने designer से, अपना add धंक से बनवाना है, सही content होना इस पर आप अपनी बात को बोलिए, वीडियो के ओपर यह text जो होता है, अब जैसे ही मैंने एक थोड़ा यह dummy मैंने content लिखके रख लिया था, to save time, यह मैंने introductory जो text है, इसको मैंने यहाँ पर paste कर दिया है, अब मैं वीडियो अप्लोड करूँगा, तो मैं upload वीडियो पर जा देंगे, यह देखिए हमारी वीडियो अप्लोड हो रही है, और यहाँ पर हम headline डाल देंगे, मतलब आपको अच्छी से कोई headline डालनी है, थोड़ी attractive, copy किया, paste, destination URL सबसे important है, जहाँ पर आप चाहते हो कि वीडियो देखने के बाद, लोग बाकी की further detail के लिए आपके वहाँ पर जाएं, तो मैं अपनी website का URL दे रहा हूं, यह मैंने दे दिया, call to action, sign up करना है, apply करना है, download करना है, quote लेना है, क्या करना है, ठीक है, तो हमारा जो है, मकसद ह है, कि लोग हम से quote लें, ठीक है, हम से services का quote लें, ठीक है, तो यह learn more भी कर सकते हैं, अब मैं get quote पर click करूँगा, ठीक है, तो इस तरीके से मैंने अपना add जो है, यह मैंने बना लिया है, okay, कोई caption add करना है, यहाँ पर click करके caption add कर सकते हैं, यह तो कोई mandatory नहीं है, okay, तो अब मै add create करूँगा, अब मैंने कि हमारा जो वीडियो है, जो वीडियो add है, वो create हो रहा है, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, हमारा add create हो चुका है, हमारी वीडियो थोड़ा सा process होने में time ले रही है, so it is processing, in process, तो अब यहाँ पर जैसे यह process पूरा होगा, हमारी वीडियो का, तो यह देखिए, यहाँ पर stats आप देख रहे हो, audience size हमारा क्या हो गया, हमारी costing क्या दिखा रहा है, कितने spend हो सकता है, हमारे वीडियो वीडियो कितने दिखा रहा है, तो सारी चीज़ें यहाँ पर एक approach idea हमें मिल जाता है, यह हमारा देखिए, दोस्तों पूरा add बन गया ह अब हम अपने campaign को launch करेंगे, campaign को करा हमने launch, अब देखिए, यहाँ पर आगे, you have successfully launched your campaign, और अब यहाँ पर हम एक overview ले ले लेते हैं, जो हमने बनाया है, go to account overview, यह देखिए हमारे सारे के सारे जो हमने आपको दिखा रहे हैं, ads, अब हम यहाँ पर click करेंगे, दोस्तों, यह ह हमारा campaign बन गया, video views का, जो हमने आपको सिखाया था, campaign बनने के बाद यह हमारा ad था, ठीके, जब ads चालू हो जागा है, stats आने शुरू हो जाएंगे, कुछ भी changements करना है, तो यहाँ से कर सकते हैं, तो इस तरीके से आप video views ads चला सकते हो, तो दोस्तों, इस video में हम आपको बताएंगे, कि आप किस तरीके से LinkedIn पे engagement ads बना सकते हैं, लोगों को engage कर सकते हैं, अपने product services, brand के संग, या आप इसके अंदर हम आपको follower ad बनाना भी बताएंगे, कि आप कैसे followers increase कर सकते हैं, अपने company के, अपने brand के, और अपनी following बढ़ा सकते दोस्तों, बहुत interesting, बहुत important topic है, practically एक एक चीज़ सीखेगा, और tips tips बताऊंगा, जिससे कम costing पर engagement और followers बढ़ा सको, वो भी आप समझेगा, तो दोस्तों, अभी मैं अपने LinkedIn के account में हूँ, तो ad बनाने के लिए, मैं यहां पर work के section पे आँगा, click करूँगा, और इधर advertise पे click करूँगा, तो दोस्तों, जैसे मैंने advertise पे click करा, तो मैं अपने campaign manager account में आगया, अगर आपका campaign manager account नहीं है, तो आप LinkedIn के ऊपर ads नहीं बना सकते, तो दोस्तो campaign manager account बनाने के लिए, आप हमारी series में से video देख सकते हैं, और easily बना सकते हो, तो दोस्तो campaign manager account में आने के बाद हम ads ब दिखाता हूँ, पहले मैं एक sample दिखा दूँ, उसके बाद मैं आपको बनाना दिखाता हूँ, तो उसके लिए एक sample खोल रखा है, दोस्तों, देखिए एक तो follower add यह होता है, यहाँ पर देखिए follow, यह specific follower add है, जब मैं follower add, follower add format को लेके बनाऊँगा, तो इस तरीके से add से मेरा data वेकर है, fetch होकर आएगा, यहाँ पर follow का button आएगा, जो लोगों मेरे follow ने का रखा हूँ, इस तरीके से follow का button दिखेगा, ठीक है, और जो, अभी मान लीजिए, इस company ने, यह company है, three pillar global, इन्होंने यह add चला रखा है, यहाँ पर आप add देख सकते हो, और क्योंकि add mail को देख रहा है, तो इसलिए यहाँ पर मेरा profile pic use हो रहा है, और यहाँ मेरे नाम आ रहा है, तो followers add थोड़ा personalized touch आता है, उसके अंदर तो आप देख सकते हो, मेरा, इस add के अंदर automatically, मेरा image, मेरा नाम use हो रहा है, तो मैं, अगर मेरे को अच्छा लगता है, यहाँ पर कुछ लग यहाँ पर इस देख सकते हो, यह जो एक add चल रहा है दोस्तों, यह भी engagement add है, और यहाँ पर follow option है, अगर मेरा follow option हो कर सकता हूं, क्योंकि अलग-अलग format होता है, यहाँ पर देखिए, लोग engage हो रहे है, यह engagement add यह वाला जो चल रहा है, यह video का format यूज हो रहा है, और यहाँ आप देख सकते हो, इतने लोगों ने यहाँ पर react करा है, लोगों ने comment करा है, लोगों ने view करा है, तो मैंने आपको दोनों format दिखा है, ठीक है, अगर आप single image या video format यूज करोगे, तो इस तरीके से आपका add बनेगा engagement add, और यहाँ पर आपको engagements देख सकती है, और पर follow करना but engagement add में specifically follower add है, यह follower add है, जो आप देखके है, तो मैं दोनों चीज़ा आपको बताऊंगा इस video में, बहुत ही informative होने वाली यह video, तो दोस्तों, अब हम वापस campaign manager account में चलते हैं, और अपना add account में आ जाते हैं, marketing fundas में, यहाँ पर हम आ गए, अब यहाँ पर हम अपना एक campaign group च करेंगे, engagement और follower add आपको बताएंगे, तो create campaign पर click करेंगे, जैसे हमने create campaign पर click करा, दोस्तों, यहाँ पर हम engagement पर click करेंगे, engagement, click करा एदर हमने, तो जैसे यहाँ click करा, तो आप आपर देख सकते हो, दोस्तों, यहाँ पर हमारे लोग जो add दिखेगा, वो like, share, comment, view, click, ads पर कर स सकते हो, और follow कर सकते हैं मारी company को, यह add follow button include करता है, तो आप हम नीचे आते हैं, अब दोस्तों क्या है यहाँ पर, यहाँ पर हम नीचे audiences में अपना audience create करेंगे, तो audience create करने के लिए दोस्तों, मैं आपके बात बताऊंगा, अभी मैं इसमें saved audience, जो मैंने अभी lead generation add आप लोग कैसे आप यहाँ पर अपने targeted audience select करोगे, और कैसे आप यहाँ पर यह exclusions वगरा include करोगे, तो यह सारी चीज़े अल्रेडी मैं बता चुका हूं, lead generation campaign जरूर देखिएगा, वो बहुत important, बहुत useful campaign है, lead generation LinkedIn campaign, और उसमें मैंने आपको बहुत सारी basic account create, campaign group create, उसके अंदर मैंने आ आपको पूरा audience create, हर चीज़ बताई है, और वो वीडियो देखना वैसे भी आप Google के बहुत जरूरी है, अगर आपको LinkedIn में mastery करनी है, और leads generate करनी है, तो उसमें मैंने आपको proper audience set करना बताया था, इसमें मैं आपको saved audience कैसे use करना है वो बता रहा हूं, तो क्योंकि मैंने पहले यह वाला audience बनाया था, तो अभी तो आप देखो, यहां पर by default अभी इंडिया, इंडिया सेलेक्ट हो रखता है, तो उसे साफ से यहां पर target audience कितनी जादा आ रही है, लगवग साड़ीच करोड के आश्वास आ रही है, जब मैं अपना targeted audience select करूंगा, यहां पर मैं saved audience में में इसको कर लेता हूं, और इसको okay करता हूं, तो यह करने के बाद आप देखो, यहां पर मेरा audience size वही आ गया, मेरा सारा यहां पर चीज़े आ गई, ठीक है, तो मेरा जो time अगर आपके पास आपका audience saved है, जो आपने पहले किसी champion में बनाया था, आपका time saved होता है, और यह सब च आपके निचे आते हैं, तो अगर आपको similar audience और target करना है, जो उपर आपने audience target करा है, तो आप इसको click रहने देजिए, और similar audience को भी LinkedIn आपका add दिखाएगा, अगर नहीं करना है, तो अगर आप इसको हटा देते हो check box से, यहां पर देखो, आपके reach वगरा कम हो जाएगी, और specific हो गया for data, आपके मर्जी है, आपको reach बढ़ानी है, या limited logo को दिखाना है, वो आपको देखना है, कैसे करना है, तो यहां पर हम पूरी summary भी देख सकते है, हमारा audience क्या क्या है, location क्या है, जो भी हमने सब्सक्राइट करी है, हम यहां देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों, आप य already मैंने आपको single image एड कैसे बनाते है, krausel एड कैसे बनाते है, video एड कैसे बनाते है, इस series के अंदर वो video भी है, LinkedIn के, भास आप देख सकते हो, और अगर इन तीनों से कोई format यूज करोगे आप, तो जैसे मैंने आपको दिखाया था, इस तरीके से आपका add engagement add दिखेगा, यहा और यहां पर लोगों के engagement दिखेगा, ठीक है, बट क्योंकि मैं इसमें आपको follower add specific engagement में सिखा रहा हूं, तो मैं follower add का format यूज कर लूँगा, और यहां पर अगर मैं बनाऊंगा तो इस तरीके से हमारा add दिखेगा, यह जो आप देखेगा, ठीक है, तो बनाना बताते है, follower add format मैं choose कर लिया है हमने, और यहां पर दोस्तों set a total budget, तो दोस्तों यहां पर daily budget की जगा, total budget का यहां पर option आ रहा है, set both a daily and total budget भी मैं कर सकता हूं, तो अगर वो मैंने choose कर लिया है, तो यहां पर, मैं अगर daily budget लगाँगा, पांसों हजार दोजा जो भी मेरे को लगाने में हैं और उसके जाबते हैं पर total budget आ जाएगा, मगर उसमें मेरे को total budget जब मैं अपने dates, मालो start date में हैं यहां पर select कर देता हूं, मालो मैंने यह कर रहा है, 12 तारिक से मेरा ad start होना चाहिए, भले हुआ group up चो हो जाए, और मैं यहां पर यह चाहता हूं, कि जो मेरा ad है, वो 15 तारिक चाहिए, तो आप यहां पर देख सकते हो, इसे चाहिए मेरे total spend वेगार है, यहां पर सारा आ गया है, यहां पर total budget सब चीज आप देख सकते हो गया, अब bid type है, CPC cost per click, तो दोस्तों cost per click ही रहने दीजिएगा, because follower अगर बढ़ाने engagement करना है, तो उसमें लोगों को action लेने तो इसलिए CPC है, और यह आपको हमें idea दे रहा है कि पर click का engagement का हमें क्या cost आ सकता है, ठीक है, अब conversion tracking तो दोस्तों जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, website convergence में तो important है, mandatory है, मगर मैं फिर भी आप लोगों को बोलता हूँ, conversion tracking या LinkedIn, inside tag, pixel code, यह सब वीडियो जरूर देखेगा, ताकि आप LinkedIn में, आप advanced level पे काम कर पाओ, आप proper pixel data capture कर पाओ, आप conversion कर पाओ, पबिक क्या कर रही है, और वो री-target कर पाओ, री-market कर पाओ, यह सब जरूर है, तो मेरी वीडियो देख लीजिएगा, matched audience की, inside tag की LinkedIn का, और आपका conversion tracking का, बहुत important वीडियो देखेगा, अब क्योंकि हमने add format set कर लिए, add settings कर लिए, next करेंगे, add गनाने की तरफ बढ़ेंगे, यहाँ पर save कर देगे अब दोसें, यहाँ पर हम अपना follower add बनाएंगे, जो हमने add format चूज कर रहा है, तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, create new add पे click करूँगा, जैसे मैं click करूँगा, देखे आगे हो format, क्योंकि यहाँ पर मैं add दिखा रहा हूँ तो इसे right hand side पे मेरा logo आ रहा है, यहाँ और यह एक example के तोर पे जिसको भी add देखेगा, उसका ऐसे profile pick आएगा, जैसे कि मेरे के अंदर यह company का add है, और यहाँ मेरा profile pick आ रहा है, वैसे जब मैं बनाऊंगा, तो मेरी company का यहाँ पर logo आएगा, और जिसको add देखेगा, उसका आपर pick आएगा, उसका नाम बगर आएग है, like first name, company name, hiring, तो इस तरीके से आप कर सकते हो, like यहाँ पर हम, तो यह format है, तो automatically क्या होगा, इसमें हम कई सारे format चूज कर सकते हैं, तो जो format हम चूज करेंगे, आप माली जी में first name, company name, hiring करूँगा, तो इस तरीके से देखेगे, आप पर दिख रहा है न, get the latest job, sorry, हितेश, एक्टोर, relevant opportunities, तो इन्होंने क्या करा है, इन्होंने, इसमें से, कोई और format यहाँ पर choose कर लिया, तो वो मेरे को दिख रहा है, ठीक है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर मेरे को latest jobs, industry news का यहाँ पर दिख रहा है, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं, यहाँ प देख सकते हैं, तो वो मैं choose रह सकता हूँ, यहाँ कुछ बनाना है, वो भी बना सकता हूँ, और दोस्तों, अब यहाँ पर company का name, marketing fundus है, तो obviously वही जाएगा, यहाँ पर automatically मेरे profile जो, यहाँ पर मेरे logo updated है, तो वही जाएगा, यूज प्रोफाइल में, जब मैं यहाँ प्लिक करूँगा, तो यहाँ पर यह दिखेगा, अगर मैं चाहता हूँ, सामने वाले को profile pic नहीं दिखेगा, तो सामने वाले को profile pic नहीं दिखेगा, मगर वो जादा अच्छा रहता है, अगर आप दूसरे की profile pic भी यूज करो, ठी description में नीचे, description जैसे देखें नीचे description आ रही है, यहाँ पर भी आप description चूज कर सकते हो, आप क्या चाहते हो, लाइक में कहते हो, get the latest job industry, तो यहाँ पर यहाँ आ गया, ठीक है, तो दोस्तों इस तरीके से, अब यहाँ पर एक चीज और दिखाता हूँ में आपको, यहाँ प आपके बार में देखे, या company visit करे, विजट जॉब करे, क्या करे, तो मैंने कर दिया, visit careers, तीक है, या visit company, जो मेरे को लगेगा, वो मैं हाँ पर कर दूँगा, तो यहाँ पर उसको दिखेगा, मगर कब दिखेगा, जब उसने follow कर लिया होगा, मगर उसने follow, जब मेरा add और non followers को दिखेगा, क्योंकि actual में followers बढ़ाने ने engagement के तुरू, तो इस तरीके से add दिखेगा, जैसे मेरे को दिख़गा, अगर मैं इसको follow करूँगा, तो फिर उसके बाद क्या होगा, मेरे को follower की तरह add दिखेगा, फिर मेरे को visit company, जो भी इस company ने यहाँ पर action लगा रखा तो हमारा add इस तरीके से दिखेगा, जो हमने बना दिया है, और जब मैं create पर click करूँगा, तो मेरा add बन गया, save हो गया, अब मैं इसको complete करूँगा, next करूँगा, next करूँगा, next करने के बाद यहाँ पर review करूँगा, और अपने यहाँ पर मैं पूरा पूरा जो जो मैंने च campaign चलाना चाहता हूं, तो मैं launch campaign पर click करूँगा, तो launch campaign पर click करने के बाद यहाँ पर you have successfully launched this campaign, यह payment का इस पर ऐसे आ रहा है, अभी मैंने billing add नहीं करी, जो billing add कर दूँगा, तो कुछ नहीं आएगा, फिर add चल जाएगा, तो go to account overview, जब मैं account overview पर click करूँगा, तो मैं dashboard में आ और यहाँ पर आप देखिए, मैंने engagement, dynamic add बना लिया है, follower add बना लिया है, ठीक है, और यहाँ पर जैसे यह active हो जागा, approved हो जाएगा, run on a start हो जाएगा, और यहाँ पर सारा data दिखना शुरू हो जाएगा, तो दोस्तों इस तरीके से आप engagement add, follower add format यूज करके बना सकते हो, उ website traffic ads कैसे चला सकते हो, और कैसे economical cost में traffic लेकर आ सकते हो अपनी website पर, और दोस्तों आपको उसके थ्रूँ shopping ads, मतलब product sale कैसे कर सकते हो, online product selling कैसे कर सकते हो LinkedIn के थ्रूँ, मालीजी आप कोई packages बेचना चाहते है, या मैं अपने digital marketing packages बेचना चाहता हूँ, digital marketing courses बेचना चाहता तो कैसे हम online shopping ads चला सकते हैं, website traffic ads बना सकते हैं, वो भी economical cost में LinkedIn के जरूँ, वो मैं आपको इसमें बता रहा हूँ, तो दोस्तों देखिए हम यहाँ पर पहले अपने account में आ गए LinkedIn के, इसके बाद हम जाएंगे, यहाँ पर work के section में click करेंगे, इधर click करने के बाद हम advertise के section में अपने campaign manager account में, बिना campaign manager account के आप LinkedIn पर ads नहीं चला सकते हैं, जैसे Facebook में business manager account होता है, वैसे ही LinkedIn में campaign manager account होता है, नहीं है, तो आप प्लीज हमारा video देखिए हमारी series में video उसे सीख लीजे और बना लिए, तो दोस्तों यह देखिए हमने एक website भी हमारी हाँ पर घड़ी दुनिय के नाम से product based site है, तो इस पे हम आपको website traffic और online shopping, online sale ad बनाना सिखाएंगे, तो अब जैसे हम इतर आ गए, तो दोस्तों अब इसके लिए क्या होता है, कि आपको accounts बनाने पड़ते हैं, तो create account बनाना है, फिर आपको campaign group बनाना है, तो उन सब चीजों के लिए दोस्तों, हमने ए एक आपको video series में दिया है, LinkedIn lead generation campaign, तो lead generation campaign वाला video जरूर देखिएगा, वो end to end है, जिसमें create account करना ही, जो accounts आप देख रहे हो, और उसके अंदर campaign manager बनाना हमने सिखाए है, तो दोस्तों वो देख लीजेगा video, उससे आपको हर एक step practically clear होगा, इस particular campaign में हम आपको website traffic और shopping ad सिखा है, तो दोस्तों जैसे आपने एक account बना लिए, हमने अपना एक account अभी बनाया था, lead generation, यह marketing fundas के नाम से, बहुत simple है, हम उस account में जाएंगे और उसमें campaign बनाएंगे, तो मैं click करूँँगा, इस account को, account को click करने के बाद दोस्तों, यहां पर आता है campaign group, तो campaign group, अभी मैं यह व बनाया था, brand awareness बनाया था, text add बनाया था, तो उस तरीके से, हमने दोस्तों यहां बना दिया, ठीक है, अब हम बनाएंगे website traffic और shopping product selling campaign, तो मैं create campaign पर click करूँगा, यहां पर click करने के बाद दोस्तों, इधर आप आई, देखिए, यहां पर सारे के सारे objectives आ गए, तो यहां पर ह लिखा हुआ है, website traffic और उसके बारे में detail लिखिया box में, click करेंगे website visits के ओपर, तो website visits पर जैसे हमने click करा, तो हम यहां पर audience बनाने, यहां पर आपको the saved audience के पहले के campaign में जो आपने audience बनाई कि अगर उसने अच्छा perform करा है, तो क्या आप उस audience को use करना चाहते हो, तो आप अगर करना चाहते हो, तो कोई audience ऐसे choose कर सकते हो, या फिर LinkedIn की कोई audience है, जो already बनी बनाई audience है, इसमें से अगर आपको लगता है, कोई audience आपको सही लग रही है, आपके product services के लिए तो उसको choose कर सकते हो, और मैं आपको fresh तरीके से audience create करना बताऊंगा, और audience आपको save करना बताऊंगा, तो माल लीजे हम all over India में अपना ad चलाना चाहते है, अपने product sale करना चाहते है, तो पहले हम location target करेंगे, तो यहाँ पर हमें करना है कि जो लो location में रहते हैं, उनको दिखाना है, तो हम पहले वाला option अभी choose कर लेते हैं, और यहाँ पर आप देखें, अगर आपको India में करना है, तो इंडिया करना है, तो आप यहाँ से कर सकते हो, तो हमें तो इंडिया में करना है, इसलिए अभी हम यहाँ कुछ नहीं कर रहे हैं, देखें, तो यहाँ अच्छे लगवक सात करोड़ प्लस यहाँ पर target size आगया audience हो, तो इतने लोगों को नाम में दिखाना हमारा budget, तो हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर हम narrow down करेंगे, अपनी audience को अपने हिसाब से choose करेंगे, click करेंगे, यहाँ पर दोस्तों, एक होता है audience attributes, attributes के इन इन तरीकों से हम अपना audience select कर सकते हैं, target कर सकते हैं, यह होता है, matched audience, तो दोस्तों, matched audience वो होता है, जो generally remarketing के अंदर हम use करते हैं, तो matched audience क्या है, lookalike audience क्या है, उसका कैसे use कर सकते हो, वो video हमने बना रखा है, वो देख लीजेगा, अभी इसमें हम audience attributes के हिसाब से कर करेंगे, तो यहाँ पर कई तरीके होता है, दोस्तों, मान लीजिए, मैं digital marketing के कोई products वगरा, sale कर रहा हूँ, या मैं watches ही sale कर रहा हूँ, चली मान लीजिए, तो मैं companies के अंदर, लोग professional watches पहनते हैं, बिकर professionalism की निशानी है watches, तो मैं company की category के हिसाब से भी target कर सकता हूँ, यहा यहाँ पर company के connections के हिसाब से, followers के हिसाब से, growth rate के हिसाब से, industries के हिसाब से, company के नाव साब से, name के हिसाब से, like मैं यहाँ पर click कर रहा, company name, और दोस्तों, यहाँ पर देखे, बहुत सारे companies आ गए, मैं यहाँ पर टाल देता हूँ, TCS, ठीक है, अब मैं TCS company को मैं यहाँ पर, just choose कर लेता हूँ, तो मैंने professional companies choose कर ली, आप मैं इनके employee, आप जहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर मेरा target audience जो इंडिया में इतना सारा आ रहा था, अचिए 7 करोड से उपर आ रहा था, यहाँ पर सिर्फ 4,40,000 के आसपास, plus audience target हो गया, तो limited मेरे audience को दिखाना है, क्योंकि कि मेरे professional watches बगार है, उनको मैं target करना चाहता हूँ, यहाँ पर यह दिखा रहा है segments, किस segment के कितने percent, यहाँ पर function areas के हिसाब से percentage दिखा रहा है, आगर मैं like seniority के हिसाब से देखना चाहूँगा, तो वो दिखाएगा, ठीक है, entry level की कितने हैं, कौन से कितने level के हैं, rate level की कितने लोगों को दिखा रहा है, वो यहाँ सम देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों, आप दोस्तों इसी हिसाब से आप अपने companies के हिसाब से target कर सकते हो, demographics के member age, अब मैं किस age group हो, या मानली ची मेरी men's की watches है, तो मैं यहाँ पर आऊंगा, और मैं men's को ही दिखाऊंगा, अगर men's की है, अगर दोनों की है, तो मेरे को कुछ नहीं करना, फिर तो मैं अपना यहाँ पर as it is रहने दूँगा, ठीक है, अगर मेरे को कोई specific दिखाना है, तो like मैंने इसे mail target कर ली, कि मेरी mail से related watches है, तो उसके हिजाब से मेरा target audience आ गया, ठीक है दोस्तों, अब उसके अलावा भी, अग इनको मेरे को करना है, तो यह तो दोस्तों आपका nature of business के हिसाब से आपको करना है, या job experience के हिसाब से अगर मैं आता हूं, तो job titles में, मैं marketing, directors, इन सब लोगों को target कर सकता हूं, because यह लोग watches जनरली पहनते ही पहनते हैं, जो marketing में है, sales में है, directors हैं, ठीक है, तो मैं उनको भी target क choose कर लूँगा, ऐसे आप भी बना होगा है, जब audience आप बना लोगे दोस्तों, तो उसके बाद, आपको क्या करना है, यहाँ पर आप देख सकते हो, कि जो मैंने audience choose करा है, यहाँ पर enable audience expansion, इसका मतलब है, कि जो audience मैंने choose करा, उस से मिलता जूदता similar audience को LinkedIn और target करेगा, ठीक है, जो उन attributes से, job title से, उन लोग से, मिलते जूदते रोग होंगे, अगर आप चाहते हैं, उनको भी दिखाएं, तो इसको click रहने दीचे, अगर आप नहीं चाहते हो, हटाना तो आप हटा, अब मैं हटाओंगा, तो यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर impressions जी सब कम हो जाएगा, मैंने यहाँ पर click कर रहा, तो अब देखिए, यहाँ पर 13,000 की जीगा, 16,000 कुछ हो गया, तो यह आपके उपर है, आपको उनी लोगों को दिखाना है, उनसे मिलते जूदतों को और दिखाना है, तो यह आपके उपर है, चूज करना है, नहीं करना है, उसके हिसाब से, यह मैं यह audience बनाया था, उसको save कर लूँगा, अब दोस्तों कभी भी future में, अगर एड मेरे को बहुत अच्छा performance देते हैं, तो इसको मैं audiences को future में किसी और एड में भी saved audience में से जाके choose कर सकता हूं, यह मैंने आपके save कर लिया, ठीक है, हर बार इतना procedure करने की, मैनत करने की फिर नहीं पड़ेगी, तो यह मैंने कर लिया दोस्तों, अब यहां पर हम चलेंगे, अपने ad format चूज करेंगे, because हम online selling, online product selling और shopping ad बना रहे हैं, ठीक है, तो इसके अंदर मैं video या krausal बना सकता हूं, यह जो मेरे को choose करना है, तो अभी तो मैं इसके अंदर दोस्तों krausal ad आपको के format से आपको बताना बता दूगा, किस तरीके से आप product sale कर सकते हो, तो मैंने krausal ad चुल लिया है, अब यहां पर audience network का target करना चाहता हूं, तो मैं कर सकता हूं, इसमें अभी एनेबल है, यह depend करता है, कि audience network का कौन से objective में, हमें ad format में available है या नहीं है, बगर मैं बता देता हू audience network होता है, कि LinkedIn की जो partner websites और apps होती हो, उसमें भी हमारे ad देखें, वो होता है audience network, तो हमारी reach बढ़ा देता है, ठीक है, तो यह हो गया, आगे बढ़ते हैं, अब इसके अंदर हम आते है, daily budget या total budget लगाना है, तो मैं daily budget ही शुरुआत में आपको prefer करूँगा, और daily budget आपको 1200 कम जादा, जो आपको लगाना है, यहाँ पर आप सेट कर सकते हो, daily का, यहाँ पर जैसे आपका ad approved हो, वो वैसे run होना शुरू हो जाए, या आपको specific date पर शुरू करना चाहते हो, तो date यहाँ चूज कर सकते हो, end date चूज कर सकते हो, अब दोस्तों यहाँ पर नीचे आप देख इस चीज का idea नहीं है कि कितना click आएगा, शुरुवात में मैं हर campaign में आपको बोलता हूँ, automated bid का use करें, ताकि LinkedIn खुद आपके ad को optimize करें, और best से best costing पे आपको results ला कर दें, तो आप automated पे रहने दीजिए, जब आपको experience हो जाएगा, idea हो जाएगा, तो आप अपने हिसाब से bid भी चूज कर सकते हो, अब दोस्तों सबसे बड़ी बात है, conversion tracking optional है, but conversion tracking बहुत जरूरी है, दोस्तों जैसे Facebook के अंदर pixel code होता है, और event setup होता है, वैसे LinkedIn के अंदर insight tag होता है, और conversion tracking होता है, इन दोनों वीडियो को मेरी इस series के अंदर जरूर देखना, इसके थूरू आप proper tracking कर सकते हो, कहां से traffic आ रहा है, क्या traffic आ रहा है, क्या action ले रहा है, ठीक है, वो सारी सीज आप track कर सकते हो, specific page पे, add to cart पे कितने लोग गए, purchase कितने ने कर लिया, वो सब आप कर सकते हो, वो दोनों वीडियो देख लीजेगा, और उनी के चुरुआ future में remarketing भी कर सकते हो LinkedIn पे, त तो जैसे हम दोस्तों इधर आए, तो इधर हम new ad बनाने के लिए क्लिक करेंगे, इधर create ads के ओपर, आप दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो, krausal ads बनाने के लिए, यहां पर सारा बुल दे रखा है, कि minimum 2, तो creative होने चाहिए, ads होने चाहिए, और up to 10 कर सकते हो, यहां पर text व दिखान रखेंगे, because perfect ad बनेगा, तो कम से कम costing में maximum reach आएगे, और अच्छे result आएगे, तो यहां पर इस ad का हम नाम दे देते हैं, like, यहां पर हमने दे दिया shopping ads, या online selling ads, जो भी नाम दे रहे हैं, वो हमारे लिए हमने दे दिया, introductory text के अंदर मैंने यहां पर लिख देता हू professional men watches, यह मैंने यहां पर लिख दिया है, introductory text यहां पर अप्टू इतने का रेक्टर तक का होता है, get 50% discount, इस तरीके से आप attractive introductory text लिखिएगा, मैंने डमी के लिख दिखा दिया है, यहां पर मैं अपनी website का link दे दूँगा, जिस पर मैं चाहता हूँ वो लोग जाएं, watches पसंद करें, चोने पसंद आये तो purchase करें, और इसी URL को मैं सारे cards में लगाँगा, अगर आपको इसी को नहीं लगाना, अलग-लग card पर अलग-लग URL देने, तो आप इसको हटा दो, फिर आपको हर एक पर उस page का URL देना पड़ेगा, ठीके, वो आपकी मर्जे कैसे करना है, तो दोस्तों यह हमने करा, अब यहां पर हम जैसे एक card लगाते हैं, मतलब एक creative लगाते हैं, बैक चलेंगे, यहां पर हमने creative सेव करके रखे हमाँ चलते हैं, तो यहां पर हम आ गए दोस्तों इधर यहां पर हम इधर फोल्डर open करेंगे तो यहां पर हम यह चूज कर लेते हैं creative यहां पर लगा देते हैं तो यहां पर आप देखिए creative आ गया यहां पर description डाल देंगे men watches watches online यह मैंने dummy के लिए डाल दिया आपको attractive line नहीं आपको डाल दीजीगे यहां URL हमारी website का आई रहे है एक और हम आपको 10 आप कर सकते हो मैं आपको आपको दो करके दिखा देता हूं ताकि आपको पता लग जाए किस तरीके से आपको multiple designs क्रियेटिव और आपको headlines वगरा बनानी है यहां पर मैं डाल देता हूं गेट कि 50% कि डिसकाउं ठीक है डाल दिया इस तरीके साब multiple अलग-अलग creative और उनके आगे उनकी डाल सकते हो तो यहां से आप आड करते जाना ठीक है अब दोस्तों जैसे हमने बना लिया अब हम जब create पर क्लिक करेंगे create पर क्लिक करने के बाद हमारा एड से वह रहा है जितना भी अभी तक हमने सब चीजे बनाई आप देखें यहां पर आ गए हम इधर तो यहां पर आप देख सकते हो यह हमारा एड वेगारा जो हमने बनाया अभी मैं billing information जब एड कर दूंगा इधर तो मेरा एड एड अप्रूवल स्टार्ट हो जाएगा अभी मेरा एड बन गया सेव करके सेव भी रख सकता हूं और मैं continue इसको आगे मेरे को रन करना है तो next करूंगा तो next करने के बाद जैसे कि आप देख सकते हो इधर मैं review मैं आ गया हूं यह सारी देख सकता हूं यह देखिए website visit shopping campaign मेरा बन गया है product selling campaign तो यह बन गया अब मैं इसको click करके देखता हूं अंदर मेरा अपना एड देखूंगा यह देखिए मेरा एड मिया पर show हो रहा है अब जब मैं है click करूंगा अपने एड के ओपर तो public को मेरा एड कैसे देखेगा वो अब ऐसे multiple बहुत सारे crowns आप कर सकते हो तो दोस्तों अब आप website traffic shopping ads सीके होगे आगया होगा आप यूज कर सकते हो बना सकते हो लिंक्डिन पे professional लोगों को professional यह उन्से चीजे सेल कर सकते हो उमीद कर दा समझ में आगया हो thank you दोस्तों तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपको लिंक्डिन पर brand awareness campaign जो की आप अपने product services को लिंक्डिन जैसे professional platform पे लोगों तक कैसे पहुंचा सकते हो कैसे अपने brand को लोगों तक promote कर सकते हो तो brand awareness campaign है और दोस्तों यह krausal ads के मैंने आप pattern से बनाया है तो brand awareness with krausal ads तो इसमें आप brand awareness के साथ साथ यह भी सीखोगे कि krausal ads किस तरीके से आप लिंक्डिन पर बना सकते हो चला सकते हो तो krausal ads का भी प्रॉपर एक एक format हर चीज़ा को practical सिखा हूँगा brand awareness with krausal ads दोनों तो दोस्तों चलते हैं हम और यहां पर अभी मैं अपने LinkedIn के अपने profile में हूँ account में हूँ तो ad बनाने के लिए मैं इधर क्लिक करूँगा work के section पर यहां पर क्लिक करेंगे तो इधर advertise क्लिक करना पड़ता है दोस्तों advertise क्लिक करने के बाद हम आएंगे campaign manager account में यह आगे campaign manager दोस्तों campaign manager account में ही आप ads बना सकते हो LinkedIn के वरना नहीं बना सकते हो तो कैसे facebook में business manager account होता है वैसे LinkedIn में campaign manager account होता है और यहां पर बहुत सारे accounts है create accounts है जो कि आपके अगर like multiple clients है अगर आप company हो तो आप उनके अलग-अलग accounts बना सकते हो अगर आपके multiple companies है brands है तो आप हर brand के अलग-अलग accounts बना सकते हो ताकि उसमें आप particular ads लाओ तो दोस्तों मैं आपको एक और चीज़ बताऊं कि इसमें मैं आपको campaign brand awareness campaign add बनाना सिखा रहा हूं प्राउजल ads create करना बता रहा हूं तो मगर इसमें पहले account create करना पड़ता है जैसे बहुत सारे accounts हैं फिर campaign group बनाना पड़ता है तो उसके लिए आप को मैं link दे जूँँगा ठीक है फ्लस आप हमारी यह जो लिंग्डेंटी 2020 की series है इसके अंदर आप मेरा LinkedIn का lead generation campaign वह जरूर देखना इससे पहले अब इक तब नहीं देखना तो वह campaign जरूर देखना वाकि तो सारे campaigns ही हमारे series के अंदर हैं चाहिए वह campaign manager बनानों account क्रेट करना हर चीज़ है बढ़ लिंडिन में lead generation campaign जरूर देखना वह आपके business clip फाइज़े मन्द है और उसमें हमने create account campaign सब चीज एक step से बताईए यहां पर मैं आपको brand awareness बनाना बता रहा हूँ तो उसके लिए हम marketing fundas के 2020 के इस account में जाएंगे जहां पर हमने आपका पहले वाला lead generation campaign बनाया था तो जैसे हम अपने account में के अंदर भी multiple campaigns बना सकते हो like आप marketing campaign group में गए तो इसके अंदर एक तो lead generation हमने campaign बना रखता है एक और campaign अगर हमें बनाना है तो हम यहां से create campaign पर जाएंगे यहां से create campaign पर जाएंगे तो यह objective चूज करने के बाद दोस्तों यहां पर हम जैसे कि आप देख सकते हो दो option आ रहे है और दोस्तों in audience का आ रहे है जो LinkedIn ने हमें audience दिया होता है कि मान लीजे हमें financial services के लोगों को target करना है या और कोई तो हम यहां पर उसके हिसाब से भी audience कि यूज कर सकते हैं मगर मैं आपको बताऊंगा proper तरीके से audience कैसे create करना है तो दोस्तों audience नहीं है यहां से location प्लस audience attribute company demographic education इसके हिसाब कर सकते हो या managed audience remarketing में यूज कर सकते हो तो दोस्तों क्योंकि यह सारा का सारा मैंने आपको भी भी बोला lead generation campaign देख लीजेगा उसके अंदर हमने proper mf lead ads बनाया जिसमें पूरी audience हमने चूज करी है तो क्लिक करा मैंने यहां पर और existing selections will be replaced तो यहां पर मैं इसको okay कर दूँगा अब क्या होगा जो मैंने इससे पहले campaign मराया था lead generation वाला उसने बहुत अच्छा perform कराता तो वही audience मैंने यूज कर ली चौप जो मेरा time है यह audience जो मैं अभी यहां पर बनाता वह already मैंने पहले वाले campaign की चूज कर ली lead generation वी तो उसवाले campaign में आप proper audience बनाना भी सीख लोगे तो वह वीडियो जरूर देखना फिर कह रहा हूं कर ली पहले वाले campaign की तो दोनों चीज आपको आ जाएगी एक audience बनाना आ जाएगा lead generation campaign से दूसरा कैसे आप saved audience को future में यूज कर सकते हैं वह आपको इस वाले campaign से करना आ जाएगा तो ठीक है दोस्तों हमने audience अपनी की चूज कर ली यह हमारा target audience size आ गया यहां पर business development इंग्रेशन से यह सारे के सारे functions वह लोग आ गया जिनको हम टार्गेट कर रहे हैं यहां पर आप देख सकते हैं वाखी की सारी details यहां पर आ तो क्योंकि हम audience चूज कर सके हैं तो इधर हमें कुछ करने की जरूत नहीं है है दोस्तों कि जो audience यहां पर हमने चूज करी ऊपर अगर उस जैसी और similar audience को हम चाते हैं LinkedIn हमारा ad दिखा है तो इसको आप enable कर लो अगर आप नहीं चाते हैं तो इसको आप हटा भी सकते हो तो यहां पर देखें कम हो गए impressions अगर आप इसको बढ़ा दोगे तो देखो यहां पर impression बढ़ गए ठीक है आप दोस्तों ad format के अंदर क्योंकि हमने आपको बोला है brand awareness के साथ साथ मैं आपको बनाना सिखा रहा हूं तो यहां पर हम प्राउजर लेट्स पे गई यहां पर हमने क्लिक करा सीधर प्राउजर format हमने चूज कर लिए बहुत सारे formats हैं हर format के ओपर आपको video मिलेगी series के अंदर एक राउजर format हमने यूज कर लिया है और यहां पर दोस्तों LinkedIn audience network के अंदर हमें option नहीं है audience network यूज करने का विकॉद इस ad format में अवलेबल नहीं है बट audience network क्या है वो बता देता हूं LinkedIn अपने LinkedIn का एक network है websites for ads का जहां पर LinkedIn ads दिखाता है अपने platform के अलाबा तो वो option अगर यहां पर आ रहा होता है तो वो हम choose कर सकते थे बट जिस भी objective में वो होगा तो यहां पर दिख जाएगा आप यूज कर सकते और नहीं होगा तो यहां पर बता देगा वो option अबलेबल नहीं है ठीक है आगे बढ़ते हैं यहां पर दोस्तों हम आते है daily अब daily budget होता है total campaign budget होता है जो daily budget अब select करना शुरुबात में और LinkedIn थोड़ा सा आपको expensive लग सकता है दोस्तों क्योंकि यह professional platform है और यह दूसरों की तरह बहुत जादा economical नहीं है मगर यहां पर आपको बहुत ही professional और companies और ऐसी targeting करने को मिलती है वहां से आपको genuine और वहां से बह पैसा खर्च करके तो उस पैसे को खर्च करने में को दिखकत नहीं है तो LinkedIn के थुआ बहुत ही companies को बहुत ही अच्छे professional network को और desired organizations को employees को और बहुत सारी उनकी job seniorities के हिसाब से titles के हिसाब से industry के हिसाब से आप target कर सकते हो तो daily budget आप अपने हिसाब से बड़ा घटा सकते हो recommended budget आपको बता देता है अब schedule का मतलब यह है कि अगर आपका add अगर आज approved हो गया तो चलना start हो जाए अगर आपको नहीं लगाना है तो आप normal manually भी चीजों को manage कर सकते हो ठीक है तो आपको start and date चूश रणने की जरुवत नहीं है अब आगे बढ़ते हैं तीन तरीके होते हैं automated bid का target CPM का के cost per impression की target bid आप लगा दो या maximize CPM bid लगा दो बट शुरवात में because अगर आप नए हो तो आप automated bid यूज़ करना LinkedIn के artificial intelligence system को और उसके mechanism को आप अपने आप ही अपके add को optimize करने दो ताकि कम से कम costing में ज्यादा result आपको लाके दे पाए तो automated bid वाला option यूज़ करेगा शुरुबात में दोस्तों conversion tracking क्या है जैसे कि हमारी स्रीज में मैंने आपको वीडियो बताए है inside tag जो भी LinkedIn का pixel code होता है जो की tracking में मदद करता है और event tracking मतलब conversion tracking कैसे आप setup कर सकते हो website में वह भी मैंने वीडियो बताया है वह वीडियो देखके event और आप अप option को choose कर सकते हो इससे क्या होता है कि जो भी public आएगी जो भी data बनेगा वो सब आपका track होगा और उस data को future में आप use कर सकते हो अपने match to audience के अंदर ठीक है तो वह आप कर लीजेगा conversion tracking के लिए आप अपने मेरे वीडियो देख लीजेगा बहुत जरूरी है जैसे Facebook में pixel और event setup जरूरी है वैसे इसमें conversion tracking और insight जरूरी है अब क्योंकि हमने ad setting सारी कर ली है तो आप next करेंगे और आगे बढ़ेंगे यहां पर save कर देंगे आप दोस्तों हम आ गए अपने format पे जहां पर हम अपना ad बनाएंगे तो दोस्तों यहां पर हम click करेंगे add बनाने के लिए new ad create करन सकते हो card का मतलब होता है जो ad design होते है creative होते है for the overall ad unit the intro text commentary description सब मिला के आप maximum इतने character यूज कर सकते हो वो better रहता है intro text में इतने character का होना चाहिए यह सारी चीजे कितने बाइक कितने का आप जो image size होना चाहिए यहां पर formats दे रखें जिफ बता रखा है non animated होना चाहिए तो इस तरीकी से headline के character बता रखें सारी चीजों को ध्यान रखें तभी आप पर्फेक्ट राउजल एड बना पाओगे तो राउजल एड के लिए जैसे कि इनुने बोले इस एड का हम नाम दे देते हैं like हमने यहां पर नाम दे देते हैं brand awareness प्राउजल एड ठीक है डेमो तो यह मैंने एक नाम दे दिए जिसे मेरी फीचर में याद रहे कि मैंने यह एड किसले बनाया था क्या format यूज करा था अब introduction text important है क्योंकि यह लोगों को दिखता है तो यहां पर हम like अभी दे देते हैं like यहां पर हम कर देते हैं boost your sales double your business ठीक है call now for 50 पर्शन इसकांट तो दोस्तों इस तरीके से हमने यह यूज कर लिया है जैसे कि आप देख सकते हों introductory text हमने डाला अब यहां पर हम destination url डाल देते हैं जो सभी कार्श में अप्लाई होगा तो महां पर मैं अभी अपनी वेबसाइट डाल देता हूं कि मार्केटिंग फंडाज की हमारी वेबसाइट है डिज्टल मार्केटिंग ब्रेंडिंग का वेबसाइट डिजैनी का इस सब हमारा काम है तो यहां पर हम अपने क्योंट और यहां पर हम अपने कार्ट बेगरा डाल सकते हैं तो दोस्तों यहां पर हम इपलूड करेंगे या पर हमने क्लिप करा तो यहां पर ourselves का यह यह डिस्रिप्शन डाल लगा सिंट बूस्ट और सिल्ट प्डूव अप्डू कि या टेमों के लिए लिख रहा हूं दोस्तों कि तो हंडर्ड पर्संट ठीक है या पर कार्ट डेस्टिनेशन यूरा मेरी वेबसाइट ही आ रही है जैसे मैं उपर सेलेक्ट कर लिया था अगला क्राउजन डाल देता हूं डबल य हियल का सलेक्ट तो आपको ऊश्य बहुत इंत्ी,μαιfill देशन करने ने यो कम से कम शबदों में अपनी क्रिटेव और इनफर्मेमित भी लगें क्रेटिव लगें शहें चाहिए घ्राचछ यहां पर मैं लिख जेता हूं डबल यौर बिजनेस काड़ अब तीसरा एक और काड़ अप्टू 10 काड़ लगा सकते हो मैं एक और लगा देता हूं बस ठीक है तो यहाँ पर मैं गया और यह काड़ मैंने चूज कर लिए ठीक है और यहाँ पर मैंने लिए यह हो गया अब जैसे ही मैं यहाँ पर क्रिएट कर有一घ को रहा है जो बना आएड़ बनाया है आप्सक्राश कर रहें यह यहां पर आप देख सकते हैं मेरे बनग लाट करगा रहा है यह कि बिलिंग इन्फरमेशन मांग भी सुनिए तो अब यहां पर हो गया अब दोस्टों जैसे ही यह मेरा एड हो गया जैसे मैं इसको next करता हूं जैसे मैं आप नेक्स्ट पर क्लिप करूबा तो यहां पर तो दोस्तों यह ग्रूप का status active होना चाहिए तो वह अभी मैं एक्टिव कर देता हूं जैसे हम एडवर्टाइज कर गया तो मैंने उससे में ग्रूप का status कर रखा था इसको एक्टिव कर देता है यह भी चालू हो जाएगा मैं एंदर गया तो आप मैं कर दिया दोस्तों active ठीक है इसको कर दूँगा refresh यहां पर वापस जाओंगा और एक बार ही इसको refresh कर दूँगा तो इसको मैंने refresh करा अब refresh करने के बाद देखे दोस्तों यह मेरा यहां पर आ गया अब यह सारी करेंगा तो यहां पर मैं go to account overview पर जाओंगा तो यहां पर आप देख सकते हैं देखिए मेरा brand awareness का है यहां पर मेरा campaign बन गया इधर क्लिक करूंगा अपने campaign पर और मैं अपने campaign में देखिए मेरा प्रॉपर एड बन गया जैसे एक्टिव हो जाएगा चालू जाओ जाएगा मैं बिलिंग इंफर्मिशन एड करूंगा स्टार्ट हो जाएगा अब यहां अगर कोई मेरे एड क्लिक करेगा तो इस तरीके से उसको देखेगा वह भी मैं आपको दिखा देता हूं यह देखि को एड बनाना बताया है ब्रेंड अवेडनेस प्राउजल एड उमीद करता हूं आपको सांज में आजया होगा दोस्तों टैंक्यू दोस्तों दोस्तों जैसे कि हमने आपको इससे पहले वाले वीडियो में बताया था कि objective चुनना बहुत जादा ज़रूरी है अगर आपको सही desired results चाहिए तो वैसे ही दोस्तों objective चुनने के बात और आपको पता होना चाहिए क्योंकि ads जो होते हैं बहुत सारे formats के होते हैं single image ग्राउदल वीडियो टेक्स पॉलोवर messenger conversation जो बहुत सारे formats होते हैं तो कौन सा ad format कौन से objective में आपके लिए सही रहेगा कौन से आपके nature of business industry के लिए best रहेगा कौन सा ad format आपको purpose solve करेगा तो यह सब हम आपको ads बनाना सिखाएंगे बताएंगे बड़ उससे पहले हमने आपको इससे पहले देख लिए इंपोर्टेंट वीडियो है अब किसी भी objective को जब हम चुनते हैं दोस्तों जैसे हमने यहां पर आप जैसे हमने website widgets के objective को चुना अब objective चुनने के बाद इस सारी settings करने के बाद जब हम अपने ad formats को भी हमें चूज करना होता है तो जैसे कि आप देख सकते हो दोस्तों single image एड क्राउजल एड वीडियो एड टेक्स एड स्पोटलाइड एड मैसेज एड और conversation ads यह नया है beta version में है तो दोस्तों जरूरी नहीं है हर objective के अंदर जैसे अभी तो हमने objective website widget लिया था मैं इसको change कर देता हूं मैं objective ले लेता हूं engagement तो जब engagement को objective लिया तो देखे यहां पर सिर्फ formats इतने कम हो गए क्योंकि वह उस objective के हिसाब से ही formats लेगा सारे एड format सारे objectives में काम नहीं आते अब जैसे मैं इसको फिर चेंज कर देता हूं अब मैं video views ले ले लेता हूं तो video views के campaign objective में सिर्फ video का कोई नहीं आएगा तो अभी सारे एड format जैसे मैं website विजट पर दुबारा आता हूं यहां पर देखे सारे एड format यहां पर आ गए हैं और आ रहे हैं जैसे कि आप देख सकते हो और हम फीड में चलते हैं ताकि हमें कहा पर हमें single image ले एड और वीडियो एड दिखते हैं और Kollege करते हैं धूस्तो आप यहां पर आप देखे यहां पर जैसे कि यह एड्स हमें यह पर देख रहे हैं ठीक है तो यहां पर दोस्तोंं आप जैसे कि देख सकते हो इधर तो इन एड़ के अंदर हमें क्राऊजल एड़्स है ज झीज ए जो चल रहा है यह जो जो चल रह 123 आपर हीड़ाइड यहां पर एक्टिन अ रहाया है यह पर ऊपर कैप्शन स्या रहा है इसको क्राउजल एड्स कहते हैं जो की यह वाला एड़ फॉर्मैट है उसमें मल्टिपल इमेजेज, हैड्लैंच और डिटेल्स वगरा आ सकती है अब हम यहाँ पर आते हैं दोस्तों और देखते हैं हमें कोई एड्स दिखते हैं तो यहाँ पर और हम नीचे जाते हैं स्क्रो और आगे बढ़ते हैं दोस्तों यहाँ पर तो दोस्तों एड्स जानना आपके लिए जरूरी है तभी आप सही एड्स फॉर्मेट लगाओगे ठीक है तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो दोस्तों यह एक सिंगल इमेज है यह आप देख सकते हैं तो यह हमारा यह वा रखा होगा तो वह आपका वीडियो एड हो जाएगा तो वह भी अगर यहां पर दिखता है तो फीड में मैं आपको दिखा देता हूँ ताकि आपको किसी भी एड को लेकि किसी भी तरीकी की कोई कंफूजन ना हो यह भी देखिए सिंगल इमेज एड है साइन अपकर ऑप्शन आ रहे है तो ऐसे दोस्तों अगर वीडियो एड होगा तो यहां पर वीडियो आएगी ठीक है इमिज की जगा या क्राउजल की जगा यही फर्क होता है सिंगल इमेज क्राउजल और वीडियो एड के अंदर जो कि मैंने आपको हिहां पर बताया और दिखाया ठीक है तो दोस्तों अब हम यहां पर हमनें सिंगल इमेज जाना शिंग जाना वीडियो जाना अब टेक्स्ट एड क्या होते हैं इसके लिए मैंने यह format open कर रखा है text ads जो format है यहां पर आप देख सकते हो इधर यह जब हम text ads कभी हम जब अपने pages वगर में देखते हैं तो हमें right side में top में हमें ऐसे boxes में text ads दिखते हैं यहां पर ठीक है यह preview दिखा रहे हैं यह display और यहां पर अगर हमें top banner में अगर top में देखेगा तो इस तरीके से कई वरी हमें ads दिखरे होते हैं तो मैं आपको हर एक बता रहा हूं और वो भी आपको दिखा रहा रहे हैं इस तरीके से ads दिखरे होते हैं वो झूआ और यहां पर मैंने उसका भी format on कर लिया है इधर मैंने open करके रखा है दोस्तों यह जब हम अपना feed में होते हैं तो यह जो आप add देख रहे हो यह add होते हैं जो हमारे page से ही content को use करके और retail को use करके और हमेरे को spotlight में लेकर आया जाता है तो इस तरीके साथ देखो आपके बहुत सारे ads होंगे तो इनको spotlight ads कहते हैं इन बड़ा focus करा जाता है हमारे ओपर हमारे brand के ओपर products के ओपर और बहुत exclusively अलग से दिखता है तो इसको spotlight ads कहते हैं यह भी हम create कर सकते हैं यहां से ठीक है और दोस्तो message ads क्या होते हैं इसको इस format को भी मैं आपको दिखाता हूं तो अब message ads में हम आगा है जोस्तों यह जब हम अपने messages लोग हमें करते हैं तो हमारे messenger होता है जैसे facebook में भी facebook messenger होता है वहां पर ऐसी linkedin पर भी message लोग हमें करते हैं तो इदे कि sponsored दिख रहा है तो यहां पर इस तरीके से आप personal level पे किसी को messages कुछ targeted audience को और लोगों को industry को भेजना चाहते हैं तो इस तरीके के आप यह message बना कर भीज सकते और person को अगर पंचन्द आता है अच्छा लगता है in advisory भी कर सकता है ठीक है दोस्तों इस तरीके से यह होते हैं आपके message ads, अब दोस्तों हम आते हैं conversation ads में, तो conversation ads क्या होते हैं, वो मैं आपको दिखाता हूँ, तो conversation ads दोस्तों यहाँ पर हम आते हैं, जैसे कि हम facebook में, जो हम conversation यह message ads बनाते हैं, यह conversation ads हैं, जो message ads भी बोल सकते हैं, तो इसके अंदर हम अपना यहाँ पर इस ad का नाम दे सकते sender जो सामने वाले को देखेगा वो हम हितेश गुपता है या फिर अगर आप किसी और को भी sender बनाना चाहते हो मान लीज़े मैं अपने किसी partner को या friend को बनाना चाहता हूं मेरे employee को बनाना चाहता हूं मैं इसको select करूंगा इसको request जाएगी यह approved करेगा तब मैं इसको यहाँ पर sender बना सकता हूँ तो यहाँ पर push का नाम दिखेगा तो इस तरीके से हम यहाँ पर sender भी change कर सकते हैं बना सकते हैं यहाँ पर हम फिर कोई image upload कर सकते हैं जैसे कि मैं यहाँ पर upload करता हूँ और मैं यहाँ पर दोस्तो add formats के अंदर आता हूँ ठीक है add formats में यहाँ पर गया एक image upload कर देता हूँ यहाँ पर आता हूँ और इस image को मैं upload करता हूँ तो यहां पर actual में यह size भी दिखा रहा है तो यह तो मैंने अभी dummy के लिए कर दिया है ठीक है तो इस तरीके से आप जो actual size format है उसी के अंदर आप image को upload करना ताकि आपको जो हो preview proper दिखे तो मैंने आपको dummy के लिए दिखा दिये कि किस तरीके से आप image भी लगा सकते हो यहां पर और यहां पर आपको फुटर में add करना है तो यहां पर आप फुटर में अपनी series के अंदर होगा वहां सब देख लीजेगा तो इस तरीके से आप यह conversation ads बना सकते हो तो लोग जब आपका एड देखते हैं तो वह अगर इंट्रस्टेंड हो सीज में तुरंत conversation शुरू कर देते हैं आपके संग messaging शुरू कर देते हैं और आप उनको capture कर सकते हो वह एक hot lead हो है दोस्तों तो इस तरीके से सिंगल इमेज क्राउजल एड वीडियो एड टेक्स्ट एड्स पॉटलेट एड्स मैसेज एड्स और conversation एड्स मैंने आपको दिखाए तो दोस्तों इसी तरीके से अगर हम अपने कोई objective चेंज यहां पर चेंज करते हैं और job applicant पर आते हैं तो job applicant करना चाहता है तो वह यहां पर अपने एड्स चाला सकता है specific details वेगरा यहां पर डाल सकता है और वह targeted मतला माली जिन job profiles को target करना चाहता है जिस sector के लोगों को target करना चाहता है उनको वह एड्स दिखेंगे तो यह एड्स भी मैं आपको बनाना सिखाऊंगा कि job कैसे आप कम से उमीद करता हो आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगे इससे पहले वाली वीडियो में objectives अलग-अलग formats भी आपको समझ में आ गई होंगे आप इसको समझने के बाद जब आप ads जो हम आपको बनाने सिखाएंगे तो आपको ज़्यादा असानी होगी चीजे समझने में उम अपने LinkedIn के professional network को grow कर सकते हो अपने connections को grow कर सकते हो दोस्तों connections LinkedIn पे बनाना या अपना network जिसको जो कि आप यहां पर देख सकते हो मैं अपनी profile में गया हो profile में आप आप देख सकते हो लग-बग 14,000 के आसपास लोग मेरे संग connected है इस तरीके से लोग हमारे पास request भीजते connect होने क network बड़ा दिखे हमारे संग जादो लोग connected हो वो मत बनाओ आप तो जादा अच्छा है बट meaningful connections अगर आप बनाओगे सही लोगों को आप चुनोंगे तो आपको जो connections है उनसे भी benefit मिलेगा चाहे वो business के terms में हो चाहे वो आपके job के terms में हो या freelancing के terms में हो किसी भी terms में अगर आप LinkedIn पे सही network बनाते हो सही लोगों के संग तो आप यहाँ पर connect हो सकते हो और काफी आपको growth मिल सकती है तो दोस्तों यह मैं आपको 5 tips देने जा रह network को expand कर सकते हो अपने connections बढ़ा सकते हो और उनसे आप benefit ले सकते हो और उनको भी आपसे benefit मिल सकता है तो दोस्तों पहला पहला point जो ज्यादा तर हर LinkedIn के profile में जा लिंग्डिन के tutorials में आप सुनोगे जो की है first point complete and fully optimized profile तो यह पहला point हमेशा ध्यान में रखना है आपको कि आपकी LinkedIn की profile complete होनी चाहिए पूरी और proper optimized होनी चाहिए तो वो उसमें मैं नहीं जाओंगा उसके लिए मैं आपको एक proper description में link दे दूँगा प्लस हमारी इस LinkedIn की series के अंदर भी वो वीडियो है ताकि आप एक perfect LinkedIn profile बना पाओ और अपनी journey को LinkedIn की आगे continue पर पाओ तो यह चीज बहुत जरूरी है complete and fully optimized profile यह जरूर बनाईएगा तो दोस्तों अब हम आते second point के ओपर second point है हमारा connect with right people यह find right people तो दोस्तों सबसे पहले सही लोगों से कैसे हम उनको ढूंड़ें सही लोगों से कैसे connect हो वो मैं आपको बताना चाहता हूं किसी से भी connect होने से पहले मैं अपना example लेता हूं मैं एक digital marketer हूं professional हूं मैं training भी देता हूं ठीक है तो दोस्तों अब कहाए कि मेरे linkedin profile के अंदर अगर मैं किसी को भी देखता हूं तो मैं जनरली दो चीजों का ध्यान रखता हूं जैसे कि मान लीजे अगर मैं जनरली मैं दो तरीके के लोगों के संग connect होता हूं या तो वो लोग मेरी industry digital marketing या website या graphic या branding से related या तो वो उस profile में हैं job करते हैं company चलाते हैं तो उस तरीके के लोगों को तो मैं जो उनका profile मुझे अच्छा लगता है मिरे को लगता हूं से मुझे connect होना चाहिए तो मैं उनका profile देता हूं और फिर मैं उन लोगों को connection की request भीजता हूं तो उससे benefit क्या होगा जो मेरे को लगता है कि अगर मेरी industry के लोग होंगे तो या अगर कभी मेरे को उनसे business से related connect करना हो तो मैं easy connect करूंगा और वो मेरे काम भी आ सकते हैं मैं उनके काम आ सकता हूं क्योंकि हम same business से connected हैं दूसरा कि हम hiring के लिए उनसे बात कर सकते हैं उनके references में बात कर सकते हैं क्योंकि הוא हमारी industry से हैं वो हमसे बात कर सकते हैं इससे related ए उसके अलावा दोस्तों अगर वो हमारी industry से हैं तो जो content हम put करते हैं क्योंकि मैं regular content put करता हूं अपने ंप् रिलेक्षन या Jet धने defence सब्सक्राइब करे या सब्सक्राइब कीर एरी में सब्सक्राइबुकर्णाइब करें क्या मसली इंडेस्टी है तो टा सब्सक्राइब मारी इंडिस्टीज है दूसरा दोस्तों में उन तरीक उन उन कंपनी से धेकता हूं बिकाउस हमारे डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड बिसनस धंए क्यों घ्मार उनको अगर उसमें पर उसमें हममे出 इसिंच पर दे चोंड़ा जो हमारेखाई गता है'll को सकते हैं या हम उन लोगों को च्रोंट कर सकते हैं कि वह हमारे संग कनेक्ट हो तो दोस्तों कनेक्शन भूत मैनिंगफूल होने जी मैंने आपको मेरे ही प्रफाल का मेरे इंडिस्ट्री का एक एक जामपल दिया है आप अपनी इंडस्ट्री के इस तरीके से सोचिए कि तिल लोगों से आपको connect होना है प्यक्त सही लोगों को ढूंडोगे सही लोगों के संग connect होगे तभी आपकी सही तरीके से नेटवरकिंग बनेगी बढ़ेगी connections भी तेरी से बढ़ेंगे free of cost बिलकुल और आपको बहुत जाधा benefit होगा ठीक है आप दोस्तों हम बात करते हैं तीसरे point के बारे में third point के जब हम किसी से connect होते हैं तो हमें ऐसे नहीं रेंडम ली बस किसी को देखा connect के ओबर हमने यहां पर गए मैंने इसको देखा चाहिए यूट्यूबर है तो लो मैंने इसको connect पे click कर दिया ऐसे connect नहीं होना दोस्तों हमेशा आपको किसी से भी connect होना है तो यह जो तीसरा point है वो है customize node for connection request तो यह कैसे होगा दोस्तों इसका मतलब क्या बताता हूं मान लीजिए यह person है मैं इसे connect अगर मिरे को लग रहा होना चाहि थी तो मैं यहां पर click करूंगा और मैं इनके यहां पर profile में गया ठीक है अब connect होने से पहले मैं देखूंगा इनकी headline में कहरा देखूंगा प्लस इनका कुछ description है कुछ highlights है यहां पर इनकी activities है प्लस मैं कुछ explore करूंगा इनके बारे में यहां पर ठीक है और अगर मेरे को तो हम एक note डाल सकते हैं ठीक है तो जब हम किसी को note डालते हैं तो इस तरीके से आता है customize note मतलब you can customize this invitation यहां पर मैं लिख सकता हूं के हम यहां पर like हम add a note जब हम यहां पर करते है add a note इधर हम यहां पर click करेंग add a note पे तो हम यह message डाल सकते है like hi hi i am hitish gone through your profile मेरे को पसंद आया में interesting लगा हम same business में है मतलब बहुत मतलब आपको 300 character हैं आप लगवक 1500 character के अंदर अंदर लिख के दीजिए कि आप उनके बारे में कुछ बता रहे हैं कि मतलब आप उनके बारे में कुछ जानते हैं आपने उनके बारे में कुछ पढ़ा जो आपको interesting लगा तो ऐसा कुछ बड़िया सा note बनाके आप उनको डालिए यहां पर लिखिए note को और यहां पर आप उसको send invitation के अंदर यहां पर click कर दीजिए तो जब उनके पास आपका notification जाएगा तो वो इस message के संग जाएगा तो वो जादा personal level पे person आपको connect करेगा ठीक है और आप किसी के ब बात करते हो सामने को लोगता है कि हमनों मेरे बारे पड़ा उन्होंने देखा ऐसे रेंडम नहीं है तो सबसे जादा chance होता है कि वो आपको connect करेगा जो बहुत सारे professional लोग होते हैं वो बहुत meaningful और limited connections बनाते हैं और वो तभी बनेंगे जब आप उनको कुछ meaningful बात बोलोगे आप उनको दिखाओगे कि आप उनके profile से बहुत impressed हो और वो भी आपके profile के पे जाएं देखें तो ज़्यादा strong connection बनता है तो इस बात का आपको ध्यान रखना है दोस्तों ठीक है आप दोस्तों हम यहाँ पर बात करेंगे हमारे fourth point के बारे में तो जो हमारा fourth point है दोस्तों वो है ask for an introduction ask for an introduction इसका मैं आपको मतलब समझाता हूं माल लीजिए कि आपके connection में ऐसा कोई person है जिसके connection में कोई ऐसा person है किसी company में जहां पर आप connect होना चाहते हो या वहां आप job करना चाहते हो या business के थ्रू आप इंट्रेक्ट करना चाहते हो वो आपके connection में नहीं है बट वो उनके connection में है तो आप अपने connection से जो आपके से connected है उनसे request कर सकते हो उनके message drop कर सकते हो ठीक है आप एक message drop कर सकते हो कि मतलब हाई मिरनाम हितेश है और मैं आपके profile आपके connection हूं LinkedIn के अंदर आपके profile में so and so person है वो उनसे मैं connect होना चाहता हूं reason behind है जो भी आपको reason why एक story बनानी है आपको कम से कम सब्दों में story बनानी है ताकि अगर सामने वाला connection उसको लगता है कि आप genuine हो और आप genuine चीज़ डिमांड कर रहे हो उनसे तो वो आपके लिए effort लगा सकते हैं और वो introduce कर सकते हैं तो आप उनसे भी connect हो सकते हो जिनसे आप connect होना चाहते हो उस connection के through जो की आपके connections में हैं मगर उसके लिए आपको एक proper genuine reason देना होता है सामने वाले को genuine एक message बना के देना होता है उसको उसमें interest आना चीए genuine लगना चीए तो वो जरूर आपके लिए effort करेंगे ऐसे हमने बहुत सारे connections connect करें जो हमारे connections डिरेक्ट नहीं थे बढ़ हमारे connections के connections के अंदर वो आते थे और वो हमारे से connect हो गए उनसे हमें benefit हुआ business के terms में benefit हुआ और हमारा जो connection network है वो और strong हो गया तो दोस्तों यह point आप ध्यान रखिएगा यह चोटी चोटी बात है चोटी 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 टिप्स regular long term में अगर आप ध्यान रखोग अब दोस्तों हम बात करते हैं पांट में पॉइंट के बारे में फिफ्ट पॉइंट जो की है engage in the news feed मैं बताता हूं कैसे हम यहां पर आई यह मेरा news feed है ठीक है दोस्तों अब जो लोग मेरे connections में हैं उनको यहां पर मेरे कोई post दिखता है ठीक है कोई वीडियो दिखता है को image दिखता है तो जिन उन लोगों के अगर मेरे को posts पसंद आते है genuinely तो मैं उनको अगर like करता हूं को reaction देता हूं ठीक है comment करता हूं ठीक है तो उन लोगों को मेरी presence का उनके connection में होने का पता रहता है, कि हाँ, ये person मेरे सम्ट connected है, मेरे सम्ट عôDHS मेरे post पर react करता है, ठीक है, मैं कोई, मतलब cold ये थंडा connection नहीं हूँ, मैं अपने connection के संब engage होता हूँ, मैं respond करता हूँ, मैं react करता हूँ, इससे क्या होता है कि जो लोग आपके connections है अगर आप उनके संग connected हो आप engage हो उनके post उनके content के संग तो वो भी आप लोगों को उतनी ही priority देते हैं वो भी आपके अच्छे quality content के संग react करते हैं इंगेज होते हैं और दोस्तों यही connection है eldcl ko ओने में लिए इंगेज्गों करते में मतलब एंगेज़्वन करते हैं इस वाद का आपको ध्यान रखने हैं दोसतों एंगेज होना अपने कनेक्शन के संग बहुत ज़रूर है ताकि वह भी आपके संग कनेक्ट हो और यह हेल्दी नेटवर्क बने तो दोस्तों आपने लिंग्डेन को फ्री ऑफ को ग्रो करना और अलग लेवल पर अपने बिजनस करियर को ले कर जाना यह लिंग्डेन के प्लैटफॉर्म के थ्रू पॉसिबल है वह भी फ्री ऑफ कोस्त तो इन पांचों बातों का ध्यान रखेगा इन टिप्स का ध्यान रखेगा बहुत काम आएंगे आपको आप लिंग्डेन का प्लैटफॉर्म यूज करते हो उसकी कोई सर्विसेज यूज करते हो या उसको एडवर्टीजमेंट करते हो तो बहुत जरूरी है यह पता होना के लिंग्डेन के कस्टमर सपोर्ट से कैसे बात हो सकती है तो दोस्तों वह मैं आपको तरीका बताने जा जाएगे अब दोस्तों एडवर्टाइज में जब आएंगे तो केंपें मैनेजर एकाउंट में हम आ जाएंगे तो केंपें मैनेजर एकाउंट में दोस्तों हम अपने एडवर्टीजमेंट या मार्केटिंग कर सकते हैं एडवर्टीजमेंट चला सकते हैं तो अगर आप करते हैं आपको कुछ इशसा रहा है जो रिसवल नहीं हो पा रही है तो उसके लिए आप से कैसे कांटक्ट कर सको जैसे कि माल लीजे कि आप ने सिर्फ यह नहीं कि आप पाउंचा सकते हो लेंडिन सपोर्ट तक वह आपको को बता हुआ तो दोस्तों यहां पर जैसे कि आप देख सकते हो उदर एक साइन आ रहा है इदर क्लिक की तो यहां पर आप देख सकते हैं दोस्तों एदर इसका मतलब यह नहीं है कि वो अनेबलेबल रहता है तो यहां पर जब प्रसकें बात कर सकते हैं तो अभिनेबलेबल है इसके यह पर इसकेमें आपकोने इन दिखा पा रहा हुआ हो कर सकते हैं तो अब क्रिएट सपोर्ट टिकेट में क्लिक करता हूं क्योंकि चैट का ऑप्षन तो मार्केटिंग सॉलीशन आपको मिलता है बढ़ हर जगा जरूरी नहीं है कि आपको चैट का ऑप्षन मिले तो यहां पर क्या होता है देखिए आप जैसे लिंक देख सकते हो सब्सक्राइब करते हैं तो आप यहां पर क्लिक करोगे तो सपोर्ट टिकेट कैसे आप जन्रेट कर सकते हो वह भी बताऊंगो इसमें आपको तो इस तरीके से आप जो भी आपको इसू जा रहे हैं वह वाला सॉलूशन वह वाला आप डिपार्टमेंट चूस कर लो कॉर्परेट बिलिंग है सेल्स नेविगेटर है कौन सा है उसको चूज करके जैसे मैंने मार्केटिंग सॉलूशन एड्स का कर लिया मार्केटिंग सॉलूशन में अब यहां पर देखे आ गया ना चैट विद सपोर्ट तो यह जब होती है उनकी तो आ जाता है कि आपके सामने अभी हुआ कि अभी अने विलेबल दिखा रहाता है अब यह हो गया अब मैं लाइक यहां पर लिख देता हूं एड्स दोस्तों यह करा अब मैं यहां पर चैट नाव पर क्लिक करुगा जैसे मैं यहां पर चैट नाव पर क्लिक करुगा अब यह प्रसेश शुरू होगा thanks for filling in the form please wait while we connect you with the marketing solution specialist तो अब यहां पर आ गया है दोस्तों I am sorry it looks like there are no available marketing solution consultants to chat with you at this time we do not want to make sure we answer your questions so please try to re-initiate chat here later and create a case to our तो यहां पर दोस्तों अभी हो सकते हैं COVID-19 की वरा से या फिर यह जो problem चल रही है lockdown की उस वरा से issues आ रहे हैं और यह issues सब जगा ही आ रहे हैं यहां पर आपके जाए Facebook हो कहीं पर हो Google हो तो इसलिए बट आपको यहां पर मैंने यह दिखा दिया कि आप easily अपना क्लिक करके चैट पे अगर आपको advertisement करने में कोई यूशू आ रहा है आपको या ads disapproved हो गए या कोई और यूशू आ रहा है आपके advertisement से related आप सीधर जो यहां पर services हैं उनके अंदर सिर्फ create ticket का option है तो ticket कैसे create करने है वह भी मैं आपको बता दो इसका भी आपको जवाब मिलेगा तो देखे create ticket पे आप क्लिक कीजिए अब जैसे ठीक है मैंने create ticket पे क्लिक करा आप यहां पर मैं को अगर में को billing में इशू आ रहा है जो भी में to help page कि क्या आपको इशू आ रहा है तो मैं लिख देता हूं ads not running मैं ऐसे लिख देता हूं ठीक है यह मैंने लिख दिया अब यहां पर मैंने जैसे अपने जवाब लिखा यहां पर कुछ चीजिया आ गई मगर वो लिख रहा है कि for more help leave us a message तो आप में create यहां पर क्लिक करो य जिससे मैंने यह LinkedIn का account बना रखता है और यहां पर मैं अपनी company का नाम डाल देता हूं जैसे मैं यहां पर नाम डाल देता हूं media by llp ठीक है do you already have a LinkedIn ads account तो मैं yes कर दूंगा हां मिर पास है ठीक है और यहां पर please selected details of LinkedIn account below तो यह LinkedIn ads account URL आपको यहां पर डालना होगा जो भी आपका ad account है जिसमें आप चला रहे हो उसका आपको यहां URL डालना होगा यहां पर आपको जो issue आ रहा है वेर्द एक्स्पिरेंस देशू वह जो issue आपको दिख रहा है उस वाले का page का URL डालना होगा issue type आपको यहां पर बताना होगा कि किस से related आपका issue आ रहा है review से related है किस चीश से रहेगा और अगर आपका को screenshot है को attachment आपको दीने तो यहांसा आप attach कर सकते हो तो यह पूरा form fill करके submit कर देना तो उनका आपकी mail ID के उपर जवाप आएगा ठीक है तो यह मैंना आपको तरीका बताया दोस्तों तो आप ticket तो आप किसी भी चीज में raise कर सकते हो ठीक है तो चाह अगर तो उसके अंदर भी अगर आपको कोई issue आ रहा है आपने कोई premium services ले रखी है लिंग्डिन से तो बहाँ पर भी आप support ticket raise कर सकते हो और support ticket raise करने का तरीका वही है जो मैंने अभी आपको बताया पर marketing solutions जो होते हैं जहां पर हम advertisement run करते हैं business देते हैं LinkedIn को वहाँ पर chat को option द कर सकते हैं इन दुनों थोड़े दिक्का तारीक कोई 19 के वारा से बट आप इसली कर सकते हो तो दोस्तों अगर आप Twitter पर आना चाहते हैं grow होना चाहते हैं Twitter से अगर आप पैसा घमाना चाहते हैं या Twitter को अच्छे से use करना सीखना चाहते हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए है दोस्तों Twitter पे बहुत ज़्यादा public आ रही है और वो time to time बहुत ज़्यादा grow होता जा रहा है उससे लोग बहुत ज़्यादा अपने business growth कर पा रहे हैं personal growth कर पा र पा रहे हैं तो इसलिए ये वीडियो उन सब लोगों के लिए है जो अभी तक Twitter पे नहीं आए हैं या आना चाहते हैं या आ चुके हैं बट वो grow नहीं हो पा रहे हैं या उससे वो पैसा नहीं कमा पा रहे हैं तो इस वीडियो के अंदर दोस्तों हम Twitter के बारे में आपको कु माना है काम्याब बनना है और Twitter पे अपनी growth करनी है personal भी और professional भी तो ये वीडियो पूरा अंतक देखेगा और practical इसको apply कीजिएगा तो दोस्तों देखते हैं और चलते हैं digital marketing services के लिए या consultancy के लिए आप मुझे call कर सकते हो तो दोस्तों पहले हम जानेंगे Twitter क्या है Twitter दुनिया की सबसे बड़ी social media platform websites में से एक है Twitter एक micro blogging भी आप कह सकते हो बहाँ पर लोग और जो communities हैं एक दूसरे के संग interact होती है Twitter पे अगर आप एक register user हो तो उस पे आप messages कर सकते हो, post जाल सकते हो जिसको tweets कहा जाता है दोस्तों जाच हम Facebook ये Instagram पे होते हैं तो उसको हम post बोलते हैं वैसे Twitter पे अगर आप कुछ भी message ये post करोगे तो उसको tweets कहा जाता है आप अगर कोई भी tweet करते हो तो इस tweet का जो आप character limit होता है वो 280 characters का होता है इसके अंदर दोस्तों जो registered users होते हैं वो other users को follow कर सकते हैं facts तो दोस्तों जो Twitter है वो चार लोगों के द्वारा create करा गया था और वो March 2006 के अंदर existence में आया था और उसका जो launch करा गया था जुलाई 2006 में Twitter की officially launch हुआ था तो दोस्तों Twitter जो है वो already 321 plus million users के द्वारा actively use करा जाता है और 80% of the users Twitter को mobile पर use करते हैं 83% world के जो top leaders हैं वो Twitter पे हैं Twitter पे एक दिन के अंदर 500 plus million tweets होते हैं तो दोस्तों इसका मतलब 6000 tweets per second और ये बढ़ता जा रहा है Twitter पे दोस्तों आज की date के अंदर जो सबसे जादा जो emoji use होती है वो face with tears of joy दोस्तों 65.8% US companies जिनके 100 plus employees हैं वो Twitter को as a marketing platform use करते हैं for their business growth और दोस्तों 70 million dollar से जादा Twitter पे ads के उपर spent हुआ था सन 2017 के जो facts हैं उसके according 92% companies Twitter पे एक दिन में एक बार tweet तो करती हैं उसके अलावा 42% जो companies हैं वो एक बार से लेके 5 बार के बीच में एक दिन में tweet करती हैं और दोस्तों 19% ऐसी companies हैं जो 6 बार से लेके 10 बार एक दिन के अंदर tweets करती हैं और दोस्तों अगर आप tweet करते हैं और with image अगर आप tweet करते हैं तो उसको 150 times जादा भैतर response या retweets मिलते हैं और दोस्तों Twitter के अंदर अगर आप कोई tweet कर देते हैं तो उसको आप edit नहीं कर सकते अगर आपने एक बार post कर दिया है हां मगर आप उसको delete कर सकते हैं तो दोस्तों अब हम जानेंगे कि आपको Twitter पे क्यों होना चाहिए या Twitter के benefits क्या हैं क्यों हमें Twitter पे आना हैं और उसके क्या क्या फायदे आप लोगों को मिलेंगे तो दोस्तों सबसे पहला कि Twitter के through आप easily अपनी कोई भी research या information को promote कर सकते हो अगर Twitter पे आपके पास लोग community है लोग आपके संग जुड़े हुए हैं तो उसमें आप कोई भी चीज अगर tweet करते हो उसमें आप अपना blog का, website का, general का, stories का, videos का link दे सकते हो ताकि लोग उस information को अगर explore करना चाहें तो उस link पे click करके वो उस महाँ पर जा सकें और उस information को देख सकें तो ये एक easily promotion करने का तरीका है दूसरा दोस्तों benefit है कि आप Twitter पे अपनी बात को या अपने काम को जादा तेजी से easily आप logo तक पहुँचा सकते हो tweets और retweets की मदद से तीसरा benefit दोस्तों कि Twitter पे आप अपने industry के जो experts हैं आपकी field के जो experts हैं या जो आपके business से related जो लोग हैं या जिन आप चीजों में या fields में interest रखते हो उनके experts को आप follow कर सकते हो ताकि आप उनके संग connect रहें fourth benefit है दोस्तों कि आप अपने industry के experts या उनको जो लोग follow करते हैं या others followers के संग एक healthy relationship बिल्ड कर सकते हो उनके संग एक strong community create कर सकते हो ये Twitter के बहुत बड़े benefits में से एक है fifth point है दोस्तों जिसके लिए Twitter जाना जाता है कि आप day to day update रह सकते हो बिलकुल latest news से हर अलग-अलग sector की क्योंकि हर company हो, organization हो, government sectors हो, politics हो, news हो, media हो हर कोई Twitter के ओपर बहुत active रहता है उस पे आपको latest updates, trends आपको मिलते हैं जिसको आप instantly share कर सकते हो अपने followers के संग अपनी community के अंदर ताकि आपकी भी growth हो और आप up to day रहूँ Twitter के through six point है दोस्तों के आप बहुत तेजी से अगर आप active हो Twitter के ऊपर तो अपनी new audience तक आप reach बना सकते हो बहुत easily seven point है दोस्तों आप अपने काम का लोगों से feedback ले सकते हो या लोगों के काम के ऊपर अपना valuable feedback दे सकते हो eight point है दोस्तों के अगर आप follow करते हो किसी चीज़ को और आप proper comments का जवाब देते हो tweets करते हो, retweets करते हो तो आप इस platform का फायदा उठा सकते हो कि बहुत सारी ऐसी conferences होती है ऐसी seminars होते हैं, ऐसे valuable events होते हैं जहाँ पर आप directly नहीं जा सकते but वहाँ पर आप उनमें participate कर सकते हो, अपने suggestions दे सकते हो, discussions कर सकते हो ताकि community को भी उससे फायदा हो और आपको भी community से फायदा हो ये एक बहुत benefit है Twitter के platform का तो दोस्तों अब हम Twitter पे कैसे practically आप account create कर सकते हो, उसके important settings, features ये सब चीज़े हम आपको mobile पे practically करना सिखाएंगे और दोस्तों वो सीखने के बाद और उसको आप अच्छे से देखिएगा, उसके बाद हम आपको इसी वीडियो के अंदर बताएंगे कि कैसे आप जब एक बार use करना सीख जाओ, तो organically आप कैसे grow कर सकते हो, उसके tips और setries बताएंगे और Twitter से कैसे आप पैसे कमा सकते हो, earn कर सकते हो, वो भी हम आपको बताएंगे तो पहले तो हम जल्दी से mobile screen पे चलते हैं और सीखते हैं Twitter को use करना तो दोस्तो एप स्टोर से आप Twitter की एप को download कर सकते हो, मैंने Twitter आपको पहले से ही अपने phone में download कर रखा है तो मैं आसे directly इसको open करूंगा, open करने के बाद मुझे दो option शो हो रही हैं, एक login का और एक create account का अगर आपका पहले से Twitter पर account है तो आप login कर सकते हो, मैं यहाँ पर create account पर click कर रहा हूँ यहाँ पर आप नाम अपना लिख दीजिए नाम लिखने के बाद यहाँ पर आप अपनी email या फिर phone number का use करकर account create कर सकते हो, मैं यहाँ पर email का use कर रहा हूँ email यूज करने के बाद आप यहाँ पर date of worth डाल सकते हो, date of worth डालने के बाद यहाँ पर आप next पर click करेंगे जैसे ही, हम यहाँ पर sign up पर click करेंगे, हमने जो email id यहाँ पर डाली थी उस पर एक code आएगा, verification code, वो verification code आपने यहाँ पर डाल देना है और उसके बाद next कर देना है, जैसे ही आपका यह next होएगा, आप यहाँ पर अपना password चूज कर सकते हैं, कोई भी, वो password 8 character से ज़्यादा का होना चाहिए, मैं भी अपना एक password चूज कर लेता हूँ Password के बाद आप next पर क्लिक करेंगे, चूज करने बाद password, नेक्च पर जैसे आप क्लिक कर होगँ, आप अपने यहाँ पर account सेट अप कर सकते हो, यहाँ पर यह कह रहा है,isk a profile picture, आप अपने कोई भी प्रोफाइल पिचर चूज कर सकते हो, जैसे आप यहाँ पर key part लिक कर ग और अपनी gallery में से भी photo choose कर सकते हो मैं यहाँ पर gallery में से photo choose कर रहा हूँ gallery में से जिसे मैंने फोटो choose करी और आपप्लाइपर क्लिक है तो हमारी prayerful photo set हो गई अब आपड़ हम next पर क्लिक करेंगे अब हमें कहा रहा है कुछ describe कर रहा है आपको तो मैं जैसे एक student हूँ, तो मैं लिख देता हूँ, I am a student, आप जो भी हैं, जो भी आपका profession है वह आप लिख सकते हैं, फिर आपर हम next पर click करेंगे, next पर click करने के बाद हमारे जो contact है, उसको sync करने के लिए बोल रहा है, मैं यहाँ पर note ना उपर click कर रहा हूँ अभी, उसके बाद ही एक पूछर आम से, what are you interested in, हमारे जो interest है वहम बता सकते हैं, sports फिम हैं, Indian में, Hindi Music, Punjabi Music, Entertainment, Lifestyle, मैं अपने इसाब से जो choose करना में, आप चूज कर रहा हूँ, आप भी अपने according में, जो आपकी पसंद है, उसके according आप चूज कर सकते हैं, अपने interest को, और next पर click कर जाएंगे, उसके बाद देखो, आपकी suggestion, जो आपने choose के हैं, उसके according आपको suggestion मिलें, शुरू हो जाएंगे, जैसे हर्दिक पांडिया, या विराट को लिए आए हैं, इनको आप यहां से follow भी कर सकते हो, इसके बाद दोस्तों, आपका जो twitter account बन चुका है, इसमें आपको कुछ आप basic settings के बारे में बता देता हूं, कि basic settings क्या हो ज़िए twitter account की, जैसे हम यहाँ पर three lines पर click करेंगे, यहाँ पर हम अपनी profile पर click करेंगे, तो हमारी profile खुल के आजेगी, हम अपनी edit profile को edit कर सकते हैं, हम तो यह photo हमारी apply हो गई, अब गर हम अपनी location बताना चाहते हैं, यहाँ से हम अपनी location भी बता सकते हैं, जैसे मैं New Delhi में रहता हूं, तो मैं अपनी location New Delhi डाल दूँगा, अगर आपकी कोई website है, तो आप अपनी website भी डाल सकते हों, और यहाँ पर save कर सकते हो, तो हमारी जो भी ह होगी, settings हो, save हो जाएंगी, ठीके दोस्तों, अब और settings जो मैं आपको बताने जा रहा हूं, वो हैं, जैसे settings and privacy आप जाओगे जब, तो account में जब आप किलिक करोगा, तो अब अपना username पर, अगर आपको change करना, जैसे आपको यह username पसंद नहीं है, तो आप कुछ और username भी डाल पड़ेगा, और उसके बाद आप अपना mobile number add कर सकते हो, ऐसे ही दोस्तों, गर आपको email address जो change करना है, या फिर नया डालना है कोई, तो उसके लिए आपको पहले password डालना पड़ेगा, दोस्तों, गर आपको password चेंज करना है, तो उसके लिए आप जो आपका current password है, वो और नया password को डालोगे, फिर confirm करोगे, और अपडेट password जैसे आप किलिक करोगे, तो आपका password भी update हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, अगर आपको अपनी app में से अपनी जो id login है, उसको logout करना है, तो सबसे नीचे जो red color में लिखा हुआ है logout, वहाँ पर जैसे आप किलिक logout हो जाएगी, और अगर तो आपको अपना ट्विटर का account प्रमानेटली deactivate करना है, तो यहाँ पर जो आपको option दिखा है, इसको आप किलिक करोगे, और नीचे जाओको तो deactivate का लिखा हुआ है, यहाँ पर आप किलिक करोगे, तो आपका account जो है ट्विटर का वो deactivate हो जाए यहाँ पर सर्च का बटन है, यहाँ पर सर्च के बटन में हमी जो भी लोग जाएए जैसे मैं आख्षे कुमार को लिखता हूँ यहाँ अपर, अगर आक्शे कुमार को मैं follow करता हूँ और यहाँ पर मैं इसके all tweets को कर देता हूँ, तो अक्षे कुमार आप जितने भी tweets डाल तो वो सारे मुझे अपनी फीड पर शो होने लग जाएंगे अब उसमें क्या होता है दोस्तों जैसे ये कोई मरेंदर मौधी जी ने कोई ट्विट क्या हुआ है इसको मैं लाइक कर सकता हूं यहां सी किसी अधर एप पर मुझे शियर करना तो यहां से मैं शियर कर सकता हूं अगर मुझे रिट्विट करना है रिट्विट से क्या होता है दोस्तों कि जैसे आप रिट्विट कर गए तो यह ट्विट चो है सेम का सेम आपकी प्रोफाइल पर आपके थू ही एक रिट्विट हो जाएगा ठीक है दोस्तों अगर आप इस पर कुछ कमेंड करना चाहते ह अगर आप देना चाहते हो, तो वो भी आप दे सकते हो, ठीके दोस्तों, अगर आपको एक नया कोई tweet लिखना है, तो आप कैसे लिखोगे, दोस्तों, जैसे यहाँ पर आप यह plus का sign देख रहे हो, यहाँ से जैसे मैं tweet करतेता हूँ, hello, जैसे मैं hello लिखके लिखूँगा, तो मैं यहाँ पर दोस्तों, चूज कर सका हूँ, अगर मुझे कोई photo लगानी है इस tweet के साथ, तो मैं यहाँ से कोई photo भी लगा सकता हूँ, जैसे मैं यह अपनी photo लगा देता हूँ, और दोस्तों, जैसे मैं यहाँ पर tweet पर click करूँगा, तो यह tweet चो है, publish हो जाएगा, तो नरेंदर मोदी जी जो है, वो मुझे automatically ही tweet के अदर पहले से ही tag हो जाएंगे, तो हमें इसमें tag करने की यूरूत नहीं पड़ती है, जैसे मैं इसको नरेंदर मोदी जी को hello लिखूँ और tweet करूँगा, तो नरेंदर मोदी जी के तक यह बात हमारी पहुच जाएगी, ठीक है मतलब क्या चल रहा है, ट्विटर पर ट्विटर के दुनाय में क्या चल रहा है, तो देखो दोस्तों ये है, जैसे एक्समक्स विद कोका कोला, ये जो trend है, इंडिया के अंदर ये trend हो रहा है, ठीक है दोस्तों, don't wait, vaccinate, तो ये जो trend होते हैं, जो भी, hashtag जो trend होते हैं, वो आ देखते हैं, ठीक है दोस्तों, तो ये कुछ जो basic settings थी, जो मैंने आपको पता है, ट्विटर के बारे में, उमीद आपको पसंद आई होगी, thank you दोस्तों, तो दोस्तों, उमीद करता हूँ, आपको easily समझ में आ गया होगा, कैसे आप ट्विटर को use कर सकते हो, start कर सकते हो, त तो दोस्तों, पहला है, कि आप अगर ट्विटर पे हो, तो आपको ये habit बनानी पड़ेगी, कि आपको लोगों को reply करना, retweet करना, regular basis पे, daily basis पे करना होगा, दूसरा point है दोस्तों, कि अगर आप एक community से, ट्विटर पे आप हो, और active हो, तो आपको consistently, आपको valuable content या अच्छी information लोगों को regular basis पे provide करनी होगी, ताकि लोग उसके संग interact करें, और directly, indirectly आपकी followership भी बड़े, third point है दोस्तों, कि अगर आप Twitter पे regular active हो, तो आपको ये हमेशा धान रखना है, कि trending topics कौन से चल रहे हैं, कौन से hashtags, आज की date में बहुत ज़्यादा common है, लोग use कर रहे हैं, trend कर रहे हैं, तो आपको अपने tweets में, retweets में आपको उन hashtags का use करना है, ठीक है, आपको trending topics के ऊपर लोगों को valuable information देनी है, या content देना है, तो इस बात का आपको ज़रूर धान रखना है, fourth point है दोस्तों, कि आप Twitter पे जो influencers हैं, उनके संग आप अपनी engagement बढ़ाएं, ये आपको बहुत ज सदा benefit देगा long term में, fifth point है दोस्तों, कि आप लोगों को Twitter की जो chats हैं, उनमें participation करना चाहिए, sixth point आप regular basis पे सही लोगों को follow करो, organizations को follow करो, experts को follow करो, ताकि उनकी साथ-साथ आपकी भी growth हो, seventh point है दोस्तों, कि Twitter पे आपका जो bio है, वो बहुत ज़्यादा effective होना चाहिए, सही होना चाहिए, कोई गलत information उसके अंदर नहीं होनी चाहिए, ताकि कोई भी जब आपकी bio देखे, उससे वो impressed हो, और उससे उसको आपकी USP's के बारे में उसको पता लगना चाहिए, तो दोस्तों, eighth point है, कि आप खुद Twitter चैट को host करें, उसमें आप trending topics, current affairs, कुछ भी जो लोगों को पसंद है, उसमें लोगों का interest है, आप Twitter चैट को host करें, ताकि लोग उसमें participate करें और आपके संग उनका interaction engagement बढ़े, ninth point है दोस्तों, कि आप लोगों के संग conversation start करें, लोगों के संग आप interact हों, जितना ज़्यादा ज़्यादा आप कर सकते हों, क्योंकि यही है जो आपकी community को बहुत ज़्यादा strong बनाएगा, आपके followers increase होंगे, आपके भी जो tweets हैं, लोग आगे retweet करेंगे, लोगों तक आपकी और ज़्यादा पहुँच बनेगी, तो यह जो मैंने आपको benefits बताएं हैं, points बताएं हैं, लोगों को tag करो, ज़्यादा लोगों को tag करो, यह इस वरह से मैं आपको बता रहा हूँ, ताकि Twitter पे आना, उसको use करना, मगर भाँ पर एक growth पाना, और भाँ से अपना benefit आपको मिले personal level पे, आपकी organization को उससे benefit मिले, पूरी community को उससे benefit मिले, तभी सही मायनों में आप उस platform का सही use कर रहे हो, तो दोस्तों, अब है सबसे important parts में से, कि अब आप एतनी महनत करेंगे, अपना जब Twitter का account grow करेंगे, तो अब आप कमाएंगे कैसे, तो किस तरीके से आप Twitter से income generate कर सकते हो, उसके बारे में मैं आपको 4 points बताऊँगा, पहला है दोस्तों, अगर आपके 10,000, 15,000, 20,000 followers हो जाते हैं Twitter के उपर, तो आपको Twitter पे sponsor tweets मिलने शुरू हो जाते हैं, जिसके लिए आपको जो भी organization या company या individual आपसे sponsor tweet कराना चाहता है, वो आपको उसके लिए pay गरता है, second है दोस्तों, आपको affiliate products मिलने शुरू हो जाते हैं, आपको affiliate marketing के offers मिलने शुरू हो जाते हैं, जिसमें आपको commission basis पे भी मिलते हैं, कि अगर आपके Twitter account के थ्रू कुछ बिखता है, या आपके link के थ्रू कुछ बिखता है, तो उसमें आपको 1 percentage commission मिलती है, वो 20%, 30%, 40%, 60% तक भी उते हैं, डिमेंड करता है, वो क्या product services हैं, या आप लोगों को fees भी मिलती है, अगर आप को प्रोड़क को promote करते हो, third है दोस्तों, आपके अगर followers हैं, तो आप अपने खुद के जो products हैं, उनको आप लोगों तक पहुँचा सकते हो, promote कर सकते हो, अपनी services उनको बता सकते हो, ताकि आपके product services लोग buy करें, purchase करें और उनको दूसरे लोगों तक भी पहुचाएं, और fourth है दोस्तों, कि आप अपने followers की power से, Twitter के जो आपने growth करी है, उसकी power से आप अपने website पे आप traffic लेकर जा सकते हो, अपनी app पर traffic लेकर जा सकते हो, awareness उसकी बढ़ा सकते हो, वहां से business generate कर सकते हो, lead generate कर सकते हो, तो दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में Twitter का account किस तरीके साब create कर सकते हो, बहुत है simple, easy steps में बताएंगे, तो पूरा वीडियो देखेगा, अंतक, so that आप भी account create कर पाएं, दोस्तों, सबसे पहले आप अपनी कोई email id open कर दिजेगा, ताकि आप उ new tab open कीजिए, और यहां पर आप डालिए, twitter.com, तो जैसे आप यहां twitter.com डालेंगे, क्योंकि आपको कोई account नहीं है, तो इस तरीके से आपके सामने यहां आ जाएगा, अगर account होता तो आप direct भी login करके access कर सकते हैं, नया account बनाने के लिए, यहां पर आप sign up पर click कीजिए, और यहां पर हम नाम डालते हैं, हितेश, next, यहां पर आप mobile number या email id दोनों से बना सकते हैं, आप mobile number से भी अपना account create कर सकते हो, या use email instant, तो instead, तो यहां पर हम जैसे click करेंगे, तो हम अपनी email id से अभी आपको बना कर दिखा रहे हैं, ठीक है, click-pandas-india-add-gmail.com ठीक है, तो आपको देखना है कि आप अपने mobile number से बना रहे हैं, अपनी email id से बना रहे हैं, आपकी चोल से, तो यहां पर आप डाली, अपनी mail id से भी आपको बनाना है, यहां पर date of birth, जो भी आपका date of birth है, वो आप डाल सकते हैं, यहां पर आप अपना date कि यह डाल सकते हैं और यहां पर नेक्स्ट कर सकते हैं तो दोस्तों यहां पर आप नेक्स्ट कर देजिए अब यहां पर आप देख सकते हैं हमने 3 steps complete कर लिए sign up पर click करेंगे यहां पर verification code आएगा mail ID पर अगर आपने number डाला होते हैं तो number पर आता यह verification code आप देख सकते हो 172327 172327 और यह code डाले के बाद आप next कीजिए you will need a password अब आप अपना password generate कर सकते हो तो यहां पर हम अपना password बना लेते हैं आप अपना password create कर लिजिएगा करने के बाद next कीजिए next करने के बाद दोस्तों अब यहां पर कुछ steps हैं आप skip भी कर सकते हो बट इनको आप करें तभी आपका account complete होगा जैसे कि आप अपना profile picture डाले तो profile picture डालने के लिए यहां पर जिस भी folder में आपकी images हैं आपको उस folder में जाना है personal या फिर आप company का बना रहें तो company का logo भी आप यूज कर सकते हो और यहां पर आप जूम इन जूम आउट कर सकते हो जैसे भी आपको दिखाना है अपनी image को then apply जैसे आप apply करेंगे देखें यहां पर हमारी profile pic लग गई अब हम next step पर जाएंगे describe yourself तो यहां पर आप अपने बारे में या अपनी company के बारे में कुछ लिखें तो मैं आप पर अभी dummy के लिए लिख देता हूं I am Hittish गुपता dummy के लिए मैंने लिख दिया तो यहां पर up to 160 characters तक के लिए जगा है तो वह आप उत्रा लिख सकते और effective bio लिखेंगा कि लोग उससे या तो आपके बारे में या आपकी company के बारे में उसकी services या products के बारे में जान पाएं और brief में लिखेंगा अच्छे words use करके अब इसको next कीजिएगा यहां पर यहां पर अगर आपको अपने contacts upload करने हैं तो अपने contacts upload करने के लिए कर सकते हो और अभी के लिए आप इसको skip करो not now कर दो यहां पर आपको चूज करना है language तो आप Hindi English जिस भी आप language में comfortable तो चूज कर लो मैं English करूंगा भी और next करूंगा next करने के बार what you are interested in तो यहां पर आप अपने interest की चीजिए ताकि आप और information Twitter को दे पाओ क्योंकि आप अगर अपने interest की सही चीज़े चूज करोगे तो उससे related आप अलग अलग accounts और उससे related आपको चीज़े ads दिखेंगे उससे related content आएगा ठीक है तो हमेशा यह बहुत important section होता है तो अपने interest hobbies यह बिजनस से related चीज़ें ही आप select करोगे तो मैं यहां पर अगर select करूंगा तो मैं अपने हिसाब से देख सकता हूं business and CEO मेरे को करना है ठीक है या फिर मेरे को यहां पर उपर जैसे कि आप देख सकते entertainment से कुछ करना स्पोर्ट से कुछ करना हो मेरी मर्जी है कि मेरे को क्या करना है यहां पर मैं अभी brands related कर देता हूं विकर में तो अभी डमी के लिए है तो मैं अभी हां पर मतलब यह जो दे रखा है तो यह दो मेरे डमी के लिए मैं टेस्ट के लिए अब बना रहा हूं तो आप फॉलो करना चाहो कर सकते हो नहीं करना चाहो तो आप स्किप करके आगे भी बढ़ सकते तो इस तरह के बहुत सारे आपके बास options आएंगे मैं दो लोकों को भी फॉलो कर रहा है तो यहां पर अलाउ करना है आप को हम आने वाली upcoming videos में जानेंगे सीखेंगे कि हम Twitter ads कैसे बना सकते हैं different types के और उसमें हम कैसे अपने business brand को लेकर जा सकते हैं marketing कर सकते हैं उम्मीद करता हूं पसंद आया होगा thank you तो दोस्तों जैसे कि हमने इसे पहले वाली वीडियो में जाना कि Twitter का account कैसे create कर सकते हैं तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे आप Twitter ads account create करने की शुरुबात कर सकते हैं और आप Twitter accounts के objectives जो अलग-अलग ads types होते हैं उसके बारे में जानेंगे और फिर further हम ads बनाना अगली आने वाली वीडियो में तो दोस्तों अभी मैं इसमें दो अलग-अलग accounts open कर रहा हूं एक बिल्कुल नया account और एक हमारा पहला पुराना account है वह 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 आपको reason मैं बताऊंगा क्यों कर रहा हूं तो जब आपका अगर नया account है और आप ads एकदम से बिल्कुल आपने नया account बनाया और आप ads बनाने की शुरुवात करना चाहते हो तो जब जैसे ads में जाने के लिए Twitter ads बनाने के लिए आपको यह मोड़ पर क्लिक करके Twitter ads पर क्लिक करना तो यहां पर जब आप क्लिक करोगे और आपका अगर नया account है और आप get started पर क्लिक करोगे तो यहां पर वो बोलेगा कि हमारा account eligible नहीं है eligible है कि हम Twitter ads बना पाएं ठीक है तो उसके लिए दोस्तों क्या दिक्कत है वो मैं आपको बता रहा हूं तो account create करने का क्योंकि जो नया account होता है बिलकुल उसमें आप Twitter ads एकदम नहीं बना सकते उसके लिए पहले आप यहां पर आप जैसे की देख सकते हो जो policies हैं इनकी यहां पर आप आईए इधर हम पॉलिशी देखिए तो इन में क्या है हमें पहले अपना प्रॉपर ट्विटर एड जो हमारा एकाउंट है उसमें हमारा हेडर हमारी प्रोफाइल हमारी बायो और हमारी फर्दर डिटेल्स होने चाहिए कुछ उसमें हमने activities करी होने चाहिए और सब सबसे important बात के ट्विटर का जो यूरल है ठीक है हमारा जो खुद का यूरल होता है वो होना चाहिए ट्विटर का यूरल तो यहां पर आप देख भी सकते हो यूरल इन यूर बायो तो यह घुझा है तो एक्यूरेटली रिप्रेजेंट सो ब्रैंड वह उरल जो होना चाहिए हमारे ब्रैंड या अमरे प्रोडेक्स सर्विसेस को डिफाइन करता हो न चाहिए तो प्लीज इस चीज को आपको ध्यान रखना है ठीक है तो इसलिए हो स पर हम आते हैं और आपको दिखाते हैं अपने पुराने अकाउंट में तो जब आपका थोड़ा सा पुराना हो जाएगा उसमें अपने एक्टिविटीज कर रखी होंगी और आपका यूरल क्रिएट हो जाएगा तो फिर आप यहां पर मोर पे जाएए मोर पे जाने के बार ट क्रिएट करने के अंदर एड मेनेजर भी इसको बोलते हैं देखिए एड मेनेजर में है मिचता है तो यहां पर होगा क्या दोस्तों आपके पास बिलिंग की इनफोर्मेशन आएगी जहां पर आप अपने बिलिंग डिटेल क्रेट कार्ड वग्यारा से आप अपना तो यह मैं आपको दिखाता हूं यहां पर तो इस वीडियो में एक मैंने आपको क्लैरिटी कर दी कि इस तरीके साथ ट्विटर एड्स अकाउंट बनाएंगे और इसकी क्या फॉर्मेलिटीज हैं अब हम जब एड्स आपको बनाना हुगा अगर हमारे कुछ चल रहे होते है तो यहां पर हम क्रिएट केंपेंड पर क्लिक करेंगे अब पहले जो होता था दोस्तों यहां पर कुछ इमेजे जाती थी अब्जेक्टिव से रिलेटेड बट अब थोड़ा सा ट्विटर ने भी अपना इंटरफेस चेंज कर दिया तो यहां पर अलग अलग शुलूऋं कैसे ला सकते हैं प्री-ड्यो वीडियो अपने चνη चला सकते हैं ऐप इंस्टॉल एड्च क्लिक लिक अंगेज्मेंट फॉलवर कैसे बढ़ा सकते हैं और एप री इंगेजमेंट हम कैसे कर सकते हैं तो जो भी आप objective चूज करोगे तो उसके बाद next करोगे तो फिर आप add बनाने के process में पहुंच जाओगे तो इस particular वीडियो के अंदर हमने जाना कि हम Twitter ads कैसे बना सकते हैं या उसकी पॉलिशी हैं और एड बनाने के बाद आपको billing अपने काड़ करनी अगर आप में पहले नहीं करी तो उसके बाद पिर आप objective सेलेक्ट करोगे तो आने वाली वीडियो में हम एड बनाना सीखेंगे दोस्तों तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप Twitter ads में follower बढ़ाने के लिए campaign कैसे चला सकते हो बना सकते हो मतलब follower ads तो उसके लिए दोस्तों आप अपने Twitter के एकाउंट में पहले login कीजिए महां login करने के बाद more पे click कीजिए left hand side पे then click on Twitter ads जैसे आप Twitter ads पे click करोगे तो आप यहां पर Twitter ad manager में आप आजाओगे और यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर हमारा dashboard आ गया और दोस्तों जैसे मैं आपको पहले बताया था कि बिलिंग का जो है अगर आप पहली बार कर रहे हो तो यहां पर बिलिंग का एक option आएगा अब अपना credit card यह debit card add कर दीजिएगा तो फिर यह dashboard आजाएगा तो यहां पर दोस्तों पहले क्योंकि हमने कुछ ads चलाए थे तो इसलिए यहां पर यह display हो रहा है और अगर वह run हो रहे हो तो यहां पर उसका analytics आता तो क्योंकि अब हमें नया campaign बनाना है चलाना है तो हम यह create campaign पर क्लिक करेंगे यहां पर क्लिक करने के बाद रीच अलग-अलग objectives है add objectives आपको reach बढ़ाना है video views प्री रोल या कौन कौन से आपको जो भी आपको add बनाना है उसको आप चूज कर सकते objective को तो क्योंकि हमें इसमें follower site बनाना है हमने अपनी audience बढ़ानी है तो यहां पर हम क्लिक करेंगे followers पर क्लिक करने के बाद next पर क्लिक करने के बाद जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं दोस्तों इधर क्योंकि पहले से थोड़ा से इंटरफेस चेंज हो गया है Twitter ads का तो हम हर साल कोशिश करते हैं आपने नई वीडियो लेटेस्ट वर्जन पर लेकर आएं तो यहां पर campaign बनाना अब हम स्टार्ट करते हैं तो यहां पर आप देखिए campaign details यहां पर objective हमारा followers दिखा रहा है अब हम यहां campaign name देंगे campaign name दोस्तों इसलिए देना है क्योंकि इन future अगर आप multiple campaigns बनाते हो बहुत सारी campaigns है तो अगर आप सही campaign name according to your objective या किस product service के लिए बना रहे हो अगर आप कर दो तो क्या है future में आपको याद रहेगा या और को manage कर रहा है आपके account को तो उसको भी पता रहे कि किस चीज़ के अपने campaign बना आता तो अभी तो हम डेमो के लिए कर रहे हैं तो हम यहां पर ट्यूटर डेमो के लिए अधर अब दोस्तों यहां पर हमें कुछ भी एड करने की जरूत नहीं है अगर आपने स्टार्टिंग में अपनी डिटेल से वेड़ा एड कर दी थी तो अब यहां पर दोस्तों आ रहा है डेली डेली बजट और रहे है टोटल बजट टोटल बजट तो है मानलो आप यह campaign मरा रहे है उसका टोटल बजट रखना चाहते हो जी पांच हर्वे में फॉलोस बढ़ा यह पर यकया य सबस्मक्राइब और यहां पर यूस्दी सबस्कत यहांपर कर ने के लिए आप को स्टार्ट डेट मान लीजे आपका एड हो लो ने बनाया और यह पूल आघख और का कई पर तो बट आप अगर मालो आज पूट हो जाए पट आप नहीं चाहते कि आज से चले तो आपको स्टार्ट डाल सकते हो दो दिन तीन दिन चार दिन जिस भी डिट साथ करना है और एंड डेट भी ऑप्शनल है डालना चाहो तो डाल सकते हो अगर आप एक चेंज नहीं करोगे त आपने 10 डॉलर्स लगाए एक दिन के तो अगर आप एक्सेलेरेटेट पर क्लिक कर दोगे तो इसमें क्या है आपने इंस्ट्रक्शन दी ट्विटर एड्स को कि आप मेरा एड्स आज सदा लोगों को तीज़ी से दिखाओ एक्सेलेरेट इंड मोट पे तो हो सकता है वो 10 ड अगले स्टेप पर नेक्स्ट करके पहुंचेंगे तो यह से हम यहां पर आ गए तो आप देख सकते हैं हम अपने ग्रूप बनाएंगे और दोस्तों मल्टिपल एड ग्रूप्स आप बना सकते हो मालो मेरी जो मेरा डीचल मांगरिंग का काम है और मेरी दो सर्वेसेस के लि लिए और एक पेड अर्विटीजमेंट के लिए ठीक है तो मैं दो अलग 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 बना सकता हूं कैसियों में इसका सारा क्रेटिव वेगरा से रिलेटिट सब कुछ होगा उसका एड ग्रूप का बजट वगरा होगा सारा अलग और इसकी स्टैटर्जी होगी और एक आड ग्रूप का नाम दे देते हैं जैसे अभी तो मैं है नाम देता हूं डिजिटल मार्केटिंग तो मैं डिजिटल मार्केटिंग सर्विसिस के लिए बना रहा हूं तो उसका मैंने ग्रुप का नाम दे दिया अब यहां पर अगर आप अलग-अलग मुल्टिपल एड ग्रुप्स बना रहे हो तो तो जरुवत है अगर आप देना चाहूं स्टार्ट डेट यह बजट डालना करना तो यहां पर टाइब छांट जैसे हम यहां पर आएंगे तो यहां पर आईंगे आपको अगए कर सकतेव हैं आ TBrain सवी करोगे तो यहां पर अगर आइडिया है आपने पहले चला आएइं आप यहां पर सेट कर सकते हो कि आप पर न्यू फॉलोवर लाने के लिए कितने डॉलर खर्च कर सकते हैं तो यह तो ट्विटर ने अपनी तरफ से सजेस्टेट बिट दिए कि दो से ड्हाई डॉलर के बीच में आपको एक फॉलोवर बनेगा नया एक से और कम भी हो सकता है ज्यादे भी हो सकता है डिपेंड करता आपका निचर बिजनस टाइट विगर आप क्या दिखा रहे हो ठीक है क्या इंडिस्ट्री आपकी और इस इस इंडियन रुपीज में लगभी तो यह अगर आप पहली बार चला रहे हो आपको आइडिया नहीं है तो आप प्लीज इसको आटोमेंटिक बिड़ पे ही रखें तो आटोमेंटिक विड़ पे रिकमेंड इड़ भी है इसमें क्या है ट्विटर खुद से ही आपके आड को अप्टिमाइज करेगा और कोशिश करेगा लुएस्ट कोस्ट पर आपके मैक्सिम्म रिजल्ट युखाने की ठीक है यह हो गया दोस्तों अब यहां पर हम जैसे कि देखते हैं इदर टार्गेट पीपल हो मैच तो यहां पर हम डेमोग्रेफिक्स लाइक जेंडर अब डिजिटल मार्केटिंग का मैं हूँ आपके बिजनस के हिसाब से तो अगर आपके बिजनस में आपको दोनों लोगों को दिखाना है मैं वोमें दोनों को तो आप यहां पर एनी कर दो और अगर आप को सिर्फ दिखाना है तो मैं कर दो वुमें को दिखाना तो वूमें कर दो अपिए उसके बाद आप यह खुर्फो को करना यह एक बन्रेंज होती है ब्रॉक कमसें तो यहां पर हम कर सकते हैं कि age range like मैं चाहता हूं कि 25 years है क्यों digital marketing में क्या है जो लोग business में हैं तो मैं वो age group के लोगों को जाए टार्ग रहना चाहता हूं जो decisions लेते हैं तो मैंने 25 साल से लेके मैं up to 49 years तक के लोगों को target करना चाहता हूं तो यहां पर अपने हिसाब से कर लिया ठीक है तो यह मैंने अपना आप अपने बिजनेस प्रोड़क्स टाइप के हिसाब से कर लीजिए अब दोस्तों यहां पर location अब जैसे तो बाइडिफॉल्ट अभी इंडिया आ रहा है विकॉस्ट्र ने इंडियन अगर आपको इंडिया नहीं करना आपको स्पेसिपिक्री लाइक यहां पर हम इंडिया कैंसल कर देते हैं और यहां पर मैं लैक डेली करता हूं ठीक है तो मैं डेली करूंगा तो यहां पर इस तरीके से यहां पर मैं और होगे और भी मैं टो ग्रों Stephen नहीं करना है तो सिर्फ पर ऋपस्षन है यहां जो करना आपको ति आपको से दिखा देगा है नहीं है वा लैंडिया इंतो चिनर आप्शेश देएगा का तरक में हुआप तो पिछले साल मैंने तो ट्विटर एड्स बनाए थे उससे अब काफी इंटरफेस चेंज हो चुगा है तो डिवाइसे ऑप्रेटिंग सिस्टम यहां पर यह भी ऑप्शनल है बट आपकी रिक्वार्मेंट है तो आप देख लीजिएगा यहां पर सिलेक्ट कर लो कोई सिर् साइब देखना है तो नथे को डेखना है अगर यह जरौद है तो कर लिजिएगा में कि डिवाइस मॉडल आप डिवाइस मॉडल अप्शनल है अब आपको एपल के डिवाइसेस पे स्च के मूबाइल के हिसाब से भी और आप करना चाहते हो तो आप कर सकते हो इतना तो यहां पर इंडिया यह बहुत सरी जगाने दिखा रहे हैं आपर तो अब यह कर सकते हो ऑप्शनल है बट यह कोई मेंडिटरी नहीं है उपर हम कर चुके हैं तो यह सब चीज़े करनी हैं आपको बट अपनी रिक्वार्मेंट के हिसाब से ठीक है बस मैं आपको सारे एक्स्प्लेइन कर रहा हूं इनका क्या यूज है अब दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट पाट यह एक कस्तम ओडियन्स का कस्तम ओडियन्स में क्या है कि अब जब आपने उपर चो तर्वेटिंग सेलेक्ट करी और वह अब बहुत ब्रॉड हो जाएगी बट आपके बिजनेस के हिसाब से आपको यहां पर चूज करना पड़ेगा ठीक है तो यहां पर अगर आप करना चाहते हो मगर कब जैसे facebook में custom audience होता है ना वैसे ये भी है मगर ये तब होगा जब आप twitter का pixel code या website tag इसके अंदर pixel code नहीं कहते है facebook पिक्सल code कहते हैं इसमें website tag कहते हैं वो आपने वेबसेट में लगा रखा होगा और audience target हुई होगी तब आप यहां पर उसको कर सकते हो चाहिए वेबसेट में होगा वह आपने code लगा रखा होगा और आपने ads चलाए होंगे तो आपका custom audience create होगा ठीक है तो यह आप कर सकते हो आप यहां पर जब custom audience होगा मान लो आपके 5000 custom audience list के अंदर audience है ठीक है और आपने वो select कर लिया अब आप चाहते हो उन 5000 जैसे जो audience हैं आपके custom list में उन जैसे और भी audience similar audience को आपका add देखे तो यहां पर look-alike audience कर लेना ठीक है कर सकते हो आप तो अभी तो हम नहीं चला रहे हैं इसको इसलिए मैं आपको यह चीज भी बस मैंने बताई है और अगर आपको अपना tag manager वेप्साइट टैग या फिर पिक्सल इसको कहते हैं वो करना है तो उसके लिए हमारा वीडियो देख लीजिए गर टुटर कर पिक्सल इसको अलग अलग इंक्लूड या एक्सक्लूड तो हम इंक्लूड करेंगे तो यहां पर आप लाइक हम यहां पर डालते हैं डिजिटल मार्केटिंग ठीक है तो जैसे मेरे हैं डिजिटल मार्केटिंग डाला तो यहां पर देखें डिजिटल मार्केटिंग का आगे और य यहां पर अगर सो सेलेक्ट करना चाहूंगा तो मैं यहां पर सेलेक्ट कर सकता हूं तो इस तरीके से आप अपने कीवर्ड के फूबी ऑडियंस टार्गेट कर सकते हैं यहां पर आप अपना टार्गेट साइज देखते रहें और जो आप कर रहें अब यहां पर दोस्तों आप फॉलवर लूक एलाइग तो यहां पर हम क्या करते हैं आप अगर आपके followers हैं ठीक है और उनके look alike audience जैसे target करना चाहते हो तो आप कर सकते हो ठीक है वाकी optional है इंट्रस्ट क्योंकि optional तो सारी चीज़े हैं क्योंकि आपकी requirement के हिसाब से आप कोई भी एक या दो ही आप इन में से चीज़ चुनिए ताकि बहुत specific आप काम करें और आपको जो लगता है आपका potential audience है सिर्फ उसी को ही आप target करें ताकि आपके followers आप बना रहे हो तो आप अग connection लेंगी और आपका content में quality एड में quality है तो वह आपको follow भी करेंगे तो यहां पर अगर आपको choose करना चाहो like मैं business करना चाहता हूं या मेरे को लगता है कोई और industry मेरे लिए appealing है like business करना चाहता हूं तो business के अंदर में advertising किस को target करना चाहता हूं marketing इसको भी करना चाहूंगा उसको मैं इस तरीके से इंटर्पेंड ने उसको करना चाहूंगा तो मैं इस तरीके से select कर सकता हूं तो यह small businesses को मैं करना चाहता हूं तो मैंने कर दिया तो इस तरीके से मैं interest के हिसाब से भी कर सकता हूं ठीक है फिर आपका बिजनेस अगर मूविज टीवी शो इससे कुछ रिलेटेट है महां कर लो इवेंट्स वगएरा से कुछ है तो आप वो कर सकते हो ठीक है यह डिपेंड करता है नेचर व बिजनस के ओपर तो इस तरीके से आप अपनी ओडियंस अपनी बिजनस प्रोड़क सर्विस के साफ सेलेक्ट करना और यहां पर अपना ओडियंस साइज आप देख लीजिएगा ठीक है को यह तो मैं एक एड़ गुरूप करने से मैं आपको पहले बताया थे तो हमसे नया एक पूरा क्रिएट करने के बाद आप नया एड़ भी यहां से क्रिएट कर सकते हो या ठीक है तो यह हमने कर लिया कनवर्जन टॉपिक्स यह सब तभी है जब हम आपका पिक्सल वेगारा जो टैग है वो लगाएंगे अडिशनल ऑप्शन में देखते हैं री टार्गेट पीपल हूँ सौ और इंगेज विद यूर पास्ट ट्वीट्स यह अगर आप करना चाहें इसके लिए क्या है न दोस्तों आपका पिक्सल जो टैग है वो होना चाहिए प्लस लोग पहले सापने चलाए है या आपके ट्वीटर पे एक्टिवीटी हो रही है आपकी ट्वीट्स पे पोस्ट पे तो यह बेनिफीशल ओप्शन से ठीक है तो यह आप तब कर सकते हो तो अब तो नया है तो आप इसको अभी एवाइड करो अब प्लेस्मेंट्स जो आप यहां पर देख रहे हो ठीक है तो यहां पर होम टाइम लाइन्स यहां तो यह फिक्स है हो गई होगा प्रुफाइल प्लेस्मेंट हो यह ना हो वह आपको देखना है चाहते हो प्रॉपाइल्स पर आपके देखे तो आप रख हो नहीं चाहते हो सकते हADE हो ठीक है यहां पर आप लूप की क्लेश्मेंट पर इस तरीके से और यह है होम टाइम लाइंज जैसे होती है वो तो अब जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं अब हम अपने प्रेटिव सेलेक्ट करेंगे तो जो हमने ट्वीट्स कर रखे हैं वीडियो या पर हम करेंगे शो रेपलाइज और तो आपके स्काउंट में ग्राइब करने के बाद में प्रीव्यू देखना चाहता हूं तो इस तरीगे से देखिए वो डेक्स्टाप पे दिखेगा ठीक है ऐसे एंडुड फोन पे दिखेगा और ऐसे आयसे तो यहां पर हमने यह देखा यह सेलेक्ट करने के बाद यह तो आप इसी बात का ध्यान रखिएगा कि आपका जो भी आप सेलेक्ट करने हैं उदर वही क्रिटिव हो जो आप आप लगर जाना चाहते हो कोंटेंट मैंशन हो तो वह करने के बाद अब यहाँ पर erased करेंगे आपने content पर कर लिया आपने सारी और Settings कर लिए तो यहां पर पूरे campaign को को एक बार ही Review कर सकते हो क्या क्या कदा कुछ अबिभी लगता है तो एडिट कर सकते हो यहां पर हमने करा और यह सब चीज यहां पर आ गई है और जैसे ही दोस्तों अब हम यहां पर क्लिक करेंगे यहां पर आगया अब यहां पर आप देख सकते हो कि यह मैंने एड क्रिएट कर दिया है और इधर जैसे वह एक्टिव हो जाएगा तो वह रन होना शुरू हो जाएगा ठीक है तो अब दोस्तों इसी तरीके से आप फॉलोवर्स एट बनाई और अपने फॉलोवर्स ट्विट तो दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आप ट्विटर पे वीडियो व्यूज एड कैसे चला सकते हैं और आप ट्विटर के प्लाटफॉर्म को यूज करके एकनॉमिकल तरीके से कैसे व्यूज लेकर आ सकते हैं अपने ब्रैंड प्रॉडक्ट सर्विस यहां पर और फिर आप अपने ट्विटर एड्स मेनेजर के अकाउंट में लॉग इन कर लेंगे अगर आप पहली बार कर रहे हैं तो हो सकता है डैश्वोड ना आये बिलिंग का आये तो महां पर आप अपने डैविट या क्रेट काड एड करके आप यहां से स्टार्ट कर स हम इस समय ट्विटर एड्स मेनेजर के अंदर हैं यहां पर अपना अब्जेक्टिप चूश कीजिए क्योंकि अभी हम वीडियो युव्यूस और यहां बिल्कुर नेया वर्जन दे रहा हूं थाकि आप दोखों को लेटेस्ट मिले सब कुछ तो यहां पर आप देख सकते हैं नो से ल्क्राइब कर लिया है औब जेक्टिव् यहां पर आप देख सकते हो अब कैम्पेयन का इक नाम देदेजी जै तो मैं यह यहां पर देदेता हूहu MR-P shrug वीडियो यह campaign नेम देना इसलिए बहुत जरूरी होता है ताकि आप लोगों को future में multiple campaigns में याद रहे कि यह campaign आपने क्यों किस चीज़ के लिए बनाया था और अगर आप या कोई भी आपकी भाफे मैनेज करता हूँ सही campaign नेम दे तो आपको आगे चलके दिक्कत नहीं होती confusion नहीं होती ठीक है दोस्तों यह देने के बाद यहां पर आपको कोई भी credit debit card या कोई detail आड नहीं करनी because शुरुवात में हैं जब आपने Twitter ads manager में आये थे पहली बार तब आपने अपने credit card debit card details आड कर दिये होंगे तो यहां कुछने करना है अब daily budget होता है और एक total budget होता है total budget का मतलब है कि आपने इस campaign like video views में मान लिजे 5000 रुपय आपने खर्च करना है तो आप यहां पर total budget भी डाल सकते हो और अगर आप daily budget डालने कि per day आप मान लिजे 200500 रुपय खर्च करना चाहते हैं तो आप यहां पर अमेरिकन डॉलर से अंदर तो यहां पर आप calculate कर लीजेगा अपने इंडिन रुपीज में उस हिसाब से आप अपने यहां पर डाल दीजेगा amount तो हम $10 डाल देते हैं तो $10 यह हमारा इस campaign के लिए budget decide हो गया अब यहां पर start date और end date होती है तो start date तो दोस्तों वह हो गई आज का यह है तो तुरंत रन होना शुरू हो जाएगा मालीजे आज campaign हो गया पर आपने दो दिन बात की डेट डाली तो start फिर दो दिन बाग होगा वह जब डेट और टाइम आपने डाला होगा एंड डेट ऑप्शनल है यह आप ही मर्जी आप खुद भी पॉस्त कर सकते हो या डेट डाल दो उस डेट को अपने पॉस्त हो जाएगा आपर एडवांस पर आप क्लिक कीजिए एडवांस का मतलब है आपर दो ऑप्शन है standard और accelerated अब accelerated का मतलब होता है मान लीजिए आपने 10 डॉलर एक दिन का लगाया है और accelerated mode पे क्या होगा ज्यादा तेजी से क्विक्ली आपका एड और बजट स्पेंड होगा एड दिखेगा और बजट स्पेंड होगा बट स्टेंडर्ड में क्या होता है जो कि recommended भी है कि अगर 10 डॉलर है तो पूरे दिन थ्रूआउट आपका तो स्टेंडर्ड पे रहने दें और आगे next करें अब next करने के बाद दोस्तों इधर हम आ गए है एड ग्रूप्स पे अब आप multiple एड ग्रूप बना सकते हो मान लीजिए मेरी digital marketing की services हैं तो मैं SEO के लिए अलग एड ग्रूप बनाना चाहता हूं उसके हिसाब से अलग targeting अलग यहां पर एड ग्रूप का नाम आप दे दीजिए जैसे कि मैं एक एड ग्रूप के हैं नाम देता हूं SEO सर्विसी ठीक है यह मैंने नाम दे दिया इस एड ग्रूप का ताकि मैं जो second एड ग्रूप अगर paid services के नाम से बनाओ तो मिलको confusion नार है ठीक है तो यहां पर आप एंड डेट या budget आप क्या लगाना चाहते हो इस एड ग्रूप का तो दोस्तों यह चीजें आप तब लगाईएगा जब आप multiple एड ग्रूप बनाओ क्योंकि हर एड ग्रूप का फिर आप डेट टाइम या उस particular एड ग्रूप का budget आप डाल सकते हो अगर आपका एक ही campaign है व मैक्सिमुम बेट है मैक्सिमुम बेट पर हमने सेलेक्ट करा अब यहां पर क्या है कि खुद हमको ट्विटर रिकमेंड कर रहा है कि पर व्यू के ऊपर जो हमारी कॉस्ट है जीरो पॉइंट नाइन डॉलर से लेके 0.33 डॉलर तक आ सकती है ठीक है और यह बेड अमांट है अब हमें पर थरी सेकंड करना है या पर वीडियो और जो आप 一ल्抵ी तहीं पर पर थ्री सेकंड कर दुगा तो यहां पर उसक्ते साब से नुकोर्गा यहां अगर आपको पता है कि ये अमांट सही है आपके लिए वाकिव अगर आप नए है तो यह मेरी सला है आपको और टुटर भी रिकमेंड करता है कि आप आप फिर रहने दीजिए ताकि आप लोगों टुटर कुद ही ऑप्तिमाइस करेगा आपके रिजल्ट को और कम से कम कर सकते हो कि आप किस तरीके से चाहते हो तो पर वीडियो भी रहने दिजिएगा मेजर्मेंट ऑप्शन से ओडियेंस मेंजर टैग या डबल क्लिक टैग दोस्तों यह और इसमेंजर टैग यह सब चीजें ऑप्शन्स या आप माल लिजे आगे चलके जो हम कस्टम ऑडियेंस होता है गुगल में गुगल पिक्सल्स होते हैं ठीक है तो उसको अपनी वेबसाइट में लोग आप में लगाते हैं ताकि जब आप चलाओ या कोई आपकी वेबसाइट पर आए और आप चाहते हो कि आपके ट्विटर के टुरू टार्गेट हो आप एड्स मोनीटर कर तो वह करने के बाद आगे बढ़ते हैं डेमोग्रैफिक्स जैसे ही दोस्तों आपको पता है आपनी प्रोड़क्ट सर्विसेज के हिसाब से आपको अपना ओडियंस चुनना है लाइक अगर आपका प्रोड़क्ट सर्विसमें वूमें दोनों के लिए तो एनी पर हैनी दी 25 से लेके 49 तक के लोगों को दिखाना चाहता हूं जो ज्यादा बिजनस में रहते हैं इसलिए मैंने यह कर लिया आप अपने बिजनस के आप से देख लीजिएगा लोकेशन ऑप्शनल है दोस्तों अब जैसे यहां इंडिया आ रहा है अगर आल ओवर इंडिया चलाना है त तो मैं इस इसलेक्ट कर लिया उसके अलावा दोस्तों यहां पर आप देखिए डेली यहां पर देखागें अब अब यहां पर अगर मैं करना चाहता हूं राजस राजस्थान Windsor ठीक है तो मैं यहां अपर अपना छाल हाध भी स्टेट कर सकता हूं तो इस तरीके देघ्ण से मैं अपनी रिख्वायर्मेंट के लिखाने कुछ तो आप सकते हैंग अब दोस्तों यहां पर हम आते हैं डिवाइस अभ डिवैस क्या है लाइक अगर आपका प्रोडेक्ट सर्विश रिए इ मांद है गों लोग ऐसा फ्रेसर जो इसे के लिए हैं तो आप यह सेलेकT कर लो कोई android users के लिए तो यह कर लो आगर आपकी कोई ऐसी चीज़ है जो सिर्फ desktop पे ही देखना possible है तो आप desktop कर लो तो यह आपकी मर्जी है requirement option है अगर आपकी specific requirement तो कर सकते हुआ ऐसे device models अलगलग devices है अगर आपसे पैपल उसको दिखाना चाहते हो तो आप यहां कर सकते हो इसमें बहुत सारी area तो यह अगर आप उन लोगों को target करना चाहते है तो आप यहां से इसको चूज कर सकते हो ठीक है आप दोस्तों कस्टम ओडियंस जैसी कि मैंने आपको उपर भी बताया था कस्टम ओडियंस का मतलब क्या है कि यहां पर आप तभी वेबसाइट एक्टिविटी की जो लोग आपकी वेबसाइट पर आए कि क्या आप उनको target करना चाहते हो ठीक है या आपने को लिस्ट बना रखी है कस्टमाइज उसको करना चाहते हो या आपकी एप में जो लोग आ होगा तब ठीक है और लोग के लाइक ओडियंस पी आप तभी बना सकते हो जब आपकी कस्टम लिस्ट बनी हुई है और उन जैसी ओडियंस को त्युटर दिखाए तो यह तब पॉसिबल है तो उसलिए वो वीडियो देख रीजिएगा और अपना टाइग वेबसाइट या कोई कीवर्स की लेस्ट अपलोड करनी है तो यहां से कर सकते हो बाकि अगर आपको वन बाइवान करके कीवर्स है मैं यहां पर SEO यहां पर दिखाएगा Global Audio Size मेरे को दिखा रहा है मेरे नहींट कर लिया अर्ट मेरे को SEO के साथ साथ मान लिजए मारकेटिंग के लोगों को भी है उन्हों को दिखाएगा फिर फॉलोवर्स लुक अलाइक ऑप्शन्स हैं अगर फॉलोवर्स लुक अलाइक आपको दिखाना है तो यहां पर आप इसके पड़ भी सकते हो रीच पीपल विस सेमिलर इंट्रस्ट टू एन अकाउंट्स फॉलोवर्स सिमिलरली इस बेस्ट ऑन तिंग्स लाइक ट्वीट्स ट्रीट्वीट्स क्लिक्स और मोड्स तो आप कोई स्पैसिफिक एकाउंट है जिसके फॉलोवर्स हैं उन फॉलोवर्स के जैसे फॉलोवर्स जो लोग हैं उनको आप टार्गेट करना चाहते हो माल लिए तो कोई ऐसा पेज जो बहुत अच्छे फॉलोवर्स हैं ट्विटर के उपर उस पर्टिकुलर एकाउंट के फॉल लोग जो है ओडियंस उस जैसे ओडियंस को आप टार्गेट करना चाहते हो तो आप यहां पर कर सकते हो ठीक है तो तो आपके उपर है प्लस इंट्रेस्ट आगा है दोस्तों यहां पर इंट्रेस्ट ऑफचनल है ठीक है अगर मुआ लेजीए मैं यहां पर बिजनस मेरे डिजिटल मार करेंगे सर्विसेज बेचनी है तो बिजनस वालों को टारिए कर सकता हो तो जो मेरे को टार्गेट करना है बना है अपनी हिसाब से कुछ मोश है करने के बाद अब यहाँ पर दिखिए क्योंकि हमारा वीडियो वीडियो जाओ है इध सर्च रिज़ल्ट्स अगर है तो इस तरहीकि से होगा यह आप शटरीन स्पर है ऐ हिसे किसी में नहीं दिखाना तो आप उसको इस तरीके से हटाबी सकते वो तो यह आपकी मर्जी है ठीक है रखना चाहूँ तो इसे क्लिक कर दो अब यहाँ पर क्या है दोस्तों कि आपके जो ट्विट्स हैं ठीक है जो आपने पोस्ट वीडियो वगदर डाल रखे हैं उन में से आपको सेलेक्ट करना पड़ाएगा तो उसके लिए आप यहाँ पर श तो वीडियो वाला एक है तो इसलिए एक आ रहा है उसको मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लूँगा इस तरीके से ठीक है अब दोस्तों आपको क्या करना है कि जो भी ट्वीडियो च्या इमेज आप अपने चलाओ उसमें आपने क्या कॉंटेंट डाला है यहाँ पर क्या कॉंट चैलेक्ट करना होता है तो यह करने के बाद अब आपका यह औरमस्ट केमपें रेड़ी है creative आपका मिया अभा Naheai next करोंगे दोस्तों नेक्स्ट करने के बाद आप देखो यहां पर पूरी डिटेल आगे बनाने की यहां पर एड़ ग्रूप की मल्टिबल एड़ ग्रूप बनाने तो अधिक्र कर सकते हो तो वह सब चेक करने के बाद अगर सब करोगे तो आपका केंपेंग जो है वह लॉंच हो जाएगा और डैश्बोर्ड में दिखना शुरू हो जागा यह देखें यहां पर तो इस तरीके से आप अपने वीडियो केंपेंग बनाएं और अपने ओडियंस को टार्गेट करें प्रोडिक्स सर्विसिस को प्रोमोट करें ट्विटर का तो आप उसके लिए दोस्तों सबसे पहले आप अपने ट्विटर एकाउंट के अंदर आ जाईए और वहां पर आने के बाद मूर के ऑप्षिन पर क्लिक कीजिए यहां क्लिक करने के बाद ट्विटर एड्स पर क्लिक कीजिए और अब आप आगए अपने ट्विटर एकाउ रहे हैं तो हो सकता है आपके यहाँ पर डैश वोड की जगह बिलिंग की इंफर्मेशन मांगे तो आप ने क्रेडिट काड यह डेविट कार्ड आप यहां पर पुट करके अपनी प्रिलिंक्स और अपनी धेटेल्स फिल कीजिए ठीक है वो करने के बाद यहां पर आपके सामने से डैशबूर्ड आ जाएगा पहले क्योंकि हमने चला रहे हैं इसलिए हम पर क्लिक कीजिए यहां पर आपको अलग-अलग डिफ्रेंट अब्जेक्टिव में से चूज करना होगा जो भी आपको केमपेंच चलाना है तो अभी क्योंकि हम वेबसेट ट्रेफिक चला रहे हैं तो इसलिए हम कि वेबसेट क्लिक का पर ऑप्शन चूज करेंगे नेक्स्ट करेंगे अब नेक्स्ट करने के बाद दोस्तों इधर अब्जेक्टिव यह इसो कर रहा है कौन सामने चूज कर रहा है कैमपेंच नेम हम यहां कर देते हैं कि वेब साइट क्लिक्स केम मार्गेटिंग फंडार तो केमपेन का नाम देना इसलिए जरूरी है ताकि हमें और आपको याद रहे कि फ्यूचर में ला पास्ट मेंने कौन-कौन से केमपेंज चलाए थे क्या प्रोडिक्ट सर्विसिस के लिए चलाए थे तो वह आप नाम दे कर रहा हूं इससे आप चलाएं चाहिए और यहां पर दोस्तों पंडिंग सोर्स तो क्योंकि पहले आपने डिटेल्स आइड कर लिए तो इदर आपको कुछ नहीं करना है अब यहां पर आता है टोटल बजट और यहां डेली बजट टोटल बजट क्या है कि मालीज़े आप यहां पर यहां पर आप इंडियन रुपीज में कर देता हूं तो टेन डॉलर्स में ने कर दिया आप यहां पर start और end date है start date का मतलब धोस्तों यह है कि माल दीजे आज आपने campaign हरे बनाया और ही स्टार्ट हो गया तो उसमें क्यास आप करेंगे करता है तो अगर आप दिन का 500 रुपे लगा रहे हैं तो वह जल्दी से जल्दी आपका दिखाएगा जाद साधा लोगों पे और आपका पैसा भी जल्दी कंस्यूम होगा जरूरी नहीं कि पूरे दिन तक चलेगा बट स्टेंडर्ड मोड जो की रिकमेंडेट वोड है इसमें कहा ज आपको एक्सपीरियंस है या कोई रिक्वार्मेंट है उसी तो ठीक है अब इसको नेक्स्ट करते हैं आगे बढ़ते है अब यहां पर देखा रहा है यू नीड टू सेलेक्ट कैटिगरी तो क्योंकि वेबसाइट ट्रैफिक या क्लिक केंपेन है तो नीचे इसका मैं आपक अगलग पेस्ट के बारें पता है ऐसे ट्विटर में भी होता है एड ग्रूप तो मैं अगर मेरी डिजिनल मार्केटिंग सर्विसेस की है और मेरे इंक्वारी चाहिए तो दोस्तों मैं यहां पर अलग-अलग एड ग्रूप बनाऊंगा एस्यो सर्विसेज क्योंकि सबका को यह comm Mi चाहिता एक कोई सर्विसे लेना चाहता है कोई विडियू एड बनाऊild की सेटिंगोप करो एक लिया क्लिक करो तो मैं आपको एक बनाना सिखाऊँगा वाकि आप multiple बनाओ यही रिकमेंडेड है SEO Services मैंने ad group का नाम दिया है यहाँ पर मैं start date, end date या budget नहीं डालूँगा क्योंकि अगर आप एक ad group बना रहे हो तो यह जरुवत नहीं है आपको क्योंकि पहले आपने set कर लिया पीछे अगर आपके multiple ad groups हैं तो इसमें फिर आपको इस ad group का start date and date या इसमें कितना पैसा लगाने हो आप यहाँ पर डाल सकते हो तो और नए यहां पांच डॉलर आपने डाल दिया और अगला ad group बनाया उसमें आपने पांच डॉलर डाल दिया क्योंकि तब जरूरी है वरना इसकी कोई जरुवत नहीं अगर single ad group बना रहे हो तो अब बिड टाइप अब यहां पर दो हैं यहां पर तीन है automated बेड़ है टार्गेट कॉस्ट है maximum बेड़ है क्योंकि यह website ट्रैफिक एड है तो इसमें दो तिन आप्शन आ रहे हैं जनरली दो आप्शन आते हैं अब टार्गेट कॉस्ट के अंदर क्या है कि हमें ट्विटर सब्सक्राइब भी कर रहा है कि जीरो पॉइंट सेवेंट डॉलर से लेके 3.80 तक हमें पर website क्लिक आ सकता है ठीक है तो हम यह वाला अपने तो लिंक क्लिक लेना है विए website कंवर्जन स्थूस करना तो वेट्रेट रैकिक बना रहे हैं तो मैं अभी तो आपको रिकमेंड करों शुरुभात है लिंक से क्लिक कीजिए एक तो यह तरीका हो गया दोस्तों दूसरा तरीका है मैक्सिमम बिट के मैक्सिमम बढ़के इतन दॉलर ही देना चाहते हो तो हम यहां पर वन डॉलर कर दो एक एक ग्जामपल दे रहा हूं तो यह वन डॉलर से उपर नहीं जाएगा ठीक है तो यहां पर यह हो गया दोस्तों मगर शुरवात में अगर आप नए हो आपको आइडिया नहीं क्या कॉस्टिंग आती तो सब्सक्राइब को ट्विटर हो गूपर हर को यहीं चाहता है उनकी कस्टमर्स की कम सब्सक्राइब में बेस्ट रिजल्स आए तो यहीं रहने दीजिएगा शुरवात में ऑप्तिमाइस प्रेफरेंस आप लिंक लिक से रखिएगा मेजर्मेंट ऑप्शन जैसे कि मैं आपक कर सकते हो ठीक है और इन व्यक्राइट चाहें केंपेट हों चाहीं बनाएं आप कंबर्जन ट्रैकिंग मतलब जैसे फेजबुक पिक्सल्स होता है वैसे युनिवर्सल ट्रैग होता है ट्विटर में तो वह कंबर्जन ट्रैकिंग के लिए आपको लगाना बहुत तब आप कई चीज़ों के इसमें फायदे ले सकते हो आप डेमोग्राफिक्स में क्या है दोस्तों कि आप अपने बिजनस टाइप के हिसाब से देख लीजिए आप मैं वोमें दोनों को अगर एड दिखाने तो एनी पे रहने दीजिए इसे वूमें को दिखाने तो वूमें सानगाता हूं तो इसलिए मैं फे डिगलस के थाइप से चूज कर रहा हूं आपको लुकेयशन लाइक यहां पर ऑप इंडीया दिखा रहा है आप अपने हिसाब से अपनी कंट्रीया कि शिदा आपको चूज करना है तो तो सके लिए आप ड interact पर जा सकते हो लाइब में यहां पर डैली डालता हूं यहां पर ऑप्शन आगे डैली का देखो मैंने डैली चूस कर लिया तो मैं इंडिया हटा सकता हूं और मेरे को सिर्फ डैली एंचीर करना है और उसके अलावा मैं अलग-अलग स्टेट्स राधिस्थान यूपी जो भी करन ठीक है और उनको multiple options आजाएगे लेंग्विच के अंदर optional है आपको language like Hindi या कुछ specific language करना है तो ठीक है नहीं तो फिर English language दिखाएगा डिवाइस दोस्तों आप यह जो एरिया आ रहा है यह डिपेंड करता है पूरा आपकी requirement के उपर आपकी requirement क्या है अगर आपकी इसी को product service है जो सिर्फ आप iOS users को दिखाना चाहते हो तो अगर सिर्फ Android users को दिखाना चाहते हो तो यह select कर लो अगर सिर्फ desktop users को दिखाना है इनको नहीं दिखाना है तो आप यहां पर select कर सकते हो यह आपकी मर्जी है ठीक है requirement के हिसाफ से devices में like अगर आप चाहते हो कि आप सिर्फ apple users को दिखाना है क्यों नहीं के लिए product है तो आप यहां पर कर सकते हो तो यह requirement के साफ से देख रहे है ना carrier के अंदर आप देख सकते हो कि आपको किस country तरगा करना है तो आप देख लीज़े रिक्वार्मेंट के हिसाफ से तरगेट पीपल इसमें बोल रहा है कि आप उन लोगों को क्या टार्गेट करना चाहते हो जो फस्त ताइम टिटर यूज़ करें किसी भी नई डिवाइस पर केरियर पर तो आंको लगता है आपको टार्गेट करना है requirement और यूज़े सो यहां पर सेलेक्ट कर लेना नहीं त अब यहां पर आते हैं दोस्तों कस्टम ओडियंस के ओपर अब कस्टम ओडियंस यहां पर तभी कर पाओगे जब आप यूनिवर्सल वेबसाइट टैग आप यूज करोगे मतलब कनवर्जन ट्रैकिंग का आपने वोलब वीडियो देखा और अपनी वेबसाइट या एप में अपने वो इंस्टॉल करा होगा जिसको पिक्सल कहते हैं तो टैग लगाओगे तो आप ट्रैक कर सकते अपना कस्टम बना सकते हैं या आपने को एपनी इस पेसिफिक लिस्ट बनाई थी या एप में आपने लगाया हुआ था तो तब ही बनेगा सारा ओडियंस का डाटा इ एक हजार लोग आए अप एक हजार लोगों का टार्गेट कर रहें बहुत ज़्यादा ओडियंस नहीं है तो आप चाहते हो कि जो ओडियंस ने इंटरस्ट लिया उसी टाइप के और ओडियंस को भी आपका एड दिखे तो आप यह पहले कस्टम ओडियंस सुन दिए फिर य अब यह बहुत इंपॉर्टेंट जगा है यहां से आप अपने स्पेसिफिक ओडियंस चूज कर सकते हो लाइक कीवर्ट्स अब मेरा डिजिल मार्गेटिंग से रिलेटेड काम है या एस्टियों से रिलेटेड कीवर्ट्स देखते हैं इंट्रस्टेड है इंट्रस्टेड हैं तो यहां पर लाइक मेरे डाला लेके स्टियों मेरे को दिखाएगा से रिलेटेड कितना ओर्डियंस साइज मेरा है तो मैं सब्सक्राइब कर सकता हूं या बल्क में भी अप्लोड कर सकता हूं कीवर्ट के लिजिट अगर है तो इसे फॉलोवर्सका का मतलब होता है कि मालीजये ऐसा कोई अकाउंट जिसके जो फॉलॉवर्स है वैसे ही आपका बिजनस आपको भी उस जैसे फॉलोवर्सकों को दिखाना है तो यहां पर आब वह एकाउंट कर सकते हो और उन जैसे तो पिर त्विटर दिखाएगा एड अब माले मेरा विज्नस में इन्टरस्ट रखते हैं उन्हों को स्मॉलनेस वालों को दिखाना चाहता हुआ है तो हुआ यहां से सेलेक्टर लोगा ठीक है टॉपिक्स हैं तो यह भी आपकी मर्जी है बट यह जो चीजे हैं जनरली जो मैं आपको बताई है आप अपने बिजनेस टाइप और नीचर और प्रोड़क्ट सर्विसेस के हिजाब से चूज कीजिएगा बहुत ध्यान से ठीक है तो यह करने के बाद एडिशनल ऑप्शन से आपर आ रहा है कि री टार्गेट पीपल और एंगेज़ विद यूर पास्ट ट्विट्स के आपको दुबारा से उन लोगों को टार्गेट करना है जो लोग एंगेज हुए आपके पास्ट ट्विट्स के संग तो आप यह और और यहां पर क्लेक करता हूं अब मैं इसको अगर एक्सपेंड करना चाहता हूं तो यह अब अभी नहीं हो रहा है तो यह हम एक्सपेंड कर सकते हैं तो यह हमने कर दिया है और टार्गेट फॉलोग्स अब मेरा एकाउंट है उसके जो फॉलोवर्स है हमँसा है अगर अगर को से अग्स है आपका ऑगर उनको वह चीरन से करना चाहते हैं तो यह हमने करा अब हम आतें प्लेस्मेंट अब जब हैड बनेगा तो एड कहाकार दिखाना फो आपको देखना है तो आपूं टाम Lai जैसे हम पर शूख है आपको प्र pró तो इस तरीके से सर्च रेजल्ट्स में दिखाने तो दिखा सकते हो मालीजे आप कहते हैं तो यहां पर अलग-अलग तो दोस्तों यहां पर आप एड़ कर सकते हो लाइक मैं यहां पर करता हूँ कि मार्केटिंग तो मार्केटिंग से रिलेटेड मैं टार्गेट करना चाहता हूँ अब यहां पर दोस्तों यूर वेबसाइट त्टीक है अब यह हमारी वेबसाइट का में लिंक यह डालूँगा तो में यहां कॉपी करूँगा कॉपी करने के बाद दोस्तों यहां पर जाकर इसके यूर्ण पेस्ट कर दूँगा तो यह मैंने यहां पर पूट कर लिया अब यहां पर दोस्तों ऑप्शन देखिया तो पहले सिर्ट आता था अब यहां पर डिस्प्ले ग्रेटिव में क्या होता है आप अपने क्रियेटिव भी क्रियेट करवा के अपने डिजाइनर से और उसको लाइबरेरी में डाल सकते हो तो साइजेज यहां पर आप अलग-अलग देख रहे हुआ अपने अभी स्टार्ट यहां पर आपने देखा था ऊपर जो अलग-अलग साइजेज वह जो फुल बैनर जो आ रहा था वह ऑप्शन तभी आप सकस्वूल कर सकते हो जब आप उसे साफ से बैनर सरी साइज आप ओने लगरण के तो यह तरीका भी है आपको त्म ऑर कोईं त्वीट एक फट त्वीट अगयरा करना चाहते हो कोई ग्रैðिक है तो इसमें वीडियो का प्शन नहीं है दोस्तों यहांपर इमेज का अप्शन है तो आपने जैसे मान लिए वाला ट्वीट यह वाला मैंने ट्विट यूज़ कर लिया अब जब मैं क्लिक करूंगा प्रिव्यू पे तो यहां पर देखिए इस तरीके से यहां पर आ रहा है डेक्स्टॉप पर ऐसे दिखाएगा एंड्रोइड पर ऐसे आयोस पर ऐसे ओडियंस प्लैटफॉम पर इस तरीके से ठीक है तो यह फुल स्क्रीन साइज है फिर अलगलग साइज है यह तब है जो मैं आपको बताया था कि आप अलगलग साइज बनवा भी लीजिएगा अगर आप डिस्प्ले के त्रू करोगे तो वह इस तरीके से दिखाएगा ठीक है जैसे यहां पर यह हमें शो हो रहा है ठीक है तो यह इस तरीके से दिखाएगा तो इसलिए आपकी च्वाइस है कि आपको ट्वीट्स में से यूज करना या अपने डिस्प्ले क्रियेटिव खुद बनवाने हैं तो यह आपकी मर्जी है तो आप कर लीजेगा तरीका मैं आपको बता दिया है दोनों अब यहां पर आप यहां पर नेक्स्ट पर क्लिक करोगे तो यह बिल्कुल सही हो गया अगर आपको कोई भी अपनी सारी की सारी इंफॉर्मेशन सेटिंग्स देख लीजेगा कुछ एडिट करना एडिट कर सकते हैं करने के बार आप अगर सब कुछ हो क्यों है तो आप सीधा यहां पर क्लिक क यहां पर क्लिक करोगे तो यहां पर आप देख सकते हो इदर आपका कैम्पेन इदर आगया जैसे एक्टिव होका रनोना शुरू हो जाएगा तो इस तरीके से दोस्तों आप ट्रेफिक लेकर आ सकते हो और ट्विटर के थूब भी आपने बिजनस को बढ़ा सकते हो दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि किस तरीके से आप ट्विटर पे अपना पिक्सल इसको कहते हैं या फिर वेबसाइट टैग इसको कहते हैं ट्विटर के अंदर जैसे कि आप ट्रैकिंग कर सको अपने एड्स की तो जैसे हमने फेस्बुक में सिखाय खाया था लिंक्डिं में सिखाया था वैसे चैसे में आपको तो ट्विटर एकाfounder मोग इन करने के बात्र जब आप इृटर करेंगे तो आप Twitter के Ad Manager Account में जाएंगे और Ad Manager Account में जाने के बाद दोस्तों टूल्स पर क्लिक किजिए तूल्स पर क्लिक करने के बाद आप Conversion Tracking पर क्लिक किजिए दोस्तों किसी भी प्लैटफॉर्म पर आप अपनी एड्स चलाएं बट अगर आप उस प्लैटफॉर्म का पिक्सल या ट्रैकिंग कोड अगर इंस्टॉल नहीं करोगे तो आप कई तरीके के Campaigns नहीं चला पाऊगे और आप अपने एड्स की कस्ट कि आप यहां पर दोस्तों दो चीजें होती है कि आप website करना चाहते है एक वह तो उसमें आपको क्या करना है है यहां पर तो क्लिक किजिए अगर website एप का है तो आप पर क्लिक केजिएंगHere कि न्युक्त की बाद कि अब च में उसी कंतब है तो क्योंकि वेब्चायर को दिखा रही है और दो तरीके से मैं आपको पताऊं गा इसके अंदर एक मैं आपको बताऊंगा कि वर्द लेपर को बोल सकते हैं, इसके लिए, how to start, यहां पर create a website tag, install website tag on your website, i agree पर आप click कीजिए, यहां पर आप click कीजिए, generate website code, तो यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं, इधर यह हमारा code है, अब यहां पर आप देखिये, यह setup कैसे करना है, if you are the person who will be installing the website tag, download the code and place it at the bottom of all pages on your website before the body, body tag से पहले लगाना है, ठीक है, तो जब आप यहाँ पर click करोगे, यहाँ पर देखे यह आ गया, इधर आप click करोगे, इसको आपको यहाँ पर दोस्तों control ले करो, copy करो, इसको cross करेंगे, अब जिस भी website में, आपको लगाना है, तो जैसे कि मैं इधर जाता हूँ, इस website में, यहाँ पर, मेरी wordpress की आप जैसे की देख सकते हो, back end है, theme है, तो यहाँ पर हम इधर आएंगे, appearance पर, यहाँ पर हम आएंगे, theme editor पर, theme editor पर click करने के बाद, दोस्तों, इधर जो आप देख रहे हों, इधर यहाँ पर हम आएंगे, theme header पर, तो, यहाँ पर हम, theme header में, यह देख रहे हैं, body tag, उससे पहले हमें लगाना है, ठीक है, तो यहाँ पर हम इस code को paste कर देंगे, यह देखिए, पूरा, यह code हमने paste कर दिया, और इसको paste करने के बाद, आपको करनी है, file update, जैसे आप file update करोगे, इधर successful का आजाएगा, अगर आपको, यहाँ पर fail होता है, तो आप दुबारा try करोगे, तो यह successful हो जाएगा, ठीक है, तो इस तरीके से आप अपने हैं code लगा दीजेगा, ताकि क्योंकि एक CMS based website है, तो हर page में लगाने की ज़रूरत नहीं है, बग तो आप इसके अंदर यहाँ पर देखिए, तो आप head देख रहे हो, यहाँ पर जैसे हम नीचे आएंगे, तो यहाँ पर आपको body tag देखना है, कहां से start हो रहा है body tag, और उससे पहले head खतम हो रहा है, body tag start हो रहा है, यहाँ पर आप बीच में code लगा सकते हो, तो दोस्तों य कोई भी CMS है, तो उसमें facility होती है, अब एक जगा लगा हो, सब जगा आ जाएगा, तो जब आप वो लगा के, अगर HTML साइट है, तो लगाने के बार सारे pages को आप एक बारी, मतलब जिला के through, file upload करना होता है, file manager में वो कर देना, तो update हो जाएगा code, और अगर theme में है, तो बस तो दोस्तों, इस तरीके से आप अपने code को लगा सकते हो, और इसी तरीके से हमने आपको Facebook के ads में सिखाया था, LinkedIn के ads में सिखाया था, Google में और Twitter में, तो आपका code जब लग जाएगा, तो जब ads आप चलाओगे, जब आप अपने campaigns चलाओगे, हम यहाँ पर चलते है, ad manager में, तो जब आप campaigns चलाओगे, तो उसके अंदर वो आपको सारा का सारा, यहाँ पर आप जब analytics में जाओगे, तो analytics में देख सकते हो, ठीक है, तो आप अपना सारक सारा tracking देख सकते हो, जो आपने ads वगारे में जो campaign चलाए है, तो इस तरीके से आप कीजिए, और अपना conversion tracking स्टा कीजिए, तो दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, किस तरीके से आप reach ads चला सकते हैं, ट्विटर के ऊपर, तो आप अपने Twitter account में login कर लीजिए, उसके बाद आप मोर के section पर प्लिज क्लिक कीजिए, क्लिक करने के बाद Twitter ads पर क्लिक कीजिए, यहाँ क्लिक करने के बाद, आप इदर देख सकते हैं, हम dashboard में आ गए हैं, Twitter ads के, अगर आप पहली बार बना रहे हैं, तो आप directly dashboard में नहीं आएंगे, यहाँ पर billing का आएगा, तो आपको credit card या debit card detail देखे, आप अपना billing setup कीजिए, normal, वो करने के बाद, आप इस dashboard पर आओगे, अगर आपन ads बना रखे होंगे, तो इस तरीके से आएंगे, पहली बार बना रहे हैं, तो यह section नहीं आएगा, तो दोस्तों, अब आपको campaign बनाने के लिए, यहाँ पर create campaign पे click करना है, और Twitter में कोई भी ad बनाने के लिए, आपको Twitter ad manager, आप देखेंगे, Twitter ad manager account में आना होता है, तो यह वह reach, जादा स्यादा लोगों तक पहुंच पाए हैं, next पे click करेंगे, यहाँ पर click करने के बाद, अब हम अपना campaign बनाएंगे, तो यहाँ पर already objective आ रहा है, हमारा reach ads का, campaign name डाल देंगे, अभी हम यहाँ पर लिख देते हैं, mf reach ads demo, दोस्तों अभी तो मैं demo clip बना रहा हूं, दिखाने के लिए इसलिए demo डाला है, और यहाँ पर इसलिए आपको campaign name proper डालना जरूरी है, ताकि future में अगर आपके हम multiple campaigns हों, या कोई और handle कर रहा है, तो आप लोगों को idea रहे कि यह campaign किसलिए बनाया था, ठीक है, तो सही campaign name डाली है, आपने reference के लिए, यहाँ पर कुछ करने की जरूरत नहीं है, because already जब आपने शुरू करा होगा account तब आपने billing setup में detail डाल दी होगी, तो अब यहाँ पर दोस्तो daily budget होता है, एक total campaign budget होता है, campaign budget का मतलब है, total budget का मतलब है कि आप माली जे रीचैट चलाना चाहते हैं और उसमें आप 5000 रुपीज लगाना चाहते हैं, तो अब यहाँ पर 5000 रुपे, अगर आप total लगाना चाहते हैं, तो यहाँ पर total campaign budget डाली है, अगर आप daily लगाना चाहते हैं, 200, 500,000 जो भी लगाना चाहते हैं, वो यहाँ पर आप डाल सकते हो, और यहाँ पर अगर आप start date, end date डालना चाहते हैं, इसका मतलब यहाँ कि मान लीजिए, मैंने अभी campaign बनाया और यह दो गुंटे बाद active हो गया यह approved हो गया तो अभी से ही चलना start हो जाएगा उसी वक्त से, अगर मान लो आज campaign approved हो जाता है, आप चाहते हो कि दो दिन बाद specific date पर add campaign चालू हो, active हो, तो start हो तो यहाँ पर आप वो date, start date और time डाल दीजिएगा, end date डालना चाहें, वो भी डाल सकते हैं, नहीं तो manually भी pause कर सकते हैं, advance पर click करेंगे, दोस्तों यहाँ पर pacing में standard और accelerated का मतलब यह होता है, कि मान लीजिए आपने 10 dollar एक दिन का लगाया है, तो अगर accelerated mode पर आप click करोगे, तो क्या होगा, आपका जो add है, बहुत तेजी से दिखाई देगा, जल्दी से आपका add budget consume हो जाएगा, और हो सकते हो, पूरे दिन आपका add ना शो हो, because accelerated mode पर है, तो यह बहुत ही, आपको experience है, तब यूज़ करेंगे, आपको requirement है, तब यूज दिन में, ताकि पूरे दिन आपका add उसी साथ से show हो, अब दोस्तों आगे बढ़ते है, next वे click करता है, next वे click करने के बाद, अब हम add group में आगए, दोस्तों add group होता है, कि इसमें आप multiple add groups बना सकते हो, जैसे माली जी मेरी website is, मतलब मेरी digital marketing company है, तो मेरी website designing services है, SEO services है, paid services है, औ और बहुत सरी services हम देते हैं, तो जब भी आपके different product services है, तो यह मैं आपको सला दूँगा, कि आप हर service के लिए, अलग add group बनाए, ठीक है, और अलग add group set करने के बाद, अगला add group भी बना सकते हो, यहां से new add group पे click करने के बाद, उसका फायदा क्या होता है, कि एक service लाई, website designing service है, तो उसके हिसाब से मैं सारी settings करूँगा, उसके हिसाब, उसमें मेरे को कितना budget लगाने का शूखरने का बेंड करना है, वो मैं है setting कर सकता हूँ, अगले add group में, अगली service के हिसाब से कर सकता हूँ, तो अभी तो हम एक example दे रहे हैं, आपको एक add group का, ठीक है, तो यहां प आपको start date या फिर इसका specific budget डालने की जरुवत नहीं है, वो campaign budget ही वो काम करेगा, अगर अलग-अलग add groups है, तब आपको हर add group का अलग से budget डालने की जरुवत है, ठीक है दोस्तों, तो अभी हम आगे बढ़ते हैं, bit type में आप देख सकते हो दोस्तों, यहां पर automatic bit का system है और target cost का, target cost पर मैं click करूंगा, target cost का मतलब यहां पर आप देख सकते हैं, कि हमें already twitter suggestion दे रहा है, कि साड़े तीन डॉलर से लेके 6 डॉलर तक per thousand impressions charge हो सकता है, और bit amount average 4.75 dollars है, तो यहां पर आपको देखना है, तो अब दोस्तों अभी अगर आपने पहले कभी ads नहीं चला है, कि प्लीज आप क्या कहते हैं, automated bit पर मत कीजिएगा, अभी के लिए आप कीजिए यहां पर, sorry target cost पर मत कीजिएगा, automatic bit पर कीजिएगा, क्योंकि आपको अगर cost का idea नहीं है, तो फिर आप सही bit लगा रहे हैं नहीं लगा रहे हैं या उसे कम cost में भी आपको ला सकते हो, तो कैसे बता लगेगा, तो आप Twitter के ओपर छोड़ दीजिए, वह अपने आप ही आपको कम से कम costing में maximum result लाके देगा, और यही recommended method है, to begin with, बाकी जैसे experience हो जाया तो आप अपने हिसाब से कर सकते हो, Optimized preference, तो वह तो मैंने आपको बताए दिया, कि आपको चूज करना है कि आपको क्या करना है, वैसे maximum reach is best, अगर reach campaign चला रहे हो, तो reach ही सिर्फ आप चुनों कि जासा लोगों तर पहुंचे है, engagement करना है, तो engagement के लिए अलग campaign चला सकते हो, तो यहां हो गया, अब यह जो है tag, यह सब का use tab है, tracking tab आप कर सकते हो, जब आप conversion tracking का जो universal website tag है, ट्विटर का अपनी website में लगाओ तो और तभी आप custom audience यह जो आप देखरो यह दर नीचे custom audience का look-alike का भी use तर भी कर सकते हो, तो उसके लिए वो वीडियो माने देख लीजेगा कैसे universal website tag लगा सकते हो, आप मतलब pixel code लगा सकते हो, पेस्बुक में पिक्सल बूलते हैं उसको ठीक है, तो demographics, अब demographics set कर लेते हैं, आप अपने business के हिसाब से अगर add men women दोनों को दिखाना है, तो यहाँ पर आप any पे click कर सकते हो, सिर्फ men के लिए है, तो men पे click कर लो, सिर्फ women को दिखाना है, एज आपको देखना है, all ages का यहाँ पर है, अगर सबको add दिखाना है, हर age group को, अगर specific age group है, तो जैसे मैं 25 साल से लेके 49 years तक दिखाना चाहता हूं, because मैं digital marketing से related leads चाहता हूं, और यह जो age group है, यह decision making है, बिज location choose करने के लिए, आप country, अगर all over India चला रहे हैं, तो अपनी country select कर लो, आ रख है by default, अगर आप specific city states में चलाना चाहते हैं, तो आप इस तरीके से, मैंने इस new daily डाला, वो यहाँ पर देखिए add हो गया, अब मालो यहाँ पर मैं राजिस्थान को state भी डालना चाहता हूं, इसक तरीके सा, multiple locations डाल सकते हो, language optional है, आपकी मर्जी है, डालना चाहूं, specific language के लोगों उटार के करना है, तो नहीं तो कुछ जरूवत नहीं है, अब यहाँ पर devices, अब दोस्तों, यहाँ बहुत सारे options हमें Twitter ने दे दिये हैं, like अगर आपकी requirement है, कोई आप iOS से related, Apple से related, आप कोई product है, तो आप सिर्फ iOS users को दिखाना चाहते हो, तो आप यह select कर लो, सिर्फ Android से related कोई है, तो आप यह चूज कर लो Android का, अगर आप सिर्फ desktop पे ही अपना end दिखाना चाहते हो, तो यह चूज कर लो, तो आपकी मर्जी है, आपको क्या चूज करना है, अगर requirement है, तो, यह optional है, device model, अब devices आ गए, like, सीधा apple, apple में भी अगर iPad, या फिर आपको iPhone, किस को आपको चूज करना हुआ, आप कर सकते हो, ठीक है, तो इतना ज्यादा in-depth, आप specific कर सकते हो, अपनी targeting को, यहाँ पर carrier आ गया, अब यहाँ पर आपको देखना है, अगर आपको select करना है carrier का, तो ठीक है तो कोई issue नहीं है, target people, अब इसमें एक option और दिया है, कि आप अपना add उन लोगों को भी दिखाना चाहते हो, जो Twitter पर नए है, ठीक है, यह नए device, नए carrier, first time Twitter यूज करना है, किसी device पर carrier पर, करना चाहते हो, तो आप कर सकते हो, अगर need नहीं है, तो मत किजिएगा, ठीक है, अब यहाँ पर custom audience में आ जाते हैं, दोस्तों custom audience जैसे मैंने आपको बताया, इसके लिए tracking code होना चाहिए, तो वो आप वीडियो देखेजिएगा, conversion tracking वाला, तब आप इसका use कर सकते हो, जब आप खुद का audience बनेगा, create होगा, targeting features में से कई सारे features हैं, like keywords, आप bulk upload भी कर सकते हो, like मानलीजे मैं SEO से related, मैं लोगों को touch करना चाहता हो, जो इस keyword से हो, उसके अलावा मैं करना चाहता हो, marketing, ठीक है, ठीक है, तो marketing से related, मैंने हैं select कर लिया, तो आप ऐसे keyword के list अपने हिसाफ से choose कर सकते हो, उसके हिसाफ से target कर सक सकते हो, पूरी list upload भी कर सकते हो, recommendations आप लेना चाहों तो recommendations ले सकते हो, branding operator तो यहां से आप choose कर सकते हो, तो इस तरीके से आप कर सकते हो, वाकि follower look-alikes का मतलब होता है, कि कोई account जो आपको पता है, बहुत ही famous account है, इस पे उस तरीके की audience है, जो audience आपको चाहिए, तो उस तरीके का, आप उस account को लगा सकते हो, और उस account में जैसी audience को Twitter target करें, तो उस तरीके की audience को target करता है, तो यहां पर कर सकते हो, इंटरस्ट लाइक, आप इंटरस्ट यहां पर मेरा like business से related है, तो अगर मैं target करना चाहूं कि मैं advertising वालों को target करना चाहता हूं, या मैं business entrepreneurship वालों को करना च चाहता हूं, small business वालों को करना चाहता हूं, तो मेरे उपर है कि मैं उसके हिसाब से भी target करना चाहता हूं, फिर movies tv shows, अगर आपके business का relate करता है audience को तो आप कर सकते हो, events अगर करता है, आपको लगता है, आपके business के लिए है तो आप कर सकते हो, तो यह अलग-अलग है targeting, यह आ आपको अपने business product service type के हिसाब से चूज़ करना है, और बहुत सो समझ के चूज़ किजिएगा, तागी सही और specific audience के आप पहुंचोंगे तभी result आईए, इडिशनल्स option है, पे री-target people who saw or engaged with your past tweets, जो previous आपके Twitter पे ट्वीट से जो लोग engaged हुए है, उनको भी आपको री-target करना है, तो आप कर सकते हो, एक्सपेंड करनी है, अपनी audience, हो कर सकते हो, target followers, ठीक है, आप एक एक अकाउंट के जो followers है, हमको भी target करना है, तो आप कर सकते हो, ठीक है, तो यह additional features है, आपकी requirement के हिसाब से है, अब placement क्या होता है, दोस्तों, जो add चलेगा, वो कहां कहां दिखेगा, आप जैसे home timeline पे दिख रखा है, profiles पे ऐसे दिखेगा, तो अब मान लीजिए, आप अगर इन यह तो by default fix हैं, तो दिखेगा ही, अगर profiles से search results में से आप कहीं नहीं दिखाना चालता है, मालू में search results में नहीं दिखाना चालता, तो मैं यहां से सकता हूं, दिखाना चाहता हूं, तो select कर लोगा, ठीक creative अपना upload इधर नहीं कर सकते हैं, यहां पर हमें जो हमने tweets कर रखें, उसी में चाहिए graphical है, चाहिए video है, जो भी में को करना है, add में दिखाना है, वो में को यहीं से select करना होगा, तो graphical दिखाना है, तो यह कर लोगा, वीडियो अगर कोई है तो दिखाना है, तो वो आपको account में tweet होना चाहिए, post होना चाहिए, तो मालीजे मैंने यह वाला select कर लिया, select करने के बाद, ठीक है, मैं इसका preview देखना चाहता हूँ, तो यह ऐसे दिखेगा, देखे हैं, android पर ऐसे दिखेगा, ios पर ऐसे दिखेगा, तो इस तरीके से preview हमने देख लिया है, तो दोस्तों इस तरीके से आप और अपना creative select कीजिए, और इसके बार जब इस सारी settings हो गई, तो आप यहां पर next कीजिए, तो जब आप यहां पर next करोगे, यहां पर आप देखिए, सारी जो भी settings आपने अभी तक करी हैं, सब यहां पर आ गई है, कुछ भी आपको edit करना है, यहां से तो आपका जो है, यहां पर आ जाएगा, ठीक है, आपको active हो जाएगा, running में आ जाएगा, तो पंस होंगे, तो चलना शुरू हो जाएगा, पंस नहीं होंगे, तो अपने card में add करने होंगे, तो दोस्तों, अब आपको क्या करना है, इसी तरीके से अपने campaign बनाना है, और अ तो दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे, ट्विटर एड्स के अंदर किस तरीके से अप engagement campaign चला सकते हो, बहुत easy simple steps में बताएंगे, तो उसके लिए आप अपने Twitter account में login कर लीजे, login करने के बाद, आप यहां पर more के option पे जाएए, Twitter ads पे क्लिक कीजे, विकॉस यह आपको ल नहीं चला सकते हैं, यहां पर अगर आप पहली बार बना रहे हो, तो इधर दोस्तों, option आएगा, आपके पास पहली बार आप account में आए हो, तो billing setup का, तो आप credit card, debit card details डाल के, आप अपना billing setup कीजे, और setup करने के बाद, आप यहां पर create campaign पे click कर सकते हैं, जब आप यहां पर click करोगे, तो दोस्तों multiple objectives आ गए है, reach, video views, बहुत सारे हर तरीके का add हमने आपको बनाना सिखाया है, हमारे series में, तो यहां पर engagement के लिए हम सिखा रहे हैं, इसे engagement पे click करेंगे, और आप next करेंगे, next करने के बाद, हम यहां पर इस तरीके साब space पे आ जाओगे, और यहां पर आप देखिए, objective और already engagement आगे, campaign name हम यहां पर दे देंगे, तो यहां पर हम करते हैं, MF मतलब marketing fundas, engagement ads, demo, demo में इसलिए लिख दिया, because हम आपको training purpose के लिए सिखा रहे हैं, और campaign का नाम सही देना इसलिए जरूरी है, कि future में अगर आपके बहुत सारे campaigns हैं, एक account में और आपके कोई और भी handle करता है, तो कभी confusion ना होगी, campaign किस purpose से चलाया था, क्यों चलाया था, तो इसलिए सही reference के लिए campaign name का नाम दीए, तो यह देने के बाद आगे बढ़ते हैं, दोस्तों, यहां पर जैसे कि आप देख सकते हो, इधर credit card और debit card details, तो यहां आपको कुछ नहीं करना है इसलिए कुछ नहीं करना, because already आप पहरे billing setup कर चुके होगे, दोस्तों, यह है total budget, तो यह जो total budget आप देख रहे हो, इसका मतलब है कि यह जो campaign engagement कम चला रहे हैं, आप मान लीजिए, अगर मैं इसमें 5000 रुपे कर्च करना चाहता हूँ, तो यहां पर मैं 5000 रुपे लिख दूँ यहां पर INR, इंडियन रुपीज में नहीं होता है, यहां पर USD, US dollars के अंदर होता है, तो आप अपनी current जो budget लगाने है, उसको US dollars में convert कर लीजेगा, जैसे मैं 10 dollars यहां पर कर देता हूँ, तो लगबाद 10 dollars हो गए, यहां पर 700 700 रुपे हो गए, तो मैंने daily budget यहां पर लगा और वो add आज ही approved हो जाए, और run होना शुरू हो जाए, आप नहीं चाहते हो, आज हो दो दिन बाद की specific day पे हो, तो वो दिन आप और time select कर लो, उसी दिन फिर वो चालो होगा start, ठीक है, भले वो approved पहले हो जाए, तो यहां पर advanced पर क्लिक करते हैं, यहां पर आप देख सकते ह इसका मतलब है, मानलो आप accelerated पर क्लिक कर देते हो, तो इसका मतलब है कि अगर आपने 10 जॉलर लगाये हैं, आपने चलाया है, तो वो जल से जल जा साधा लोगों को तेजी से दिखेगा, और हो सकता है, वो पैसा और add देखना आपका, कम time में आपका add देखना मतलब पैसा consume ह हो जा है, और add भी आपका पूरे दिन ना देखे, क्योंकि वो mode ही accelerated ऐसा है, तो यह आप जब advance आपको काम करना है, कोई requirement आपकी specific है, तभी accelerated mode पे कीजिएगा, वरना standard is best, इसमें आपका पैसा evenly पूरे दिन में distribute हो जाता है, उसी हिसाथ पूरे दिन आपका add दिखता है, next करे है कि बाद यहाँ पर हम देख सकते हैं, हम add groups में, यहाँ पर add group name हमें देना है, तो यहाँ पर हम अपना add group का नाम दे सकते हैं, तो दोस्तों एक चीज़ है, आप भले ही एक campaign बना रहे हैं, उसमें आप multiple per product or services का अगर आप add देना चाहते हो, तो हर एक के लिए एक अलग add group बनाना, like मैं SEO services दे रहा हूँ, तो उसका add group अलग बनाऊंगा, website designing मेरे को sale करना है, तो उसका add group अलग बनाऊंगा, तो क्योंकि उसके हिसाब से फिर आप यहाँ पर multiple, हर add, हर service का add आपको कब-कब चलाना है, कितना उसमें budget लगाने, सब आप अलग से set कर सकते हो, और सब के performance अलग जच कर सकते हो, तो एक add group बनाना के बाद आप second add group भी हां से बना सकते हो, तो अभी तो इसमें मैं आपको एक add group बनाना सिखा रहा हूँ, क्योंकि वाखी तो आप बनाई लेंगे इसी तरीके से, तो जैसे कि मैंने यहाँ पर डाला SEO services, तो यहाँ पर मैं SEO services डाला, लिखी कि मैं add group यूज करना हूँ, अब यहाँ पर आते हैं, bit type के ओपर, bit type में automatic bit है, और maximum bit है, तो maximum bit पर पहले क्लिक कर आपको दिखा देते हैं, maximum bit का दोस्तों मतलब है, कि 1 dollar, 30, 0.30 dollar से लेके 1.80 dollar तक लग सकता है, हमारा पर engagement, तो एक average जो है, एक डॉलर पांच सेंट है, पर engagement के लिए, यह हमें एक idea दिया है, Twitter ने, तो हम बड़ा घटा सकते हैं, अपने हिसाब से, मगर जब आपको idea नहीं है, पहली बार कर रहे हो, तो आप कैसे आप budget अपने decide कर सकते हो, इसलिए, bit decide करने के बजाए, आप automatic bit पर रहें देजे, ताकि आप जब multiple bar campaign चला लो, और Twitter खुद कोशिश करता है, कि best to best cost में आपको maximum results आए, तो इसलिए, इसको recommended है, शुरुबात beginners के लिए, वाकि जब experience हो, आपको तो अपने हिसाब ताव अपनी bidding लगा सकते हो, और यहाँ पर measurement tags या यह सब तो चीज़ा आप देख रहो, यह conversion tracking code, मतलब Twitter का universal website tag का code जब आप लगाओगे, जिसको pixel code कहते हैं, Facebook की भाशा में, तो उसका वीडियो देख लीजेगा, तब इन चीज़ों का आप news कर सकते हो, जब tracking code आपने लगा रखा है, अपनी website में या app मे अब दोस्तों, हम demographics पर आते हैं, तो यहाँ पर demographics पर हम आए, आपके product services के हिसाब से, आपको दोनों को दिखाने तो any पर select कर लो, सिर्फ men को दिखाने तो यहां select कर लो, age के अंदर all, अगर सारे age group को दिखाने तो all कर लो, specific age criteria है, जैसे मेरा business related है, तो मैं चाहता हूं 25 से ले देखें, because decision makers होते हैं, decision ले सकते हैं, services लेने का इसलिए में, अब आपके requirement अपने हिसाब से, आप age range select कर सकते हो, अब location के है, दोस्तों, bulk में भी upload कर सकते हो, अलग-अलग अपनी specific location डाल सकते हैं, जैसे by default इंडिया आ रहा है, और all over India चलाने तो इंडिया चला लो, इंडिय पूरे पर नहीं चलाने, specific city state पर चलाने तो इसको cross करो, यहां पर जाओ, आप अपने हिसाब से, अपनी city या state add कर सकते हो, जैसे देखो मैंने डेली add करा, ठीक है, अब मैं यहां पर like राजस्थान, यहां पर मैं करना चाहता हूँ, तो मैंने यहां पर राजस्थान पर click कर मैंने अपने हिसाब से location select कर दी, ठीक है, तो अब यह हो गया है, अब language, अगर आपको specific language के लोगों दिखाना है, तो आप select कर सकते हो, हिंदी या जो भी आपको करना है, मगर optional है, जैसा है, उसको वैसे भी रहने दे सकते हो, devices, अब दोस्तों, बहुत अच्छे options दे रखे है करना है, Twitter ने हमें, कि अगर हमें specific सिर्फ iOS users को target करना है, तो यह select कर सकते हो, आप all या फिर उसमें भी categorization करना है, तो वो भी कर सकते हो, आपको सिर्फ Android वालों को करना है, वो कर सकते हो, सिर्फ desktop users को add दिखाना है, तो वो कर सकते हो, डिपेंड करता है, अपर nature of business क्या demand करता ह ऐसे device models, mobile के हिसाब से करना चाहते हो, वो कर सकते हो, आप, carrier के हिसाब से आप यहाँ पर select कर सकते हो, अगर आप चाहते हो कि first time जो Twitter पर आ रहा है, किसी device पर नई device पर या carrier पर तो उसको भी target करना चाहते हो, तो यहाँ से select कर लो, कस्टम audience या look alike, दोस्तों, यह इसका मतलब वो है, कि जब जैसे Facebook में pixel होता है, और उससे हम data track करते हैं, वैसे Twitter के अंदर भी जब आप हमारा वह वाला tracking वाला वीडियो देखके, अपना website tag लगा लोगे, अपनी website में Twitter का, तो जो data custom audience यहाँ पर create होगी, बनेगी, उसको आप target कर सकते हो, आप पर custom audience है, वो remarketing कर सकते हो, जो आपके audience create होगी, उस जैसी audience को और आपको add दिखाना है, तो आप यहाँ पर add दिखा सकते हो, अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ पर targeting features के अंदर हम आते हैं, तो targeting features के अंदर बहुत सारे options हैं, कि हम कैसे अपनी audience को target कर स सकते हैं, like मैं SEO मेरे हां यहा पर डाला, तो उसके हिसाब से मेरे हां पर target कर लिया, ठीक है, अब मैं हlingen यहां पर marketing डालता हूँ, तो उसके हिसाब से में target कर सकता हूं select कर सकता हूं मैं recommendations मिन जाएंगी उन में से choose कर सकता हूं ठीक है मेरी keyword list है तो मैं यहां से बलक upload कर सकता हूं ऐसे दोस्तों Twitter पे अगर कोई account है जिसमें आपको पता है इसके जो followers हैं उसी एकाउंट्स जो हैं उनको आप यहां पर डाल सकते हो और उनके जैसी जो पब्लिक है उसको ट्विटर डिखाएगा प्लस यह जो इंट्रस्ट आप देख रहे हो इंट्रस्ट लाइट आप जो लोग व्यूटी में इंट्रस्ट रखते हैं बिजनेस में रखते हैं बुक सब्सक्राइब को किस इंट्रस्ट के लोगों को अगर एड दिखाना है तो वह भी आप यहां पर सब्सक्राइब कर सकते हो तो बहुत सारे हैं दोस्तों मगर यह तो आपके प्रोडिक्ट सर्वेस और नीचर बिजनस पर डिपेंड है आप कौन से ओडियंस को चूज करोगे तो सही से सेलेक्ट करना विकॉज तो मैं डमी के लिए दिखा रहा हूं बट आप तो अपनी रिक्वार्मेंट के साब सब्सक्राइब को सही इंगेज हुए आपके पासट से उनको कर सकते हो एक्साएं यहाँ पर कर सकते हो ओल्स कर अब यहां पर क्या है प्लेश्मेंट कि आप कहां कहां ट्विटर में दिखाना चाहते हैं तो होम टाइम लाइंस में तो में दिखाना है तो इस तरीके से आप देख सकते हो तो आपके ओपर डिपेंड है दोस्तों अगर आपको इन दोनों कि आपको कहां अपनी प्लेश्मेंट के ओपर आपको यहां पर आपको क्या करना दालना पड़ेगा और उस ट्विट को आपको हो सेलेक्ट करना पड़ेगा चाहिए वो वीडियो वाला हो चाहिए वह इमेज वाला आपको चूश करने क्लिक करों के आप क्लिक करोगे कैसे आपका दिखेगा एंड़ूइड पर कैसे सब कुछ अगर है तो यहां पर आप देख सकते हो कि हमारा केंपेंग यहां पर एक्टिव हो गया है और यह चलना स्टार्ट हो जाएगा तो अगर आपका रिव्यू में होगा तो यहां पर वह आ जाएगा कि पेंडिंग में है तो इस तरीक ऐसे आप अपने लोगों का इंग करता हूं सब्सक्राइब का वीडियो तैंक युद्शन आप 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 करता हूं करता हूं